परिख्षाप्लस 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 अपना सेशन स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जो है मिक्स पूरा एक प्रेक्टिस सेट है पचास कोश्चन हैं आपके कंप्यूटर के जो मोस्ट एक्सपेक्टेड है उसको हम लोग आज सॉल्व करेंगे और उसकी पीडिएफ पाने के लिए आप लोग टेलिग्राम ग्रुप जो है परिक्षाप्लस का जरूर जोइन कर लें वहाँ पे जो भी ये आपका ASI बेसिस पे जो रिवीजन क्लासेश चल लें हैं आपकी उसकी पीडिएफ प्लासेश आप पीडिएफ जो है वहीं पे मिलेंगी आसुतोष जी नमस्कार राहूल जी शहबाज जी जैक कुमार जी सभी को गुड़ इवनिंग प्रिती जी गुड़ इवनिंग राहूल चोहान जी हाई सचीन खना जी सर मैराथन लगवा दो मैराथन क्लासेश ही तो चल लई है आपको revision classes मिल लही है proper हम revision classes देंगे सर पंदरदे में batch complete कर पाएंगे वो तो आप पे depend अगर आपने batch लिया देखो यहाँ पे revision पे तुम्हें नहीं कहूंगा कि आपका मैं पूरा complete कराऊंगा लेकिन most expected जीजे मैं cover जरूर कराऊंगा चाहे वो questions के माध्यम से हो चाहे जिस पे जरूरत पड़ीगी तो मैं उसे theoretical भी पढ़ा दूँगा तो जैसे भी होगा मैं कोसिस करूँगा आपके computer के portions को कि आपके maximum question वहाँ से फस जाएं बाकी अगर आप course से जुड़े हो तो बहुत बढ़िया है अगर 15 दिन है आपके पास तो दो दो तीन तीन लेक्चर निप्टा दो या notes जो है उसको properly पढ़ डालो दोनों में से कोई एक काम कर लो exam के बाद typing में आपको almost कहा जाए तो एक month मिलेगा एक month का समय मिलेगा जैहिन the word of economics तो शुरुआत करते हैं हम लोग session की late नहीं करते हैं पचास questions है आप लोग के knowledge को भी check करेंगे आप कितना जानते हो कितना आपको मेहनत करने की और जरूरत है पहला question है आसान सा question है यह आपका किस्से है database से है MSSS से है record delete करने या MSSS से है यह question record delete करने या table पर गढ़ना करने का स्वरत्तम टूल है query, filter, form, report बताईए कौन सा record को delete करने table पर गढ़ना करने के लिए main है search करना, record को delete करना उस पर edit करना क्या भी आ रहा है sir English में English में भी लाय करें चलिए आ जाएगा लेकिन देखो record को English में भी record कहेंगे delete को delete कहेंगे तो record delete करने के लिए table पर गढ़ना करना मतलब आपका क्या हो जाएगा calculation करना का स्वरत्तम टूल कौन सा है जो tool होता है ये करने के लिए record को delete करने के लिए और table में गढ़ना करने के लिए मतलब calculation करने के लिए table में वो कौन सा tool होता है query होता है, filter होता है, form होता है, report होता है इतना तो understanding आपकी होनी चाहिए computer और mental वाली class के लिए हमें फीदेनी होगी क्या app वाले बच्चों को अगर आप course से जुड़े होंगे, किसी तप्तो फिस नहीं देनी आपके course में already है, दूसरा कोई नहीं पढ़ाया जा रहा है लेकिन अगर आप किसी course से नहीं जुड़े हो तो अगर आप वो लेना चाहते हो, special bias तो ले सकते हो वो आपकी इच्छा है राकेश कुमार जी, good evening, a answer आ रहा है तो इसमें क्या होगा, एक correct होगा जो लोग एक के साथ जा रहे है query एक ऐसा एक तरह से बोला जाए टूल है, जिसके ताथ हम सर्च करते है SS में, ठीके और उसके बसे जहां हमें data delete करना है उसे delete करते है, add करते है यह सब काम इसी में होता है ठीके, तो query से होता है यह ध्यान रखना filter data को filter करने के लिए होता है anyak क्या था anyak क्या है, जो anyak है वो क्या है, एक memory device है एक electronic computer है, search engine है electronic calculator है, बताइए क्या है anyak जो है, वो क्या है इसका answer क्या हो गए जे प्रेस पर escort और John Markle ने इसका अविसकार किया था यह एक क्या है, B options अभी लोग दे रहे हैं, बहुत बढ़िया विसाल जी A दे रहे हैं, राकेश जी V है मनोज जी आदो जी C answer दे रहे हैं, प्रिती जी B दे रहे हैं प्रभास वर्मा जी का नमस्कार spiritual spiritual जी का answer B है विसेग जी का answer B है विसाल जी, सभी लोग B की तरफ जा रहे हैं एकदम आसान सा सवाल है एनिया के एक electronic computer है जो किस generation का है first generation का है यह याद रखना ठीक है, इसके अगर अभिसकार आप पूछ ले आपसे कि कौन किया था तो जे प्रेसपर एसकार्ट जे प्रेसपर एसकार्ट और जो दूसरे थे उनका क्या नाम था जॉन मौशली जॉन मौशली ठीक है, यह इसके अभिसकारक थे लगोश, नेक्स teeth आते हैं यह सब आपके नोड्स में लिखा हुआ है ठीक है, मैं बस question format एक बाइट्स कितने bits के बेराबर होता है यह हमेंचा छोटने हर exam में पूछते है एक बाइट जो है किसके बाराबर होता है आठ bits के बेराबर होता है क्यों इतना तो पड़े हो न एक निबल जो होता है वो किसके बराबर होता है C answer आरा राकेश जी विवेक जी एक बार जोड़दार तरीके सा आप लोग सेहर कर दें आकास जी का आराय स्प्रिच्वल जी का C answer आराय विसाल जी का C है अब इसे कुमार जी का C है प्रिती जी का C है मनीश जी का C है 4 बिट्स होता है एक निबल में बहुत बढ़ी है तो 4 बिट्स होते है एक निबल में तो यहाँ पूछा है एक बाइट की बात कर रहा है तो एक बाइट में 8 बिट्स होंगे C answer correct होगा अपने अपने लिखते जाना कितने सही कर रहे हो Intelligent Terminal क्या होता है Intelligent Terminal है एक Microprocessor है जो यूजर द्वरा प्रोग्राम नहीं किया जा सकता यूजर के साथ अंग्रेजी में वर्तालाब कर सकता है ऐसा कोई डिवाइस है यूजर से डाटा नहीं ले सकता है बड़े CPU के उपयोग से छोटी डाटा प्रोसेसिंग जाब को पूरा करता है क्या है बताओ Intelligent Terminal क्या है देखो ये CPU में ही एक Intelligent Terminal होता है जिसका काम क्या होता है Processing Capacity होती है D answer आरा है सभी का बहुत होती है नितिन पांडे मनीश जी सभी लोग D दे रहे है चलिए और किसी के answer प्रबाजवर्मा जी का answer D आरा है नितिन जी का answer D आरा है एक बार आप लोग कंजूसी कर रहे हो Like और Share बराबार करिए ताकि बच्चे और हमसे जुड़ सकें हिमानसू जी का answer D आरा है तो D एकदम correct है जो CPU में क्या होता है टर्मिनल होता है जिसके तहत हम क्या करते हैं जो छोटे छोटे टास्क होते हैं उसकी processing ये करता है उसी में उसी को क्या करते हैं इंटेलिजेंस टर्मिनल करते है कंप्यूटर के प्रोसेसर की गति किसमे मापा जाता है BPS में, MIPS में, WARD में या HOTS में किसमे मापा जाता है ये सब मैंने करा भी रखा है जल्दी से बताओ एकदम तेजी से answer आने चाहिए 50 question है हमें 50 question एक गंटे में cover करने है B answer आ रहा है कुल्दीप पाल जी का A answer आ रहा है विसाल जी का D है MIPS बहुत बढ़िया MIPS इसका exact answer होगा millions of instruction per second millions of instruction instruction per second इसका full form होता है ये आपके CPU की गतिबाब ता है चलिए अगले पे आते है C भासा क्या है जो C भासा है वो क्या है जो C language है वो इस में से क्या है बचाओ NIMN अस्तर की भासा है उचस्तर की भासा है मसीन अस्तर की भासा या Assembly अस्तर की भासा है बताइए C क्या है तेजी से answer comment करिए और like और share जरूर करते रही है BRI High level language है एकदम correct है जो यह क्या है high level language है और यह किसको क्या कहेंगे और procedure based language है यह procedure based language है मतलब एक sequence में यह language लिखी जाती है और जो C++ है वो object oriented है यह क्या है object oriented object oriented है oops concept जिसको बोलते हैं यही C++ Java maximum आपके जो language होते हैं मगर यह procedure based है एक-एक step wise समझ लो तो यह क्या होगा इसका यह आपका machine का क्या है निमनस्तर उचस्तर high level language है भी आपका correct होगा Windows 7 Microsoft Corporation के latest operating system में भारती भासाओं के कितने font हैं भारती भासाओं के font पूछ रहा है किसमें आपके Windows 7 में Windows 7 में भारती भासाओं के कितने font हैं जल्दी से बताओ एक पर share करो इस पूरे session को जल्दी से आप लोग 26, 11, 14 बता रहे हैं कुछ spiritual जी विसाल जी 37 बता रहे हैं ए बता रहे हैं राहुल जी कुमार जी ए बता रहे हैं देखो कुछ भी नहीं सही आप लोग का पहले 9 था जो Windows 7 से पहले आपका कौन सा था XP था एंटी था उन में 9 था बाद में Windows 7 में आपके कितने जोड़े गएं आपके 20 फॉंट और जोड़े चालिस फॉंट जोड़े गएं तो यह कितना हो गया है तो अभी कितने है Windows 7 का जो लेटेस बर्जन है उसमें भारती फॉंट अगर बोला जाए तो उन्चास फॉंट है इसको याद रखना 49 फॉंट है डी करेक्ट आंसर होगा अगला कोश्चन है कट और कापी करने पर सेलेक्टिट टेक्स्ट कहां चला जाता है बताओ कट और कापी जब हम करते हैं तो रिसाइकल बिन में जाता है माई कंप्यूटर में जाता है क्लिप बोर्ड में जाता है या डेक्स्टॉप पे जाता है इतना तो आप आप्सन से कर सकते हो recycle bin में कौन सा जाता है जिसको हम shift delete करते है shift delete करोगे अगर shift के साथ अगर delete button दबा रहे हो ठीक है तो recycle bin में नहीं जाएगा वैसे direct delete मार रहे हो तो recycle bin में जाएगा ठीक है चलिए अरे language नहीं है language का मतलब नहीं जो भी यहां के font है जो भी आपकी भासा उसके कई font होते है कभी टेड़ा लिखेगा कभी सीधा लिखेगा उसके ओंचास font बने गए है language समत जाओ C होगा ठीक है बहुत बढ़िया तो यहां क्या होगा clipboard में जाता है ठीक है जो भी आप copy paste करते हो ठीक है cut करते हो और copy करते हो तो वो recycle भी कहां जाता है clipboard में जाता है word खोलना वहाँ पर clipboard होता है जब आप cut करोगे तो देखना clipboard पर click करके वो जो चीज आप copy किये होते होँ वहाँ दिखाता है ठीक तो यह आता है C इसका answer next पहले से save किये गए documents को save new none of these क्या होगा इसका answer save as आसुतोष जी राकेश जी का नाइन का answer a आ रहा है save as आ रहा है चलिए सभी का मनीश जी का a a a a आ रहा है प्रवाज जी विसाल जी सभी का a रहा बहुत बैतरी ने एक बार और share करो पटाक दे तो एकदम सही है save as ही आसका correct answer होगा कोई फाइल पहले से save नाम से ठीक है तो उसको दूसरे नाम से बदलना होगा तो हम save as करेंगे उस फाइल को अलक्स नाम दे देंगे next है .doc file बनाने के लिए इसमें से कौन सा application यू प्रियोक्त करते हैं Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint Word, Microsoft Access इसमें से .doc file कौन बनाता है document file कौन बनाता है बहुत बढ़िया CRI, MS Word, MS Word बहुत बढ़िया Microsoft Word से क्या होता है .doc file या .docx file बनती है ये वर्जन 2003 तक है ये 2007 के बाद के आपके मिलता है Excel में XLS या XLX ठीक है ये मिलता है PPT में PPT X या PPT ठीक है PPT X ठीक है X बाद में समय जुड़ जाता है Next हम आते है इसमें XLS या XLS X ठीक है ये तीन दो फाइल होते है ये आपके तीन वत्तक होता है और ये 2007 से होता है अगला MS Excel में count करने का सही formula क्या है ये मैंने अभी पढ़ाया था सभी को पढ़ाया है MS Excel में अगर कोई चीज count करना हो तो उसका सही formula क्या है बताओ राउल जी बता रहे है B, B, B अच्छा गौरब जी B आंसर दे रहे है अकाजी B, राके जी अकाजी का आंसर कौन सा? Edits प्लस B आंसर बता रहे है प्रबाजी का B आ रहा है Sparkleman B आंसर दे रहे है चले बहुत बढ़ाया है तो यहाँ पर B है एकदम सही account ये इससे formula सुरू होता है देखो ये ऐसे option गलत हो गया क्योंकि कोई भी formula Excel में equal to के sign से सुरू होता है तो ये answer सही हो जाएगा B वाला World Wide Wave की आउधारणा किसने विक्सित की थी बताइए World Wide Wave की आउधारणा किसने विक्सित की थी Team Burners, Lee ने Microsoft ने Charles Babes ने AtRT Bell Lab में बताइए कहां पे www किसने अविस्कार किया था www का World Wide Wave का जल्दी से बताएए ए आंसर आ रहा है बहुत बढ़िया जबर्दा Steam Burners, Lee ने इसका आविस्कार किया था हाँ ए होगा 12 का A होगा टेली टेक्स्ट क्या होता है बताओ टेली टेक्स्ट टेली टेक्स्ट बोला जाता है क्या है TV स्क्रीन पर वर्टालाब की फ्लैसिंग टेलेक्स मसीन पर संदेश का टेलेक्स छापना STD कोड के बिना आउट स्टेशन टेली टेली टेक्स्ट के साथ इस्थानिय टेली टेली टेक्स्ट को कनेक्ट करना TV स्क्रीन पर खबरों और सुचनाओं की टेक्स्ट की फ्लैसिंग क्या होती है टेली टेक्स्ट यह आप लोग मोबाइल में भी तो यूज करते हो टेली टेक्स्ट क्यों जल्दी से बताओ टेली टेक्स्ट क्या हो है टेक्स्ट मतलब जो आप बोलो टेक्स्ट बनना ठीक है वही टेली टेक्स्ट होता है तो टीवी स्क्रीन पर खबरो और सूचना हो जो सूचना होता है उसका टेक्स्ट की फ्लैसिंग होना जो टेक्स्ट फ्लैस होता है उसी को टेली टेक्स्ट बोलते हैं यह द्यान रखना डी आपका सही होगा एक्सल एक प्रोग्राम है कैसा word processing प्रोग्राम है presentation है database है या नण अब दीज है क्या होगा excel क्या है excel में data तयार करते हैं क्यों करते हैं कि नहीं जल्दी से बताओ तो इसका answer आना शुरू हो गया सभी का एक तरफ से अंकित जी प्रिती जी दिवेश जी पार्कल मैन गोविंद यादो जी आसुतो जी अर्चना जैस्वाल जी सभी का अंसर डाटाबेस है बहुत बढ़िया डाटाबेस इसका करेक्ट आंसर होगा क्योंकि इसमें हम रो कॉलम में डेटा को क्या करते हैं हैंडल करते हैं डेटाबेस हो गया MS Excel में जो एक सेल एड्रेस होता है जो आपका रो और कॉलम से मिलकर बना होता है ऐसा सेल होता है उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं 1125-911-41-A इसमें से एक्जेप्ट सेल एड्रेस का कौन सा उधारन है जल्दी से बताओ राहूल काट्रा जी C आंसर लें विसाल जी का आंसर C आ रहा है चलिये अंकित भधूरिया जी का आंसर D है, प्रवाजबरमा जी का D है गोविन्द जी का D आंसर है, रिसी जी का D है Editz Plus का आंसर डोंट नो, अच्छा राकेस कुमार जी का C आ रहा है अरे ऐसे कैसे देखो जब Excel खोलोगे एकसल में ऐसे देखो यह ROW होते हैं यह COLUM होते हैं एसे थो होता है तो यह A होता है यहाँ पे आपका क्या होता है 1, 2, 3 ऐसे जाता है ना और यहाँ पे A, B, C, D तो इसका अगर मैं कहोँ इसका ADDRESS क्या होगा तो इसका address क्या होगा क्योंकि किस column में पहले column A रो कौन सा है 1 A1 ऐसे represent किया यता है column और row पहले column होगा फिर row होगा A21 यह आपका क्या होगा exit address होगा D एकदम सही होगा इसका answer क्या होगा D सही होगा ठीक है D सही होगा next हम आते है computer में AND gate बेसिक एप्लिकेशन क्या है, कली मैंने बताया था, कली ये पढ़ाया था गी नहीं आप लोगों को, एंड गेट का बेसिक एप्लिकेशन क्या है, जोड़ना, घटाना, गुड़ा या भाग, जल्दी बताओ, कल की क्लास में, दो सो तीस, टू, दो सो चालिस आ रहे हैं, थोड़ा सा और इंप्रूफ करिए, थोड़ा सा राहूल जी, बस थोड़े सी जरूरत है, मेनत की बस, राज कुमार सिंग जी, मल्टिपाई करता है, A आ रहा है, C आ रहा है, A आ रहा है, गुड़ा करता है, C, किसी का A, किसी का C आ रहा है, ऐसे कैसे, अमित कुमार जी, जोड़ता है, कल की क्लास आप लोगों ने नहीं देखी है, क्या, जिनके आंसर अगर A आ रहे हैं, वो इसका मतलब कल की क्लास नहीं देखी हो, आप लोग, कल मैंने पूरा नंबर सिस्टम, और आपके लॉजिक गेट को प्रॉपर पढ़ाया है, चलिए, तो इसमें क्या होगा, end क्या काम होता है, क्या करना, multiplication करना, और का काम क्या होता है, जोड़ना होता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, गुड़ा हो जाएगा, C आपका सही होगा, सोला नंबर, सत्रा नंबर, email का concept किसने developed किया था, जल्दी से बताओ, email का concept किसने developed किया था, जल्दी से इसका answer क्या होगा, जल्दी से बताइए, ए आंसर आ रहा है C आ रहा है ARI रेंग टोमिल्सन ने चलिए A, ARI रेंग टोमिल्सन रेंग टोमिल्सन ही होगा इन्होंने 1972 में पहला मेल भेजाता और at the rate का जुच्चिन होता है इन्हीं ने अविस्कार किया था छीक हैнее मदलब इसका जो एक तरह से बोला झाशिन का चैन mail में इसका chain जो है इनगी नो है कीए था कौन रेट EmiiIllson ने लेकिन अधिकारी की रूप से अगर आपसे ओपचारी की रूप से किसे बोला जाता है कि इन्होंने email का मदलब वो किया develop किया तो देखो main होता है option पे अगर यहाँ option rate email सन है तो rate email सन होगा इन्होंने पहला mail भेजा था इन्होंने क्या किया था पहला mail भेजा था लेकिन एक जो email होता है जिसमें आपका sending हो कोई message प्राप्ट भी कर सके भेज भी कर सकते delete भी कर सके यह सब पूरा प्रापर function जिसने किया था उसका नाम क्या है वो आपके भारती अमेरिकी बैग्यानिक थे जिनका नाम था Shiva Ayudurai Shiva Ayudurai ठीक है Ayudurai ठीक है Shiva Ayudurai नाम था इनका 1982 में इन्होंने विसकार किया था सीवा से नामी पता चलता है भारती मूल के थे अयूदुराई ठीक है सीवा अयूदुराई ने किया था इनको आपचारिक रूप से पूरा इन्होंने जो इमेल बनाया उसमें आपका सेंडिंग, रिसीविंग, डिलीटिंग, आउट आउट बॉक्स सब था ठीक है, समझ गए, यह ध्यान रखना लेश्ट आते हैं, सीडी रोम डिस्क पढ़ने के लिए आपको किस की आउसकता होती है लेजर बीम की बीमा लिखा है लेजर बीम, मैगनेटिक निडल, साउंड कार्ड, ग्रैफिक्स कार्ड सीडी रोम जो डिस्क होता है उसको पढ़ने के लिए हमें किस चीश की जरूरत पढ़ेगी देखो, वो क्या है, आप्टिकल डिवाइस है ना लाइट पे चलने वाली चीज़े है तो लाइट का इसमें कौन सा दिख रहा है ए ओप्सन आ रहा है, बहुत ही बढ़िया लेजर बीम से हम उसमें डेटा रीड या राइट कर सकते हैं डेटा उस पे चढ़ा सकते हैं या पढ़ सकते हैं, ए एकदम करेट होगा 18 का गोविंद जी, हिमानसू जी राहूल जी, आकास जी, राजकुमार सिंग जी नेक्स्ट इन सभी के क्या आंसर है किसका संगठन है, जल्दी से बताईए इसका आंसर क्या होगा, जो सूचना संगठन है वो किसका है वाडिज और व्यापार का ये अभिन अंग है सूचना और संचार प्रोद्योगी भी कहा जाता है डी आ रहा है, बहुत बड़े, इसमें क्या होता है जो भी डेटा बेस होता न, आप जो भी जितने भी मैसेज, कॉल ये गवर्मेंट का है ICT, इसके अंदर ये सब डेटा रिकॉर्ड किया जाता है सब डेटा बेस प्रबंधन, संचार और इंटरनेट इन सभी का लेखा जोखा इसके अंदर होता है D एकदम correct होगा वो कौन सा electronic उपकरन है जो mini file में निर्देसों से आवाज पैदा करता है option देखो synthesizer, scanner, speaker, sampler देखो scanner तो होगा नहीं speaker जो होगा किसी निर्देस को mini file को निर्देस को नहीं आवाज पैदा करता है यह खुद नहीं करता है इससे किसी सो जोड़ा जाता है sampler भी नहीं होगा sampler अलग यूज होता है digital signal के लिए यूज होते है जल्दी से बता हो इसका क्या होगा हाँ यह होता है वो synthesizer search माना वो ऐसे होता है keyboard वाला ऐसे ठीक है piano की तरह synthesizer तो ऐसे करते हैं तो एक short निर्देस में tuning आप जो बनाते हो music compose करने वाला तो वो एक synthesizer उसे बोलते हैं तो यही answer यह होगा correct next आपका निमलिखित में से कौन सा कौन आपको presentation में एक से अधिक slide चैन करने की अनुमती देता है art click it slide shift drag it slide shift plus click it slide control plus click it slide किस से आप क्या कर सकते हो एक से जादे slide चूज कर सकते हो जल्दी से बताओ shift plus drag it slide नहीं नहीं अनकूर जी नहीं d d d d d r a देखो shift के साथ किसी भी अगर multiple choice करना होता है हम लोग shift के साथ करते हैं shift के बाद साथ क्या करेंगे click करेंगे तो वह हमको choose करते रहेंगे जितने भी slide हमें choose करना है shift दगा लें और mouse पे click करते रहें तो हम उसे multiple choice कर सकते हैं धेर सारे आपके क्या करेंगे हम slide को chain कर सकते हैं एक बार में तो shift के साथ click on each slide यह सही होगा windows 8.1 किस verse बनाया गया था बताओ windows 8.1 किस verse बनाया गया था 10 में, 11 में, 12 में या 13 में और windows 10 कब बनाया गया windows 10 मैंने कई बार question भी कराया है mcq जीतने कराया है उसमें मैंने यह सब पढ़ाया है windows 10 कब बनाया गया अगस्त 2013 और बात करें तो यह market में कब आया 17 October 2013 को आया वैसे इसका निर्माण हो गया था आपका अगस्त में अगस्त 2013 में हो गया था लेकिन market में आया कब 17 October 2013 तो option D सही होगा C नहीं, D सही होगा और windows 10 की बात करें तो यह कब आया, दो साल बाद आया यह कब आया, दो साल बाद आया windows 10 कब आया, दो साल बाद मतलब 2015 में आया है ठीके 2015 में आपका October में, यह भी October 2015 में आया है, और windows 7 जो है, वो कब आया था तो यह 2009 में आया था यह ध्यान रखना, windows जो 7 था यह 2009 में आया था modern नाम कहां से लिया जाता है modern divine डिमाक्रेटर से modulator demand से modern demonulator से या modulator demonulator से बताइए जो modern होता है वो किसे लिया आता है modern का क्या होता है कि जो हमारे एनलोग सिंगनल होता है इसको क्या करता है digital में convert करता है ठीक है digital में convert करके हुआ हैं हां मॉडूलेटर डे नामें मॉडूलेटर पहले इसको क्या करेगा इनकोड करेगा किस में डिजिटल में उसके बास से फिर जब receiving end तक पहुँच जाएगा तो उसको receiving end पे अगर लगा हुआ है modem तो वो कोई data receive कर रहा है जैसे आप यहां से data भेजते हो तो data को क्या करता है analog से digital में convert करके database देता है आप कोई data receive कर रहे हो तो analog क्या करता है डिजिटल डेटा आपके पास आता है लेकिन actual में उसको convert कर देता है किसमें analog में डिजिटल डेटा उसके पास आता है वो analog में जो भी सूचना चाहिए sound जो भी music आप डाउनलोड करते हो सुनते हो तो वह क्या हुआ हुआ डाउनलोड की वो डिजिटल फर्म में लेकिन बाद में कनवर्ट हो जाता है किसमें आपके अनलोग फर्म में तो क्या हो जाएगा डी आपका सही होगा इसका नेक्स्ट कॉम्पेक्ट डिस्क सीडी किस प्रकार का संगर अपनाना लिए मेगनेटिक ऑप्तिकल इलेक्ट्रिक या इलेक्ट्रो इसका आंसर जल्दी से बताओ एकदम जाकास तरीके से सेयर करो ताकि यह संख्या बल सो डेड़ सो दो सो पहुंचते जाए और एसाई तक आते आते यह संख्या बल को पांसो पार पहुंचा दो बी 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 ऑप्टिकल आ रहा है राकेश जी का स्पार्कल मैन अंगितिवारी अंबेश जी का स्पार्कल मैन आ रहा है अविराज जूबे जी का प्रतिभाज जी का प्रभाज जी का विसाल जी का सभी लोग ए और कुछ लोग बी के साथ यह ऑप्टिकल डिवाइस है भाई एक slide thumbnail select करेंगे और उसी section की में दूसरा color scheme apply करेंगे, नहीं है, ऐसा नहीं होगा, उसी section में नहीं करेंगे, एक slide thumbnail select करेंगे और उसी section में दूसरी design template apply करेंगे, यहां क्या बोला, यह आप presentation की किसी एक slide को दूसरी slide से अलग design template देना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, इसने बोला, एक slide thumbnail select करेंगे और उसी section में दूसरे color scheme apply करेंगे, और दूसरा क्या बोला है, कि एक slide thumbnail select करेंगे और उसी section में दूसरे design template apply करेंगे, color से नहीं होगा, चलिए, चलिए, बहुत बढ़े आसुतों जी, subscription लेना पड़ेगा, क्या आसुतों, सुरभी जी किस चीच के लिए practice set तो है, 149 का है, 40 sectional है, 10 full length test है, ले लीजिए, last time में सोचना नहीं है, क्योंकि ये ऐसा है, कि आपको selection लेना है, सिर्फ सत्तर हजार, ये सत्तर हजार student से आपको सिर्फ fight करना है, दो shift में 4 paper होने हैं, दो shift में 4 paper होने हैं, और selection आपका पक्का है, आपको सिर्फ दिमाग किस में रखना है, कि आप individual सबके cut-up, overall cut-up जरूर पार कर लें, और जो भी ओ, extra marks लेके हैं, कम से कम 30 से 40 marks, जहां तक मैं सोच रहा हूँ, उसके बाद से छाटाई जानते हो कहां होगा, आपकी छाटाई होगी, आपके typing से, आपके steno से, हाँ, जहां तक cover मुझे लग रही है, 17 से 80,000 ही बच्चे हैं, यहां B options लगी होगा, एक slide thumbnail सेलेक करेंगे, उसी section में दूसरा template जोगा, उसको क्या करेंगे, add कर लेंगे, तो हमारा वो काम हो जाएगा, next, निम्न में से कौन सा विकल्प, MS Office का मानने संस्करण नहीं है, Office 2000, Office Vista, Office 2007, Office 2010, जल्दी से बताईए, इस में से कौन सा विकल्प, MS Office, जो MS Office सूट आता है, cut-off आपका जो बनेगा, वो आपके एक selection के बाद बनेगा, जब आपकी typing हो जाएगी न, तब अलग-अलग cut-off बनेगा, पहले ही अलग-अलग बना देंगे, तो दिक्कत हो जाएगी, बी आ रहा है, हिमानसु जी, अंकित जी का सी आ रहा है, एक बड़ सेर करो कि यह 100 के पार पहुंच जाए, जल्दी से आज, आज सेर करो कि यह 100 के पार हो जाए, expected cut-off, अंकित जी पेपर आ जाने दीजिए, सब कुछ बता जाएगा, कुछ ऐसा नहीं बता जाएगा, जिससे कुछ लोग के दिक्कत हो जाए, दिमोटिवेट हो जाएगा, पेपर से पहले, आप लोग तयारी करो, बस धे रखो कि मुझे सेलेक्ट होना बाकि कुछ नहीं सोच रहा है, हाँ, 149 में मौक टेस्ट है, 10 फुल लेंथ हैं, 40 सेक्षनल है, और बहतरीन टेस्ट हैं, और एक एक कुछ न के, आप सॉल्यूशन पढ़ लो, कम से कम 5-5-10-10 कुछन आपके हो जाएंगे उससे, चलिए, इसका अंसर क्या होगा, एक बार सेर करो, जबा के सेर करो, यह ओफिस विस्टा क्या है, आपका विंडोज, विस्टा नाम से क्या है था, ओफिस विस्टा नहीं आया था, विस्टा आया था, विस्टा आया था, यह विंडोज था, ओपरेटिंग सिस्टम था, यह क्या था, विस्टा ओपरेटिंग सिस्टम था, ना की ओफिस था, तो यह क्या है, आपका और वन आउट है, माने संस्करण नहीं है यह, समझ गे तो इसका आंसर क्या होगा, बी 13,16 सब आया है next जब उपयोग करता Excel से word में data डालता है तो रूप होता है कैसा रूप होता है करमबंद होता है हाइपरलिंक होता है पच्छात्रित होता है या पंक्ती में होता जब हम Excel का कोई data उठा के word में paste करें तो वो कैसा बन जाएगा अंकित जी प्रेक्टिस से परिक्षा प्लस एप गूगल प्ले स्टोर से परिक्षा प्लस एप डाउनलोड कर लो परिक्षा प्लस एप वहीं पर सब कुछ है special computer batch भी है ठीक है और आपका test series भी है और full batch भी है जो आपको उचित लगे फुल बैच में सभी नोट्स मिल जाएंगे अगर वीडियो नहीं देख सकते हो तो कम किसे कम नोट्स आप एट लिस्ट देख सकते हो नहीं वो अगर आपका सब कुछ तयार है तो इस पेशल से कंप्योटर और मांसी का विरूची के नोट्स एक बार पढ़ सकते हो बस मैं यह कर रहा हूं अगर सब कुछ तयार है तो प्रेक्टिस मैक से परफेक्ट टेस्रीस ज्वाइन कर लो ए ए ए ए आरा है हाइपर लिंक नहीं होता है यार हाइपर लिंक तो अलग चीज हो गई हाइपर लिंक नहीं यह आंसर गलत देर हो एकदम गलत आरा बाई साब आप लोग का अंसर लिए अ अंकित थे और कौन अंकित थे यह तो मुझे भी नहीं पता भूल गया हंकित बद और यह उन्होंने पूछा था यहां हाइपर लिंक थोरी बनेगा उसमें कोई टेक्स्ट में लिंक हो जाता है तो आप यह कहा लाता है तो ऐसा नहीं होगा वह डेटा आप कोई भी मालो एक्सल में 42 46 48 ऐसे है तो जब उसको पेस्ट करोंगा तो 42 46 48 क्रम बन तरीके से ऐसे पेस्ट होगा ठीक है ऐसे पेस्ट हो जाएगा इसलिए आंसर बी सही होगा बी करेक्ट होगा चलो 28 डॉकुमेंट का सिर्षक डैस डॉकुमेंट का सिर्षक या प्रिष्ट संख्या मतलब पेज नंबर जैसी जानकारी प्रदर्सित करने के लिए प्रयोग किया जाता है क्या इसमें करेक्ट आंसर होगा 100 नहीं पहुंचा है न तुम लोग ये गड़बड कर रहे हो 100 पहुंचाओ 100 जल्दी से आज 100 पहुंचाओ कल 200 होने चाहिए क्यों जितने लोग नए है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तिल एक्जामिनेशन तक मैं आपके साथ बना रहूंगा जितने भी most expected question है वो सब मैं कराऊंगा एक दिन में मेरा target रहेगा 50, 60, 70, 100 question में करा लूँ प्लस जो भी ऐसा concept जहां नहीं समझ में आता है comment मेरी वीडियो के बाद करिएगा मतलब यहां पर नहीं जब वीडियो समाप्त हो जाएगी तो आप लोग मुझे अपनी राय बता सकते हो sir मुझे computer में यह tough लग रहा है एक बार इस पर class ले लीजिए मैं जरूर लूँगा उस पर dri ddd एकदम सही है header footer में आप उसकी title भी लगा सकते हो और page number भी डाल सकते हो footer page number के लिए header footer आपका correct होगा d correct है outlook outlook जो होता है मैं अपनी meeting या appointment की अनुसूची बनाने की अनुमती किसी और को देने के लिए यह किस feature का इस्तमाल किया जाता है मासिक calendar यह नहीं यह किसी को क्या करना है appointment की अनुसूची बनानी है ठीक है किसी को उसका क्या करना आपको rights देना है किसी को event manager appointments delegate access देखो किसी को क्या कर रहे हो आप अगर थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे अगर आपने नहीं भी पढ़ा इसको आउट्लोक में अपनी meeting और appointment की अनुसूची बनाने की अनुमती किसी और को देना अनुमती किसी और को देना मतलब किसी को आप access दे रहे हो किसी चीज का क्या दे रहे हो तो delegate access क्या हो जाएगा यही हो जाएगा answer क्या हो जैगा D आपका क्या होगा? D आपका क्या होगा? Correct होगा Delegated Access होगा इसकाision Next Question है आपका D correct होगा अगर उपयोग करता पारूप चित्रकार बटन क्या है यह Formatted Pant button? ठीक है? जो क्या होता है? Formatted Pant button जो होता है आपका उसमें word में formatted paint बटन होता है आपका clipboard वाले में देखोगे उसी में होता है तो अगर उपयोग करता पारूप चित्रकार बटन कई बार इस्तमाल किया गया है तो वो आप कैसे बंद कर सकता है आप इसे click करके सिर्फ एक समय पर पारूप चित्रकार बटन का उपयोग कर सकते हैं पारूप चित्रकार बटन पर एक बार और click करके control कुझी दबाने और पारूप चित्रकार बटन पर click करके art कुझी दबाने और पारूप चित्रकार बटन पर click करके दो formatted paint बटन होता है उसको कैसे close करेंगे अगर वहाँ पर word खोलना आज ही जाने के बाद उस पर click करना तो ब्रस के नुमा आ जाता है कोई line select करना formatted paint पर click करना वह ब्रस के नुमा आ जाएगा उसको अटाने के लिए क्या करेंगे हम एक बार और उसी बटन पर click कर देंगे तो वह हट जाएगा option B आपका सही होगा डी नहीं बी सही होगा चोटी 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 चीज यह observe नहीं कियो तुम लोग दो mobile पर open कर लो 100 पार हो जाएगा एक excel फाइल एक कारिपुस्तिका के रूप में क्यों जाना जाता है बताओ workbook इसको क्यों बोलते है एक्सल फाइल को workbook क्यों बोलते है इसमें text और data सामिल कर सकते हैं यह संसोधित क्रिया किया जा सकता है ये कारेपत्र को और चार्ट सीट सहीत कई सीट सामिल कर सकते हैं इसमें कारेपत्र को मतलब वर्क सीट ठीक है इसमें वर्क सीट और चार्ट सीट मतलब चार्ट सीट आपका जो होता है वो और भी कई जो सीट होते हैं उसको सामिल कर सकते हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, वर्क बुक बोलते हैं, हाँ एकदम सही है, C आप्सन सही है, इसमें वर्क सीट और भी कई, चार्ट सीट, टेबल सीट, ये सब कुछ हम इसमें समयित कर सकते हैं, इसलिए इसको वर्क बुक बोला जाता है, C आप्सन सह ही होगा 32 नंबर World 2000 में इस्तमाल की जाने वाली दो बेसिक स्थ निम्न में से कौन सी है आटो शेट या क्लिप आट है डर फुटार वस्तू और चित्र बनाना वर्टनी या व्यकरं वर्ड ہजार में इस्तिमाल की जाने वाली दो बेसिक ग्राफिक्स निम्न में से कौन सी है इससे पहले वो ग्राफिक्स नहीं थी इसका आंसर बताएं क्या होगा हाँ एरा इसका हिमान सू जी एक बार फिर सभी लोग सेयर करो बच्चे कहां चले गएं एरा एडिट्स प्लस का गोविन जी यादो जी का आंसर ए है राकेश जी का ए है नेचर बाई अवी जी का आंसर ए है मुहमाद आसीब जी का भी है अर्चना जी का सी आ रहा है सोहित जी का ए है अमबेज जी का यही है सर अच्छा ए है आटो सेप और क्लिप आट यह दोनों जो है यह आपके वर्ड जो 2000 था MS Office बोला जाए जो सूट आया था 2000 वाला उससे यह वर्ड में क्या हुआ था लाया गया था वर्ड 2000 में लाया गया है इसको ए उप्सन करेक्ट होगा किस साल Microsoft Office को पहली बार रिलीज किया गया था Microsoft Office जो है न उसको सबसे पहली बार कब रिलीज किया गया था जल्दी से बताईए Microsoft Office को कब रिलीज किया गया था पहली बार ये कुछ ऐसे कोश्चन है जो जनरल आ जाते हैं किसी टॉपिक से जिनका रिलीवेंट नहीं होता है 1989 नहीं 1990 में रिलीज किया गया था 19 नवंबर 1990 को जारी किया गया था ठीक है Microsoft Office को System का Main Circuit Board Unit क्या है System का जो Main Circuit Board Unit होता है उसको क्या काते हैं Computer Program, Control Unit, Motherboard या RAM जल्दी से बताओ क्या होगा इसका आंसर अवनिस पांडे 90 आरा सोहित कुमार जी सी आंसर दे रहे हैं संतोस जी सी यू काते हैं Motherboard करते हैं Ambez जी का आंसर सी विसाल जी का अविराज दुबे जी का ग्यान जी का पिंटो जी का बी आरा है Control Unit नहीं भाई साहब जो Main Circuit Board होता है उसको Motherboard काते हैं कहते हैं motherboard काते हैं ठीक है Motherboard एक Control Unit ठीक है यह किस में होता है CPU में होता ए यस एलई यू कसी में होते हैं आपके CPU के पाट होते हैं ठीक है तो यहाँजब यहाँ पर आंसर क्या होगा मदर बोड़ का छंटोल यूड यूट नहीं अधर बोड़ होगा करेक्ट हो रहा हूंग पाणिसको ट्रेक में विभाजित किया जाता है जिसके बाद इसे उफ्विभाजित किया जाता है उसे क्या करते हैं जो track होताना फिर से इसको त्राक है उसको ऐसे फिर से भी भाजित किया जाता है ह्थीस में यह platers होते है norma को फिलेटर और यह अर झाला यह पूरा क्या करते है करें इसको उसाइन क्या करते हैं यो क्या जल्दी से बताऊ, B होगा B, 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 34 का C आ रहा है, सेक्टर होगा नसीम जी का B है, अभिसेक जी का B है, गुबिंदीद्यादौ जी 20, अविनास पांडे जी का सेक्टर आ रहा है, अजे जी का B है, अभिसेक हिन जी मुहन, असीब जी, अभिसेक, प्रीती दिवेदी जी, चलिए, सभी लोग sector बता रहें, एकदम जाहिड सी बात है, यह आपके क्या होते हैं, यह sector होते हैं, और पूरा क्या का लाता है, ट्रेक का लाता है, तो यह क्या होगा, sectors होगा, B आपका correct होगा, अगला है, 36 नंबर, निमलिखित में से computer के 4 महत्वपूर कारे का सही करम क्या है process, output, input, storage, input, output, process, storage, process, storage, input, output, input, process, output, storage, कौन सा सही करम है, बताइए, अच्छा चलिए, वो जो भी आपको वीडियो चाहिए, lecture चाहिए, वो आप लोग क्या करना, मेरे इस वीडियो के comment में करना, क्यूंकि यहां का comment बाद में नहीं देख पाते हैं, बहुत दिक्कत हो जाता हुगा, यहां पर comment करोगे, तो देख लूँगा, B आ रहा है, पिंटूक जी का answer, B है, गोविन जी का answer, D है, अभिसेख जी का B है, सोहिद कुमार जी का D है, जे जी का D है, B है, जूम कर दो सर, जूम कर दें, ये लोग जूम कर दें, जल्दी से बताओ, जल्दी से, D, क्या जी का answer, D, गोविन जी का D, कुछ लोगो का C, अरे भाईया देखो, पहले आप क्या करोगे, कीबोर्ड से, चाहे किसी से input दोगे, वो input आपके कहां जाएगा, CPU में जाएगा, और CPU में ये input क्या होगा, प्रोसेस होगा, प्रोसेस होने के बाद जो result आएगा, उसको क्या कहे आउटपूट, वो monitor पे अगर सो करना चाते हो, तो सो करेगा, और उससे store करना चाते हो, तो store कर लो, ठीक है, तो input आएगा, फिर उस पे CPU काम करेगा, काम करने के बाद आपको result मिलेगा, और उसे store कर लोगे, तो D answer क्या होगा, सही होगा, D answer सही होगा, चलो, next, lane के किस प्रक और वाले model में, या peer to model, देखो, जो आपके network होते हैं, दो model में काम करता है, computer network, peer to peer, मतलब, peer to peer मतलब, हर एक individual को connect करना, इसमें क्या होता है, कोई server नहीं होता है, कोई client नहीं होता, सब independent होते हैं, लेकिन सब एक दूसरे से क्या होते हैं, connect होते हैं, ये इससे connect रहेगा, ये सब्सक्राइब करने वाला कौन होगा, इन सबको हेंडल करने वाला ये बीच का computer होगा, इधर आपका computer है, इधर computer है, इधर computer है, सबको हेंडल कर सकता है, बीच वाला server, ये server based होता है, ये LAi shy दोनों में हम यूज़ कर सकते हैं, C answer सही होगा, C सही होगा दोनों में यूज होगा लेन का जो connection है ये तो network बनाने के लिए काम आता न तो हम कहीं भी कर सकते हैं तो को इसमें भी lane लगा सकते हैं और इसमें भी lane से connect कर सकते हैं तो दोनों में कर सकते हैं दोनों में lane यूज कर सकते हैं सब लोग गलत जा रहे हो C correct answer होगा यह जो connection हम बनाएंगे server से यह किसके तुरू length cable के तुरू ही तो बनाएंगे अचाहिए peer to peer भी बनाएंगे तो lane connection के तुरू ही बनाएंगे तो C answer होगा 38 number question निमलिखित में से कौन सी layers encryption और description मतलब encrypt करने के लिए और decrypt करने के लिए encoding और decoding के लिए compression के लिए कारे करती है बताओ transport layer, session layer, presentation layer या उप्रयोक्त सभी कौन सी ऐसी layer होती है OSI model के 7 layer होते है OSI model में 7 layer होते है बताओ कौन कौन से होते है physical layer होता है इसके उपर कौन सा होता है जल्दी से बताओ physical के बाद कौन सा layer होता है data link layer होता है तुम लोग भूल गए अभी just ही तुम्हें पढ़ाया हो data layer के बाद network layer होता है network के just उपर कौन सा होता है network के उपर आपका transport layer होता है transport के उपर कौन सा होता है जल्दी से बताओ presentation होता है session होता है क्या होगा सेशन लेयर होगा उसके बाद से आपका उसके बाद से यहाँ पर प्रिजेंटेशन लेयर होता है उसके बाद उपर कौन सा सबसे उपर कौन सा होता है अप्लिकेशन लेयर होता है यह application layer होता है तो यह आपके 7 layer होते है OSI model के तो यह किसमे होता है encryption description यह आपका presentation layer में होता है किसमे होता है presentation layer में होता है ठीक है क्या किसमे होता है इसमें होता है देखो data भेजा जाता है तो कैसे भेजा जाता है ऐसे भेजा जाता है जिक सेंड होगा ऐसे और रिसीब कैसे होगा रिसीब इसके थ्रू होगा क्योंकि फिजिकल में क्या आते हैं केबल आते हैं वाइफाई आते हैं तो यहीं से डेटा आपके जाएगा और ऐसे रिसीब होगा रिसीबर एंड में ठीक है सेंड ऐसे होगा और रिसीब ऐसे होगा दोनों में अलग-अलग एंड हो जाता है कौन पहले कौन बाद में तो यह द्यानों सी इसका करेक्ट आंसर होगा 49 नंबर नीचे दिये हुए विकल्पों में से चुने इंटरनेट किस प्रकार का सिस्टम है सॉफ्ट्वेयर बंडल है वेब पेज है वेब साइट है या से बताओ डी पिन्टू जी पुस्पेंद्र जी डी आंसर दे रहे हैं गोविन यादो जी नसीम जी सभी के आंसर डी आ रहे हैं बहुत बढ़िया अविसे खिंजी हिमान्सु गोविन देवेंथ प्रभास दिवान्स नाम है अच्छा, अर्चना जी का, असीव जी का, सी आंसर है, वेबसाइट नहीं है बाई, इंटरनेट वेबसाइट थोड़ी होती है, इंटरनेट जाने नहीं वेबसाइट होगी, इंटरनेट नेटवर्क का कनेक्शन होता है, ये क्या होता है, नेटव नेट्वच और को इंटैरणेट कहते हैं। थीक है। Linep को गाजाल होता है आपस में जो कई नीट्वर्क बनाते हैं। इसी को इंटर्नेट कहते हैं। D. चौन-10 और बचे हैं। निम्न में दिये गए विकल्प में से कौन सा email address के दो भाग हैं बताओ email में दो भाग होते हैं जैसे लिखा जाए परिक्षा प्लस at the rate zmail.com यह लिखा गया तो यह परिक्षा प्लस क्या होगा और at the rate के बाद zmail.com क्या होगा तो बताओ उप्योग करता का नाम या street address कानूनी नाम phone number यह तो बेकार चीज़ है उप्योग करता का नाम और domain नाम नाम के पहले अक्षर और password यह भी नहीं होता यह थोरी होता है password तो हम फिल करते हैं उप्योग करता का नाम है और street address street घर का address और वो सब मांगता थोड़ी यह गली का address यह क्या होगा एक दो तीनों को हम cancel कर दियें बचा क्या यह क्या है उप्योग करता का नाम जो user है उसका नाम है और यह क्या है आपका domain है ठीक है जैसे domain मैंने बता था ना .com ठीक है यह सब क्या होते है domain होते .info .org .uk यह सब क्या है domain है तो इसका answer क्या होगा C correct होगा 41 number question आपके screen पर है PDF मिलेगा PDF के लिए निश्चिंतर हो Telegram जोइन कर लेना परिक्षा प्लस का Telegram जोइन कर लेना जो इस वीडियो के description लिंक पर है परिक्षा प्लस का Telegram PDF के लिए पूरा लागतार PDF मिलेगा जब तक आपका ASI Exam नहीं हो जाता है – user और computer hardware के बीच interface का कारे करता है कौन? mouse, keyboard, operating system या internet कौन ऐसा है जो user और computer hardware के बीच interface का काम करता है जलदी से बताओ इंटर analytical के लिए काम क्या करता है दिखाव यह user होता है user किसे interact करता है आपके system से करता है hardware से करता है कोई भी user मालो मैं monitor को assess करूँ चाए printer को assess करूँगा print command दे रहा हूँ मालो मैं यह कुछ print करना है computer से तो मैं computer को print command दूँगा तो printer को assess करने के लिए मैं computer को print command दे रहा हूँ तो वो command कैसे printer तक पहुँच रहा है उसको ले जाने वाला एक क्या है software है जो वो software है वो कौन है operating system है और ये hardware हो गया आपका क्या printer हो गया तो इन दोनों के बीच में communication कराने वाला कौन होता है operating system होता है C answer correct होगा next हम कहाते हैं 42 number computer के संबंद में batch file क्या है जो batch file होती हूँ क्या है वे letter जो BAT के साथ सुरू होती है वे batch में फाइलों को रखने में मदद करती है वे batchों में दिशाओं को रखने के लिए मदद करती है ये तो वैसे बगपास option भर दिया गया है वे आदेसों को एक समू में रखने में मदद करता है और उन्हें एक के बाद एक run कराता है जल्दी से बताओ batch क्या होता है operating system में batch file होती है वो क्या होती है D answer आ रहा है बहुत ही बढ़िया बहतरीन एकदम जबरदस गोविन जी, पिंटू जी, लवकुमार जी, अविराज जी, सुनील जी नसीम जी सभी का भैतरीन आंसर आ रहा है D एकदम सही है D सही है बहुत बढ़िया D वाले ये क्या करता है जो भी आप instruction देते हो ना आदेशू को, उस instruction को क्या करता है ये crum wise रख लेता है और जिसकी जैसी priority होगी वो instruction, वो process क्या करता है process चाए instruction कुछ भी बोलो, ये process क्या होगा run होता रहेगा, एक एक करके अपने priority के recording, तो आपका D answer correct होगा इसमें रोम में संग्रहित अस्थाई प्रोग्राम जो की 140 रूप से computer निर्देश को निस्पादित करना शुरू कर देता है, वो है रोम में एक प्रोग्राम होता है जैसे आप computer on करते हो वो run करता है और पूरे आपके system को चेक करता है, आपके internal system, जो भी आपके USB है, आपका RAM सही लगा है कि नहीं लगता है operating system को, अगर सब कुछ चेक हो जाएगा, फिर वो क्या करता है बूट करता है, बूट का मतला बूटिंग किसे करते हैं जब आपका operating system memory में load होता है उसी process को बूट करते है ठीक है, तो वो program कौन सा होता है BIOS होता है, जो wrong में होता है जैसे system on करते हो BIOS program run करता है आपके system को चेक करता है properly आपका system सही है RAM ओम ढिला नहीं, अगर RAM ढिला है 222 की आवाज करना सुरू कर देगा चाहे hard disk में कोई दिक्कत है तभी भी 2222 की आवाज सुरू हो जाएगी तो ये समझ लेना कोई ना कोई दिक्कत है, BIOS आपको बताता है आपके system में दिक्कत है ब्लेक स्क्रीन आ जाएगा 2222 की आवाज होगी ऐसे system problem होने लगती है ये आपका सही होगा इसमें 44, computer स्मृति में क्या होते है RAM, ROM, P-ROM या उप्योक्त सभी जल्दी से बताओ memory, स्मृति मतलब क्या होगा memory बाता है computer memory में क्या होता है RAM, ROM, P-ROM या सभी बहुत ही बढ़िया ज्वावर से बढ़िया सभी होते हूँ प्योक तो सभी D सही है, सभी रहे क्या है memory है आपकी ये अगला question है buffer एक device storage area है buffer जो होता है क्या है device storage area है actually ये buffer जो होता है बहुत short time के लिए होता है ये जब आप कोई process है suppose लो ये CPU है CPU है यहां आपका arithmetic logic unit होता है ALU होता है तो जब आपका hard disk से कैसे में आपका RAM में कोई भी process आपने open किया तो वो process कहां open होता है RAM में open होता है कहां RAM में जैसे बंद होता है फिर से वो मालो video player है VLC उसको जैसे open करते हो तो जब वो खुलता है ना तो वो किसमें खुलता है RAM के मेमोरी में खुलता है अब उस process को process होना है CPU के द्वारा ठीक है वो processor में CPU मिलना है चलना है उसके हर एक जो भी चीजे होंगी उसके एक एक program क्या होगा run करेगा CPU में process होगा वो सब internal आउता है आपको पता नहीं तो एक एक चीज मालो उसमें कोई player है उसका sound program जो है वो run कर रहा है ठीक है कुछ देर बाद उसको कहा अस्थाई रूप से store कर देगा buffer storage एक किसी में होता है कैसे memory की तरह वो भी होता है ठीक है buffer storage होता है कुछ देर के लिए वहाँ program रख दिया जाता है फिर वहाँ से हटा लिया जाता है यसे कोई भी instruction दिये computer को कि 2 plus 2 आपको add करना उसने 4 add किया और आस्थाई रूप से इसको पहले buffer में रखेगा फिर बाद में ये RAM में जाएगा फिर original आपका जहाँ store करना वहाँ चला जाएगा इसे screen पर दिखाना है वहाँ चला जाएगा तो buffer एक आस्थाई होता है ये बाद में क्या होता है अपने आप flash होता रहता है मतलब delete होता रहता है तो data आस्थाई रूप से store के लिए होता है ठीक है अस्थाई नहीं आस्थाई रूप से बहुत बढ़े 100 परस हो गए बदाई हो सभी को निमलिखित में कामिलान करिए vacuum tube transistor IC इधर है तीसरी पीड़ी दूसरी पीड़ी पाली पीली जल्दी से बताओ क्या होगा इसका अंसर इसका अंसर जल्दी से बताओ क्या होगा 46 vacuum tube पहले जनरेशन में आया था तो पहली पीड़ी का होगा transistor दूसरे पीड़ी में आया था और IC आपके थर्ड में आया था ठीक है IC और उसके बासे आपका क्या है VLSI model ultra large scale very large scale integrated circuit और ultra large scale integrated circuit यह है आपके चौते और पचवे में ठीक है तो यह आपका मिलाप होगा पहले का C पहले का C कहां यह है दूसरे का B दूसरे का B यह है थर्ड का यह है option A correct होगा Google की अस्थापना किस वर्स होई थी बताए Google की अस्थापना किस वर्स होई थी बताए Google जो है Larry Page और कौन है दूसरे आपके सर्जी बेरीन Larry Page दौरा Google की अस्थापना की गई थी Mento Park California US में कहां पे Mento Park California US में कब होई थी इसकी 4 सितंबर 1998 में 4 सितंबर 1998 में हुआ था यह 1998 1998 ठीक है Larry Page यह आप सुन 20 ही होगा Excel समीकराण यह देखो formula लिखा if 40 less than 10 0 1 इसका मान क्या होगा बताओ answer क्या आएगा जल्दी से बताओ इसका if का एक logic Excel में formula लिखा गया है तो इसका answer क्या होगा अरे एकदम हो जाएगा अदत थोड़ा जूम करें लो if 40 less than 10 क्या इसका answer होगा B 1 सब बोलने 10 अरे 10 कैसे आएगा भाई यह कॉमा है 0 लिखा है कॉमा 1 लिखा है देखो जो if का statement होता ना formula वो ऐसा होता है यहाँ होता है condition जो भी आप condition लगा दो और यहाँ होगा यहाँ होता है true अगर condition आपकी true होती है तो यह value print करेगा अगर condition false होती है तो यह value print होगा तो यह condition क्या है क्या 40 जो है 10 से कम है नहीं न तो यह condition क्या होगई false होगई तो false की condition में कौन सी value print करेगा यह वाली तो answer क्या होगा D होगा वन आपका सही होगा जीरो नहीं आएगा भाई साहब वन आएगा जीरो नहीं चालिस कहां से कुछ लोग ये option दे रहे हैं मतलग कुछ भी दिमाग नहीं लगा रहे हो इफ मतलग यदी 40 is less than 10 नहीं 40 less than कहां 40 तो greater है तो ये condition false हो गई और false होने में दूसरी value वैलू प्रिंट होती है तो 1 होगा इसका answer डी नेक्स्ट 49 नंबर निमलिखित का मिलान करें सेट वन सेट टू एंटी एफस फेट 32 एक्स फेट ठीक है ये क्या होता है पें ड्राइव अंडियाय में देखो हार्ड डिस्क में जो आती है ना ये एंटी एफस एंटी मतलब विंडोज एंटी में आई थी इसलिए इसको नाम एंटी एफस रखा गया है एफस का मतलब क्या होता है फॉर्मेट ड्राइव फॉर्मेट ड्राइव एफटी का मतलब क्या होता है फाइल एलोकेशन टेवल फ्लाइल एलोकेशन टेवल यह होते हैं फ्लेश ड्राइव में यूज होते हैं यह कहां होते हैं पेंड्राइ वो डिस आती थी उसमें मैक्सिमम इसकी मैक्सिमम कोई फाइल जो होगा किसी भी हाइडिस में 4GB क्या लावा अगर 4GB से कम होना चाहिए, कोई फाइल किसी המ׆ज़िस में सेव कर रहे हो चाहे किसी क्या होनी चाहिए अर पा सबसेश कर और पार्टिसविस की 서 पार्टीशन जो होगा वह 8 GB से कम का होना चाहिए तो यह होता था एक्स्टेंडड वर्जन आया यह आया एक्सफीएटी ठीक है एक्सफीएटी आया कि ठीक है यह मैस डॉस में होता था यह आपके उसके आगे वाले में आ गया विंडोस टुवन टुथाउजेंड एक्सपी में आया एक्सफीएटी में क्या हुआ कि यह मैक्सिमुम फाइल हट गई मतलब इसका कोई कितने भी जीबी का फाइल तुम रगा सकते हो और पार्टीसन भी अपने हिसाब से कर सकते हो कितने भी जीबी का कितने भी अंबी का कर सकते हो ठीक है लेकिन इसमें limit था F8032 में तो ये दोनों flash drive के लिए हैं ठीक है तो ये क्या हो जाएगा ये extended है एक तरह से तो ये F8032 flash drive के लिए अनुकुलित होता है था ये flash drive के लिए अनुकुलित और XFED क्या अधिक्तम file size नहीं सॉरी देखो F8032 से ये match करेगा क्योंकि इसमें अधिकतम file size कितनी हो सकती है 4GB से कम हो सकती है इससे जादे नहीं हो सकती है तो ये इससे match करेगा XF80 क्या होगा ये flash drive के लिए अनुकुलित था ये भी था लेकिन ये अब इससे जादे match खा रहा है F8032 ये जादे main role play कर रहा है इसमें कोई बाउंडेशन नहीं था और NTFS में भी बाउंडेशन नहीं था आज को जो भी हमारे laptop में hard disk का रहा है ठीक है chap and drive वो NTFS बेज जा रहा है ठीक है तो इसमें क्या होता है आप कितना भी partition कर सकते हो limit कोई नहीं है कितनी भी जो भी कोई भी file चाहे हो कितनी zb की हो कहीं कोई भी save कर सकते हो ठीक है तो यह मूल रूप से किसके साथ सुरू हुआ था एंटी के साथ सुरू हुआ था इसलिए NTFS बोला गया तो पहले का A थाड का भी पहले का A थाड का B कहा है थाड का B और सेकेंड का C यह अंसर होगा ठीक है next dot rar डेको dot rar फाइलों में रार का अर्थ होता है रोसल आर्काइव रिमोट आर्काइव रिडूस्ट आर्काइव रिसाइज आर्काइव रार फाइल जो होती है ना compressed फाइल होती है क्या होती है कोई भी चीज अगर हम compressed करना चाहें जिप फाइल जिसको हम बोलते हैं ठीक है यह compressed फाइल होते हैं बड़ी कोई फाइल है डेट सारे पीडियव है उनको जिप फाइल बनादो बहुत कम mb में जिप फाइल होती है तो उसी को तो रार फाइल बोलते हैं ठीक है तो रार का मतलब होता है रोसल अरकाइव यह आपके 50 पूरे के पूरे कोश्चन हुए है 50 कोश्चन कर लिये थे आज 51 नमबर कोश्चन आपके स्क्रिन पर है इसका आंसर कमेंट करिए जल्दी से सभी लोग और ये मैंने बेसिक जो लोग मेरी क्लास देखे होंगे उसमें तो मैंने पढ़ाई रखा है तो जो लोग नए है इस चैनल पर उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहा है जो रिवीजन क्लासेज फॉर ASI चल लही है उसके 12 होगा बहुत ही बढ़िया मेरे कोश्चन पढ़ने से पहले कम्प्यूटर के कीबोर्ड में F से प्रियोग होने वाले फंसन बटनों की संख्या कितनी होती है जल्दी से बताओ राहुर राना जी नमस्कार F12 बारा है बहुत बढ़िया 12 बारा बारा एकदम जोरदार तरी से कर जितने लोग आओ 10-10 से अर करो सभी को खुसकबरी मिलेगी सब के सब ASI में सेलेक्ट हो जाएंगे जल्दी से बताओ बारा होगा 12 फंसन की होती है जो आपके फंसन की होते है वो कितने हैं 12 होते हैं और ये कई बार एकजाम में पूछा भी गया है जनर्रल कोश्चन है ये आपसे कोश्चन पूछा भी गया है नेक्स्ट बोल एक कंप्यूटर प्रोग्राम का एक सेट जो कंप्यूटर को अधिक कुसलता से काम करने में मदद करता है क्या है जावा, DBMS, सिस्टम सॉफ्ट्वेर, एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर क्या है, कंप्यूटर प्रोग्राम का एक सेट जो कंप्यूटर के कारे करने में काफी मदद करता है जल्दी से बताइए बी आंसर होगा अंकित जी, मून जी का अंसर भी है धननजे जी का अंसर भी है बहुत बढ़िया, आदित जी आदित चोहां जी का अंसर भी है मौममस साजिस जी का अंसर विकाज जी का भी है विवेक जी का भी आरा रखेश जी का आज EDITS PLUS का बी है राजबादूर जी का भी है आज संख्यावल कितने हो जाने चाहिए डेड़ सो पार हो जाने चाहिए कल 100 हो गए थे आज 1500 पार होने चाहिए एक बार 2000 तरही केसा आप लोग सेर करें सिस्टम सॉफ्ट्वियर होगा ठीक है? सिस्टम सॉफ्ट्वियर दो होते हैं आपके main एक आपका होता है सिस्टम एक होता है आपका कौन? application सॉफ्ट्वियर तो सिस्टम सॉफ्ट्वियर वो होते हैं जो आपके सिस्टम के साथ मिलते हैं जैसे internet explorer हुआ ठीक है? word हुआ MS word नहीं, word जो होता है वो notepad हुआ, ये क्या है? system सॉफ्ट्वियर है utility सॉफ्ट्वियर इसमें होता है utility सॉफ्ट्वियर जैसे आपका disk cleaner हुआ disk fragmentation हुआ तो ये सब क्या है? ये आपके antivirus वाले जो मिलते हैं ये utility सॉफ्ट्वियर होते हैं तो ये system सॉफ्ट्वियर, application सॉफ्ट्वियर में MS office हो गया Excel हो गया, PowerPoint हो गया MS office का word हो गया Excel, PowerPoint हो गया, Chrome हो गया ठीक है? Mozilla, Firefox हो गया इतने भी application आएंगे, वो application सॉफ्ट्वियर हो जाते हैं Java के programming language है, ये क्या है? programming language वो कैसी? high level language है कैसी है? high level language है, इसका answer be correct होगा MS word में F at key को तीन बार दवाने से ये घर पे जाके प्रियोग करना, मैं बोलता हूँ ना प्रियोग से जादे समझ में आता F at key को तीन बार दवाने से क्या select हो जाता है? बताइए, word, sentence, page या कुछ नहीं अंकित जी, paper देखने के बाद ही हम कुछ cut-off का analysis कर सकते हैं अभी नहीं expected cut-off इतना जान लीजिए कि आपको कितने marks लाने हैं? सब ही को at least कम से कम 250 प्लस करके आना है 200 प्लस marks लेके आने हैं आपको जल्दी से 260 प्लस मान के चलो 260 प्लस क्यूंकि typing है अगर typing विपिंग नहीं होती तह तो और जादा तरुन जी का अंसर A आ रहा है स्लेबस से बाहर कुछ नहीं आएगा स्लेबस के एकॉर्डिंग आएगा स्लेबस से बाहर कुछ नहीं आएगा ठीक है? स्लेबस से बाहर कुछ नहीं आएगा चलिए 300 से उपर रहोगे तो काई चिंता कर रहे हो? क्योंकि देखो क्या है ना कि यहां पर कई केटिगराइजेशन है क्योंकि कुछ बच्चों के स्टेनों देना पड़ेगा तो वहां से फेल हो जाएंगे तो फिर बच्चों को थोगी बुलाएंगे ठीक है तो उस हिसाब से एकॉर्डिंग होगा ना कुछ लोग कामर्स वाले हैं तो उसको एक बल्क में लोगों को लिया जाएगा बाद में वहां से छटनी होगी यहां से आते हैं क्या होगा यहां पर F8 की से क्या होगा वर्ड नहीं सेलेक्ट होगा F8 की से एक बार दगाओगे तो वर्ड सेंड होगा तीन बार दबाओगे ना F8 की को अगर थी टाइमस आप प्रेस करते हो तो पूरा का पूरा सेंटेंस क्या होगा सेलेक्ट हो जाएगा पूरा सेंटेंस क्या हो जाएगा सेलेक्ट हो जाता है ओप्शन बी करेक्ट होगा इसमें ठीक है option B correct होगा तो एक बार सभी लोग से यह और लाइक जरूर करते रहें बी वाले सही होते हैं PowerPoint में presentation के लिए यूज करने वाला रेडिमेट style को क्या कहते हैं जो PowerPoint होता है PowerPoint presentation जो रेडिमेट style होता है उसको हम कौन सा नाम देते हैं जल्दी से बताई rendering क्या होगा कि चलिए count वाले counts काफी लोग मिले है धने जी भी आ रहा है अंकिजी का आ रहा है चलो A आ रहा है, किसी का, किसी का B आ रहा है, थीम आ रहा है, स्लाइड सो आ रहा है राजबादू जी टेंपलेट के साथ जा रहा है, राकेश कुमार जी डी के साथ जा रहा है चलिए, राकेश शुकला जी का अंसर B आ रहा है, ग्यान गुरु जी आ चुके हैं, D के साथ, राकेश शुकला B, कृष्ण कुमार जी आंसर B दे रहे हैं, आसीज कुमार का अंसर B है, मुन जी का अंसर B आ रहा है, चलिए, कुछ लोग स्लाइड सो में आ है, स्लाइड सो लगो गया थीम और टेंपलेट में चाहिए था लोगों को थीम और टेंपलेट में कंफ्यूजन ओना चाहिए था जो आप पावरपॉइंट में प्रिजेंटेशन बनाते हो तो उसके लिए यूज करने वाला readymate style मतलब जो आपके सामने ये बन के आता है ना ऐसा कुछ यह होता है paste order ठीक है यहाँ पर इसको paste order बोलते हैं अब यहाँ title होता है यह आपके ppt का एक present वो है slide है तो इस slide में अगर by default आपको कोई क्या लेना हो presentation के लिए use करने वाला readymate style कोई readymate style लेना है तो उसको क्या कहते हैं उसको template कहते हैं उसमें पूरा का पूरा style ही template theme तो उसके color को और उसके background को change कर सकते हैं वो होता है template क्या हो जाएगा उसमें हर एक पूरा presentation बना रहेगा आपका हाँ D नहीं होगा अच्छा D है क्या template हाँ D ही होगा template होगा D आपका answer होगा next हमाते है MS office software package में कौन सा software database management system DBMS का कारे करता है management system भी लगा हुआ है तो Excel, SS, Publisher या MS, OneNote जो Excel भी होता है वो भी database होता है लेकिन database management system की बात कर रहा है तो वो कौन सा होगा प्रियंका सर्मा जी का answer B आ रहा है, गुलफान जी का answer D आ रहा है, ग्यान जी का answer B है, पौनिश विस्ष कर्मा जी आ चुके है, MS SS के साथ धननेंजे जी का अंसर SS विसाल जी का SS सा रहा है, मोहित गुरजर का B, राकेश जी का B, मोहित जी का बी इनुशत खान जी का बी मौमस साजद का आंसर बी है राकेश जी बी के साथ धनेंजे जी MSSS बहुत बढ़िया बहतरीन एकदम सभी लोग जान रहे हैं ये आपका DBMS database management system की तरह क्योंकि इसकी जो file ये होती है न वो आपके जो advanced database management system है जैसे oracle है ठीक है SQL है MySQL इन सभी में क्या हो जाती है इनकी file को हम inherit कर सकते हैं मकलब ले सकते हैं ठीक है तो ये आपका क्या हो जाएगा MSSS दो हता है वो database management system है अब बताओ MS Excel में default font और font size क्या होता है इतना गौर कि ये हो चाहे Excel हो चाहे MS Word हो उसमें default आपका font क्या होता है और font की size क्या होती है किसी ने गौर किया है क्या होता है स्वागत है RPG आप new student है आपका परिक्षा प्लस परिवार में जोरदार तरीके से स्वागत है एक बार सभी लोग इस session को share और like जरूर करते रहें जो लोग नहे हैं इस channel को subscribe कर लें ताकि ASI के basis पे जो revision classes चलने हो आपको proper मिलती रहें मैं last में यही कहूँगा कि भाईया last समय चल ला है आपका और last में practice max mn perfect तो जिन्हें ASI का अभी तक practice नहीं शुरू किया है at least practice शुरू कर दें अगर आपने कहीं से test ले रखा है maximum बच्चे को test series चाहे market में जा रहा है तो 160 question के test मिल ला है लेकिन वो 160 question गलत है उस पे कभी मत preparation करना 200 question पे करो और वो भी online करो तो हमारे है 149 में 149 में 10 full length test है और 40 आपका sectional test है जिसे आप परिक्षा plus app से ले सकते हो कहां से ले सकते हो परिक्षा plus से subscribe कर सकते हो ठीक है चलिए इसका answer क्या दोगे 11 points calibrary बहुत बढ़िया ये आपका सही है option A सही है 11 जो होता है ये word में भी होता है और excel में भी होता है D नहीं D नहीं 15 नहीं होता 11 होता है 11 जो होता है calibrary font होता है by default और size क्या होती 11 होती है ये देखना open करके आज ही देखना किस table में operating system file की जानकारी रखता है जो operating system है OS है आपका किस table में आपके file का पूरा जानकारी रखता है file allocation table file index table directory index table उपरियोक तशभी इसमें से क्या answer सही होगा जल्दी से बताए RPG अभी तो मैं ये class लही रहा हूँ एक डेखनटा आपकी जो भी बाकी आपका जो होगा वो marathon classes जैसे reasoning हुआ maths हुआ ये आपको मिल जाएगी Tuesday से मिलने लगेगी एक बार सभी लोग share जरूर करें आज हमें डेख सो पार करना है इस session को एकड़ मर्पिज जी आपकी बातों को team द्वारा जो है संग्यान में लिया जाएगा और ये कार्य जल्द से जल्द किया जाएगा संदीब बगिल जी का answer BNL जी का D आ रहा है रुबी राव जी का answer C है तरुन चाहर D का answer D है पिंटू जी का C है चलिए आप लोग को जो computer में मुरे से बस ये बताओ कुछ बच्चों ने बोला programming language के questions करा दे मैं जरूर कराऊंगा next topic हो सकता आपका वही हो जिसके जो भी problem है जो chapter आपको दिक्कत दे रहा है आप मेरे इस video के समाप्त के बाद या नहीं जब समाप्त हो जाती है video वहाँ comment करिएगा वो topic जरूर कराया जाएगा 56 का answer B है चलिए जवद बहुत बढ़िया B आ रहा है B नहीं A होगा allocation table कल ही मैंने FAT32 की बात किया था NTFS की बात किया था ठीक तो ये सब क्या था FAT32 मतलब file allocation table होता है इसमें आपका operating system पूरे file को क्या होता है A table में allocate करके रखता है जिसको जो जरूरत होती है वो वहाँ से process होता रहता है ठीक है तो A आपका सही होगा file allocation table होगा A, A correct होगा यहाँ देखो warm booting warm booting के लिए shortcut की क्या है दो प्रकार की booting होती है booting का मतलब कल ही मैंने आपको बताया था booting का मतलब होता है जब आपका operating system किस में load होता है memory में load होता है उस process को क्या करते है booting करते है booting क्या process है जब operating system आपका memory में load होता है उसी को booting process करते है तो booting दो प्रकार का होता है एक होता है warm booting ठीक है warm booting होता है और दूसरा जो होता है वो cold booting होता है तो cold booting क्या होता है warm booting क्या होता है उसके shortcut की पूछा यता है warm booting क्या होता है कि जब हम system आपका on है system आपका on है उसको restart करते हो ना तो restart को क्या करते हैं warm booting करते हैं लेकिन अदम system आपका बंद है power supply खतम है, जब power button आप दबाते हो, और power button दबाने के बाद आपका जब system on होता है और BIOS से आपका क्या होता है, operating system memory में load होता है, उसको क्या कहते हैं, cold booting कहते हैं उसे cold booting कहते हैं, यह ध्यान रखना, तो यह कई बार push दिज़ सकता है, तो इसको ध्यान रखो इसका shortcut की क्या होता है, control, control plus art plus delete, control plus art plus delete में कई चीज़े आ जाएंगी तो वहाँ से आप restart भी कर सकते हो, आपका कई सी चीज़े दिखाएगा यहाँ पर, यहाँ पर restart के लिए भी आएगा, ठीक है उसके बास से आपका task manager भी इस पर आता है, क्या आता है, task manager भी आता है, और भी कई process यहाँ पर दिखाते हैं इस पर जरूर बताया जाएगा, RPG एकदम निश्चिनत रही है, इस पर पूरी वीडियो एनलेसिस करके बताई जाएगी, अविनास पांडे A आ रहा है, चले, control R delete सही है, A वाले एकदम correct होंगे A वाले correct होंगे, R tap 4, नहीं, control R delete के लिए warm booting होता है, वहाँ से restart करता हो, R tap 4 करोगे direct shutdown हो जाता, R tap 4 करके enter मारोगे, तो direct shutdown होगा, ठीक है, जब तक आप option नहीं चूज करोगे, R tap 4 दबाने के पास आपके dialogue box खुलता है, लेकिन वहाँ by default shutdown होता है, अगर inter मारते हैं तो shutdown हो ज होता है, लेकिन control R task manager का भी होता है, लेकिन warm booting का भी होता है, वहाँ से आप choose कर सकते हो, कि मुझे restart करना हो, restart का option आता है, next, hard disk में उत्पन, error को पता लगाने के लिए, किस command का use करते हैं, format, clear R, chk, dsk, disk compression, बताइए, hard disk में कोई error है, उसको पता लगाने के लिए, चाहे कोई bug file है, उसको पता लगाने के लिए, क्या करते हैं, जल्दी से बताओ, इसका क्या होगा, बी answer आ रहा है, chk, dsk, b, राहूल जी का edit plus, b, रोहित जी का answer b है, share करते रहना, आज हमें 1500 पार करना है, इस संक्यावल को, जल्दी से answer कमेंट करो, नितिन जी, d आ रहा है, रिसी जी का, b, आ रहा है, रजनीज जी का d है, आसिश कुमार जी का answer b है, मुहमद साजित का answer d, र रोहित नाथ, योगी जी का b है, मुहमद रासित answer d, अविनास पांडे b के साथ जा रहा है, सजाद जी, b के साथ, आसिश जी, b, तरुन जी, d, रजनीज जी, b, रोहित नाथ, योगी जी answer, सर, share कर दिया है, बहुत बढ़िया, चले, चले, सर, बहुत बढ़िया, अर्पित जी, आप हमारी मेहनत को समझते हैं, आपको कोटी-कोटी धन्यवाद, आजीत कुमार निशाजी का answer, b आ रहा है, देखते हैं, देखो, जब भी आप में ऐसा लगे, कि आपकी hard disk में कोई error आ रहा है, कभी क्या होता है, टिक-टिक-टिक की sound भी आती है, चाय कोई bug file भी आप कभी कभी वो disk ही गायब हो जाती है, partition करते हो COD में, तो कभी-कभी D वाला गायब हो जाता है, यह मेरे साथ कई बार हो चुका, तो उसके लिए एक, अगर software इसू होगा, कोई bug कोई इसू कर रहा होगा, आपको इस disk में, तो आप windows की जो button होती, windows के साथ run वाली button दबाना, आ ठीक है, CHKDS के लिखना, run, दोखो, CHKDS के इस run command में नहीं लिखना है, इसमें क्या लिखना है आपको, जो run आएगा आपका, यह ऐसे run वाला box आएगा, इसमें आपको लिखना है CMD, command format, ठीक है, CMD लिखोगे, तो command MS-DOS का black color का command format खुल जाएगा, इसमें आपको CHKDS के लिख है, क्योंकि MS, यह DOS का क्या है, command है, और उसके बाद से वो Windows बंद हो जाएगी, जब restart करोगे, system को restart करोगे, तो restart करने के बाद, आपका system क्या होगा, आप जैसे on करोगे, तो आपकी पूरी hardest check होती, जितनी files हैं, उसमें से bug file एकठा हो जाती है, और delete हो जाती है, सुभम जी, खुस रहें, मस्त रहें, स्वस्त रहें, जबर्दस्त रहें, तो answer क्या होगा, इसका option B होगा, next हम आते हैं, powerpoint में, auto content wizard, start and finish के बीच, कौन से step होते हैं, presentation type, presentation style, presentation option, या उप्रोक्त शभी, auto content wizard, start and finish के बीच में, कौन से होते हैं, हाँ, port address और abbreviation पे भी question हो जाएंगे, उस पे भी मैं questions लेके आ रहा हूँ, जल्दी, डालते जाओ, सब topic मेरे को कुछ याद नहीं है, ये जो topic यहाँ डाल ले हो, मेरे video के end में डालो, तम मैं कुछ उस पर react करूँगा, क्योंकि ये comment मैं खोज नहीं पाऊंगा, जी जरूर, साजित जी जरूर चलेगी, रवन सर आपके mental attitude की class जरूर लेकर आएंगे, एकदम निश्चिन्त रही है आप, D answer आ रहा है, C आ रहा है, मौमद साजित जी आपके बातों को team द्वारा संग्यान में जरूर लिया जाएगा, और mental attitude की भी classes आ रही है, Tuesday से आना सुरू हो जाएंगे, रवीजी नमस्कार, D, मोहिद जी का आंसर आ रहा है, चले है, और किसी का आंसर, राजी वुपाद्याई जी का आंसर D है, next, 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 जल्दी से, मोहिद जी का आंसर D है, आंसर बंद कर दिए तुम लोग, D, ज्यान जी का D आ रहा है, देखो यह सही है, सभी, auto content wizard में, आपके presentation type, presentation style, presentation option, यह सभी होते हैं, उप्रियोक्त सभी इसका आंसर होगा, power point के किसी slide के notes को क्या कहा जाता है, जो power point होता है, ठीक है, ऐसे आपका slide होता, और नीचे ऐसे छोटा सा वराता है, उस slide के just नीचे, ठीक है, यह notes होता है, इस notes को एक नाम दिया जाता है, वो क्या दिया जाता है, speaker notes, slide master, handout master, यह उप्रियोक्त में से कोई नहीं, बताइए, इसको क्या नाम देते हैं, शभीता जी, क्या answer होगा, इसका B होगा, slide master, B, अरे नहीं यार, आकाजी, A answer जा रहे है, edits, plus C का A है, गोविन जी का B है, संदीब जी का B आ रहा है, गौरब जी का A आ रहा है, मुहिज जी, B, आसुतोष जी, D के साथ, शर्वा कंप्यूटर, A के साथ, सलीम जी, B के साथ, गौरब जी, A के साथ, मौन जी, A के साथ, नेचर बाई, अभी, D के साथ, रोहिज जी, B, मुहित कुमार, B, आसिस कुमार, जी, नमस्कार, चलिए, यहाँ पर जो यह होता है, इसको यह note होता है, और इस note को काते हैं, speaker note, क्या काते हैं, इस speaker, speaker मतलब हम, जब हम, इस powerpoint presentation को किसी board पर present करते हैं, monitor के थूँ, ठीक है, तो वो notes हमें उस presentation के समझने के लिए होता है, तो इसलिए इसको speaker notes, speaker मतलब जो बोलने वाला है, तो speaker notes होता है, क्या होता है speaker notes, hand out master में maximum, कितने slide आ सकते हैं, hand out आ सकते हैं, maximum, यह आप लोग comment करके मुझे इस वीडियो में बताईएगा, hand out master में, या आप आप देख लीजिएगा, कितने आते हैं, अरे speaker notes देखो क्या होता है, यह powerpoint खोलना, powerpoint में नीचे हर slide के यहाँ पर एक note आता है, यह note आप जब presentation को present करोगे न, यहाँ पर अपने system में नहीं, एक बड़े screen पर जब presentation लेकि जाते हो, laptop में, और उसके बास से उसको screen पर represent जब किया जाता है, तो यह note जो होता है, जो speaker होगा, जो presentation दे रहा होगा, उसको slide का main main point लिखा होता है, मतलब यह slide है, इस slide में जितना भी data है, तो वहाँ पर वो point बना लेगा, कि इसमें introduction है, इंट्रो है, उसके बास से discussion है थोड़ा सा, तो जान जाएगा इसमें क्या है slide में, इसी को देखके समझ जाएगा, तो बहना start कर देगा, तो यही होता है speaker notes, ठीक है, बाकी चीजे बताना जो मैंने पूछा है, ए आंसर correct होगा, Excel में किस formula या function के द्वारा, column और data, column का data, देखो, किसी column का data, row में, और row का data, column में convert किया जाता है, मालो जैसे यह column है, यह column का data है, कोई, यहाँ पे है, उसको, आपको क्या किस में convert कर दिया जाएगा, row के data में convert कर दिया जाएगा, किसी भी column का data, किसी row में कर दिया जाएगा, मालो, जैसे यहाँ पर है, यहाँ पे, A लिखा है, B लिखा है, C लिखा है, D लिखा है, तो इस वाले data को, किस में कर दिया जाएगा, डी है ए बी सी और डी यहां पर मतलब पूरे रो में आ जाए यह कॉलम का डाटा इस पूरे रो में आ जाए उसके लिए कौन सा फंसन यूज करेंगे यह मैंने पढ़ाया भी है चलिए एक बर और सियर करो जोरदार तरीके से कि 100 पार हो जाए उसके बाद से 50 पार हो जाए कुमार विरेंद्र जी सी आ रहा है पॉनेश जी का मैट्रिक्स रूल ए ट्रांसपोर्ड सी बहुत बढ़िया गुविन जी का सी आ रहा है ए है कुछ लो करना या रो के डेटा को कॉलम में करना उसके लिए एक फंसन यूज होता है ट्रांसपोर्ज क्या होता है ट्रांसपोर्ज सी आप्सन करेक्ट होगा चलिए अगला कुश्चन MS Excel 2003 में कितने रो और कितने कॉलम होते है जल्दी से बताईए कितने रो और कितने कॉलम होते है और 2007 के बाद कितने है 2007 के बाद कितने है इसमें बताएं रवी जी जल्दी से नितिन जी ए आंसर दे रहे हैं ग्यान गुरु जी का आंसर ए है विसाल जी का ए है गौरब जी का बी है सरकारी नौकरी जी का आंसर ए है सरकारी नौकरी भी आगा है पढ़ने रिशी शिंग जी का आंसर A है मोहिद जी A, गौरब जी B के साथ बिसाल जी, सलीम हमद जी B सर्वा कंप्यूटर A होगा चलिए देखते हैं मोहिद जी का आंसर A आ रहा है ट्रांस्पोज अभी भी पीछे चलना है आप गुलफाम जी राहुल जी का आंसर A है राजिव जी का A है, नेचर बाई अभी रोहिद रवी का आंसर B है रोहिद का आंसर A है अकास लक्रागी का आंसर A है चलिए तो 2003 में कॉलम 256 होता था लेकिन जो रो होता था 65536 होता था 2007 में 1,48,576 होता है और कॉलम 16,384 होता है यह 2007 के 2010 में भी है तो यह चीज़े हैं ठीक है, लेकिन आपका 2003 से पूछा है तो आंसर A होगा आंसर A होगा, D नहीं A होगा निम्लिकित मेमोरी में इकाईयों के उच निम्लिके क्रम वैस्थित करी हैं सबसे जादे से, सबसे बड़ा कौम सा होगा फिर उससे, फिर उससे ऐसे आपको एरेंज करना है मेमोरी है यह, बताओ PB का मतलब क्या होता है सबसे बड़ा क्या होगा इसमें देखो PB का मतलब होता है Petabyte और EB का मतलब होता है Exabyte तो इसमें कौन बड़ा है PB बड़ा है, एग्जाबाइट बड़ा है और TB का मतलब होगा Terabyte ZB का मतलब Gigabyte MB का मतलब Megabyte KB का मतलब Kilobyte ठीक है, तो सबसे बड़ा क्या होगा भईया, एग्जाबाइट होगा फिर Petabyte होगा, फिर TB होगा, फिर 2024 KB बड़ाबर 1 MB, ठीक है ऐसे, तो 1024 MB बड़ाबर क्या होगा 1024 MB बड़ाबर क्या होगा 1 GB होगा, ठीक है 104, 24 GB बड़ाबर क्या होगा, एक TB होगा और ऐसे 1024 TB बड़ाबर 1 PB होगा ठीक है, ऐसे 1024 PB बराबर क्या होगा 1 EB होगा यह होता है चलो Next निमलिकित्म का मिलान करिए Set 2, Set 1 और Set 2 है Bits, Capacitors, Flip Log ठीक है, बताओ किस के किस से मिलाब होगा Bits का मतलब क्या हुआ Bits का मतलब सब जानगा है Binary Digit Capacitor or Flip Log Capacitor SRAM और DRAM RAM जो होते हैं आपके दो प्रकार के होते हैं एक SRAM होता है और एक आपका DRAM होता है ठीक है SRAM, Static RAM होता है जो सबसे Costly होता है Dynamic RAM जो हम लोग Laptop में यूज़ करते हो RAM वो DRAM होता है जो आप Static RAM कहां यूज़ होता है कैसे as a memory जहां यूज़ करते हो वह Static RAM होता है तो Static RAM में क्या यूज़ होता है Static RAM में जो यूज़ होता है वो Flip Flop यूज़ होता है क्या होता है Flip Flop तो यह क्या है, electronics device है इसलिए यह क्या होगा, मांगा होगा थर्ड का क्या होगा, आपका A होगा, थर्ड का A ठीक है थर्ड का क्या होगा, A होगा और जो capacitor होगा, वो DRAM में होता, क्योंकि capacitor जो होगा वो एक बार charge होगा और charge होगा जब discharge होगा तो वही DRAM आपका क्या होता है यह हमेशा refresh होता रहता और यह refresh नहीं होता है static RAM refreshed नहीं होता है यह हर sequence में refresh होता है तो वह किसकी वज़े से होता है थीक है तो capacitor किसमें होगा DRAM में होगा तो यह क्या होजागा second का B, पहले का C और third का E, option D correct होगा option D correct होगा next, mailbox इमेल लेने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल उप्योग किया जाता है मेल बॉक्स से इमेल लेने के लिए जो मेल बॉक्स होता है आपका उससे इमेल लेने के लिए भेजने के लिए नहीं इमेल प्राप्त करने के लिए ना कि भेजने के लिए तो इमेल प्राप्त करने के लिए क देखो पी ओपी जो पी ओपी होता पोस्ट ओफिस प्रोटोकॉल पोस्ट ओफिस प्रोटोकॉल यह होता था इसका जो लेटेस्ट वर्जन आया पी ओपी टू था पी ओपी टू में कोई भी अगर मेल हमें प्राप्त करना होता था चाहे भेजना होता था तो उसके लिए इसको पी ओपी टू के साथ हमें किसकी जरूरत होती थी SMTP की जरूरत होती थी अभी हम जो इसका latest version है POP3 इसमें हमें हम या तो इसका help ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं दोनों काम है तो हमें किसी mail को प्राप्त करना है कहीं से mailbox से तो हम POP3 का करेंगे इस्तमाद POP2 लिखा है लेकि हम POP3 option देंगे क्योंकि ये advanced version है without और with SMTP काम करता है तो answer यहाँ पर POP3 होगा SMTP किसी mail को भेजने के लिए होता है इसका full form क्या होता है इसका होता file transfer protocol file transfer protocol ये file को upload या download करने के लिए use होता है कहीं से और ये क्या होता है इसका full form बता हो SMTP का simple mail transfer protocol simple mail transfer protocol इसका पिछली बार full form पूछा था SMTP का SMTP का full form पूछा था तो DA यहाँ पर इसका full form simple mail transfer protocol होगा लेकिन mailbox से email लेने के लिए भेजने के लिए SMTP का use होता है लेने के लिए POP3 का use होगा ये ध्यान रखना post office protocol ये आपका correct होगा नेक्स हम आते हैं वेब स्पाइडर जो लोग website बनाए होंगे वो समझ जाएंगे यहां पर वेब स्पाइडर क्लावनर का प्रयोग निमलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है अगर आपने आपको मालो कोई प्रोग्रामिंग भी नहीं आती है और आप website बनाना चाहते हो तो होस्टिंग लीजिए code eddy से और वहां पे एक आपको by default plugin के थुरू आप website create कर सकते हो जिसका एक तरह से बोला जाए वह पैनल होता है उसको क्या का जाता है वर्डप्रेस कई ऐसे आते हैं जहां पर आप बिना कोडिंग जाने भी क्या कर सकते हो website बना सकते हो तो वर्डप्रेस से अगर कोई भी थोड़ा सा भी आप BCA और CS के बंदे होंगे तो वर्डप्रेस का इस्तमाल हो सकता आप लोग किये हो ना किये हो तो कोई बात नहीं तो जब website हम बना लेते हैं तो हमारे website को at least हमा किस पे Google पे सर्च हो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा उसके लिए हमें Google पे जाके website का जो link है आपका HTTP वो डालना होता है account बनाके जाकि आपका crawling हो सके मतलब कोई सर्च कर तो आपके जो भी keyword है वो सर्च के according आपका सो करे गूगल पे तो उसके लिए दो चीज़े यूज होते हैं वेव स्पाइडर्स और क्राउलर क्या करता है क्राउलिंग का काम करता है कि आपके keyword पे वो सर्च करेगा maximum तो यह किसके लिए यूज होता है बताओ यह किस पर यू वेबसाइड भी बन सकती है एसी बात नहीं है ठीक है वेबसाइड भी परिक्षाप्लस की जो वेबसाइट है वो wordpress डोप पे बनी है जो परइक्षाप्लस.org है जल्दी से बताईए with coding के साथ बनी है PHP wordpress हाँ PHP के साथ है उसकी पूरी coding PHP है PHP पे डिपेंड है वो कि इसका आंसर क्या दे रहे हैं सभी लोग सी आंसर आ रहा है स्टी एमल प्रोग्राम अरे यह प्रोग्राम में नहीं जाओ भाया यह आपके मैंने बताया जो आपकी वेब साइट की linking है उसको साच में लाने के लिए यूज होता है तो यह सफ इंजन पे काम होता होता उस对око लींग करता है ठीक है यह इस स्पाइडरिंग और क्रॉलिंग क्या होता स्टार्ट अपलोजी बस्ट अपलोजी किसमें किया जाता है A.R.I. D.R.I. राहूल जी का प्रवाज जी का अंसर A है B.R.I. स्टार्ट अपलोजी में D है वो लेन होते है इथरनेट जो यूज होता ना मैंने अभी नेटवर्क की क्लासेस हाई कोट वाली लिया है जो पबलिक है जाके देख लेना इथरनेट जो यूज होगा वो एक ही केबल होता है इसी को इथरनेट बोलते है बस टॉपलोजी में यूज होता है इससे डेख सारे आपके connect होते हैं devices यह इथरनेट होता है और यहां जो होता है क्या इसको क्या बोलते हैं जहां यह end होता है टर्मिनेटर बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं बैक्बोन केबल ठीक है नेक्स्ट यह देखो ऑप्शन जो ए है वो लिखा है सेवेंग जिप ऑप्शन भी अगर आपको नहीं दिख रहा होगा तो विंजिप उपसेंघ जो लिखा है विंडरार और उप्रियोक सभी डिस्क में कम स्पेस लेनेके लिए किन फाइल साइज्ड रुडियूसर प्रोग्राम या फाईल कम्प्रेसर सॉफ्ट्वयर का प्रियोक किया जा सकता है सेबेन जिब का विन जिब का विन रार का यूप्योग सभी बोल ला है अगर किसी फाइल को कम स्पेस करना है तो उसके लिए किस सॉफ्ट्वेर का यूज कर सकते हैं 60 कांश 69 है साथ नहीं 69 है ड अरहा है ब इर लाष कर बीदी ड आ रहा रहा है अच्छा सरकारी जी का बी है राओल जी का d है g primary दी सालिया गोरेफ जी तो noisesibilidad विनलार आ रहा है अच्छा विनलारई होता है जो आप यूज कररे वहीं ऐसे नहीं है औल अब दय बहुत बढ़ियां यह क्या उप्रोग तो सभी होगा विन्रार मैक्सिमम आप लोगों के सिस्टम में फ्री सॉर्स है वो मिल जाता है तो यह क्या होगा यह सभी क्या है आपके compress करने के लिए यूज होते हैं फाइल को क्या करने के लिए नापती हैं जो लगी रहती है मॉनिटर लगा रहता है ICU में किस प्रकार का उपरेटिंग सिस्टम उप्योग किया जाता है multiprocessing, batch processing, distributor या real time operating system जो ICU में देखे हैं मॉनिटर लगा रहता है उसमें हार्ट बीट आपका चलता रहता है blood pressure रहता है सब कुछ saturation होता है तो वो किस प्रकार का operating system उसमें use होता है सतर का answer D आ रहा है D A गौरब जी का A, विसाल जी का D, राहूल जी का D Nature भाई अभी D आ रहा है सरकाई नौकरी D, प्रभास जी का answer D है पौनेश जी का real time operating system बहुत बढ़िया अगर real time operating system नहीं होगा पता चले वो बता कुछ और रहा है बाद का बता है क्योंकि वहां hard beat आपके operation कोई भी होता है operation होने के बाद तुरंत इंसान को कहां रखा जाता है क्योंकि operation में anesthesia दी जाती है और anesthesia में क्या होता है आपके blood pressure बहुत तेजी से घड़ता है और blood loss भी होता रहता है तो ये chances होते हैं कि आपके hard attack या brain hemorrhage हो सकता है आपको ठीक है इस वज़े से observing operation जैसे आपका हो जाता है और normal blood pressure जब तक आपका नहीं पहुंचता है ठीक है तब तक observe किया जाता है ये monitor लगाया जाता है जब आप उस critical situation से निकल जाते हैं तब आपको OT से बाहर निकाला जाता है समझ रहे हैं डॉक्टर तभी आपको OT से बाहर निकालता है जब आपको देखता है कि आपकी blood pressure बढ़ना increase हो गया क्योंकि anesthesia देते हैं आपके blood pressure डाउन होने लगता है तो यह किस पर depend करता है रियल टाइम अगर वो रियल चीजे ना बताए तब तो डॉक्टर समझी न पाए कब उसे क्या हो गया कैसे हो गया तो यह ध्यान रखना तो यह रियल टाइम operating system होता है नेक्स्ट है यहां देखो मैं बताई दे रहा हूँ यहां input का मतलब input output का मतलब output इतना तो आप लोग समझ सकते हो option देखो keyword यहां लिखा है English में तो इतना जान रहे हो कौन सा input और output device दोनों की तरफ behave करता है वो सिप दिमाग में यह न रखो लोग इंगलिस दिखेगा तभी हम बताएंगे मैनेस करो modem b r i b b b b अच्छा राओल जी शुनी जी b answer आ रहा है एक बार सियर करो आज 100 तक नहीं पहुँचे हो एक बार जो दार तरीके से आप लोग सियर करिए सर एक्सपेक्टेड पेपर जरूर बताया जाएगा modem आ रहा है modulator and demodulator बहुत बढ़िया कली मैंने modulator and demodulator के बारे में बताया था modem जो होता है आपका जब आप system पे modem connect कर देते हो तो ये modem आप जो भी data किसी को mail भेज रहा है वो भी भेजता है और कहीं से कोई data आप fetch कर रहा है उसके थूँ फैच भी होता है तो ये sending का भी काम कर रहा है receiving का भी काम कर रहा है इसलिए इसमें modulator and demodulator दोनों लगा हुआ है ठीक है ये data को input की तरह ले भी रहा है मालो यहां से net से कोई data हम download कर रहा है तो ये input की तरह आया, हम कोई चीज किसी को भेज रहे हैं, तो वो output की तरफ जा रहा है, तो ये input-output दोरों की तरफ भी है करता है, इसलिए option B होगा, ठीक है, चलो next, हार्डिक्स डाइब के read, write, read, head, होते हैं, हार्डिक्स डाइब में जो read, write, head होता है, हार्डिक्स अब का ऐसा बना रहатा है, प्लेटर्स होते हैं ये, और यहाँ पर मानलों ये head होता है, हेडर है यह रीड करता ऐसे तो उसको बोलाया कि डाटा के टुकड़े को भौतिक अस्थान पर खोजने में लगने वाला समय क्या होता है बताओ जल्दी से बताईए कि यहां पर कई लोग कंफ्यूज होते हैं एक्सेस टाइम सीक टाइम और लेटेंसी टाइम यह तीनों चीज मैं बता दे रहा हूं कि एक्सेस टाइम किसी का अंसर आया देखें अभे जी का अंसर सी सुनील जी का सी आ रहा है लेटेंसी टाइम C, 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 Confusion है, चलिए और किसी का D आ रहा है, SS time जो होता है C time प्लस latency होता है, परितोष जी बता रहा है चलिए, यह तो काना सही है लेकिन अभी जो मैं यहां पूछ रहा हूँ, उसका अंसर क्या होगा B बता रहा है प्रेमपाल जी का अंसर C आ रहा है और किसी का गौरब जी का अंसर B है सर मैथ आती नहीं है, कैसे क्या करूँ जी, जरूर बता जाएगा मैथ वाले सर आपको strategy बताएंगे एंजनी जी प्रभास वर्मा जी, आंसर A, आसुतोष जी SS denied अच्छा B होगा, मेरा भी C है, चलो देखो, यहां बोला hard disk live का जो read right head होता है, द्वारा disk पर data के एक टुकडे के भावतिक अस्थान को खोजने के लिए मालो data को कहीं खोजना है, तो उसमें लगा हुआ time क्या होता है ठीक है latency time होगा पॉने जी, आप से ये उमेज नहीं थी मुझे देखो, latency time क्या होगा, क्योंकि आप तो topper हैं हमारे side test series के latency time क्या होगा कि ये कल मैंने बताया था ये predators होते हैं और इसको क्या बोला जाता track बोला जाता है, ठीक है ये track होते हैं, ये जितने हैं track हैं, ये सभी क्या हैं, track का लाएंगे और इसमें ये किसमें बते होते हैं, sector में बते होते हैं किसमें, sector में बते होते हैं तो किसी particular कोई data है मालो, तो वो track 3 में इस वाले में हैं, तो आपको head को, मालो head आपका जो है ये मालो head आपका पहले track पे है पहले track पे है, तो उसको तीसरे ट्रेक में जाने में जो समय लगेगा हैड आपका पहले ट्रेक पे है और इसको तीसरे ट्रेक में यह क्यों डिलीट हो जा रहा है हैड आपका पहले ट्रेक में तीसरे ट्रेक में जाने में उसकी जो समय लगा उस ट्रेक में track 3 है पूरा ये अंदर वाला track जो होता है 3 है इसके किसी एक sector में इस वाले sector के अंदर ये वाला जो sector मैंने बनाया इसमें वो data पढ़ा है जिसको पढ़ना है तो अब यहां से वो move करके जो यहां से जो move करके इसमें जाएगा और इसको data को read करेगा उस time को क्या करते हैं उस time को कहते हैं सीक टाइम क्या करते हैं सीक टाइम और यह दोनों को अगर मिला लें तो यही कहलाएगा hard disk का SS time क्या कहलाएगा SS time ठीक है तो answer क्या होगा इसका सीक टाइम होगा A क्यूंकि data को पढ़ना है वो पूरा time लें पताना है आपको यहां से यहां पहुंचने में latency time उसके बाद से जो data को सेक्टर से पढ़ते हैं वो पूरा क्या करता सीक टाइम करता है पोनेश जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको दिल से परिक्षा प्लस टीम की तरफ से आप लोगों की क्रिपा है इसको जल्दी से जल्दी 100 और 1500 पार कराईए आज जो आपके यह संख्या बल है समझ गये इतनी record को पढ़ने के लिए जो time लगता है यह record यहाँ save है इस वाले portion में तो इसको पढ़ने वाला जो समय लगेगा उसको seek time करेंगे और दोनों को मिला कर क्या कालाता है हमारा access time कालाता है अगले पर आते हैं IBM के सेंग जोन्स कैलिफोर्निया प्रियोग साला में इंजिनियरों ने ड्राइब का अविस्कार किया था किस फ्लॉपी डिस्का हाट डिस्का डीवीडी रोम का या सीडी रोम का जल्दी से बताओ सेन जोस कैलिफोर्निया के प्रियोग साला में इंजिनोरे ने कौन सा ड्राइव का अविस्कार किया था जल्दी से इसका आंसर क्या होगा आंसर कमेंट करो बी बी आंसर आ रहा है अभै जी का आंसर बी है इक्जाम को लेकर मैंने कंप्यूटर और इसनिंग की स्टेटेजी बता दी है इसी चैनल पर पढ़ा हुआ है आप जाके देख सकते हैं विसाल जी बाकी मैथ्स वाले सर्क कल आपको बता देंगे गोविन मौरिया जी का अंसर भी है अवे जी का भी है प्रेम जी का अंसर भी है गौरब जी का भी अकास लक्रा जी का अंसर भी पुस्पेंद्र जी का अंसर ए आ रहा है और किसी के अंसर जल्दी से बताओ फिर मत बोलना नाम नहीं लेते सर चलिए सुभम जी का अंसर भी, अकास जी का भी, विसाल जी का ये, अजीद जी का भी, मुहमार आसीब जी का भी, यहां देखते हैं, 1956 में IBM ने सबसे पहले हार्ट डिस्क का विसकार किया, हार्ट डिस्क इन्होंने किस वाले सिस्टम में लगाया था, एक सिस्टम का नाम था, रेमेक 305, इसमें इन्होंने inbuilt, inbuilt मनलब अंदर inbuilt हार्ट डिस्क लगाया, inbuilt हार्ट डिस्क लगाया, जो कितने mb का था, 5 mb का था, 5 mb का था, लेकिन ये रिमूबल नहीं था, एक बार जो लगा दिया गया, बाद में इसको का जाए, कब 1973 में, 1963 में दो MB की डाई MB की IBM ने ही removal hard disk बनाई ठीक है यह ध्यान रखना उसके बाद से पहल मार्केट में दो 1956 में ही hard disk आ गया था ठीक है यह ध्यान रखो तो यह किसके आविस्कार हुआ था उसमें hard disk डाइव का हुआ था भी सही होगा नेक्स हम आते हैं compiler program कौन सी गलतियां find करता है compiler क्या होता है grammatical syntax error logical error दोनों आए भी आउप्योक्त में से कोई नहीं जो compiler होता है एक interpreter होता है और एक compiler होता है इन दोनों को काम क्या होता है और दोनों में अंतर थोड़ा सा होता है बताओ CRI 100 नहीं पार करा यार तुम लोग मजा नहीं ला रहे हो नभुकान 73 का BRI सविताजी आंसर CRI 74 पर वहों चुके हैं बोथ चलिए देखते हैं किसकी programming ठीक है पॉनेस का A and B पॉनेस कैसे काम चलेगा गड़बड है लॉजिकल एरर compiler एरर होता है ये मुझे बताओ लॉजिकल एरर कमपाइल एरर नहीं होता है जब आप कमपाइल कर आओगे कोई program C में लिखकर तो वहां पे जो एरर आएगी वो लॉजिकल एरर कभी भी compile time में नहीं आ होगा compile और तुरंत रन हो जाता है कि लिए उसलिए पता नहीं चल पाता है लेकिन खाली program को C वाले कौन सी यूज़ कर रहे हो कोई भी अगर C programming किये होगे आप लोग तो उसमें सबसे ज्यादे टर्बो चलता है software कौन सा चलता है टर्बो तो टर्बो में खाली compile जब compile के लिए compile वहाँ पर आता है left button क्लिक करके तो उसमें वो सिफ compile time error syntax error होता है क्या होता है syntax error अगर आपने कैसे programming लिखना उसके syntax को नहीं follow किया है तो वो error देगा अगर logic में कोई गरबड़ी किये हो किसी program के तो वो जब run कराओगे ना तब जाके वो run time error आएगा वो logical error आएग तो इसमें क्या होगा यह सही होगा grammatical error या syntax error जिसे कहते हैं हाँ F9 turbo C++ ठीक नीले कलर वाला तो यह आपका सही होगा next आते हैं भीम एप को किसने develop किया जो भीम एप है यह आपके किसके नाम पर पढ़ा है डाक्टर भीम राव अब मेडगर के नाम पर मोधी जी ने इस भीम एप का launch किया था कब किया था जल्दी से बताओ हाँ ये तो भूली गया मैं हाँ compiler interpreter में क्या अंतर है ये कोन क्या करते हैं जो high level language है high level language को किसमें बदल देते हैं machine language में बदल देते हैं machine language में बदल देते हैं दोनों का काम होई होता है लेकिन जो compiler होता है वो पूरे program को ठीक है पूरे program को एक ही बार compile कर लेता है एक ही बार इसको बदल देता है लेकिन जो interpreter होता है वो क्या करता है एक एक line wise line क्या करता है आपके बदलता है एक line को उठा के किसमें बदला machine language में फिर इसको फिर इसको और ये पूरे compile करके पूरे program को machine में एक साथ बदलता है तो ये दोनों में अंतर है इंटर्पेटर line by line चलता है ये पूरा hole चलता है भीम पर आता है भीम भीम एप किसने डवलोप किया था हो गया सो पार अभी तो मुझे 99 दिख रहा है हाँ अभी 100 हो गया चलिए बहुत बढ़िया एक बार और इससे share करो और अभी आपके इसको कहां तक पहुचाना है डेड़ सो तक जल्दी से 75 का बी आएगा बी बी निसान जी विसाल जी 100 पार हो गया आंसर बताओ चलो सभी को बहुत बहुत धर्निवाद मेरे तरफ से आप सभी को क्या लड़ू का सेलेक्शन के बाद 2017 में चलिए नहीं आप लोग गलत जा रहे हो 2017 में किया था कि 2016 में किया था 2016 गुड इवनिंग 30 दिसंबर 2016 को मोदी जी ने इसे लाँच किया था और कहा था यह किसके नाम पर रखा जाएगा यह आपके भीम रावांबेटिकर के नाम पर रखा जाएगा और इसे करने वाला कौन है बनाने वाला डिबलब करने वाला एन पी सी आई एन पी सी आई का फूल फर्म बताओ क्या होगा नेशनल कॉर्परेशन ओफ इंडिया नेशनल नेशनल कॉर्परेशन भीम नेशनल हाँ नेशनल पेमेंट कॉर्परेशन ओफ इंडिया जो पी है नेशनल पेमेंट कॉर्परेशन ओफ इंडिया कॉर्परेशन ओफ इंडिया 101 चलो 101 है इसको डेड़ सो कैसे होगा जल्दी से बताओ डेर सो कैसे होगा चलो अगले पर आते हैं यह लिखा हुआ है जो दिख नहीं रहा आपको वो मैं लिख दे रहा हूँ डिफरेंट रिप्रेजेंटेशन अफ करेक्टर्स यह लिखा हुआ है EDBIC यह अभी मैंने नंबर सिस्टम वाले क्लास में पढ़ाया है EDBIC कोड करेक्टर के कितने अलग प्रतिने दित्व मतलब डिफरेंट रिप्रेजेंटेशन आफ करेक्टर का समर्थन कर सकता है बताओ कितने कर सकता है 256, 14, 1024 या 64 अभी मैंने पढ़ाया था EBCDIC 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 यह है ठीक है EBCDIC Extended Binary Code Decimal Extended Binary Code Decimal Interchange Code 256 ठीक है 2 की पावर 8 होते हैं मतलब 256 8 बिट्स का जो होता है EBCDIC Extended Binary Code Decimal Interchange Code ठीक है Extended Binary Code Decimal Interchange Code EBCDIC तो इसके क्या होगा ए ओप्सन साही होगा 256 यहां बोला निमलिखित में से कौन सा माउस एक ग्रेनाइट काउंटर टॉप से लेकर कार्पेट तप मतलब ग्रेनाइट काउंटर टॉप से कार्पेट तप की किसी भी सता पर काम कर सकता है जो ग्रेनाइट लगा होता है वो होता है प्लेन होता है जो कीचन में ग्रेनाइट लगता है पत्थर वो बोला उस पर भी और कार्पेट पर भी जो इतना खुदरा होता है उस पर भी वो माउस काम कर सकता है वो कौन सा माउस है मेकेनिकल माउस, अप्टिकल माउस लेजर या ब्लू ट्रेक माउस हाँ, चलिए बहुत बढ़िया पाउनेज जी साशांक सुलांकी जी लेजर माउस नहीं, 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 नहीं एडवांस आ गया है, जल्दी बताओ बी आ रहा है, सेवन का सततर का डी है, सी है सरवेज जी सी दे रहे हैं, राजबादूर जी का अंसर सी आ रहा है सी डी, सी डी आ रहा है, चलो देखते हैं क्या होगा, ये लेजर माउस तो आभी आई रहे हैं यह सब तो खतम हो चुके हैं ब्लू ट्रेक माउस होगा ब्लू ट्रेक माउस इसमें पूरा ब्लू कलर का लाइट निकलता है और इससे निकालने वाला कौन है माउस है यह वायरलेस माउस है ठीक है लेकिन इसमें यूएसबी रिसीवर नहीं यूज होता है यह ध्यान रखना जैसे बाकी और लेजर माउस जो होते हैं इसका वायरलेस माउस लोगे इसके साथ एक यूएसबी रिसीवर होता है ठीक है जो सिंगनल को रिसीब करता है वो आ देखना चारों तरफ ब्लू ब्लू रे करता है यह ग्रेनाइट पर भी चलेगा इतने प्लेन सता पर भी बहुत अच्छा काम करेगा और कार्पेट भी करेगा तो यह ब्लू ट्रेक माउस होता है ठीक है इसमें रिसीवर की जरूरत नहीं होती है नेक्स्ट निमलिखित में से कौन सी केबल तकनीकिक इलेक्ट्रिकल सिगनल को अप्टिकल सिगनल में परिवर्थित करती है ठीक है मतलब इलेक्ट्रिकल सिगनल को किसमें कनवर्ड करती है ऑप्टिकल में ऑप्टिकल मतलब लाइट में कनवर्ड करती है वो कौन सी केबल होती है which of the following cable of technology convert electrical signal into optical signal coaxial STP UTP या fiber optics कौन सा इसमें सही होगा D D D D D D 78 का A आ रहा है प्रबास जी का D आ रहा है चलो देखते हैं क्या सही होगा A होगा D होगा नहीं यहां तो मैंने पढ़ाई रखा है optical fiber के बारे में यह network वाला पढ़ाया है जाके देखो हो तो free में पढ़ा हुआ है अटलेस इसो तो देख लो अप्टिकल fiber क्या करता है electrical signal को light में convert करता है और total internal reflection के principle पे आपका information क्या करता है उस केवल के through transfer होता है next एक आ सुरच्छित network पर डेटा को सुरच्छित हास्तानांत्रन सुरच्छित करने के लिए जैसे की internet क्या होता है उसमें antivirus hacking या cracking या क्रिप्टोग्राफी ensure a secure transfer of data over a unsecured network such as the internet तो उस पे हम क्या apply करते हैं कि हमारा जो data होगा वो securely जाए unsecure किसी platform पे network में कोई भी data को चुरा सकता है हमारे information को ले सकता है तो उसके लिए उसकी security के लिए हम क्या करते हैं antivirus सकते हैं क्या data के साथ नहीं न वो तो हम अपने system में physically रखते हैं hacking तो चुराना हो गया cracking क्या हो गया वो भी crack करना किसी code को crack करना होता डी क्या है cryptography मतलब data को हम किसी code में change कर देते हैं क्या हैं मान लो मैं किसी का नम लिखके भेज रहा हूं किसका नमलीं प्रेइम जी का नाम है उसको मैं किसी को भेजना है फ्रेइम पाल ठीक है तो इसको этим इस साobil कर दिया जाएगा मान लोक कर दिया गया ऐसे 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 अब बताऊ यूज कोई पड़ पाएगा यह प्रेम पाल लिखा हुआ है लेकिन जिसके पास इसकी की होगी जिसे हम क्या कहते हैं極 कि जिसको लेगा वही उसे code करेगा तो वह जिसके end बे जाएगा वह cryptography layer में क्रिप्ट हो जाता, मतलब decrypt हो जाता है इसको, quit करना और decrypt encrypt और decrypt यह दो language होते हैं आपके, encrypt का मतलब होता है उसको धूसरे language में change करना जिसे कोई समझ ना पाये और decrypt का मतलब होता है फिर से उस language से समझने वाले language में convert करना तो यह क्या करेगा जो प्राइवेट की होगा decrypt करेगा और प्रेम पाल receiver end पे पहुँच जाएगा तो यह इस पूरे टेकनलोजी जो यह काम होता है encrypt और decrypt वो किस टेकनलोजी पे होता है क्रिप्टोग्राफी पे होता है नेक्स्ट आते हैं हम लोग data packet को आगे बढ़ाने के लिए दो computer के बीच संचार पत की तलास के लिए कौन जिम्मेदार होता है तो यहां क्या होगा जल्दी से बताइए 20 कुश्चन अभी हम लोग पीछे हैं क्या तो यहां क्या होगा आपका routing होगा routing से हम root पता लगाते हैं कि हमें किस route पे data को भेजना है तो root हो जाएगा next हम आते हैं प्रथम super computer का नाम क्या था जल्दी बताओ प्रथम super computer कौन सा था तो प्रथम super computer ये पहने कई बढ़ कुश्चन करा रखा है तो इसको आपको याद होने चाहिए ये इसकी अविस्कारक कौन है सीमोयूर क्रे है ठीके इन्होंने अविस्कार किया था और कौना सा था क्रे बन था पाहला सुपरकम्पूटर डी-oupsarden सही होगा क्रे बन एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें एक साथ बहुत से प्राप्ट करता हू मतलब recipient को संदियस भेजा जा सकता है वो क्या कालाता है mail merger, macromers, megamers या micromers या आपके MS Word में होता है ठीक है वो कौन सा होता है mail merger mail merger में एक साथ सभी के mail कर लेंगे और एक साथ mail जिसको भी भेजना होगा वो भेज देंगे या mail merger का काम होता है next हम आते है MS Word में Translate Option कि स्टेम में उपलबद होता है जो Translate Option होता है MS Word में वो किस option में होता है View में, Review में, Insert में या Reference में या किसने देखा है practical करके किसमें होता है Review में आपका क्या होता है Translate Option होता है Translate Option जो होता है spelling checking वाला जो option होता है वो किस में होता है review में होता है MS Word के ठीक है अब MS Word में कौन सी command के लिए एक ही dialogue box होता है बताओ find go to के लिए go to replace find के लिए find clear go to के लिए तो हम जब क्या करते हैं control h करते हैं तो एक box आता है उसमें क्या क्या होता है उसमें find भी होता है उसमें replace भी होता है और उसमें क्या होता है go to भी होता है ये तीनों होते हैं तो उसका कौन सा होगा ये go to replace find ये एक ही में होता है ठीक be option सही होगा ये तीनों एक ही में होते हैं next आते हैं MS Word में hyperlink insert करने के लिए मान लोग कोई word लिखें हम word लिख दियें इस word में hyperlink लगाना है तो इस word को select करके क्या दबाएंगे control plus k दबाएंगे तो hyperlink जो भी उस पे link लगाना हो वो link लगा सकते हो और वो तुरंत नीले color का हो जाएगा control k हो जाएगा बहुत बढ़िया 20 सही होगा कई बार ये question पूछा गया है कि hyperlink कैसे insert करते हैं उसका shortcut की control plus k होगा इस question को दोखो एक से अधिक file को select करने के लिए उन सभी file वाले folder को खोले उस file पर click करें जिसे आप select करना चाहते हैं और फिर anti-mistap की रूप में क्या करेंगे एक से जादे file को क्या करना select करना है तो पहले आप उस folder को खोलेंगे जिसमें धेर सारे file होंगी फिर क्या करेंगे एक file को click करेंगे उसके बास से क्या करेंगे और भी पूरे file select करने हैं तो control button दबा के mouse के click button से क्या करेंगे हम सब फाइल को select करेंगे तो control कुणजी दबाय कर hold करके रखेंगे और प्रते एक फाइल जिसे आप select करना चाहते हैं उस पर click करेंगे option A सही होगा अगला question है Microsoft PowerPoint में handout master handout master द्वारा define किया जाता है क्या slide formatting slide transition layout of handout या date layout handout master के द्वारा क्या define किया जाता है तो handout master जाओगे PPT में उसको जब open करोगे तो वहाँ पर handout के क्या दिये जाएंगे layout दिये जाएंगे handout के layout दिये जाएंगे option C सही होगा अगला question है आपका Microsoft PowerPoint की स्लाइड को अधिक्तम कितना जूम कियार सकते हैं देखो MS Word में Microsoft Word में जूम जो होगा maximum 500% होगा minimum आपका यह maximum जूम होगा minimum आपका 10% होगा लेकिन PPT की बात कर रहा है नहीं PowerPoint में जूम जो होगा maximum आपका वो कितना होगा 400% होगा और minimum आपका same रहेगा 10% ही रहेगा तो यह क्या होजाएगा C आपका answer करेक्ट होगा 400% 500% सिब MS Word में होता है PPT और Excel में नहीं Excel में भी 400 होता है Next PowerPoint Slide Sorter किस मिनू में होता है जो Slide Sorter होता है वो किस मिनू में होता है Insert, View, File या Edit में PowerPoint में Slide Sorter किस मिनू में होता है View में होता है Confirm हो जल्दी से बताइए DRI, BRI चलो देखते हैं कौन किसका सही होता है एकदम सही है इसमें आपका क्या होगा View मेनू होगा इसमें आपका क्या होता है Slide Sorter होता है निमलिकित में से किस software का उपयोग Remote Connection के लिए किया जाता है जो Telnet मैंने बताया था आपको Telnet क्या होता है एक तरह से Remote Assessing के लिए यूज होता है प्रोटोकॉल Telnet प्रोटोकॉल तो वो किसमें यूज होगा तो Team Viewer या Ask Desk ऐसा ऐसे software होते है Ask Desk होता है Team Viewer होता है यह सब क्या होता है जैसे मैंने बता था यहाँ बैठे बैठे मैं आपके सिस्टम को क्या कर सकता हूँ Connect कर सकता हूँ अपने सिस्टम से तो Team Viewer होगा Next है Excel में आप Negative Value को Positive में परिवर्तन के लिए किस फॉर्मूले का उप्योग करेंगे कोई Negative Value Minus 4 है इसको Positive Plus 4 बनाना है तो आप कौन सा Formula यूज करोगे तो करोगे ABS ABS का मतलब होता Absolute Absolute Value देता है यह तो यह Positive में Convert हो जाएगा Next हम आते हैं Answer क्या होगा C होगा अगला जो है MS Excel का Default File Extension क्या होता है MS Excel में Default File Extension क्या होगा अभी कली मैंने बताया था XLSX होगा या XLXS होगा बताओ कौन-कौन A और कौन B के साथ जा रहा है A और B में ही Confusion होगा कई लोगों को C होगा कुछ लोग C बता रहे है XSLX A होगा Maximum लोग A के साथ कुछ लोग B के साथ देखो Confusion नहों यह XLS जो होता था वो आपके 2003 तक होता था और सभी में चाहे वो PPT होता था तो बाद में 2007 से उपर वाले में जितने 2007 से उपर आएं उनमें X लगता गया जैसे DOC था तो DOCS हो गया उसी ताव XLS था तो इसके आगे X लग गया तो Option A सही होगा अगला हमारा है यह देखो 4,3,1 Decimal में है इसको Convert किसमें करना है Hexadecimal में करना है जल्दी से बताओ इसका Answer क्या होगा Option A 1AF60 1BF 1DF 11016 इसमें से 4,3,1 जो Decimal में है यह उसको Hexadecimal में कैसे Convert करेंगे जल्दी से बताइए तो क्या करते हैं 4,3,1 को हम लोग 16 से Divide कर देंगे कितनी बार जाएगा यह 26 बार जाएगा और Remender कितना बचेगा Remender आपका बचेगा 15 फिर 16 से जाएगा यह 16 से जाएगा तो यहाँ 16 होगा 0, 2 में से एक जाएगा 1, 10 यहाँ आ जाएगा 10 10 आप 16 से छोटा है तो यह Remender भी 10 हुआ और 10 को इंगलिस में हेक्साडेसिमल में क्या बोलते है 10 जो आपका शुरू होगा वो A होगा और यह 15 क्या होगा F होगा तो इसका क्या हो जाएगा A F यहाँ पे 16 यहाँ क्या होगा यहाँ पे हो गया एक बार जाएगा 16 हुआ Remender कितना बचा 26 में से 16 जाएगा तो 10 बचेगा Remender Remender कितना बचेगा यहाँ से 6 में से 6 जाएगा 0 2 में से जाएगा 1 10 तो यह आपका 10 बचा और यहाँ पर आपका अब यह 1 होगा तो 1 और इसको क्या बोलेंगे 10 को B और इसको क्या बोलेंगे F तो 1 B F वाला आंसर सही होगा 1 B F यह होना वही सही होगा हाँ यह मैंने 10 लिख दिया था वो वाला ठीक है एक बार जाएगा Remender 10 होगा यहाँ पर ठीक है इसकेनर ऑप्टिकल इमेज को डिजिटल इमेज में बदलता है एक दम सही इसकेनर जो होगा अप्टिकल इमेज को किसमें बदलेगा डिजिटल इमेज में बदलेगा इसकेनर डिजिटल इमेज को अप्टिकल में नहीं बदलता है यह ध्यान रखना एक collection of program that manage hardware resource application program के लिए system सिवा प्रदान करता है system services provided for application program hardware application program को जोडने के लिए interface है कली बताया था operating system क्या होता हाडवेर और किसको hardware और किसको जोडने के लिए application को जो भी application program है उसको जोडने के लिए ये use किया जाता है अरे हम एक गंटे में 50 question कर रहे हैं बताओ तो कुछ बताएं नहीं direct मैं पढ़ाता चला जाओं अगर आपको ऐसा लगता है तो मैं कुछ और ना बताओं question कराता चला जाओं तो ये काम करता है ठीक है दोनों के बीच में interface का काम करता है जो operating system होता है यहां application के बीच में और आपके hardware के बीच में क्या करता है interface का काम करता है साथी साथ ये program का collection भी रखता है जिससे hardware क्या हो उसको हम manage कर सकते हैं तो ये सभी इसके काम है उपर के सभी इसके work है cdrw निमने में से कौन सा कारे कर सकता है बताओ जो cdrw है इसका मतलब क्या है read और write दोनों होगा जानकारी पढ़ना या लिखना केवल जानकारी पढ़ सकता है नहीं गलत जानकारी को पढ़ सकते हैं लिख सकते हैं और पुना लिख सकते हैं मलब पढ़ने के बार लिख सकते हैं और डिलीट करके फिर से लिख सकते हैं तो D option correct होगा 97 फोटो सॉप में इमेज में किसी color को select करने के लिए किस टूल का यूज किया जाता है photosol जो use किया होंगे वो जान रहे होंगे eye dropper का use किया जाता है eye dropper से हम color को क्या कर सकते है use कर सकते है next है निमलिखित में से कौन सा application layer protocol नहीं है बताओ which of the following is not application layer protocol http यह तो आपका application layer protocol है यह protocol ftp यह भी application layer है tcp ip dns भी आपका क्या है application layer protocol है लेकिन जो tcp ip है वो कौन सा है यह transport layer protocol है transport layer protocol है जो osi model का नीचे से एक दो तीन चौथा जो layer है नीचे से वो आपका transport layer है heart of osi model इसको क्या बोला जाता है heart of osi model बोला जाता है इस layer को google hangout किस का उधारन है instant messaging application का email software का video viewer का इन में से कोई नहीं google hangout जल्दी से बताए क्या होगा google hangout में भी आप whatsapp की तरह whatsapp की तरह facebook की तरह message कर सकते हो video call कर सकते हो सब कुछ कर सकते हो और अपना status भी change कर सकते हो ये सब चीजे होता है instant messaging application है a hundred question last question नेमले खित कतनों पर विचार करे हो नीचे दिये गए code से सही उत्तर चुने ये सबसे बड़ा question है last question है पहला कतन दिया है blue brain परियोजना अडविक अस्तर तक reverse engineering के माध्यम से अस्तंधारियों के मस्तिक से synthetic मस्तिक बनाने का प्रियास है समझ रहे हो मेमल का जो दिमाख है उससे artificial brain बनाने का एक process क्या है blue brain परियोजना है blue brain परियोजना के तहप या मई 2005 में मस्तिक्स और मन्स संस्थान brain and mind institute ने इस परियोजना की खोज की थी बताईए इसमें से कौन सा सही है दोनों कतन में से कौन सा सही है पहला या दूसरा पहला या दूसरा जल्दी से बताईए तो इसका क्या सही होगा ये पहला सही है जो blue brain परियोजना है उसको इसने नहीं किया था ये गलत है brain and mind ने किया है ये एक ऐसा reverse engineering process है जिसके तहप mammals के दिमाग से एक artificial दिमाग बनाया जा सकता है ये सही होगा पहला वाला ठीक है पहला कथन सही होगा मतलब भी सही होगा तो ये रहें आपके 50 questions कल आपको दोपाहर तक उमीद है कि 100 questions की PDF with व्याख्य आपको मिल जाएगी तेलिक मैं पहले ही बता दे रहा हूँ 100 questions है कितने 100 questions टाइम आपके पास 1 hour है तो तेजी से करेंगे और आज का जो session है वो किस पर based है internet पर based है ठीक है तो आज थोड़ी आप लोगों के answer जो होंगे आप लोगों खुद note करते रहाना कि कितना सही कर रहे हो कितना गलत कर रहा है जिसका मुझे आचानक में दिख जाएगा मैं नाम ले लूँगा तो गुष्टा मत होना मैं फिर से एक बार सभी का स्वागत अविनंदन करता हूँ सभी को मेरे तरफ से नमस्कार है सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में तो हम लोग questions की सुरुवात करते हैं पहला question आपके screen पर आ गया है प्रेक्टिस वन प्रेक्टिस टू दोनों मिला के 100 questions आपके PDF के format टेलिग्राम पे WhatsApp ग्रूप पे सब पे डाल दिया गया है इंटरनेट का सबसे मूलभूत प्रोटोकाल कौन सा है SMTP, UTP, TCP, IP या IP इसमें से क्या सही होगा सभी को गुड इवनिंग सभी लोग answer जरूर करें और साथी साथ like और share जरूर करते जाएं वेल्गम रभी जी का answer C है सुवम जी का C है डानिश जी का D है प्रवास जी का C answer आ रहा है चलिए देखते हैं कौन लोग सही होते हैं सबसे main जो प्रोटोकाल होता है वो आपका कौन सा होता है TCP IP होता है क्या होता है TCP IP ठीक है नेक्स हम आते हैं अंगले question पे TCP IP में कितने प्रोटोकाल का सही होता है जो TCP IP होता है इसमें कितने प्रोटोकाल का सही होता है एक तो आपका कौन सा होता है एक TCP होता है दूसरा आपका IP होता है IP कितने bits क्या होता है इसमें 32 bits वाला होता है तो कितने होते हैं दो का समय योजन होता है TCP IP में अगर पूछे कितने protocol होते हैं तो दो होते हैं answer D होगा second का second का answer क्या होगा D TCP का full form अगर पूछे तो transmission control transmission control protocol और IP का आपको पता ही होगा IP का का है internet protocol ठीक है internet protocol दो होते हैं next सबसे ज़्यादा उप्योग होने वाला TCP IP protocol कौन सा है TCP IP में सबसे ज़्यादे उप्योग होने वाला protocol कौन सा है HTTP, HTTPS, FTP HTTP, HTTPS या FTP बताइए इसमें से क्या सही होगा सबसे ज़्यादे TCP IP में कौन सा protocol यूज होता है TCP IP मॉडल में एक बार like share ज़रूर करते रहें ARI नहीं नहीं जो लिखा हुआ है ना D D सही होगा ये तीनों ही बहुत ही महत्तोपून प्रोटोकॉल है ये तीनों के पिलर है HTTP, HTTPS और FTP ये तीनों तो में प्रोटोकॉल होते हैं TCP IP चायो SI मॉडल के तो ये आपका D सही होगा इसमें क्या सही होगा option D सही होगा तीसरे का तीसरे का option D होगा राकेश जी, तीनों, बहुत बढ़े अंजली जी D होगा लाइक, शेयर करते रहना और देखते रहना किसका सही है इंटरनेट प्रोटोकॉल जो IP होता है वो क्या करता है सुनस्चित करता है कि कम्प्यूटर्स के मद कनेक्शन विवस्थित किया जाए दो कम्प्यूटर्स के मद सबसे सिधता से रास्ता नूडता है सॉफ्ट्वियर कम्प्यूटर एड्रेस को हैंडल करता है उप्रोग्त में से कुछ नहीं IP का मतलब क्या होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल क्या होता है इसका क्या बेसिस काम क्या होता है आंसर CRI का बहुत बढ़िया यह क्या एक सॉफ्ट्वियर कम्प्यूटर एड्रेस को हैंडल करता है जो आपका IP एड्रेस होता है एक तरह से किसी भी का चैट करने के लिए एक यूनिक एड्रेस दिया जाता है चैट ही करने के लिए नहीं आप जब नेट से इंटरनेट से जुड़ते हैं तो आपके system का एक unique address होता है उसको handle करना क्या का लाता है आपका IP का लाता है इंटरनेट प्रोटकॉल ठीक है तो address related है C आपका सही होगा Good evening सभी का स्वागत है सभी लोग जरूर एक session को जोरदार तरीके से share करो आज मैं आपके बीच का comment इस लेने ले पाऊंगा क्यूंकि हमें 100 target questions पूरे करने है ठीक है बाकी आप लोग answer सही देना आसान से question है C होगा TCP IP का पूर्पाम क्या होगा यह अभी अभी मैंने बताया आपका Transmission Control Protocol और Internet Protocol Option D सही होगा इसका TCP IP का full form पूछे तो इसलिए मैं explain नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आपके question उसी पे बने हुए है TCP IP क्या है Network hardware है, Network software है Protocol है, उप्रयोग तुमें से कोई नहीं क्या है बताओ TCP IP TCP IP क्या है आपका एक protocol है अब protocol क्या होता है Set of rules होता है protocol को क्या करते हैं Set of rules बोलते हैं यह सब मैंने बता रखा तो इसका answer C सही होगा अगले question पे आते हैं TCP IP मुख्यता उप्योग होता है किसमें? File transfer में, email में, remote login में या उप्योग सभी में बताइए, जो TCP IP होता है किसके लिए use होता है? चले, देख लिया जाएगा क्रिशनकान जी जरूर कोसिस किया जाएगा important topic का marathon लगा दिया जाए D answer आ रहा D, A कुछ लोग A पे जा रहे हैं कुछ लोग D पे जा रहे हैं देखो, जो TCP IP और File Transfer अभी तो पढ़े थे HTTPS, तो HTTPS browsing के लिए use होता है SMTP, email के लिए, File Transfer FTP, Remote Log, Intel Net तो ये क्या है, सभी के लिए use होने वाला है उप्रियोक तो सभी ठीक है चलिए, आगे बढ़ें, अगले question पे हाँ, कौम से खुशाथ number question अब आते हैं, 8 number question 8 number question का answer बताए ये क्या होगा बोला हमें internet कौन प्रदान करता है, बताओ internet प्रदान कौन करता है TCP करता है, ISP करता है, FTP करता है, STP करता है हमें internet किस से मिलता है, जल्दी से बताइए इसका answer क्या होगा B answer होगा, share नहीं कर रहे हो, संक्यापल बढ़नी चाहिए ISP, D, कुछ लोग D पे जा रहे हैं, STTP internet कौन प्रदान करता है जो internet की service देता है, उसे क्या बोलता है internet service provider internet service provider ये किसका full form है, ISP का है B आपका correct होगा, कुछ लोग कुछ ही बोलना शुरू कर देते हो किस method दोड़ा हम internet से connect हो सकते हैं dial up से, slip से, triple P से या उप्रोक सभी से जल्दी से बताइए, किस method दोड़ा internet से हम connect हो सकते हैं, जल्दी से बताएए, इसका answer क्या होगा जल्दी से बताएए, DR, C, R, D, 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 D एकदम सही है, सभी, जितने हैं, dial up मैंने आपको बताया था क्या होता है इसमें, हम पहले phone लगाते हैं, ठीके एक आपकी analog line होती है, उससे हम phone लगाते हैं, internet service provider के यहां जाता है, फिर हम से internet से हमें connect करता है, तो इसमें time लग जाता है, ठीके, digital subscriber line उसके बाद आया है, उसी को replace करके DSL, अब यह slip जो होता है, slip का full form क्या होता है, यह भी communication के लिए होता है, तो serial line, इसका full form लिख लो, serial line, internet protocol, यह भी क्या होता है, serial line की तरह ऐसे connectivity होती है, ठीक है, सभी का, तो connection होता है, यह भी क्या, किसका phone line का, triple P किसमें यूज होता है, triple P का full form क्या होता है, point to point protocol, इसको replace करके, point to point को replace करके, serial line internet protocol आया था, यह भी ऐसे ही काम करता था, लेकिन इसकी कुछ demerits इसको replace करके, serial line protocol आया था, ठीक है, तो यह D आपका क्या होगा, सही होगा, URL का earth क्या है, बताओ, URL का full form क्या है, universal resource locator, uniform resource locator, uniform radio locator, या उप्रियोक्त में से कोई नहीं, जल्दी से इन्सका answer बताइए, 10 का answer क्या होगा, 10 number question का answer क्या होगा, universal होगा यह uniform होगा, इसी दो में confusion होगा किसी को, होता भी है तो, edits plus बोलना है, A कुछ लोग B, कुछ लोग C के साथ जा रहे हैं, D बता रहे हैं, pin to Z, abeji, B, 10 का B होगा, चलिए, तो जो लोग B के साथ जा रहे हैं, computer जी बोलने हैं, एकदम correct है, uniform resource locator होता है, ना कि universal होता है, सीगे, radio locator नहीं, जो URL होता है न, का, जैसे आप जालते हो, क्या, HTTPS, ठीक है, ऐसे, ऐसे, www, live.parixasplus.com, ठीक है, यह सब क्या है, यह URL है, एक address है, HTTPS में, S का अर्थ क्या होता है, सरल, सुरच्छित, सर्वर, या उप्रोक्त में से कोई नहीं, बताइए, HTTPS में, S का मतलब क्या होता है, जल्दी से बताएं, 11 नमबर question का answer क्या होगा, B, सुरच्छित, security, B, B, C, R, I, किसी का, B, R, I, C, R, I, B, सुरच्छित होगा, सर्वर नहीं होता, secure होता है, क्या होता है, secure, hypertext transfer protocol, hypertext transfer protocol, secure, ठीक है, secure होता है, बहुत बढ़िया, चलो, next आते हैं, website browse करने हैं, तो protocol कौन सा लगता है, जब हम किसी website को browse करते हैं, नेट पर, URL बढ़ार के कौन सा protocol यूज होता है, TCP, HTTP, FTP, या TFTP, जल्दी से बताओ, कौन सा होता है, HTTP होता है, जब ऐसा question आए, कि आपसे website browse करने के लिए, कौन सा protocol यूज होता है, तो HTTP होगा, अगला question 12 के बाद 13 number question पर हम आते हैं, इंटरनेट से जुड़ा प्रते कंप्यूटर, इंटरनेट से जुड़ा प्रते कंप्यूटर, IBM PC होना चाहिए, इंटरनेट की अनुकूल होना चाहिए, आधोनिक connection होना चाहिए, अधिती IP address होना चाहिए, क्या होना चाहिए, जो इंटरनेट से आपके कंप्यूटर जुड़े होते हैं, उनमें क्या होना चाहिए, देखो, सभी के क्या होने चाहिए, बहुत बढ़िया, 13 number का answer D आ रहा है, यूनिक address होने चाहिए, सभी के यूनिक address होने चाहिए, क्या IP address होगा, वो यूनिक होना च चाहिए, नहीं तो गडबड़ हो जाएगा, वर्तमान में IP address का आकार क्या है, जो वर्तमान में IP address यूज कर रहे है, उसका क्या आकार है, वैसे दो है, IPB4 और IPB6 वर्जन आता है, तो मेंने हम वर्जन 4 की बात करेंगे, वो कितने आकार का है, चार बिट्स का है, छे का है, दो बाइट का है, बाइट लिखा है, बिट्स पे मत जाना, या उप्रोक्त में से कोई नहीं, आंसर इसका क्या होगा, चोदा अंबर का आंसर ए आ रहा है, चार बाइट, चलिए, ए, ए, आ रहा है, 14 का D भी आ रहा है, राहुल जी का, 4 आ रहा है, मैक्सिमम लोगों का, कुछ का यह है, देखो, कन्फ्यूज ना हो, 32 बिट्स का होता है, आई पीवी 4 जो होता है, वर्जन 4 वो 32 का होता है, और आई पीवी जो 6 होता है, वर्जन 6 जो होता है, वो 128 बिट्स का होता है, ठीक है, तो 32 बिट वाला मतलब, 4 बाइट हो गया ना, क्यूंकि 4 बाइट मे का उपयोग करता है किसका पैकेट स्वीचिंग का सर्किट स्वीचिंग का टेलिफोन स्वीचिंग का या डाटा स्वीचिंग का इंटरनेट पे जो हम कम्निकेशन करते हैं तो हमारा डाटा किसके फॉर्म में स्वीच करता है किसके फॉर्म में मूव होता है जल्दी से बताईए एकदम आसान सा question और like और share जरूर करते रहें ये संख्यावल मुझे 200 से पार चाहिए आज 100 question है तो कम से कम 200 तो चाहिए ही चलिए जितने लोग लें हैं चैनल जरू सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम से जुड़ते रहें वहाँ पे अभी तक जो मैंने दो सेशन करा हैं उसके पूरे के पूरे पीडियप दे दिये गए हैं 100 question के कल ये भी पीडियप दे दी जाएगी आपको ARI बहुत ही बढ़िया packet switching यूज होता है circuit switching जो होता है वो telephone communication में होता है किस में होता है telephone communication में होता है ये दियान रखना ठीक है telephone communication में circuit switching यूज होता है web page को किसका उप्योग करके ढूणते है जो web page होता है उस किसका उप्योग करके ढूणते है universal resource locator का uniform का या uniform resource locator का जल्दी से बताओ web page सभी web page का अलग-अलग अपना address होता है न तुस अड्रेस को क्या काते है uniform resource locator काते है अभी तो पढ़के आए हो वही है b आपका correct होगा 16 नंबर का b बस question अलग तरीके से पूछ रहा है packet के IP address का पता चलता है कैसे packet के IP address का पता कैसे चलता है switch से hub से router से या modem से जो IP address जाता है उसका पता कैसे चलता है बताओ C answer C R I इसका आंसर बताओ 17 नंबर कोश्चन का जो आपका packet जो होता है IP address का पता कैसे चलता है किसी packet का IP address कैसे पता चलता है तो जिससे वो connect होगा router जिस net connectivity से उसी से IP address पता चलेगा क्यूंकि आपके यहां जो IP जो router लगा हुआ है उसका ISP जोगा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो आपको router देकी जाता है उसका एक IP address होता है और वो आपके यहां जितने भी devices connect होती है उसकी IP address आपके router में होता है समझ गए? तो यह समझ लो router हो गए यहां पर C निमलिकित में से building main networking है तू क्या उप्यूक्त होता है अगर किसी building में network कराना है ठीक है? तो वहाँ when होगा lane होगा main होगा mlane होगा जल्दी से बताइए इसका answer क्या होगा? निमलिकित में से building में networking है तू क्या उप्यूक्त होता है? जो router से तुम लोग कुछ और समझ लेते हो router जो होता है ना एक तरह से router जो होता है वो आपका जहां से आपका modern भी connect होता है main router होता है ISP का router होता है ना जो कभी जाना है internet service provider के office में एक तरह से पूरे बना रहेगा और उस पे उसके सभी area के router से लगे रहते है तुम लोग घर के router से सोचने लगते हो ठीके? क्या होगा? local area network होगा जादेतर घरेलू computers पर internet के connect होने है तू उप्योग होने वाला device कौन सा है? जादेतर घरेलू computers पर इंटरनेट से connect होने है तू उप्योग होने वाला device peripheral, monitor, device या modem क्या है इसका answer correct? जादेतर उसे भी जादेतर आपका वो use होता है ना जो router use करते हो घर पर उसे भी modem का ही नाम दिया जाता है ठीक है? तो यहाँ answer क्या होगा? modem होगा सबसे जादे बिजनेस संस्थान द्वारा संचालित computer निम्न का उपयोग करते हैं किस domain का उपयोग करते हैं जो business संस्थान होते हैं .com का, .edu का ठीक है? .bus का या .bns का बताओ कौन सा business वाले क्या use करेंगे? तो business किसमें आ जाएगा? commercial में आ जाएगा ना? जब commercial में आ जाएगा तो क्या होगा? इसके लिए .com यूज होगा ठीक, option A correct होगा next हम आते हैं protocol का अर्थ क्या होता है? जल्दी बताओ protocol का अर्थ क्या होता है? अभी मैंने बताया था संचारण नियमो का सेट internet संयोजन है तो आवस्या कुप करन computer का समू, internet group ना यह होता है, ना यह होता है ना यह होता है संचारण नियमो का सेट होता है मतलब communication कराने के लिए क्या कराने के लिए? communication कराने के लिए क्या होगा? set of rules होगा नियमो का set होगा set of rules होता है किसके लिए? संचारण के लिए तो यह आपका क्या होगा इसमें किस नंबर का सही होगा Next कहाता है निम्न में से कौन सा प्रोटोकाल का उधारण नहीं है बताओ इसमें से कौन सा प्रोटोकाल नहीं है ठीक है? STMP, STTP, FTP, TCP बताओ इसमें से कौन सा प्रोटोकाल नहीं है जल्दी से बताएए इसमें से कौन सा प्रोटोकॉल नहीं है संख्यापर गिर लाई है एक बार सेर जरूर करिए A आ रहा है कुछ लोगों का D आ रहा है किसी का TCP आ रहा है TCP प्रोटोकॉल नहीं है Transmission Control प्रोटोकॉल नाम है उसका TCP क्यों नहीं है STMP प्रोटोकॉल का उधारन अंत में पी का अर्थ क्या होता है जो पी लगा रहाता है प्रोटोकॉल में उसका अंत में उसका मतलब क्या होता है प्रोटोकॉल होता है ठीके जो पी लगा रहाता है उसका मतलब क्या होता है प्रोटोकॉल होता है भी आपका सही होगा अगला कुश्चन है HTTP का अर्थ क्या होगा अभी इसका full form पूछ लिया तो क्या होगा Hyper Text Transfer Protocol Higher Text Transfer Packet Higher Text Transfer Protocol Higher Text Terminator Protocol क्या होगा जल्दी से बताएं इसका answer क्या होगा Hyper Text Transfer Protocol यह सही होगा बहुत बढ़े हैं 24 नमबर 25 नमबर question HTTP किसके दोरह उप्योग किया जाता है VMP में, Users में, WW में या UDP में HTTP जो प्रोटोकॉल होता है वो कहां यूज होता है HTTPS dot दो ऐसे Line जो होती न यूज होती है देखो तो ऐसे भी आप का सकते हो यह कहां होता है World Wide Wave में Wave Browsing के लिए यूज होता है किसके लिए यूज होता है लिए यूज होता है क्या होगा इसका आसर C correct होगा अगला Wave Servers तथा Βेब ब्राउजर को कौन बदाता है कि क्या करना है जो वेब सरवर होता है और जो ब्राउजर होता है उसको कौन कहाता है कि आपको क्या करना है FTP SMTP Users या reasoning स्टिटीप इसमें से बताओ web server और web browser को कों बताता है कि आप को क्या करना है जो web server web browser web browser गसरवर करता है सै आफको web pages लेने होते हैं वह कहां करते हो आप web browser में करते हूं वैब browser क्वान बताएगा सब कुछ बताने वाला है stoальная होगा कौन होगा स्टी टीपी होगा यूजर्स नहीं होगा अरे वह अपने में बात कर रहा है तुम लोग तो यूजर पर चले गए वेब सर्वर तथा ब्राउजर का कौन बताता है कि क्या करना यूजर तो सिफ इंस्टक्शन दे देता ये अब वह क्या जाने क्या खोज के लिए आना है चिप कमान्ड बेजी जाती है कि वो कौन सा एक से स्टक्शन शुरू होता है प्रोटॉकॉल कॉल होता है उप्रूक्त कतन गलत है इस में से क्या होगा जब यू अरील एंटर करते हो तो क्या होता है देखो जब URL एंटर करते हो तो ये तो प्रोटोकॉल कॉल नहीं होता है इंटरनेट कनेक्शन तब सुरू नहीं होता है यही होगा ना वेब सर्वर जो होगा ना को HTTP कमांड भेजी जाती है कि कौन सा वेब पेज आप एक्सेस करना है क्योंकि सर्वर से ही वेब पेज एक्सेस करते हैं वेब पेज किस पर हैं लोड सब आपके वेब सर्वर पर अपलोड है तो जैसे HTTP कमांड जाएगा तो बताएगा मुझे वेब सर्वर वेब साइड का वेब पेज अपलोड करना है तो यह answer होगा A आपका correct होगा यहां आ जाते हैं HTTP यह क्या है state count protocol है state less protocol है state transfer protocol है या state full protocol है जल्दी से बताईए HTTP कैसा protocol है state less protocol है इसका मतलब क्या होता है state less का मतलब होता है कि हर आपका command हर command independently क्या होगा, execute होगा हर command independently execute होता है उसको पिछला क्या था उसने क्या सर्च किया था उससे मतलब नहीं हर एक pages अपका अलग-अलग URL से क्या होगा execute होता है तो उसे each request executed independently इसको previous session से कोई मतलब नहीं होता है इसलिए इसको stateless protocol होते हैं previous request से कोई मतलब नहीं होता है web browser किस protocol copy करता है फिर से वह ही आ गया web browser किसका इस्तमाल करेगा तो HTTP का करेगा web browser किसका इस्तमाल करेगा तो STTP का करेगा चलो, next question है Chrome क्या है, बताओ Chrome क्या है Chrome क्या है Chrome, Chrome icon है File Manager है, browser है internet, तो आप सब जानने, Chrome क्या होता है Chrome browser होता है Google Chrome, browser होता है internet access करने है तो इसका आवस्यक होता है किसका आवस्यक होता है internet access के लिए किसका computer का modem का, browser का, यह उपयोग सभी का तो क्या answer होगा, D सही होगा बिना computer के भी नहीं कर सकते हो modem भी जरूरी और browser भी जरूरी यह compulsory है, तीनों चीजें आप अगर internet से connect होना चाते हो तो D सही होगा ISP का क्या full form होता है तो ISP जो होते हैं ट्रांसफर करना, website डिजाइन करना इंटरनेट से connect करना या उपलोक्त में से कोई नहीं इन में से कौन सा सबसे सटी का अंसर होगा FTP जो प्रोटोकॉल है या प्रोग्राम है वो किसके लिए यूज़ किया जाता है इसमें answer ARA file transfer के लिए बहुत बढ़िया तो यहां internet server से file transfer करने के लिए यूज़ किया जाता है एक correct होगा FTP के लिए World Wide Wave का मूलता इस तरह डिजाइन किया गया था कैसा stateless document, stateless program, stateless entity या stateless IP www को मूलता किस तरह से design किया गया है जल्दी से बताइए क्या होगा इसका answer stateless entity के द्वारा develop किया गया इसको World Wide Wave जो है stateless entity के द्वारा किया गया है A नहीं होगा, document नहीं होगा C answer होगा इसका अगला question है वेब page में store होता है क्या, वेब page कहां store होता है एक तरह से बोला जाए वेब page कहां store होगा वेब server में, कहां पर जो वेब server होगा वहाँ पर ये store होता है तो answer क्या होगा, A correct होगा 35 का answer क्या होगा A होगा, अगला question है www के जनक कौन कहे जाते हैं अभी कर भी हमने पता था team burners league कहे जाते हैं D correct होगा ठीक है आजाओ, निमलिकित में से search engine कौन सा है search engine कौन सा है web crawler, java, internet or net escape इसमें से search engine पूछ रहा है तो java तो programming language है internet search engine नहीं है net escape और web crawler में बताओ कौन सा search engine है देखो 37 का D जो दे रहे हो ये search engine नहीं है ये क्या है, browser है क्या है बच्चो, browser है ठीक है, web crawler जो होता है ये search engine होता है ये search engine है, search मारना जाके आज ये क्या है, search engine है answer A सही होगा इसमें worldwide wave को पहली बार व्यापक रूप से प्रस्तावित कब किया गया था 1989 में 1989 में इसे खोज लिया गया था लेकिन 1980 में कहां पर, sorry 1990 में इसे पूर्ण रूप से क्या किया जाए, जब जनेवा में थे कौन, आपके एक कंपनी में काम करने थे CERN कंपनी नाम थे CERN 1990 में इसको एक तरह से अधिकारिक रूप से प्रस्तावित किया गया था यहां आंसर क्या होगा 1990 होगा 1990 होगा ठीक है, आओ इस पे इंटरनेट में निमलेखित में से कौन सा प्रोटकॉल उपियोग नहीं होता है बताओ, कौन सा प्रोटकॉल इंटरनेट में नहीं उपियोग होता है Taylanet Vyral Instagram बताओ, इसमें से कौन सा इंटरनेट में उपियोग नहीं होता है गोफर, नही भाई साब गोफर यूज होता है गोफर है, यह गोफर का है एक Rodent है, मतलब Red के Family का जानवर उसका नाम गौफर है ठीक है उसी के नाम पर एक प्रोटोकॉल निकाला गया था और ये प्रोटोकॉल आपका क्या होता है किस पे काम करता है वाइड एरिया इंफोर्मेशन सर्विर जो सर्वर होता है वाइड एरिया इंफोर्मेशन reality क्या होगा वेब इंट्रेक्टिव रियालिटी छीक है वेब इंट्रेक्टिव रियालिटी लिस्निंग रेडियो कम्मुनिकेशन लिस्निंग रेडियो ठीक है तो यह है मैं लिए इसका यूज का होगा जब रेडियो आगया है तो रेडियो कम्मुनिकेशन के लिए यूज होगा तो बी आंसर करेक्ट होगा कौन सी संसा वेब स्टेंडर्स की परिभासा करती है मतलब जो वेब स्टेंडर्स की परिभासित कौन करता है Microsoft Corporation, IBM, Apple, Worldwide Wave, Koncetion वेब स्टेंडर्स को परिभासित कौन करता है जल्दी से बताईए वेब स्टेंडर्स को परिभासित कौन करता है इसका नाम है W3C अब बताओ W3C कौन है यह world wide web concept हम इसको बोलते है W3C क्या है एक team burnal league के दूआरा ही इसको lead किया जा रहा है जो आपको किसको देखता है www को lead करता है जो world wide web है उसके काम काज को देखता है network security web pages availability server availability server disability यह सब कुछ कौन देखता है किस संसा के थूँ होती है W3C वर्ड वाइड वेब कॉंसेंटियम ठीक है अब आते हैं वर्ड वाइड वेब Internet का दूसरा नाम है Computer से तू विस्वास अस्तर का संयोजन है Internet द्वारा संयोजित computers Paristore की गई सूचना का संगरा है विस्वास अस्तर की व्यापक सूचना का संगरा है बताईए वेर्ड वाइड वेब क्या है इसका अंसर बताएं क्या सही होगा क्या होगा इंटरनेट द्वारा सही हो जित कंप्यूटर पर इस्टोर की गई सूचना का क्या है संग्रा है यह इंटरनेट द्वारा कंप्यूटर में और स्टोर की गई पूरे सूचना का एक तरस डेटाबेस है C आपका सही होगा यह नहीं है C सही होगा वर्ड वाइड वेब में वेब पेज होते हैं जो कई कंप्यूटर में स्टोर रहते हैं HTML का उप्योग करके बनाए जाते हैं अन्य वेब पेज से लिंक कराते हैं HTML का उप्योग करके आपस में जुड़े कंप्यूटर पर स्टोर रहते हैं बताओ वर्ड वाइड वेब पेज का मतलब क्या होता है है की जाते है वर्ड वाइड वेड में वेज वेड वेब पेज फेज रोते हैं चिन में HTML का उप्योग करके आहपस में जुड़े पर इस्टॉर होते हीं इनकी क्या होता है जोСТ एलाग वेज में लिखा जाता है उन्ही यस सवी पेजेस कनेक्ड होते हैं उस से जुड़े जितने computer होते हैं उसमें क्या होते हैं store किए गये होते हैं Search Engine के दवारा आप सूचना धूरते हैं web pages धूरते हैं निर्दिस्ट index tax है तू web page search करते हैं निर्दिस्ट search tax का उपयोग करके सूचना है तू web page search करते हैं बताईए सर्च इंजन से आप क्या करते हैं सर्च इंजन जो होता है उससे क्या करते हैं पर्टिकुलरली किसी भी सर्च टास्क को कोई पर्टिकुलर टास्क को क्या करते हैं हम लोग पर्टिकुलर टास्क को हम क्या करते हैं उस सुचना को वेब पेज में सर्च करते हैं जो भ की बार में कोई पर्टिकुलर चीज सर्च करते हैं इंटरनेट को आवशक्त्या होती है किसकी एग्रिमेंट की लोकल एरिया नेटवर्क की कम्प्यूटर्स के मद्द संचार है तू आम सहमाती से बने नियमों की या वर्ड वाइड वेब की कम्प्यूटर्स जो आपका इंट इंटरनेट है उसके लिए क्या जरूरी है ऐसे चलदी से बता है इंटरनेट के लिए क्या जरूरी होता है मैं जरूरी वाला जो सबसे मेन мет्जर कम्प्यूटर्स पिर मत् नियमों के बिसाomme से बने नियमों की बिना नियम के बिना प्रोटोकॉल कीए कम्रिकेस्ट हो censagem है ठीक है क्योंकि चीजे समझी में नहीं आएंगी तो यह जरूरी है सी वाला नेक्स्ट है पैंतालीस इंटरनेट पर उपलब्द सुईदाएं है सर्च इंजन इमेल बैंकिंग यह सभी इंटरनेट पर उपलब्द हैं फर्स सिकेंड और ओप्शन सी करेक्ट होगा पैंतालीस का सियर करो एक बार यह सो पार करना है computers जो अन्न computer से data या संसाधनों को request करते हैं उन्हें क्या कहते हैं computers जो अन्न computer से data या संसाधनों को कोई भी data लेने के लिए request जो भेजता है मालों यह आपका system है कोई बड़ा सा और यह है आपका यह क्या कर रहा है इसको request भेज रहा है कोई data लेने के लिए तो यह request भेज रहा है तो यह system क्या काल आएगा यह काल आएगा client क्या काल आएगा client और जिसको भेज रहा है यह क्या हो जाएगा server क्योंकि यह approve करेगा उसके बाद से उसको वो data देगा तो CRS का A हो जाएगा यह software web pages देखने यह तू काम आता है कौन सा software, operating system, website, browser या macro कौन सा web page देखने के लिए काम आता है तो browser जो होता है, browser में हम क्या देखते हैं web pages देखते हैं, C होगा अगला question है, यह program सो होता website से जुड़े जाते हैं तथा documents को download करके उन्हें local drive में save कर देते हैं यह एक ऐसा program है, जो directly website से जुड़े जाते हैं और documents के download करके उन्हें local drive में save कर देते हैं उस program को क्या करते हैं web downloading utility, web servers, client या browser जो downloading का काम करें तो उसे web downloading utility कहेंगे यह utility software होते हैं ठीक है, जो आपके system के साथ मिलते हैं निम्न में से कौन keyword द्वारा कौन keyword द्वारा अन्य website को ढूड़ता है routers, social networking, facebook या search engine तो क्या होगा इसका D होगा search engine search engine में हम सिर्फ keyword डालते हैं कोई भी keyword डालो जो भी आपको है अगर आपको डाल ले हो किस डालोगा क्या मालना लालो youptate admit card youptate डाले तो बहुत सारे चीज़े search होके आ जाएंगी तो ये एक keyword है इससे related जितनी भी news होंगे वो सब आपके search engine सो कर देगा ठीक है तो याँ D आपका क्या होगा correct होगा 50 number question अर्द सतक हम लोगों का पूरा हो गया है और 50 बचे हैं century मार दिया जाएगा तो अब 20 minute में हमें century मारना है जब भी आप किसी web page को खोलते हो तो मुक page को काते हैं जब आप किसी भी web page को खोलोगे तो सबसे पहला जो page आपके सामने खुल के आएगा उसको क्या काते हैं उसको काते हैं home page क्या काते हैं बच्चो home page सी सही होगा इसका एकदम लगतार आज तो सो नहीं पार गए क्यों जल्दी से करो भाई इंटरनेट का अन्य नाम क्या है बताओ जल्दे वर्चुल स्पेस, डाटा स्पेस, इन्फॉर्मेशन स्पेस या साइबर स्पेस इंटरनेट का दूसरा नाम क्या है जल्दी से बताइए इसमें क्या सही होगा इंटरनेट का जो अन्य नाम है वर्चुल स्पेस है क्या है साइबर स्पेस है अगले कुश्चन पर आता है निम्न में से कौन सी वेबसाइट आपको लोकल जगहों की जानकारी देती है इसमें से बताओ कौन सी ऐसी वेबसाइट है जो लोकल जगह में हो रही कोई भी चीज़े आप सर्च मारोगे तो उसके बारे में आएगा जस्ट्डाइल.com लोकल.com इन्फो.com या गूगल कोई भी चीज़ पलंबर मारो इलेक्ट्रीसियन मारो सब किस पे आते हैं जस्ट्डाइल.com पे तो ये लोकल एरिया में जो भी चीज़े होंगी उसके बारे में जानकारी देगा तो इसका सटीक आंसर क्या होगा भी नहीं अब लोकल लिख दिया आते हैं भाई साब इंटरनेट और पानेट क्या है ये पहली कमपनी थी जिसने इंटरनेट का क्या किया था आविसकार किया था नेस्ट आते हैं इंटरनेट का मालिक कौन है तो इंटरनेट का कोई सौभाविक मालिक नहीं है ये ध्यान रखना यहां US सरकाल कोई इंटरनेट पर किसी का वर्चस्व नहीं चलता है D होगा चलिए next हमाते हैं computer जो विभिन वेब पेज इस्टोर करता है उसको क्या करते हैं वो computer जो वेब पेजेस इस्टोर करता है उसको क्या करते हैं service provider, web browser, web server तो उसको कहेंगे web server क्योंकि web pages किस पे होते हैं web server पे होते हैं भी नहीं web browser नहीं कहते हैं web page की बात कर रहा है web page किस पे इस्टोर होते हैं web server पे होते हैं बड़ी बड़ी company में website के in charge को कहते हैं जो बड़ी बड़ी company में website के in charge होते हैं उसका देख रेक सब कुछ करना उसको क्या कहते हैं वेब इंस्पेक्टर वेब इंचार्ज या वेब मास्टर या वेब पॉलिसी मेकर उनको एक सब्द बोला रहता है बताईए क्या होता है उनका नाम जल्दी से बताएं चलो ARI वेब मास्टर सही होगा A वाले सही होते हैं नेक्स हम आते हैं IETF का अर्थ क्या होता है बताओ IETF का अर्थ क्या है Internet Engineering Task Force IETF का मातलब क्या है Internet Engineering Task Force इसका फुल फॉर्म होता है B सही होगा Internet Access प्रदान करने वाली कंपनी को काते हैं क्या काते हैं ISP काते हैं Internet Service Provider Next है Internet Access करने का सुल्क होता है हाँ होता है फ्री में तो कुछ नहीं मिलता है भारत में मौझूदा ISP हैं कौन कौन सी है BSNL, Reliance, भारती एर्टेल, उप्रूक्त सभी तो आंसर क्या होगा सभी है सभी BSNL का भी Internet आता है, Reliance का भी है, भारती एर्टेल का भी है तो आंसर क्या होगा इसका D-SAT का एकसर नमबर, Internet की सनरचना निमलिखित में से सामिल है Computer, Web Browser, ISP Connection या उप्रूक्त सभी Internet की सनरचना निमलिखित में से किस पे सामिल है क्या होगा इसमें, Internet की सनरचना के लिए क्या-क्या जरूरी है, Computer, Web Browser, ISP Connection तो होना चाहिए बिना Internet Service Provider की Connection से, Internet की सनरचना कैसे कर लोगे तो तीनों जरूरी है, तो आंसर क्या होगा, D सही होगा इसका क्या होगा, D अगला है Internet को ये भी कहते हैं, क्या कहते हैं, Internet को क्या कहते हैं, Client Server Śिस्टम, System, ISP, equivalent,. Internet को क्या कहते हैं, Internet में हम कोई चीज सर्च मारते हैं, तो लिक्वेस्ट के फॉर्म में और Internet सर्च करके दे देता है. तो request के जो हम भेजती हैं वो हमें मिल जाता है तो client server system भी बोलेंगे उसको क्या बोलेंगे client server system सिर्फ server नहीं client server क्योंकि आप ऐसे client रहोगे और वो server की तरफ भी एक करेगा remote computer जो electronic files को store करता है वो system computer होता है, server होता है, client होता है या उप्रोक्त में से कोई नहीं remote computer जो electronics files को store करता है, जो एक remote computer होता है, जो आपके क्या electronics file को store करता है तो वो क्या होगा, server होगा, store करने की capacity और किसी में नहीं, server में ही होगी अगले पर आते हैं, इंटरनेट पहली बार कहां प्रस्तावित हुआ था, तो बताओ, इंटरनेट पहली बार कहां प्रस्तावित हुआ था, तो UK में हुआ था, कहां हुआ था, UK में हुआ था, UK में हुआ था, उनाइटेड इस्टेट, एह, US में, सॉरी, कहां हुआ था, US में ना कि UK में United State में हुआ था अमेरिका वाले मेरेट्री के साथ मिलका अर्पानिट ने क्या बनाया था इंटरनेट का विस्कार किया था TCP IP का हर्थ क्या होता है कि फिर से वही रिसीफ हो गया क्या तो यह तो एक बार हो चुका है इंटरनेट में हमें निमलिकित सेवाई परदान होती है कौन सी email news groups और ची या उप्योगत सर भी बताइए इंटरनेट में हमें कौन सी सेवाई मिलती है तो इसका अंसर क्या होगा सभी होगा उप्योग तो सभी यह एक प्रकार की सूचना प्राप्ति टूल है जो अमेरिका से विक्सित हुआ था कौन सा कौन सा एक सूचना प्राप्ती टूल है बताओ CRN, Archie, Gopher, Arpa इसमें से कौन सा ऐसा सूचना प्राप्ती टूल है जो अमेरिका में विक्सित हुआ था सूचना को प्राप्त करने का टूल मैंने बताई यह टूल है यह क्या है प्रोटोकॉल है यह क्या है? प्रोटोकॉल है तो यही सूचना प्राप्ति टूल है जिसका आविस्कार कहा हुआ था? अमेरिका में हुआ था अगले पे आते हैं बाकि यह तो संस्था है यह क्या है? संस्था है और यह आर्ची जो होता है आर्ची एक क्या है? जो file transfer protocol है ना file transfer protocol उसके तहट ये आपका क्या होता है एक तरह से data का file transfer protocol में archive बनाया जाता है कि कहां से data आपको data का indexing इसके तुरू होता है किसका यूज़ करके FTP का यूज़ करके data का indexing को आर्ची बोलते हैं चलिए बहुत बढ़िया बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का चलिए नेक्स आते हैं इस service के माद्यम से आप किसी को भी संदेश भेज या प्राप्त कर सकते हैं email से email से हम भेज भी सकते हैं और संदेश प्राप्त भी कर सकते हैं तो answer क्या होगा ये होगा बाकी क्या है आपके अलग चीज़े हैं ये दोनों प्रोटोकॉल है और ये आपका वर्ड वाइड वेब है नेक्स्ट ये प्रोटोकॉल यूजर को remote computer से connect करने में सहायक होता है कौन सा टेलनेट जैसे मैंने बता था टेलनेट क्या है remote login प्रोटोकॉल है remote login प्रोटोकॉल है इंटरनेट की इस सर्विस द्वारा आप विभिन विशयों पर चार्चा कर सकते हैं किसके सर्विस द्वारा न्यूस गुरूप के द्वारा www.ftp.rk तो यहां बोला इंटरनेट की इस सर्विस से मतलब किस सर्विस से विभिन विश्यों पर चर्चा कर सकते हैं तो ग्रूप्स जो बनते हैं ग्रूप में क्या होता है डिस्कसन होता है न तो डिस्कसन के लिए क्या होगा न्यूस ग्रूप्स होगे तो यह सही होगा इसमें अगला क्या होगा यह system FTP server से संग्रहित फाइलों की तलास करता है बुलाना यह system FTP server से संग्रहित फाइलों का क्या करता है तलास करता है उसको क्या कहेंगे WW, Veronica, Archie या WAIS इसको क्या बोलेंगे मैंने बता ना Archie Archie क्या होता है पूरे की फाइले को उस index में indexing जो होती ना उसी को Archie बोलते हैं तो वो FTP server से संग्रहित फाइलों को तलास करता है मतलब जो Archie में लगे हैं उसी को क्या करेगा C आपका सही होगा यही आपको क्या करेगा Find करेगा Veronika का अर्थ होता है Veronika क्या होता है Movie भी है Veronika ऐसा program जो gopher के माध्यम से सिर्धा पूरवक सुचनाय प्राप्त करने में सहायक करता है जो Veronika है एक प्रकार का क्या है program है जिसके तहट क्या होता है जिसके तहट क्या होगा चलो जिसके तहट तुरंत सुचनाय प्राप्त की जाती है मतलब communication जो होता है जो information होता है वो gopher का use करके वेरोनिका में ही gopher protocol का use करके हम सूचना क्या करते हैं प्राप्त करते हैं इंटरनेट की service नहीं है gopher से संबंदित तो है लेकिन ये सबसे साटिक होगा ठीक है सबसे साटिक answer क्या होगा ये होगा आपका चलें आगे बढ़ते हैं WAIS का अर्थ क्या है कई जगा मिला था आपको option में तो इसलिए मैं option वाले को बता नहीं रहा हूँ क्योंकि उसे question है आपका WAIS क्या है WAIS क्या है जल्दी से बताइए तीयत्तर आगयी है हाँ WAIS क्या है चलो B आ रहा है तो सभी लोग इसके full form में जा रहा है इसने full form नहीं पूचा है वाइड एरिया information system ये तो हाई है B तो होगा ये ये एक परकार का क्या है search system है क्या है ये भी ध्यान रखनो जो WAIS है ये क्या है search system है तो ये भी इसके लिए सही है ये भी सही है ये उस address को बताता है जहां file उपलब्द होती है ये भी सही है इसके बारे में ये तीनों कथन सत्य है तो उप्रयोग तो सभी होगा इसमें ये WAS का अर्थ क्या है तो WAS का अर्थ तीनों है ये इसका full form हो गया ये बता रहा है कि ये search engine है जो आपके different file को क्या करता है सर्च करता है अगला है इस सेवा का उप्योग internet user domain नाम तथा संगठन से संबंदित सूचना प्राप्ट करने में होता है IRC, WAIS, WIS या FTP इस सेवा का प्रयोग internet user domain नाम तथा संगठन से संबंदित सूचना प्राप्ट करने के लिए होता है वो कौन सा होगा देखो ये एक प्रोटोकॉल है जिसको हम query related protocol बोलते हैं query related protocol बोलते हैं वो कौन सा है वो प्रोटोकॉल W-H-O-I-S है वो इस प्रोटोकॉल है ठीके ये किसके लिए होता है database देखो internet user domain नाम और संगठन से सम्मंदित सूचना प्राप्त करता है मदलब किसी database से आपका सूचना अगर निकालना हो तो उसमें जो प्रोटोकॉल यूज होगा वो विस होगा ठीके इससे ये query related protocol होता है query जो database में यूज होती है आपका handle करने के लिए database वो यूज होता है तो यह बोल सकते हूँ database management protocol होता है क्या होता है database management protocol ठीक है database management protocol होता है वो इस इसलिए domain name संगठां इतने भी है उनके सब कुछ आप यहां से निकाल सकते हो internet पर दिया जाने वाला निसूलक computer software कौन सा है shareware, spyware, blog या freeware जो internet पर दिया जाने वाला निसूलक computer program जो भी software मिलता है उसको क्या बोलते है freeware बोलते है क्या बोलते है freeware freeware बोलते है अगला है एक परकार की website जहां किसी general या diary की तरह प्रिविस्टियां की जाती है उसको क्या बोलते है एक परकार की वेबसाइट है जहां किसी भी general या diary जैसे diary में कभी कभी किसी को diary लिखने का सौक होता है तो परड़े अपने diary में regular habit लिखता रहता है ऐसे blogging होता है जो blogger होते हैं वो परड़े आपके जो भी उनका जिस पे basis पे blog होगा जैसे खाने बनाने का हो गया चाहे कोई motivational blog हो गया तो वो blogging करते रहते हैं परड़े बैसिस पे तो उसको blog करते हैं अब तो blogging return हट के वी ब्लॉग हो गया है वो जो देखते हो वीडियो ब्लॉग लोग YouTube कितना हो गया है क्योंकि वहाँ से पैसा मिलना है उसमें तो बहुत कम एड मिलता था पैसे यहाँ वीडियो में सुबह से मैंने ये किया वो किया यहाँ गया वहाँ गया सबका वीडियो बनाके blog डाल देते हैं internet से download किया गया software के साथ गुपत रूप से download किया गया software जो आपकी personal सूचना संकलित करता है तो जो आपका personal सूचना चुरा है उसको क्या काते है spyware कहेंगे spy मतलब चोर होता है तो वो आपकी किसी internet में कोई ची download कर रहा है उसके साथ ही download हो जाता है और कि personal information क्या करता है photo blog, vlog, ट्रेक्चु वाली है video log उसको एक नाम दिया जाता है बताई है क्या नाम दिया जाता है उसको देखो एक होता बी लॉग तो blogger log हो गया यह blogger वाला हो गया जिस पे पेज़ पे लिखते हैं यह वी लॉग हो गया video log हो गया ठीक है बी लॉग होता है बी options आई होगा नियमों का समुझ जिनकी अनुसार computer के मद डाटा सांचारण होता है उसको क्या काते है protocols काते है यह कई बार repeat हो चुका असी नंबर question network का मुख कंप्यूटर जो जुड़े हुए computer पर सुचना को नियंतरित करता है तथा भेजता है home computer होता है main होता है source होता है network का मुख कंप्यूटर पूछा है किसी भी network का मुख कंप्यूटर जुड़े हुए computer पर सुचना को नियंतरित करता है तथा भेजता है उसको क्या कहेंगे उसको host कहेंगे ठीक है उसको क्या कहेंगे उसको host कहेंगे D होगा अगला ऐसा व्यक्ति जो computer की सूचना का access करता है तथा बिना अनुमती के उसे बदलने की कोसिस करता है उसको क्या कहेंगे ऐसा व्यक्ति देखो hacker में और cracker में अंतर है hacker क्या है positive है और यह क्या है negative है hacker जो होते हैं वो positive way में भी होते हैं आपके program को hacker करके उसमें loophole क्या है गलतियां क्या है वो भी hacker का काम होता है गलत माइने में भी hacker काम करता है तो वही hacker जब गलत माइने में कई चीज़ों काम करता है आपके personal information को चुराना बोला ऐसे वक्ति जो computer की सूचना को access करता है तता बिना अनुमति के उसे बदले की कोसिस करता है वो सूचने को बदल देगा ठीक है तो उसको क्या कहेंगे hacker कहेंगे अगर वो बदले ना सूचना जो भी आपके information है उसको क्या करे destroy कर दे क्या कर दे destroy कर दे या misuse कर ले ठीक है misuse कर ले तो वो क्या कहलाएगा cracker कहलाएगा यह गलत होते हैं black hat hacker और white hat hacker जो गलत काम वाले हैं वो black कहलाएंगे वह वैक्ति जो computer system के सुरच्छा उपायों पर अपना नियंतर कर लेता security पर बनाने के बाद उस system के गैर कानूनी तोर पर सूचना प्राप्त करता है मलब जो एक तरह से बोला जाये जो कानूनी रूप से legal नहीं है illegal कामजो करे और जैसे आपका system crack कर करके आपके ब्सक्राइक कर लिया hack कर लिया मलब इतनी security उने बाद आपका system crack क कीया जाता है जो response होगा वह काम कौन करेगा cracker करेगा तो ठेलों दोनों में आंसर अलगा एड में क्रेकर होगा उसमें hacker होगा मैं चलिए ऐसी website जो साम समानों के क्रेव विक्रेश संबंदित सूचना प्रदान करती है करती है या e commerce की सुभधा प्रदान करती हो क्या होती है hosht server Portal या client तो वह portal होता है we portal बोलते हैं या क्या बोलते हैं ekommerso अगला सरवर से client पर सूचना transfer करना क्या कहलाता सरवर से मालनो यह server है और यह client है यह server है यह client है यहाँ से जब सूचना इस पर जा रही है तो वो क्या कहलाएगा जब सूचना जाती है तो क्या कहलाती है D जब यहाँ से server पर से सूचना जा रही मतलब server से यह सूचना client क्या रहा है download कर रहा है तो यह क्या हो जागा डाउनलोड होगा और जब क्लाइंट से डाटा सर्वर पे जाता है मनलब यह आपका सर्वर है और यह आपका क्लाइंट है यहां से डाटा कोई चीज भेज रहा है इस पे तो यह डाटा सर्वर पे क्या हो रहा है अपलोड हो रहा है क्या हो रहा है तो य www को क्या कहते हैं तो यह आप जानर हें ओंपड़र्फ लिंक है हैं हैं चाहिटis मेंа कोई नहीं है क्या होगा www को क्या कहढ़र्फ है कि यह दोनों होते हैं दोनों में से कौई नहीं नहीं होता हैda दो आपके अदारित ब्राऊसर होते हैं ग्राफिक अधारित वी ब्राउजर होते इस होगा वह में यह सब्सक्राइब किसका उदारन नहीं वेपेज का समू होता है वेपेज किसका समू होता है जो वेब पेजेज हो से हैं वो किसका समू होता है जो वेब पेजेज के समू को क्या काते है वाई वेब साइट काते हैं क्या काते हैं वेब साइट क्या होता है वेब पेजेज का समू होता है बिस अगला है अभी मैंने इसका बता हूँ रहें डीतर्स्ट का तथ पर क्या वर्ड वाइड वें कॉन्सर्ट्यूम को क्या करता है है लिड करता है कि आपका सही होगा मियों आ इर्सी का अर्थ रांट क्याम मतल इंटरनेटब रौट्टिंग काउंसिल या इंटरनेट रिले चैट IRC का अर्थ क्या है IRC का अर्थ क्या है जल्दी से बताईए तो इंटरनेट रिले चैट है D answer सही होगा इसमें IRC एक क्या है प्रभावी email client है एक chat program है news group है या उप्रूक्त में से कोई नहीं बताई इसमें से क्या सही होगा क्या अभी तो बाता है ना इसका नाम क्या है रिले चैट तो यह क्या एक chat program है एक IRC क्या है चैटिंग का प्रोग्राम है यह B सही होगा नेटी जन्स नेटी जन्स यह किस से बना है नेट सिटीजन से बना है किस से बनाए नेट और सिटीजन से मतलब इंटरनेट और सिटीजन का यूज करके नेट सिटीजन बनाए नेटीजन से आप क्या समझते हैं भारत की कुल सदस्यों की संख्या इंटरनेट मेंबर्स नेट वर्ड के नागरी क्या होंगे इसको क्या बोलेंगे यह नेटीजेंस मतलब इंटरनेट के सिटिजन नेट के दुनिया के सिटिजन तो क्या होगे नेट वर्ड के नागरी ओप्शन D सही होगा इंटरनेट किस किस चेत्र में उपियोगी होता है सिच्छा बिजनेस मननुजन सब सही होता है D सही होगा इ-governance में निम्लिखित क्रियाओं को सामिल किया जाता है मीटिंग, पत्रवेवार, रजिस्ट्रेशन या उप्रियोक्त सभी इ-governance में सब आता है मीटिंग करना, लेटर भेजना, कोई चीज रेजिस्ट्रेशन कराना गवर्रमेंट का ये सब इ-governance है इंटरनेट हमें निमलिखित communication services प्रदान करता है mailing list, news group, IRC या उप्रोग तो सभी क्या होगा इसमें भी same सब सुधाय देता है chatting की भी, news group का भी और mail भेजने के लिए भी कौन सी service का उपयोग करके internet user PC के द्वारा बात कर सकते हैं IRCM, VOIP, mailing list या email बात करने के लिए नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा IRCM, chat वाला हो गया, voice over internet protocol voice over internet protocol VOIP, internet telephone, इसका यूज़ करके PC to PC क्या करते हैं, video call करते हैं, voice over internet protocol के द्वारा yahoo messenger तथा MSN messenger के द्वारा आप कौन सी service प्राप्त कर सकते हैं 98 नमबर yahoo messenger और MSN द्वारा कौन सी service आप प्राप्त कर सकते हैं तो instance messaging ये आपका क्या होगा, सही होगा yahoo messenger है, तो messaging service ही प्राप्त कर सकेंगे, mailing नहीं नेक्स्ट आपका बोला, email के द्वारा सम्मान ने सुचना को internet user के समू को share करने के लिए उपयोग की जाने वाली service कौन सी है email के द्वारा कोई सम्मान ने सुचना है, उसको internet user जो है न के समू को share करना है, जितने भी internet यूज करने वाले लोग है उनके पूरे समू को भेजना है, तो उसके लिए कौन सी service होगी, mailing list, mail group, news group या IRC इसमें mailing list होती है, पूरे लोगों को mail भेज दिया जाता है यह होगा, public FTP site का updating database, public FTP site का updated database क्या है, FTP new, Gopher, Archie और Veronika public FTP site का updated database, PDF मिल जाएगी आपको, Telegram पे, कल मिल जाएगी है तो RC है, FTP का बहाँ जिकर हो, तो FTP में जो public FTP sites होगी, उनमें जो database manage होता है जो आपका data तैयार होगा, वो किस के through होगा, Archie के through, किस के through, Archie के through ठीक, तो यह आपके internet से छोटे मोटे जो भी question बने, सम मैंने करा दिये चलिए, C language की question सम करेंगे, क्या करेंगे, programming में C language जम पढ़ेंगे, ठीक है, तो पहला question आपके screen पर है, इसका answer बताइए, निमलिखित में से कौन सा scalar data type है, जो आता है, scalar data type कौन सा है, तो जल्दी से बताइए, float, union, array या jointer, इसमें से बताइए, float, union, array या jointer, scalar data type, जो predefined data type होते हैं, जैसे integer, character, string, ठीक है, तो वही scalar होता है, तो इसमें float जो होता है, वो आपका जो user होता है, वो data type ये define करता है, तो ये आपका standard data type नहीं होता है, लगिन float हुआ, character integer जो हुए, ये होते हैं, सभी को good evening, सभी लोग एक बार session को जोड़दार तरीके से share कर दे, निमलिखित में से कौन सा token है, keyword, variable, constant या उप्रोक्त शभी, token किसे बोला जाता है, एक बार बताइए, token क्या होता है, या किसी भी language में, जो token होता है, वो क्या होता है, डी होगा, चले, विसाल जी, पिंटू कनोजिया जी, पोसपेंद्र जी, अंबेस जी, डी बता रहे हैं, प्रेम पाल जी, सभी, एक दम सही बात है, जो keyword होते हैं, आपके, जो किसी language के आपके keyword होते हैं, auto हुआ, sum हुआ, य जो constant होता है, वो यह सब क्या होते हैं, keyword होते हैं, यह सब क्या होते हैं, keyword होते हैं, कोई बात नहीं चलिए, अब आते हैं, यहाँ पे integer के storage range क्या होता है, जो integer होता है, उसका storage range क्या होता है, जल्दी से बताईए, कि इन्टीजर का स्टोरीज रेंज क्या होता है और कि दो ओसाइए मॉडल करवा दें क्या होता है उसके एक टौपिक को कि यह करवाद हो वह करवाद हो तो वो तो गलत है वह गलत है तोड़ी बेसिक प्योद्थ और नेटवर्क में और admirals aối मॉडल कवर होता है यहां मैं आप लोगों को बीटेक का CS वो थोड़ी पढ़ाने बैठा हूँ B होगा, C होगा, चलिए, यहां पे 0, 2, 4, 6, 3, 2, 7, 6, 8 से लेकर 3, 2, 7, 6, 7 तक यह integer का range होता है, और यह क्या है आपका, यह unsign का है जो 0 से शुरू हो, जो आपका क्या होता है, 0 से शुरू होता है, वो क्या होता है unsign होता है, और sign जो होता है, जो negative value भी लेता है तो यह negative का क्या है, आपका, यह sign integer का range है तो इससे जो अभी आपसे पूछे integer का range, जो plus और minus दोनों लिया जाता है तो यह sign integer का range है ठीक है चलिए एक variable का अधिक्तम size क्या होगा जो एक variable होता है उसका maximum size कितना होगा 8 यह 8 क्या है 16, 32, 64 यह बताओ यह 8 क्या होगा 8 byte होगा तो यह अब बताओ किसी भी variable का maximum size क्या होगा अधिक्तम size क्या होगा जल्दी से बताइए बोला एक variable का अधिक्तम size किसी variable का अधिक्तम size क्या हो सकता है नहीं अधिक्तम size जो होगा वो double का होता है ठीक है जो variable double define करते हम न उसका अधिक्तम साइज 8 बाइट होता है क्या होता है 8 बाइट होता है अधिक्तम साइज चले अगले कुश्चन पर आते हैं फ्लोट वेरियेवल का स्टोरेज साइज क्या है जो फ्लोट वेरियेवल होता है उसका स्टोरेज क्या है एक बाइट है, दो बाइट है, चार बाइट है या आड़ बाइट है जो float होता है, जो decimal value होती है उसका size क्या होता है float का कितना होता है, बताओ C होगा, चार बाइट C इसका क्या होगा, सही answer होगा 4 byte इसका क्या होगा, float variable का होगा next, double variable का कितना होगा double variable का भी बात किया, मैंने 8 byte होगा यही सबसे अधिक्तम size रखता है, 8 variable का होगा exponent और mantissa, नेमर मेंजे किसका बाइट है जो exponent होता है, E की power 3 point ठीके, वो किसका भाग होता है minus 3.4 E की power 38, minus में होता है से लेकर, plus 3.4 E की power 38, यह क्या है float का range है, तो exponent और mantissa किसका भाग है तो float का भाग है, ठीके, float का भाग है integer का नहीं, float का भाग है एक string variable का आकार होता है एक string जो होता है, string variable का आकार क्या होगा एक byte, 8 byte, 16 byte या इनिमे से कोई नहीं जो string variable होगा, उसका क्या आकार होगा string variable जो होगा, उसका आकार नहीं होगा क्योंकि वो तो पूरा लिया रहेगा ना, पूरी string रहती है तो उसमें कोई आकार नहीं होगा अब जैसे लिखना है, ram is a good boy ठीके, यह एक अलग हो गया अब सिख मैं good boy लिखूँ, इसका अलग हो जाएगा string का इसका size अलग हो जाएगा string क्या होता है, characters के जितने character होते हैं, उनीका groups होता है तो यह इसका define size नहीं हो सकता है जितने उसमें character होंगे उसके हिसाब से उसका size होगा तो इन में से कोई नहीं इसका answer होगा ठीके, अगले question एक बार सोयार जरू करें, session को निमने में से किसका प्रियोग करते हुए symbolic constant को परिभासित किया जाता है, बताइए constant के लिए, किसी भी value का constant define करना है, उसके लिए कौन सा, एक तरह से बोल सकते keyword use किया जाता है, तो क्या होगा c-o-n-s-t ये constant क्या होगा, किसी value को define करना उसके लिए ये होता है ठीक है, किसी value को अगर define करना जैसे has, define लिख देते हैं, हम क्या लिख देंगे pi की value लिख देंगे 3.14, कहीं भी इस्तमाल करना पड़ेगा, तो हम define कर दिए pi की value क्या होगी 3.14 होगी, तो हम direct pi की value कहीं भी ले सकते हैं, तो अब define कर दिए हैं, तो वो उसके लिए होता है, constant के लिए कोई value है, जिसे constant रखना है तो वो हम कर देंगे, ठीक है अब किसी की value define हमें रखना है, तो वो define करके करेंगे null character जो होता है, जैसे मानलो कोई भी चीज़े, आप memory में ये allocate करते हो, ठीक है, तो last में जो बचता है, तो वहाँ क्या आ जाता है null character, मानलो कुछ बे आपको लिखना है इसमें हाँ, मानलो इतना ही है, memory में जो आपके पास space है वो इतना है, इसको लिखना है तो R यहां आ जाएगा, A हाँ, M यहां जाएगा, यह last का में क्या होता है null collector आ जाता है, जो इससे denote किया जाता है, इसको क्या बोलते हैं, null बोलते है, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा यह option B हो जाएगा, दिख रहा है कि नहीं आप लोगो, ठीक है, option B इसका सही answer हो जाएगा option B हो जाएगा लास्ट में जो आपका आता है एंड मत समझ लेना नल करेक्टर का डाटा इंपूट के लिए कनवर्जन करेक्टर का मतलब होता है जो डाटा इंपूट करते हैं तो उसमें कनवर्जन करेक्टर का मतलब क्या होता है डाटा आइटम का एक लंबा पुडांग डाटा आइटम मे इन में से कोई नहीं, conversion, character जो होते हैं, ठीक है, जब भी हम कुछ भी लिखते हैं, मालनो कोई variable लिखते हैं, यहाँ पर कोई function लिखते हैं, मालनो function लिखिये, main लिख लिए ठीक है, चाहा कोई भी function लिए मालने multiply का मैंने function बनाया, ठीक है अब यहाँ पर मैंने कोई variable रखा है, यहाँ पर integer रखा और भी रखा, तो जो यह integer होता है, यहाँ मैंनली कौन सा होता है short integer होता है, तो data item का एक short integer क्या होगा conversion character कहलाता है जो यहाँ पर conversion character होता है कोई function लिखे रहते हैं, आपर integer हो, चाए character हो चाए float हो, तो उसी को पूछ रहा है उसी को conversion character बोलते हैं तो वो maximum क्या होता है integer के case में, वो short integer होता है या short character होते हैं तो यहाँ पर जो जैसा होगा होगा ऐसी ही तो option देंगे यहाँ पर character तो है नहीं, answer यही है तो short integer ही होगा, unsigned decimal नहीं होगा, unsigned decimal अलग होता है C होगा अगले आपे आते हैं निमलिखित में से character oriented console, input output function कौन सा है, मतलब आपके जो programming C की करते हो, टरबो C में अगर आपको क्या करना है एक character, single character आपको लेना है तो वो किस function से ले सकते हो तो उसके लिए होता है put chr ये दोनों function से हम क्या कर सकते है character oriented console होता है ठीक है, last में जब हम program लिखते हैं, तरबो C में तो आपका screen रुका रहे है उसके लिए भी get chr use करते है तो answer क्या होगा get chr और put chr next है print ये क्या लिख दिया है ये होगा print sorry ये होगा है print f percentage u minus 1 का output क्या होगा print percentage u output u मतलब unsign होता है तो ये क्या value देगा सबसे maximum value देगा क्या value देगा ये maximum value देगा, किसी का भी ये कौन सी value देगा, maximum integer value देगा ये, ठीक है, maximum integer value देगा अगले पर आते है, c में union है, c में union क्या होता है, हम union ऐसे define करते है, इसके अंदर integer ले इंटीजर ले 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 लो, करेक्टर में name ले लो, ठीक है, float में क्या ले लो, float में कुछ भी ले लो, address ले लो, ठीक है, ऐसा कुछ ले ले लता है, तो ये सब चीजे क्या हो गई, एक data type का combination होता है, क्या union, union के अंदर इतनी data type, हम क्या करते हैं, represent करते हैं, तो उसी को union बोलते हैं, तो ये क्या होगा, इसका एक memory location होता है, memory store के लिए होता है, तो ये क्या होगा, memory store के लिए होगा, option B correct होगा, क्या होगा, option B correct होगा, ठीक है C में union क्या होता है memory location या memory store या memory screen इन में से कोई नहीं तो क्या होगा memory location या store जो union होता है यह आपका store नहीं location ही होगा क्योंकि यह union जो होगा आपका store किसी चिक्षिक डाटा का कोई हार्डिस्क और रैम तो है नहीं device तो नहीं है कि इसको store करेगा यह location बताएगा इस इस union का location कहां पर है आपके memory में ठीक है तो a correct होगा ना कि store correct होगा जब main function बुलाया जाता है तब तरक के साथ कहा जाता है जब main function call होता है void main लिखते हो वहाँ पर यह सिर्फ bracket लिखा जाता है लेकिन actually इसमें internally क्या बुलाया जाता है वो क्या होता है आपके c और v होता है यह दोनों बुलाया जाता है character और variables के हाँ उसमें नहीं आएगा तो इसमें आपका क्या होगा यह दोनों होंगे argc और arv आपको क्या करना इन्पूट कराना है तो gate chr का use करेंगे या put chr का use करेंगे यह single कोई भी इन्पूट क्या कराना एक करेक्टर को इन्पूट कराना मालो यह दबाए तो एक जब तक दबाओगे उसके लिए single एक करेक्टर को लेने के लिए gate chr होता है तो यहाँ पे क्या होगा यह होगा इस्पेस नहीं होगा जब यह ध्यान रखना यह स्पेस गलत लिखा बिना स्पेस का होता है बिना स्पेस क्या होते हैं यह function ठीक है अगले पर आते है निमने से किसका उप्योग scanf के value store करने के लिए होता है इसमें भी अलग लिख दिया है scanf बोला scanf printf होता है न उसी का value store करने के लिए किसका प्रियोग किया जाता है जल्दी से बताओ किसका प्रियोग नहीं किया जाता है कौन सा नहीं होता है दो को percentage D होता है integer के लिए percentage A जोज़ाएगा string के लिए f हो जाएगा float के लिए W किसी के लिए नहीं होता यह आपका answer हो जाएगा D ठीक है D answer हो जाएगा सभी लोगों ने D दिया एक बार share जरूर करिए session को एक बार सभी लोग जोड़दार तरीके से share करें उसका PDF पालने के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाएए scanf का उपयोग किस कारे के लिए होता है input valuable को store करने के लिए क्या होगा input value को store करने के लिए जो value हम देते हैं उसको कहा क्योंकि उसमें लगाया होता है add the address of A ठीक है जो भी हम लगाएंगे तो उस address पर क्या हो जाएगा है value store हो जाती है C में कितने basic loop construct होते हैं जो C होता है basic loop कौन कौन सा होता है तो सबसे पहला loop होता है आपका while loop then होता है आपका do while loop ठीक है पहले do होगा फिर while होगा do के साथ क्या होता है यहाँ पर statement दिया रहता है और यहाँ पर while के साथ condition होगा ठीक है while loop आपका चलेगा do while loop में क्या होगा, do के अंदर statement होगा while के साथ यहाँ पर condition होगा ठीक है, तीसरा हो गया एक पहला इंपर इंक्रिमेंट हो गया दूसरा इंपर इंक्रिमेंट होगा और तीसरा जो loop होता है वो कौन सा होता है, for loop होता है ठीक है, for loop में भी क्या हो जाएगा यहां पर initialization हो जाएगा ठीक है यहां पर condition हो जाएगा और यहां पर increment होता है ठीक है ऐसा नहीं है changes हो सकते हैं ऐसा नहीं है मगर sequence execution का sequence जो होता है जब program run करता है तो sequence यह होता है initialization फिर condition check होगा फिर increment होगा वह भी कराते प्रते एक स्टेटमेंट को अलग अलग करने के लिए किस चिन का उप्योग किया जाता है फॉर लूप में हर एक स्टेटमेंट को मानलो एक स्टेटमेंट हमने यहां से यहां तक लिखा ठीक है एक लिखा इंटीजर एक्वल टू कुछ भी फॉर लूप में जैसे यहां पर लिखा ना दस फॉर लूप मैंने लगा दिया इनिसलाइजेशन कर दिया कि इंटीजर एक है फिर अगला जब स्टेटमेंट लिखना होगा जैसे कंडीशन चिक करना होगा तो a less than 10 फिर इस्टेटमेंट तो यह क्या यही पूछ रहा है इसके लिए कौन सा उपयोग होता है तो semi colon यूज होता है ठीक है उसके बाद से हम कर देंगे यहां पर क्या a plus plus ठीक तो यही पूछ रहा है कि हर एक स्टेटमेंट को फॉर लूप में लिखने के लिए क्या यूज होता है semi colon यूज होता है next नेमलिकित में से कौन सा unconditional control structure है बताओ इसमें से किसमें कंडीसन नहीं लगाया जाता है मैंने आपको बताया कि डू के साथ यहां पर स्टेटमेंट आप चलाओ गए जितने भी इस्टेटमेंट होगे ठीक है उसके बाद से जब इसके के पास यहां पर condition लगाया जिता है और जब यह condition check होता है ट्रू होगा तभी जाएगा और यह को करेगा मतलब पहले condition check होगी अगर सही है तब यह statement execute होगा आपा ठीक है तब this statement execute होगा तो इसमें भी होता है condition for में वी ॥ा वाantes trade जो मैंने ब्रेकट लेकिन गोटू जो नहीं होता इसमें इसमें क्या होगा किसी के सामने अगर मैंने गोटू लगा दिया तो पहले मैंने यहां पर लिखा है ठीक है कोई एक फंसन में बनाया suppose करो मैं कोई function बना रहा हूँ मैंने बनाया loop function ठीक उसके अंदर मैंने statement 1 statement 2 यह सब मैंने लिख दिया है और इसको बना के close कर दिया अब मैंने यहां पर लगाया go to कहां चले जाओ loop पर चले जाओ तो यह तुरंत यहां पर आ जाएगा ठीक है true या false का case नहीं यहां जन्रेट होगा सीधे मैंने किसी पर जाने के लिए किसी particular function पर जाने के लिए किसका यूज किया go to का यूज किया तो यहां पर condition नहीं लगती है तो answer पूछ रहा है किसमें कौन सा unconditional होता है तो answer क्या हो जाएगा C हो जाएगा इसमें एक बार सेर जरूर करें सेसन को सभी लोग लगतार continue statement का प्रियोग किया जाता है किसमें statement को लगतार चलाने के लिए statement को रोकने के लिए statement बढ़ जंप करने के लिए या इन में से कोई नहीं जंप करने के लिए go to होता है किसी भी statement पे आपको जाना हो तो उसमें क्यों सा उप्योग करेंगे गोटू उप्योग करेंगे इसमें क्या होगा तो लगतार continue statement का प्रियोग क्या होगा statement को लगतार चलाने के लिए होगा यह आपका correct होगा बाइस नंबर यह operator किसका उधारन है alignment का इंक्रिमेंट का logical का यह relational का तो यह किसका increment तो प्लस प्लस वाला होता है alignment ऐसे वाले होते है ठीक लॉजिकल operator होता है ठीक यह क्या है logical bitwise end है bitwise end है bitwise और यह होता है अब आते हैं operator यह अप्रियोग किया जाता bitwise end में वो end operator था अब बिटवाइज आपका यह है, बिटवाइज सिंगल होता है, ऑपरेटर क्या होगा, यह बिटवाइज एंड ऑपरेटर होगा, यह क्या होगा, बिटवाइज एंड ऑपरेटर होगा, वो लॉजिकल एंड था, बिटवाइज नहीं था, यह जो ऑपरेटर हैं, इसको लॉजिकल end बोलते हैं और उसको क्या बोलते हैं इसको bitwise end बोलते हैं single वाले को अब आते हैं operator यह यह वाला operator यह क्या है integer value, float value, double value तो यह answer क्या हो जाएगा float value के लिए ठीक है numerator और diminator का काम करेगा ना यह तो यह floaty value देगा मतलब point में आएगा हो सकता है तो जो भी इस condition में जो भी लिखे जाएंगा ऐसा नहीं है कि आपका अगर 4 आ गया डिवाइड करने के बाग तो इसके बाद भी वो 0000 देगा वो float आप लगा दिये हो तो उसके बाद वो count करता है तो यह float value के लिए होगा अगले आता है equality operator equality operator किससे दर्साया जाता है तो double equal to से equality दर्साया जाती है option D आपका सही होगा option D यह नहीं वो equal हो जाता equality यह कि जब तक क्या ऐसा नहों जाए I is equal to equal to 10 नहों जाए equal to 10 नहीं लिखते हैं I is equal to equal to 10 नहों जाए तब तक यह loop क्या चलेगा चलता रहेगा for I is equal to 1 अगर यह जब तक 10 नहों जाए तब तक क्या चलेगा यह चलता रहे तो यह ऐसा है जब तक यह I की value इसके बराबर नहों जाए यह conditional equality है ठीक तो यह आपका D सही होगा next हम आते हैं operator में कौन सा कथन सब्स नहीं बताओ plus plus यह single लिखा है यह लिखा है यह लिखा है तो इसमें से कौन सा नहीं है यह नहीं है आपका D जो होता है वो operator नहीं है ठीक है operator यह होता यह नहीं होता यह operator होता है यह operator होता है लेकिन यह operator नहीं होता इसको turnally conditional operator बोलते है turnally conditional operator होता है ऐसा वाला ठीक है question mark के साथ 2 कौमा लग जायो लेकिन यह कोई operator नहीं होता है D आपका गलत होगा bitwise and operator का उप्योग किया जाता है masking के लिए comparison के लिए division के लिए shifting के लिए इसमें उचित आंसर क्या होगा आपका masking के लिए किया जाता है bitwise and operator किसके लिए यूज किया जाता है b answer आ रहे हैं आप सभी के मुहमद आसिफ जी a क्यों provide करवा दें कहां पर group में दी तोगी यही है जो paid group है उसमें PDF दिया गया है paid group में PDF आपको दी गई है कल वाले class की सभी लोग एक बार session को जरूर share करें तो यह masking के लिए हो जाएगा उसके बास से 29 नमबर question पर आते है bitwise operator का उपयोग किया जाता है जरूरी bit को one में set करने के लिए जाहिर सी बात है जब तक वो one set नहीं होगा तब तक नहीं चलता है ठीक है condition तभी तक सही नहीं माने जाती है bitwise जो operator होते हैं उनके के लिए क्या होता है कि जरूरी होता है उसको हम क्या set करें one set करें next उच्चतम precedence चाय priority किस operator की होती है सबसे जादे priority किस operator की होती इसकी इसकी या इसकी या इसकी बताओ देखो अगर यह plus लिखा है plus लिखा है तो इसका मतलब कि यह unitary operator की बात कर रहा है ठीक है यह answer दे रहे हो सबसे highest priority किसकी होगी highest priority किसकी होगी ठीक है देखो सबसे जादे presidency जो होगी preference priority जो होगी वो किसकी होगी तो अभी देखो यह आपके जो भी यह वाले है ना यह जो आपके हैं आपके equality वाले assignment वाले left और right shift वाले shift operator है सब ठीक तो यह इनकी priority कम होती है यह आपके single दिखाए जाए तो single वाले में सबसे जादे priority किसकी होगी डी answer आ रहा है तो डी में अगर unit tree operator है तो इसमें सबसे पहले plus की सबसे highest priority होगी highest priority unit tree operator इसको बोलते हैं plus उसकी होगी अब यह depend करता देखो यह एक unit tree operator की तरह भी काम करता है और जहाँ plus के लिए आएगा use वहाँ इसका इससे कम हो जाएगा preference यह multiplication के लिए हो जाएगा लेकिन जब as a unit tree operator इससे treat करेंगे तो अब इसका जादे preference होगा pointer नहीं है यह sign इस operator का क्या उप्योग होता है इस operator का क्या उप्योग होता है दाहिने से बाएं बाएं से दाएं जब यह मतलब यूज होता है तो यह कैसे रन करता है यह कैसे रन करता है जहां यूज होगा यह कैसे रन करेगा तो यह द्यान लो यह जो operator है इसका जो यूज होगा वो दाहिने से बाएं की तरफ होगा दो ही आपके दाहिने से बाएं की तरफ होते हैं एक यह वाला हो गया और एक आपको जो मैंने यह वाला वाता है यह दोनों आपके दाहिने से बाएं चलते हैं बाकी मैक्सिमम बाएं से दाहिएं किस ऑपरेटर में लोएस्ट प्रियोर्टी होती है सबसे कम प्रियोर्टी किसमें होगी बताओ सबसे कम जो होते हैं वो बिटवाइज ऑपरेटर होते हैं तो बिटवाइज ऑपरेटर कौन सा होगी इसमें देखो यह increment है इसकी नहीं होगी इसकी इन में और इन में अगर बात किया जाए तो यहां कहीं किसकी बात हो रही है यह आपका module का है ठीक है remainder के लिए यूज होता है तो सबसे highest priority किसकी होगी इसमें बी तो इसमें आंसर होगा क्या बी आपका सबसे highest priority इस वाले में इसमें सबसे highest priority इसकी होगी modulus की ठीक है बी होगा यहाँ plus वाला मत लगा देना क्योंकि वहाँ पर star था वहाँ पर अगर divide वाला होता है यह वाला sign होता तो इसकी होती ठीक है अगर वहाँ पर इस option में था ही नहीं यह sign प्लस ही है तो प्लस होगा उसके बाद इसकी आएगी पहले यह होगा फिर यह होगा लेकिन यहाँ पर अगर डिवाइड यह वाला साइन होता है मॉडूलस वाला तो इसकी जादे होती है यहाँ पर है तो इसलिए आंसर क्या होगा इसका होगा नेक्स आम आते हैं, precedence का निर्धारक करता है गती, कम memory space लेने में आप प्रथम evaluate में जो priority होता है, उसका मतलब क्या होता है, कि सबसे पहले जो board mask यूज करते हो ना, board mask में सबसे पहले आपका क्या होगा, bracket होगा, division, multiplication, ऐसे चलता है ना, तो वैसे इसमें भी होता है, division, multiplication, addition, त मतलब जो पहले execute होगा, उसी के basis पर priority ली जाती है, priority जो है, evaluate होने के basis पर ली जाती है, अगला question है, इनमें से कौन सार, turnary operator है, अभी मैंने आपको पताया था, तो इसमें तो है ने, turnary operator, turnary operator इसके साथ question यह होना चाहिए, turnary operator का मतलब यह है, यह turnary operator है, यह ध्यान रखना, आपको जो दिया गया है notes, उसमें यही सब रट लो, operator क्या है, programming तो पूछेंगे नहीं, basic चीज पूछ सकता है, bitwise operator क्या है, logical operator क्या है, ठीक है, यह सब, यह operator overloading C++ में जाएगा, तो पूछेंगा, यह ध्यान रखना, backspace के लिए किस character space का उप्योग करते हैं, अगर backspace लेना हो, तो इसमें से कौन सा character use करेंगे, backspace के लिए क्या use करेंगे, तो यह sign के साथ b use करते हैं, backspace के लिए, ठीक है, यह किसके लिए होता है, tab के लिए होता है, वो भी कैसा horizontal tab, अगर हम space use कर रहे हैं, एक tab बटन जो होती है, वो horizontally ले रहे हो, तो उसके लिए होता है, अगर vertically tab यूज कर रहे हो space, वर्टिकल टेप का space यूज कर रहे हो, तो यह use होगा, यह किसके लिए होता है, alert के लिए होता है, यह किसके लिए use होता है, alert के लिए use होता है, next हम आते हैं, horizontal tab पूछ रहा है, त करेक्टर इसकेब कौन सा यूज होता है यह यूज होता है new line के लिए बोले तो यह यूज होता है कोई भी program लिखने के लिए नए line से शुरुआत करना चाते हो तो उसके लिए यह है कुछ alert देना चाते हो तो उसके लिए यह है टैब के gap पर वो भी horizontally टैब के gap पर कुछ लिखना चाहते हो तो यह vertically tap के gap पर लिखना चाहते हो तो यह यह देना होता है लास्ट में वर्टिकल टैब के लिए बता ही दिया यह होगा अगले string की length को खोजने के लिए ठीक है कौन से function का यूज किया जाता है function की बात आ गई कि कौन से function से string खोजा सकता है length किसकी length को तो देखो अगा हम आसान सा है str लेम नहीं len होगा string length इस function से हम किसी भी string का length निकाल सकते है मानलो लिखा है Ram is a good boy ठीक है यह कोई आपकी क्या है string है तो इस string का length निकालना है तो हम क्या लिखेंगे strlen और इस string का उसको बोल देंगे इस function में इसको लगा देंगे इस function का मानलो कोई नाम दे दिया इस string का नाम दे दिया name ठीक अब इस name को इस में define गिया गया है तो मैं कहूंगा name का चाहिए मैं direct यही पूरी की पूरी string ही लिख दियूं इस function में यही लिख दूं राम इसे good boy यह मैंने लिख दिया इसके अंदर तो इस string length function क्या करेगा इसके पूरे कितने string है इसमें length है इसकी वो बता देगा length मतलब कितने character use हुए है 3,2,5,6,6,4,10,10,10,13 तो इसकी length कितनी हो जाएगी 13 आ जाएगी यहां से इस function से यह दिया रखना यह किसलिए होता है किसी भी string को lower case में बदलना यह जैसे आर-a-m-a-s-a-good boy ऐसे हो जाए अपर केस में बदलना है तो एस टी आर-a-r-u-p सब अपर केस में हो जाएंगे ऐसे ठीक है ऐसे अपर करेंगे लोवर केस में सब को बदलना हो गए कि अपरकेस अपर केस में के लिए और करेंगे दीकरा करेंगे सेयर नहीं कर रहे हो तुम लोग और सबस्यर जरूर करें मानने होगा बीटे का आप अगर ऐसे कंप्यूटर सब्जेक्ट पड़े हैं तो मानने होगा वह अभी कौन सा EC, CS, IT ठीक है यह तीन ब्रांच किस फंसन का उप्योग एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग पर निर्भर करने के लिए किया जाता है ठीक है जोडने के लिए किया जाता है किस फंसन का उप्योग एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग से जोडने के लिए किया जाता है तो वह होगा strcat ठीक है strcat इसका उप्योग किया जाता है strcat यह भी एक स्ट्रींग है एक श्ट्रींग है अ कुछ भी लिख़ो ठीक है ऑफकी और nodig है ho मौहन तिवारी ठीक अब इसको जोड़ना है इसमें मौहन को तिवारी ठीक है नल होगा तो क्या जब इसको strcat लगाएंगे न तो यह पूरा का पूरा इसके साथ नल वाला भी चीज आ जाएगा मुहंतिवारी हो जाएगा साथ में यह नल वाला भी क्या हो जाएगा इसके साथ उठके जुड़ जाता है और जब यह strn cat करेंगे तो वह एक एक लेटर जोड़ता है इसको छोड़ देता सिफ जहां तक यह लेटर होगा वही तक का जुड़ेगा लास्ट वाला यह जो नल करेक्टर इसके अंदर रहता है उसको वह नहीं जोड़ेगा ठीक है यह होता है मतलब n टर्म्स तक जहां तक टर्म्स होगा वही तक वह जोड़ेगा इसके लिए strn cat यूज किया जाता है लेकिन आपको यह जनरली पूछ रहा है कि एक स्ट्रिंग को दूसरे इस्ट्रिंग में कॉपी करने के लिए किस फंसन का यूज किया जाता है एक स्ट्रिंग को दूसरे इस्ट्रिंग में कॉपी करने देओ प्रोग्राम नहीं लेकिन यह छोटे-छोटे कुश्चन आ सकते हैं एक स्ट्रिंग के दूसरे इस्ट्रिंग में कॉपी कर लेकिन confuse हो सकता इस से strn cpy अगर यह लिखा है और यह लिखा है तो दोनों में confusion यही create करेगा यह option पर जाए यह option पर जाए अगर आपको नहीं आता है तो मैंने n का मतलब यह बता दिया कि यह copy करते हुए जाएगा मानलो कोई भी string बोला एक string को दूसरे string में copy करना है ठीक है को को भी मानलो यह वाला string है उसको कहां करना है इस मोहन की जगा पूरा copy करना है मतलब इसकी जगह पर टी आना चाहिए तो यह इसकी जगह पर आएगा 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 लेकिन आ उठाके इसके नल में copy कर दें यह नहीं होगा यह till n तक होता है जितने उसमें होगा लेकिन इसमें होता है इसमें क्या करेगा जो last miss character के बचा रहता है जिसको हम नल character बोलते हैं उसको भी वो copy कर देता है ठीक तो यहां पर हम generally उसी को होगा क्या होगा strcmp option b correct होगा प्रथम and character को copy करने के लिए आ गया ना देखो प्रथम and character को copy करने के लिए function copy होगा strncpy यह space नहीं होगा नहीं तो गलत होगा यह सही होगा ठीक है अब पूछे प्रथम and character की तुलना करने के लिए तो strncmp यह होगा जब ऐसा पूछे तो आंसर यह होगा मतलब option a होगा ठीक है option a होगा अगला है duplicate string बनाने के लिए कौन सा function उपयोग होता है duplicate string बनाना होता है तो उस समय कौन सा function यूज होगा तो strdup duplicate dup का मतलब क्या होता है duplicate तो यह function यूज होगा a होगा ठीक अगले question पर आते हैं c में header file limit में से किसका समू है जो c में header file होती है यह स्टूडियो डॉट एच ठीक है कॉन्यो डॉट एच यह header file होती है यह क्या होती है जैसे बोला रहता है है इंक्लूड पूरा ऐसे लिखा दाता है अगो है अगयों अ ईसट जाइन होता है यह बोला है स्टूडियो डॉट है कोनियो डॉट च जो होता है यहां हैस के साथ इंक्लूड लगा रहता है है तो यहां पर को दोटेज फिर लाइबरेरी इस आपका स्ट्रिंग डौट एच स्ट्रिंग डौट एच ऐसे लगा होता है मैंट जौट एच वह सब बोला सी एहां रफाइल निमन में से किसका समों होता है compiler command का library function का c program के header information का file operator का इसमें क्या सही होगा क्या होता इसमें सब library होता है एक तरह से बोला जाए किताबे होती है जो भी हम काम करते हैं जिस language में c में काम कर रहे हैं तो c की पूरी library है उसमें c के हर एक चीज उसके अंदर भरी है आपको बस library का पता होना चाहिए कि इस function में math का कोई हम program बना रहे हैं तो उसमें लिए हम math.h को क्या करेंगे library को ले लेंगे तो math के सभी function उसके अंदर आ जाएंगे जो भी calculation करना होगा ठीक है तो यह library होती है अगला है किस header file का उपयोग strcmp के लिए किया जाता देखो string comparison के लिए किस header file का यूप करेंगे string.h, strings.h, text.h या strcmp.h तो यह कुछ नहीं होता है यह गलत है यह भी गलत है यह भी है string.h क्या होती है यह library होती है header file होती है इससे string से जितनी भी चीज़े होंगी वो आपको मिल जाएंगे string के जितने function है compare, length निकालना, copy करना, duplicate बनाना, reverse करना string को यह सब किसमें मिलेगा string.h की header file में मिलेगा तो जब भी हमें देखेंगे कि program में हमें ऐसी कोई necessary है कि एक string को दूसरे string में copy करना पड़ रहा है उसका duplicate बनाना पड़ रहा है तो हम उपर ही header के साथ ही इसको define कर देंगे has include studio has include क्या string.h तो यह download तो यह क्या हो जागा string से related सभी हमें library file मिल जाएगी malloc function dynamic allocation के लिए उप्योग किया जाता है जिसकी header file किसमें होती है बताओ जो malloc function होता है वो memory allocation के लिए किया जाता है इसकी file कहां पर होती है तो standard library.com stdlib.h इसमें क्या होता malloc function जा हम जब use करेंगे किसी को dynamic memory allocate करेंगे कोई भी है जैसे हमने किसी को भी दिया integer a equal to 10 तो चाहिए किसी को मैं memory दे रहा हूँ space दे रहा हूँ ठीक है memory address दोंगा एक dynamically allocation करूँगा memory का तो उसके लिए हम यह function यूज़ करना पड़ेगा कि अगर हम किसी को memory दे रहा है तो standard library.h हमें यूज़ करना पड़ेगा file manipulation में कौन सा header file यूज़ होता है file manipulation में कौन सा header यूज़ होता है देखो file manipulation में जो यूज़ होता है वो studio.h होता है यही file यूज़ होती इसी से file manipulation होता है अगला है किस header file का उपयोग strcpy के लिए करते हैं तो यह भी string कहीं अंदर आएगा तो string.he होगा इसका अगला लिंक क्या है लिंक क्या है compiler है active debugger है interpreter है यह analyzing tool है तो link जो होता है वो क्या है analyzing tool है किसी भी program को analyze करने के लिए यह एक tool है तो इसको क्या कहेंगे analyzing tool कहेंगे एक बार सभी लोग सेयर करें इस सेशन को जरूर और जितने questions के हैं यह basic questions है यहां से question आपके बोलेगा preprocessor यह कई बार exam में पूछा गया है कि preprocessor को word note करने के लिए किस चिन का उपयोग करते हैं तो जो हम लगाते हैं इसको नाम दिया जाता है प्री प्रोसेसर इसको क्या करते हैं लेंग्वेज में तो प्री प्रोसेसर इस साइंस किया जाता है ठीक है अगला एक कथन को बंद करने के लिए दूसरे कथन को पारंब करने के लिए पहले किस चन का उपयोग किया जाता है एक कथन को बंद करना है किसी statement को बंद करना है तो वहाँ पे हम क्या लिए जिसे मालो integer age को student कर दी हैं तो यहां हमें semi colon लगाना पड़ेगा तभी हम अगला integer b equal to 5 क रहेंगी ठीक है तो एक statement यह आपका हो गया दूसरा यह हो गया तो उसे हिसाब से हमें हर एक statement को सी प्रोग्राम में end करने के लिए क्या लगाना पड़ता है semi colon लगाना पड़ता है नहीं लगा होगे तो error देगा किस character का उपयोग नई line के पारम करने के लिए होता है तो option d correct हो जाएगा option d हो जाएगा next हम आते हैं अगला compound alignment statement का उधारन कौन सा है compounded alignment जो होता है वो क्या होगा plus equal to 5 यह आपका compounded alignment का लाता है मतलब अपने आप वो increment कर जाए ठीक है compounded alignment statement जो होगा वो अपने आप increase कर जाए यह increment equal to 5 जो भी होगा अगर यहाँ लिखे हैं तो यह increment का sign देगा जिसके साथ लिख दे a plus equal to ऐसे कर दे a plus तो जो भी a की value होगी वो plus होके जो भी आएगा ऐसा नहीं एक कुछ की 5 हो अगला है एक compounded statement statement का समू है जो निमन किसमे के बीच जोड़ा जाता है तो वो किसमे जोड़ा जाएगा इसमें braces में होगा अगला क्या है निमलिखित में से कौन सा कथन सत्य है c पुस्तकाले function input output की सुईधा देता है c input output को inherit करता है c input output की सुईधा नहीं देता है दोनों a और b जल्दी से बताईए इसमें कौन सा कथन सत्य है d आंसर आ रहा है d नहीं निमलिखित में से कौन सा कथन सत्य है c पुस्तकाले function input output सुईधा देता है ये पूरा देता है ठीक है तो यही आपका सहीए a correct होगा इसमें जो c library है वो input output जो भी हमें कराना होता हो सभी कि सुईधाएं c library में पड़ी होती है एक statement expression से अलग होता है जिसके लिए कस terminator का उपयोग किया जाता है कौन सा terminator होता है मतलब एक statement expression से अलग होता है जिसके लिए किस terminal का उपयोग किया जाता है टर्मिनेटर क्या स्टेटमेंट का टर्मिनेटर सेमी कॉलन है ठीक है सेमी कॉलन ही क्या है आपका स्टेटमेंट का टर्मिनेटर है डॉट नहीं डॉट से नहीं होता है टर्मिनेटर पूछ रहा है क्या है किसी भी statement या expression का ठीक है कोई भी expression या statement का टर्मिनेटर जो होगा सी लेंग्वेज मों वो सेमी कॉलन ही होगा निमलिखित में से गलत कथन कौन सा है स्टेटमेंट आपको बताना है एक तो सब कैपिटल में लिखा है ऐसे हो गाई है क्योंकि यह फंसन है ने तो सब गलत हो जाएगा एक करेक्टर इसकी एक करेक्टर वै इस मॉल में रखना इसमें कौन सा बोला है गलत है इसमें जो बोला कौन सा गलत है देखो यह भी सही है क्योंकि करेक्टर एक लेना है और character के लिए हम single inverted comma में कोई भी letter लिखते हैं ये character वह single में होगा double में जो कुछ लिखेंगे वह string होती है जैसे मुझे राम लिखना हो तो किस में लिखेंगे double inverted comma में लिखेंगे तो ये आपका गलत है double inverted comma ये इसका syntax नहीं होता है इसका syntax होता है। संदर सिंगल एक करेक्टर लेने के लिए हैं सी आपका होगा अगला है स्पिकर वाज के लिए किस का अम स्पियोग कि यहां कर दो यहां अलोर्ट के लिए किसका है इसका यूज कि अधा है एक में का नेक्त से कांस्ट Kerry घॉक लिए के लिए किया जाता है तो इसमें क्या सही होगा करेक्टर कांस्टेंट किस चिन का उपयोग कथन या स्टेटमेंट को बंद करने के लिए किया जाता है जल्दी से बताईए इसका आंसर बताएं क्या होगा जो करेक्टर कॉंस्टेंट होता है उसको किस से एंड होगा जो करेक्टर का होगा तो इसकी बात इसमें होगी इसी से एंड होगा सिंगल इन्वर्टेड कामा से अगला है string constant किन चिनों के बीच बंद रहाता है जो string constant होता है string constant किन चिनों के बीच बंद रहाता है तो answer क्या होगा string constant आपका B के बीच में बंद रहाएगा double inverted काम हमें string double inverted character single inverted निम्लिकित में से कौन सा असत्य है ये string है तो ये क्या होगा असत्य होगा, ABC ये 3 एक ही न तो ये double में होना चाहिए, ये double में होना चाहिए, इसलिए असत्य है, अगला क्या है, do while के लिए निम्ड में से कौन सा कथन सत्य है, बताओ, यहां दिखा है, ये गड़बड लिखा है, गड़बड आ गया है, इसको क्या करो, do statement लिखा है यहां पर option सही कर लो, और यहां पर क्या होगा, आपका अगली line होगी, जो यहां से आ गई है, यहां पर उल्टा सिधा हो गया है, while के साथ condition, यह आपका पहला option होगा, do में, दूसरा option, do condition, while के साथ statement, while के साथ statement, इसको उठा कर कहां कर दो, यहां कर लो, ठीक है, अब यह आपके option स पहला है, पहला है, do statement, while के साथ condition, दूसरा है, do condition, while के साथ statement, नहीं, do while loop में, do के बाद statement आता है, उसके बाद while आता है, उसके बाद condition आता है, तो option A आपका correct होगा, इस case में, अगला, निम्न में से कौन सा for loop में सही नहीं है, तो for loop के लिए यह सही नहीं है, देखो, c option नहीं सही है, क्या नहीं सही है, c, यहां पर यह पता नहीं क्या है, ठीक है, यह minus, single नहीं operator यूज होता है, यह तो double minus operator यूज होगा, तो यह सही नहीं है, for loop के लिए, अगला condition यह है do while या while condition में क्या अंतर है do while में condition के बाद semicolon का उपयोग होता है while में semicolon का उपयोग नहीं होता है while में condition के बाद statement होता है नहीं while में condition के बाद statement का अच्छा सिर्फ while condition जब while loop लगाएंगे तो क्या while में condition के बाद statement आएगा जल्दी से बताए होता है क्या होता है बोला है do while एवाम while condition में क्या अंतर है तो do while में condition के बाद semi-colon का उप्योग होता है साहिर जी बात है जहां condition होगा वहाँ semi-colon लगेगा ये सही है बोला है while जो loop होता है डिरेक्ट खाली while loop do while नहीं while loop तो while में semi-colon का उप्योग नहीं होता है जो while होगा उसमें semi-colon का उप्योग नहीं होगा while में condition के बाद statement होता है पहले condition आएगा फिर statement मतलब मैंने while लिखा यहाँ पे condition लगाऊंगा फिर इसके अंदर जो होगा हम क्या करेंगे statement जो भी होगा वो करेंगे यह while के loop के case है do while वाला नहीं तो यह भी सही है उप्योग तो शभी क्या होंगे आपके सब्ते होंगे CLR, SCR CLR, SCR एक function है यह किसके लिए उस होता है यह screen में मिटाने के लिए होता है जो screen होती है उसको क्या delete करने के लिए होता है screen का message हटाने के लिए होता है यह होगा मिटाने के लिए या नहीं लिखा है क्या मिटाने के लिए तो screen से message हटाने के लिए जो आप प्रोग्राम लिखते हो ना तो last में CLR, SCR कर दोगे तो वो पूरा का पूरा मतलब जो आपका आता है यह जैसे CLR, SCR करोगे तो पूरा clear हो जाएगा screen ठीक सत्तर नमबर question और last question आपका सत्तर question और last question है C में निमलिखित में operator कौन कौन है arithmetic operator, logical, relational या उप्रोग्त शभी तो logical operator भी होता है arithmetic भी होता है और आपका relational operator भी होता है जो relation बता है तो answer क्या होगा इसमें एकदम सही जा रहे हो सभी होगा, option D होगा ठीक है कल इसकी पूरी PDF आपको सत्तर question की मिल जाएगी इसमें general general जितना चीज़े हो सका था मैंने करा दिया प्रोग्राम का output वाला बहुत कम chances है एक दो कभी हो सकता है मैं बीच में लहाके mix वाले में करा दूँगा चलिए आज तुम लोगों ने 100 के पार नहीं पहुचाया तो कल से इस class को हम बंद कर देते हैं चलिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कल 9 बजे मिलते हैं फिर इसी time पे और कल कोसिस करना कि इसे 100 पूरा कर देना आपका स्क्रिन पर है तेजी से हम लोग questions को करेंगे basic basic से question है ये English में है कोई दिक्कत नहीं होगी आपको general से questions है who invented C language क्योंकि language हमेशा English में ही आपको मिलेगा language कभी Hindi नहीं हो सकता है तो C language का invention किस ने किया था तो Dennis Ritchie ने किया था किस ने किया था Dennis Ritchie ने किया था ये ध्यान रखना चलिए C क्या होगा Dennis Ritchie होगा next बोला है C language is a successor to which language C जो है किसका successor है किसके बाद C language की खोज हुई थी जल्दी से बताईए C language किसका successor है C language जो है B के बाद C language है C is which language C कैसा language है तो C गया है Yes जो Human इसकी code क्या होते है Human understand कर सकते है Low level का नहीं कर सकते है Low level language is a Low level language क्या होता है इसका क्या सही होगा बोला क्या ये human के पढ़ने लायक होता है ये language बहुत बड़ा प्रोग्राम होता है language with small program छोटा प्रोग्राम होता है इस language का या इसको समझना बहुत ही difficulties होती है समझने में तो क्या होगा डी सही होगा ए नहीं human readable like language नहीं होता है low level low level language को ही क्या बोलते है machine language बोलते हैं और machine language किसमें काम करती है zero one binary इस bit पर काम करती है तो कुछ भी लिखा रहेगा वह zero one के form में लिखा रहेगा तो आप समझ नहीं पाओगे तो डी आपका answer होगा next है पांच नंबर question high level language is a क्या है human readable like language मैंने बता है न यह क्या होता है इसे इंसान पढ़ सकता है language which is difficult to understand नहीं ऐसा नहीं होता language with big program size यह नहीं इस माउस प्रोग्राम साइज नहीं यह मेंली इसका सही होगा कि यह इंसान पढ़ सकता है जैसे मैंने लिखा प्रिंट एफ यह सी के यहां पर scan of hello word लिखा है तो क्या यह hello word आएगा इसमें से पूछ रहा है किसका output hello word आएगा इसमें पूछ रहा है किसका hello word आएगा एक बार quality आप लोग सही कर लिए डेटर नहीं बताईए क्योंकि यह जो है बड़ा है programming section है तो इसमें आज questions बड़े बड़े हैं c होगा प्रेम पाल जी का answer c है दीपक कुमार जी का answer c है चलो देखते हैं कौन सही होता है यह scan of print नहीं कराता है तो यह option गलत हो जाएगा scan of address store करने के लिए होता है यह print लिखा है तो print f होता है function क्या होता है print f होता है ना कि print होता है तो यह भी गलत हो जाएगा c option भी नहीं देगा बचा क्या d ना a b b option गायव है इसमें से option b गायव है चलो कोई बात नहीं डी बोला man scan तो यह भी गलत हो जाएगा तो b option रहा होगा जिसमें ऐसा लिखा हो man कोई इसमें सो option नहीं होगा option नहीं में सिंग है इसमें क्या होगा print f hello world यह option गायव है आपका जो यही होगा dot dot do ठीक है semi column यह आपका answer होगा print f होना चाहिए यहाँ print नहीं था इसलिए इसमें से कोई नहीं होगा हाँ यहाँ पर print f होना चाहिए option एक मिसिंग था एक के बाद सीधे c आ रहा है अगले question पर आते हैं साथ number question देखो बोला है c is type of programming language कैसा है object oriented procedural bit level language functional मैंने आपको बताया था प्रोसीजरल थे कैसा है यह procedural based है मतलब इसके जो प्रोग्राम लिखे जाते हैं वो step by step लिखे जाते हैं एक के बाद दूसरा इस टेप लिखा जाता है यह प्रोसीजरल है सी प्लस प्लस जावा सी हैस सी सार्प जिसको बोलते हैं सी हैस को सी सार्प बोलते हैं यह object oriented है ठीक है यहां आजाओ सी लेंग्वेज वाज इन्वेंटेड इन विच लेबरेटरी किस लेबरेटरी में सी लेंग्वेज की खोज की गई थी तो a.t.n.t.b.l. लैब्स में हुआ था कहां पर a.t.n.t.b.l. लेब्स निउजर्सी वो उप्स अलग है c++ उप्स में होगा इसमें नहीं होगा BCPL language का अगर full form आ जाए तो यह हो जाएगा basic combined programming language बेसिक combined programming language ठीक है यह किसी से related नहीं है सब अलग-अलग language नन होगा इसका answer D होगा अरे हिंदी क्या रखें इसमें BCPL language is also card तो यह नहीं समझ में आ रहा है तुम लोगों तो computer कहां से कर पाओगे वो भी programming का section वो label कैसे पास की हो अगर नहीं किया पाओँ हो तो इतना basic चीज है C language was invented और developed which operating system C language में जो C की language होती है जो आप पढ़ते हो programming language उससे कौन सा operating system develop किया गया है अगर आप programming में command हिंदी का सोचो गए तो किसी language किसी बुक में आपको हिंदी में C programming चाय कोई भी extra वो नहीं मिलेगा आंसर क्या होगा B चलो यहां पर क्या होगा C language invented किसमे होगा C language invent जो आपका प्रोग्राम किया गया वो किसमे किया गया उनिक्स ऑपरेटिक सिस्टम जो है वो C language में किया गया है किसमे C language में इसकी प्रोग्रामिंग की गई है चलो अगला कुश्चन है C language was invented year year आपसे पूछा किस year में हुआ था तो 1912 में एटीटी बैल्वेंग लैब में डैनिस रिची ने किया था C language is used in the development of किसके लिए database, graphic application, word process, all of this तो यह सब के लिए सभी के application हम बना सकते हैं जब ऑपरेटिंग सिस्टम बना रहे हैं तो application क्यों नहीं बनाएंगे एसी प्रोग्राम इस ए कंबिनेशन आफ इस्टेट्मेंट फंसन वेरियेवल यह ओल अब दाइवाब देखो सब कुछ होता है, इनी को तो token बोलते हैं, statement भी होता है, function भी होता है, variable भी होता है, all of the above होगा, d answer सही होगा reasoning की class सुभा, 9 बजे, choose correct answer, इसमें सही answer क्या होगा, देखो, एक आपका दिया क्या है इसमें है, has include studio h main, यहाँ पर लिखा है, multi-line comment, this line is ignored by compiler, print of hello c dot dot dot, semi colon, यह end हो गया है, अब पूछ रहा है, option आप से की कौन सा इसमें correct होगा, has include is a preprocessor directive, कली मैंने बता हा था, has को क्या बोलते हैं, preprocessor बोलते हैं, studio dot h is a header file, with predefined function, like print of, यह एक header file है, जिसके अंदर कौन कौन से function है, print of, scan of, और etc, c बोला है, has include main, यह यह is a mandatory function, to include every c program, एकदम सही है, यह main function आपको लिखना जरूरी होता है, हर c program में, अगर यह नहीं लिखे, तो आपको error आएगा, यह जरूरी होता है, यह भी सत्ते है, यह भी सत्ते है, तो सभी all of the above क्या हैं, सही है, अगला question, correct way of connecting a single line comment, अगर आपको program में, किसी single line, जैको double line comment ऐसे होता है, double line comment के लिए यह use करते हैं, दो line में, एक से जादे line का comment आपको देना है, किसी भी program में, तो हम यह use करेंगे, ठीक है, अगर आपको single line comment देना है, तो वही पूछ रहा है, आप क्या use करोगे, single line comment में, अगर program में देना है, जैसे print, f, hello, c, यहाँ पर print of how are you, तो यह क्या है, यह आपका सही है single line comment, या b option, यह single ऐसे है, print of hello, c, print of how are you, अगर यह single line comment है, single line मतलब यहाँ पर होता है, इसके पास है print of hello, c, print of hello, how are you, print of यह, print of how are you, तो यह इसमें कौन सा होगा, single line comment, अरे यह double line पर मत जाओ, single line comment किससे होगा, single line comment जो होगा, इससे सुरू होता है, b option सही होगा, इसमें, अगला है, single line comment, देखो, इससे is also called, क्या कहते हैं, c++ style, java style, php style comment, यह समें होता है, यह इस line का comment जो होगा, single line, यह सभी program में होता है, तो all of the above कहेंगे, all of the above, 16 का answer होगा, 17 में, which is an identifier, identifier क्या होता है, c language के, जितने भी यह float हुए, functions हुए, सब identifier होते हैं, int हुआ, float हुआ, यह सब, तो name of function और variable, name of macros, name of structure और union, यह भी होता है, किसी function का नाम, किसी variable का नाम, किसी macros का नाम, structure का नाम, union का नाम, यह सभी क्या है, identifier होते हैं, c में, बोला, an identifier में contains, identifier जो होता हुआ, वो क्या contain किया रहता है, later a से z, small, फिर basic character set, unique code of alphabets, character of other language, under school or symbol, ठीक है, number 0 to 9, unique code number in the other language, all of the above, एक identifier क्या contain किया रहेगा, देखो सब रहेगा, number 0 से 9 तक रह सकता है, underscore भी हो सकता है, यह भी capital और small letter भी हो सकता है, तो all of the above होगा इसमें, एक बार सभी लोग session को जरूर share करें, identifier can start with, किस से start होता है, identifier, तो alphabets से, underscore से, any character that can be type on a keyboard, option A and B, किस से start होगा identifier, जल्दी बताइए, identifier किस से start होगा, any character नहीं, कोई भी character नहीं, आप 0 लिखके, identifier start नहीं होगा, number कोई भी लिख दोगे, keyword से तो, वो नहीं होगा, या तो alphabet से start होगा, या underscore से, underscore से, underscore से, my लिख दिये, यह भी आपका identifier होगा, या alphabet से, किसी भी alphabet से start होगा, तो वहीं होगा, option A और option B सिर्फ, इसका और इससे, digit से start नहीं होता है आपका, बीच में digit आ सकता है, ठीके, my01 कर सकते हैं, एक साथ लिखके, लेकिन सुरुव आप digit से नहीं होगा, C program are used in, any electronics device which works on a sum logic and operating system, washing machine, fridge, micro, wans and all that works, some may use होता है, किसमें होता है, सब में इसकी programming कर सकते हैं, find the integer constant, आपसे पूछ रहा, integer constant कौन सा है, यह क्या है, यह float value है, ठीके, यह किसमें आ गया, double में हो गया, तो यह string value हो गई एक तरह से, यह आपका क्या होगा, integer constant है, क्या है यह, integer constant बोलेंगे इसको, ठीके, तो भी option सही होगा, find a floating point constant, floating point constant कौन सा हैस में, floating point दोनों हैं, सब point में लिखा हुआ है, यह exponential form में लिखा है, यह भी exponential में है, तो यह क्या हो जाएगा, all of the above हो जाएगा, floating point में, find a character constant, अगर आप से character constant पूछे, तो इसमें से क्या होगा, जल्दी से बताईए, इसमें भी character constant क्या है, सब हैं, यह सब ही क्या है, कि character ही माने जाएंगे, यह single में लिखे हैं न, तो यह सब character माने जाएंगे, यह सब character constant है, अगर तुमने किसी digit को भी, single inverted comma में लिख दिया है, तो भी as a character दिना जाएगा, all of the above, a variable of a particular type, can hold only a constant of the same type, choose a right answer, जो variable होगा, किसी भी particular type का, वो सिर्फ उसी प्रकार का constant रखेगा, जैसे मानलो integer, यह मैंने दिया, तो इसमें integer ही आएगा, इसमें मैं और कुछ नहीं डाल सकता, float नहीं जा सकता, 4.2021, ऐसे नहीं लिख सकता हूँ, ठीक, वो सिर्फ integer value ही लेगा, तो यहीं बोला है, कि हाँ सही बात है, जैसा इसका variable का type होगा, वैसे ही वो value भी store करेगा, एकदम सही है, अगले question पर आते हैं, choose a right statement, right choose करना है, देखो, integer my is equal to 10, integer my, यहाँ पर underscore है, यह चलता है, यह आपका variable में चलेगा, तो यह आपका सही है, यहाँ देखो, यह comma नहीं चलेगा, तो इसलिए यह गलत हो गया, यहाँ पर space भी नहीं चलेगा, इसलिए यह option यह भी गलत हो गया, तो safe answer क्या सही होगा, ए सही होगा, underscore चलता है, space यह comma नहीं चलेगा, variable name में, number of keyword, कितने keyword होते हैं C language में, तो 32 keyword होते हैं C language में, कितने होते हैं, 32 keyword होते हैं, अगला पूछता है, choose a correct statement, इसमें से कौन सा सही है, C compiler convert your C program into machine, readable language, सही बात है, एकदम सत्य है, क्या ऐसा होता है क्या, क्या यह सही है, हाँ, जो C editor होता है, allow you type C program, जो editor होता है, जैसे turbo C है, उसमें आप ऐसे ही type करेंगे, जैसे notepad में type करते हो, कुछ extra option उसमें दिये रहेंगे, console show the output of C program, if it is text output, ठीक है, console जो होगा, उस पर आप क्या कर सकते हैं, उसका output ले सकते हैं, तो यह सब कुछ होता है, all the above होगा, अब यहाँ, identify wrong C keyword, keyword जो होगा, कौन सा इसमें से नहीं है, देखो, auto भी होता है, double, int, इस्टरक्ट यह भी होता है, ब्रेक, else, long, सीज, यह भी होता है, अब देखो, case, in num, register, type def, इसमें से कौन सा आपका, क्या नहीं है, keyword नहीं है, कौन सा keyword नहीं है इसमें, keyword, देखो, इसमें यह सब तुनों keyword है, character भी होता है, यहाँ intern, और extern लिखा है, इसमें कौन सा keyword होता है, extern keyword होता है, intern नहीं होता है, तो यह option गलत हो जाएगा, intern keyword नहीं होता है, D नहीं, case भी होता है, जब break, switch का यूज करते हैं न, program में, तब case लगाते हैं, case 1, case 2, switch की programming की होगे, calculator बनाने की programming होती है, तो वहाँ होता है, enum, register होता है, register की value, जब register लगा देते हैं, किसी variable के आगे, तो वो आपके RAM में, जो register होता है न, उसमें value store होता है, CPU में जो register होते हैं, memory device, उसमें value store होता है, identify wrong C keyword, इसमें भी बताओ, union, const, var where, or float, इसमें से कौन सा गलत होगा, जोगो यह नहीं होता है, यह कोई कौन की वर्ड नहीं होता है, यहीं गलत है, बाकी सब सही है, इसमें भी रॉंग निकालना है, static, while, break, go to, struct, construct, sign, unsign, इसमें क्या होगा, इसमें क्या होगा, तो construct जो होता है, वो कोई की वर्ड नहीं होता, बाकी सब होते हैं, sort, long, if, else, return, in a mist, struct, do, यह सब होते हैं, share करो एक बार जोगदार तरीके से, type of integer are, integer कितने प्रकार का होता है, sort, int, long, यह सब होता है, कली मैंने बताया था, all of the evolves, इस सब ही किसके integer के प्रकार है, सब की range अलग-अलग define होती है, range जरूर एक बार देख लेना, find the correct C keyword, C keyword इसमें से कौन सा है, float, int, long, double, इसमें से C keyword कौन सा है, देखो, find a correct C keyword, आपको ध्यान देखना है, यह सब keyword हैं, लेकिन लिखा सही नहीं है, यह F-L-O-A-T होगा, small में, यह I-N-T, small में होगा, यह long होगा, ऐसे, तो सही लिखा कौन सा है, यह लिखा, यह small में, कभी भी keyword जो होंगे, वो capital लेटर में नहीं लिखा रहेगा, small में लिखा, चोटी गलतियां होती है, छोटी गलतियां होती है, D होगा इसमें, यही correct है, बाकी सब, लिखे सब सही है, लेकिन, लिखने का तरीका गलत है, long में L capital नहीं होगा, small होगा, keyword हमेशा, small में start होते हैं, अब देखो, integer, टाइप आफ इंटीजर्स आर, range of sign character, and unsign character, इसमें sign और unsign character का, आपको क्या पूछ रहा है, range पूछ रहा है, तो sign मतलब, यहाँ जिसमें, negative और positive दोनों लेते हैं, तो यह हो जाएगा, 0 से 255, तो यह answer सही हो जाएगा, यह sign का है, यह unsign का है, ठीक है, अब यहाँ, देखें, किसकी value पूछ रहा है, long variable की पूछ रहा है, जो सबसे बड़ा होता है, तो long variable कितने का होता है, देखा जाएगा, तो इसका 10 byte का होता है, कितने का होता है, 10 byte का होता है, इसमें बताओ, क्या सही होगा, long के लिए, long किसमें 10 byte का होता है, long double अगर लोगे, long double जो होता है, long double जो होगा, वो 10 byte का होता है, सिर्फ long किसी का लोगे, तो वो 4 byte का होता है, long double सबसे बड़ा होता है, 10 byte का होता है, यहाँ इसका जो answer होगा, वो C होगा, माइनस 2, 1, 4, 7, 4, 8, 3, 6, 4, 8 से लेकर आगे जवा है आपका सेम यह ही चीज यहाँ पे जो 4, 8, 4, 7 आपका क्या हो जाएगा 4, 8 तक यह आपका वो value हो जाएगी और यह जो unsigned value है unsigned value 0 से लेकर 4, 2, 9, 4 9, 6, 7, 2, 9, 5 तक रहेगी ठीक है यहाँ 4, 8 है तो यहाँ एक कम हो जाता है 4, 7 हो जाता है बस choose the correct statement regarding automatic variable automatic variable के according कौन सा सही option यहाँ लिखा है main auto int a print percentage d a लिखा है तो output is a compiler error a is not a initialize ठीक है option में क्या ऐसा होगा output नहीं आएगा option a बोला है कि अगर ऐसे प्रोग्राम लिखा हुआ है तो इसमें compiler error आएगा आप क्या काते हो error आएगा जल्दी बताओ दूसरा option है यह प्रोग्राम लिखा हुआ है main auto int a print of d a output बोला है 0 आएगा ठीक है इसमें बोला है कि auto int a print of इसका output देख लें क्या बोला है इसका output बोला है null आएगा और last में एक d option है उसमें बोला है some random number आएगा उसी program का बोला है random number आएगा तो आप लोगों के हिसाब से कौन सा सही होगा अगर ऐसा कुछ प्रोग्राम है जिसमें सिर्फ variable को क्या किया गया है जो variable है उसको declare किया गया है ना कि initialize किया गया है initialization में क्या होता है value assign करते हैं तो वो नहीं किया गया सिर्फ variable declare कर दिया गया है कि एक variable है कैसा type है उसका integer है जल्दी से बताईए यहाँ पर कौन सा आपके हिसाब से सही होगा D आ रहा है मुहमद आसिव जी प्रिती द्रिवेदी जी का answer D है बताओ नहीं समझ में आ रहा है इसमें देखो यहाँ पर auto एक keyword अगर आपका static लगा रहे है तो कुछी भी variable कि हो जाएगा अगर वह इनसलाइज नहीं हुआ है किसी भी में अगर static लग जाता है keyword variable पे तो उसकी value जो default हो जाती हो 0 इनसलाइज हो जाती है हमें 0 नहीं तो यह गलत है compile error नहीं आएगा यह program run करेगा और value भी देगा लेकिन value क्या देगा वह compile error नहीं होगा यह गलत है option B बोला है 0 कोई जाएगा नहीं 0 तब होगा जब यह आटो की जगा static लिखा रहेगा ठीक है तो यह भी गलत हो जाएगा 0 कोई ज़रूरी नहीं है यहाँ बोला है c option में कि value क्या आनी चाहिए null आनी चाहिए नहीं यह भी नहीं है यह भी गलत है null नहीं आएगा यहाँ बोला है value कुछ random number आएगा हाँ random कोई भी number आ सकता है garbage value आएगी जिसे हम क्या कहते है random जो number आएगा उसको कहेंगे garbage value तो कोई भी garbage value जो आपके memory में पड़ी रहेगी वो 0 भी हो सकता है 1, 2, आटो इंट ए 10 यहाँ है value को declare और resign एक साथ कर दिया गया उसके बाद से फिर से एक braces on हुआ है उसके अंदर लिखा है आटो इंट ए equal to 15 print a 15 उसके बाद से इसको close कर दिया गया फिर printf लिखा गया है a लिखा गया है return 1 हो रहा है आपको बताना इसका answer क्या आएगा ऐसे आपसे पूछ लेगा छोटा सा program देखे कि इसका output क्या आएगा 10-10 आएगा 10-15 आएगा 15-10 आएगा compile error आएगा जल्दी से बताईए इसमें output क्या आएगा compile error एक बार share करिए आप लोग इस session को जल्दी से बताओ इसका output क्या आएगा भाई दी होगा compile error आएगा अच्छा compile error आएगा अच्छा चलो देखते हैं तुम लोग programming नहीं पड़े हो लेबल किये हो कितने लोग लेबल वाले हो इसमें कितने लोग उने पढ़ा है देखो इसकी जो यहां पर यह main शुरू होता है यहां पर जब function आपका शुरू होता है has include studio.h वो नहीं लिखा है तो उससे मत मालनेना की error होगा कि वो नहीं लिखा है वो लिखा रहेगा अगर generally आपसे पूछेगा तो has include studio.h लिखा रहेगा अब यहां से function आपका start हुआ यह braces on होता है main function यह जरूरी होता है उसमें एक variable को initialize और declare दोनों कर दिया गया auto है फिर एक braces on हुआ है इसका मतलब यहां फिर एक integer एको लिया गया है तो इसका scope इस तक ही है जहां यह on यह off हो रहा है इस variable का scope सिर्फ इसके अंदर है और इस variable का scope इस braces के अंदर होगा जो यह वाला होगा यह main जहां close होगा इसके इसके बीच में इस variable का scope होगा तो यहां जब print पहले होगा जैसे a की value यहां 15 है तो यह पहला क्या print होगा 15 होगा जैसे इससे बाहर आएगा तो फिर printf मिलेगा तो यह print a की value क्या करेगा यह वाला नहीं print होगा क्योंकि इसका scope सिर्फ यहां तक है इस वाले को print करेगा किसको print करेगा इसकी value print करेगा तो य पहले आपकी value कौन से print होगी ये वाली print होगी क्योंकि इसमें print up आया है और वो ये कौन सा लेगा ये लेगा इसके अंदर scope वाला फिर जब ये खतम होगा execute होगा है तो इस print up पे आएगा ये print up किसके अंदर आएगा इस braces के अंदर आ रहा है तो यहाँ पर 10 print होगा अगला question इसका output बताना है integer main यहाँ देखो register is equals to 10 होगया है यहाँ पर भी आपका on हुआ है same condition है print of a अब बताओ इसमें क्या होगा return 20 return कुछ भी लिखा रहे है उससे आपको दिमाग नहीं लगाना है return में कुछ भी लिखा रहे है यहाँ देखो close यह जरूर होगा बिना close हुए गडबर हो जाएगा return एक दो तीन कुछ भी न लिखा रहे है जीरो लिखा रहे है वो भी सही है क्योंकि जब हम यहाँ पर int लाएंगे तो यहाँ return लिखना जरूरी है अगर int लिखे यहाँ वाइड में लिखे टर्बो यूज करें डेव सी सी प्लेटफॉर्म यूज करेंगे तो हाँ हमारा int होता है लेकिन टर्बो में वाइड होता है इसलिए यहाँ पर में return value देना जरूरी होता है कि इसमें option क्या होगा कि इसमें भी सेम होगा देखो क्योंकि रेजिस्टर का भी इसको PC में रहेगा यहाँ पंदरा आएगा यहाँ दस आएगा तो पंदरा और दस option भी सही होगा इसका अगला इसका output बताओ इसमें बोला है कि इसका output बताओ यहाँ क्या है रेजिस्टर इंटीजर भी लिखा है प्रिंट अप पर्सेंटेज डी भी पूछ रहा है तो यहाँ क्या वैलू आएगी नल जीरो रेंडम इंटीजर नंबर रेंडम रियल नंबर क्या आएगा ऐसे प्रोग्राम में क्या आंसर आएगा देखो इनटीजर है न वैलू क्या डी अरियर की गई इसको इस सीजर होगी जो डिकलेयर होगा option C होगा इसमें ठीक इसका output बताओ देखो यह main function स्टार्ट हो रहा है रेजिस्टर ए इसको स्टो असी आटो इंट बी ठीक है एक इंटीजर वेरियेबल भी है जो आटो है और एक जो सीजर है इसका मतलब इसका value है जो है म His predecessor में इस्ट रहा है और यह अटो इंटीजर जो भी लिखा है और B में A की value डाली गई है बोला है print F percentage D A तो A की value क्या थी? 80 थी तो 80 प्रिंट हो जाएगा और B की value क्या हो गई? A की value B में चली गई न तो B की value भी क्या हो गई? 80 हो गई तो answer क्या होगा इसका? 80 होगा क्यूं? इसका answer क्या होगा? 80 होगा अगले question प्याते हैं यहाँ देखो void my so एक function बना दिया गया function को इसको क्या कहते हैं? अगर program सुरू होने से पहले मतलब has include, studio रचे यह तो लिखा ही रहेगा ठीक और यहाँ पर void my so लिखा है इसका मतलब इसको क्या कहते हैं? function को declare कर दिया गया है ठीक function को declare कर दिया गया और यह क्या कालाता है? यहाँ पर function को define किया गया है जहाँ function खोल के लखा जाया है इसको कहते हैं function define हो गया है ठीक है? यहाँ पर आते हैं अब बोला है word integer है इसमें इसमें बोला है integer में शुरू हुआ यहां पर क्या होगा कॉल होगा इसी को कहते हैं फंसन कॉल ठीक है जो आपका फंसन है वो कॉल होता है पहली पर कॉल होगा तो कहां जाएगा तुरंत यहां पर जाएगा जहां पर इस फंसन को खोल के रखा गया है क्या रखा गया है स्टेटिक इंटीजर के अब स्टेटिक इ फिर यह आपका close हो रहा है, तो अभी क्या होगा, कि आपका value क्या होगा, इसका print होगा, Αभ उसका value क्या हो जाएगा प्लस-प्लस, मतलब 21 हो जाएगी value, 21 हो गई, फिर यहाँ पर अगली बार जब जैसे run करेगा, अब 21 हो गई है तो 20 प्रिंट हो गया यह अभी एक्जिक्यूट हुआ है यह function कॉल हुआ फिर दुबार जैसे इस पर आएगा तो यह function कॉल होगा तो यह भी वही function है फिर इसमें आएगा तो यहां पर जब एक बार value यहां static लगा है तो बार-बार इसका initialization नहीं होगा यह द् साइ क्या हो चुकिया क्या के की वेलू 21 हो चुकी है अब बार-बार initialization नहीं होगा इस टेक लगने का यहीं फायदा है कि यह से INISH नहीं होगा यह ध्यान रखना इसलिए अगला जो प्रिंट होगा वह क्या होगा 21 प्रृंट होगा फिर अगला जब ये कॉल होगा तो अगल के लिखा होता चाहे रेजिस्टर के लिखा होता तब वैलू दिक्कत आती तब क्या वैलू प्रिंट होती बीस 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 बढ़ती नहीं तो वो हर बार इनिसलाइजेशन होता लेकिन इस्टेटिक लग जाने के वज़ा से इनिसलाइजेशन बार-बार नहीं होगा वैलू का ठीक है चलो आजाओ यह समझ में आया अब आते हैं यहाँ पर देखो has included studio लिखा है static integer के यहाँ पर declare कर दिया गया integer main print of percentage dk return 90 कुछ भी लिख दे उससे मतलब नहीं अब बताओ इसकी value क्या आएगा जल्दी से बताओ minus 1090 या compile error इसमें क्या आएगा जल्दी से बताओ error आएगा वाह क्या बात है क्यों error आएगा c होगा 90 मैंने बोला return 90 का कोई role नहीं होता है return 0 हो सकता है return minus 1 हो सकता है वो कोई भी हमें एक variable return करते हैं क्यों क्योंकि यह integer लखा हुआ है अरे भाइया नहीं ऐसे नहीं होगा ऐसे ऐसे करो के तब तो हो चुका तुम लोग का कलना थोड़ा सो दिमाग लगाओ ब्रिलियंट नाम माइंड है ब्रिलियंट माइंड नाम है और काम कर रहे हो क्या बता है दुमें देखो मैंने आप से क्या बोला जब सुरुवात में बोला था static variable जब भी declare किया जाता है तो initialization उसका by default हो जाता है उसमें value क्या हो जाती by default 0 हो जाती है लेकिन auto register चाह कोई भी simple हम कोई भी अगर integer variable declare करेंगे integer a तो इसकी value क्या होगी garbage होगी इसमें कोई value नहीं पड़ी होगी उसको जब तक हम initialize नहीं करेंगे लेकिन जब हम इसकी सामने keyword लगा देंगे static तो इसकी value automatic initialize हो जाती है किससे 0 से जीरो से हो जाती answer b होगा कर दो हो option b होगा next आते हैं यहां बोला है integer main register k इसको स्टू 25 print at the address k लिखा है अब देखो एक चीज़ ध्यान देना अभी यहां पर बताना है return 90 program close हो गया print of address of variable k पचीश 0 या compile error क्या आएगा इसमें इसमें बताओ क्या आएगा यहां register k equals to 25 लिखा है print of percentage at the address k लिखा है यह होगा print of address of variable k नहीं अगर यह लिखा होता है register integer k equal to 25 तब जाके आप यह कहते print of address variable k का address print करता ठीक है तब print करता लेकिन यहां सिर्फ register के लिखा है मनलब के क्या है register है CPU का उसको 25 दिया गया है तो यह क्या आएगा compiler error आएगा यहां पर compiler error क्योंकि यह कुछ नहीं होता है हाँ पॉनेजी error आएगा variable type ठीक है variable नहीं define किया गया है कैसा variable है डी answer होगा इसका next the statement below is external int p क्या है यह इसको क्या बोलेंगे declaration definition initialization या none of the above अभी मैंने इसको जिकर किया था क्या होता है जब भी कोई चीज ऐसा रिखा रहा है तो इसको declaration बोलते है ठीक है declaration है यह देखो इसका output क्या होगा integer main यहां से शुरू हो रहा है int a equals to 0 यह आपको solve करना है operator से question है यह print a की value क्या होगे जल्दी बताओ 44-34-34 जल्दी से बताओ board mass की तरीके से solve करना है और board mass कहां से लगेगा देखो इसका preference और इसका preference priorities होती है equal होती है क्या होती है equal होती है तो जब किदर से किदर चलेगा left से right चलेगा operation जोगा इसमें left से right मतलब left से right का करने का मतलब यह हुआ 4 प्लस अब इन दोनों में operation होगा तो पहले left वाला solve होगा solve होगा तो 2 into 5 प्लस 20 4 पांदोनी 10 प्लस 20 तो 20, 10, 34, 34 यह answer आएगा यहां पर क्या होगा 34 होगा इसका answer क्या होगा 34 होगा बाद में आपको जो भी comment पूछना होगा बाद में पूछ लीजए कितने marks आ रहे हैं phone number दिया है उस पर contact कर सकते हैं अभी मैं पढ़ा रहा हूं तो उसे पढ़िए अगला question इसमें बोला है कि कौन सा priority order है symbol में priority order किसका क्या क्या है तो देखो यह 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 तीनों क्या है एक preference होता है यह दोनों का एक होता है यह सबसे बड़ा फिर यह वाले फिर यह वाले आते हैं तो option c आपका correct होगा यह preference order होता है कि 47 नंबर question पर आ जाओ यहां पर integer इसको स्टू 0 है फिर से यह operator लगा हूँ है सेम कोश्चन है क्या सेम कोश्चन है सेम कोश्चन है इसको छोड़ देते हैं वही repeat हो गया है question अगले question पर आओ हाँ a 0 है यहां पर अब देखो यहां पर क्या है यह आपका जो expression है चेंज है तो इसमें भी यह यह और यह में क्या है सब सेम्प्रियोटी है तो left to right चलेंगे हो दस in to the 10 ढिके उसके बाध से 10 इंट्यू एट ट्यू एक टू यहां पर असी हो जाएगा आसी डिवाइड़ टू K Конечно तो 10, 80 divided 2 कितना हो जागा? 40, प्लस 4, 40, 10, 50, 54, तो इसका solve करने पर option क्या हैगा? 54 print होगा, क्या होगा? 54 B option print होगा हाँ, बहुत बढ़िया punish, बैतरीन what is the output of C program integer main int A equals to 0 है फिर यह आपका दिया गया है तो यहाँ भी इसकी और इसकी क्या है priority, same होती है, तो 4 5 upon 2 यह solve होगा, तो decimal में होगा, यहाँ से 10, 2 पचे 10, 5 into 5 25 होगा, प्लस 5 25, 5 30, 34, 34, 34, यहाँ answer क्या हो जाएगा? 34 हो जाएगा यहाँ पर answer क्या हो जाएगा? 34 हो जाएगा ठीक है? यहाँ पर answer 34 हो जाएगा आपका चलो, अगले question पर आप दे है A is equals to 0 यह फिर से आपका यहाँ पर है इसको solve करना है, तो क्या होगा? देखो same preference है, left to right जाएगे, तो यहाँ हो जाएगा 12, 24, 10 24, और यह solve होगा, क्योंकि यह bracket है नहीं तो सबसे पहले bracket solve होगा फिर यह solve होगे, तो bracket solve होगा तो यहाँ 6 होगा, प्लस 5 होगा तो 6, 24, मलब यहाँ 4 प्लस 5, 5, 4, 9, 10, 19 ठीक है? क्या हो जाएगा? 19 होगा, इसका answer B आपका correct हो जाएगा इसका answer B correct हो जाएगा अगले पर आते हैं अब इसमें बताओ, इसमें क्या होगा? यहाँ पर भी same है, 10, 2, 3 और यह दिया होगा यहाँ bracket हटा दिया गया है तो bracket हटा गया, तो left से right चलेगा तो देखो, ऐसे solve होगा 10, 12, 2, 24, divided 3, into 2, plus 5 है तो अब यह solve होगा तो 3, 8, 24, गुणे 2, plus 5 तो 10, 16, plus 5, 26, और 5, 31 कितना हो जाएगा? answer इसका 31 हो जाएगा B आपका correct होगा इसमें ठीक है, क्योंकि bracket होता तब यह पहले solve होता, नहीं तो फिर ऐसे left to right solve होगा अगला question इसमें देखो float A is equals to 10.0 हो है और यहाँ पे A modulus 3 लिखा हुआ है तो print of A पूछ रहा है क्या होगा A की value? return 0, तो answer क्या दोगे इसका? इसमें आएगा compiler error, क्या हो आएगा? क्योंकि जो यह A है यहाँ पे जो भी modulus function लगता है, वो integer के लिए लगता है, क्योंकि यहाँ पे क्या दिया जाता है? remainder दिया जाता है remainder कभी किसमें आएगा? आपका decimal में remainder नहीं आता है, integer में आता है इसलिए इस वज़ा से क्या होगा? modulus error का देगा कि compiler error आएगा आपका प्रोग्राम में compiler error आएगा यहाँ देखो यहाँ इसी को सही कर दिया गया यहाँ 10 तो दिया गया, integer इसके आगे लगा दिया गया तो अब यह integer A हो गया अब यहाँ से modulus मिलेगा 10 3 को divide करोगे तो 3 तरी के 9 remainder कितना बचेगा 2 तो यहाँ से output आएगा आपका क्या 3 तरी के 9 remainder बचेगा आपका 1 तो वो output कौन सा आएगा यह वाला यह वाला जल्दी से बताओ 1 O होगा यह C वाला 1 होगा कौन सा होगा कौन सा होगा क्योंकि यह A यहाँ पर इस A को अलग से declare किया गया है यह अलग है A और यह float A है तो यह 1.000 वाला answer होगा C सही होगा अगला question इसमें देखो क्या होगा सही integer A is equals to 0 A यहाँ पर क्या है modulus function लगाया गया है minus 5 minus 2 है तो यहाँ पर जब यह solve होता है modulus तो sign जो है negative नहीं आएगा sign हमें सा numerator का आता है किसका आता है numerator का यह ध्यान रखना तो 5 से 14 को divide करोगे remainder कितना आएगा 5 दो नहीं 10 4 आएगा na remainder 4 remainder positive sign रहेगा 4 minus 2 कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा तो answer क्या आएगा 2 आएगा minus में नहीं positive में 2 आएगा D is cost to 2 होगा क्योंकि यहाँ denominator में minus sign है लेकिन जो solve होता है तो वो minus sign हट जाता है sign हमेशा इसका numerator का आता ना कि denominator का आता है इसको देखते हैं यहाँ पर क्या integer A 3 प्लस 5 2 अब यह integer value लेगा A की जो भी value होगी वो integer होगी ना कि fractional value होगी तो यह 3 है 5 बटा 2 का integer value क्या आएगा धाई होता है ना तो 0.5 तो fractional हो गई तो 2 integer value होगी तो यहाँ पर इसका 2 लेगा इसका 3 लेगा तो A के अंदर कौन सी value store होगी 5 store होगी तो print भी क्या होगा 5 होगा यह मत बोल देना 3 प्लस धाई 5 प्रिंट होगा तो क्या होगा 5 प्रिंट होगा अगले पर आते हैं यह देखो integer main int A is close to 0 अब यह आँँ देखो यह operator use हुआ कल मैंने बताया था ना as is turnary operator जिसको बोलते है turnary operator condition के लिए use होता देखो question मार के यहा यह value true होने पर यह value false होने पर तो A यहाँ पर condition लगा दिया गया है कि 5 is less than 2 नहीं न false होगा यह condition जैसे false होगी तो कौन सी value print होगी 3 print होगी तो option B सही होगा इसमें option B सही होगा अगले question पर आते हैं यहाँ देखो एक print of 4 यहाँ देखो थोड़ा सा ध्यान देखना है क्योंकि यहाँ function से print कराया जा रहा है यहाँ as cost to 0 यहाँ print of 4 हो रहा है मलब 4 print होगा ऐसे उसकी value नहीं जा रही है उसमें यह value नहीं डाला जा रहा है यहाँ से print हो रहा है यह line जब compiler compile करेगा तो तुरंट print कर देगा क्या 4 और यहाँ पर print of function यह लिखा है न तो जो भी यह print of compile होगा तो यह return value बेजता है कौन से कितनी value return बेजेगा एक value return करती है one value यह हमेशा जो functions होते हैं वो return value क्या बेजते हैं one return बेजते हैं तो यह answer क्या होगा 4,1 आएगा एक साथ ऐसे लिखा रहेगा यहाँ पर फिर यह print of जब चालू होगा तो एक value क्या होगी one होगा क्यूंकि देखो यह print of 4 को print करेगा और यह function जो है one return करता है तो a में जो यह a है इसमें one आ जाएगा और 4 तो वो print हुआ है 4 print होगा और यह value किसना return करेगी one return करेगी क्यूंकि वो चीज print हो गई वो as a क्या है true condition कोई भी function के अंदर कोई character लिखा जाता तो वो true condition बताता है non जो आपके numeric value होते हैं वो true condition बताता तो वो print हो गया 4 और उसके true condition के वज़े से one return होता है तो one return होगा तो वो a के अंदर जाएगा तो यहाँ पर a की value one print होगा तो four one आएगा इसका answer d आपका correct होगा अगला यहाँ पर देखो a five is greater than two एकदम सही बात है क्योंकि जैसे true होगा तो इस पर जाएगा और print four तो print होगा four print होगा और यह a को क्या return करेगा one return करेगा a को क्या return करेगा one return करेगा तो इसमें answer क्या होगा a को क्या return करेगा one return करेगा ठीक तो वही same चीज होगा one return करेगा तो यहाँ one फिर से आ जाएगा यह print function वोई को one return करेगा क्योंकि यह condition true हो गई true हो गई तो यहाँ पर one आएगा तो for one ही वाला options आई होगा अगला क्या है इसमें देखो यह condition इस bracket में है अगर यह greater देन है तो यहाँ question mark लगा है एक आपका दिया नहीं एक आपका दिया नहीं यहाँ question mark की बाद एक condition और देना चाहिए न true और false वाली तो अब यहाँ पर एक ही value क्या होगी बताओ अब यहाँ पर एक ही value क्या होगी देखो यह condition true है 5 is greater than 2 true होने पर इदहा की value प्रिंट होनी चाहिए लेकिन है नहीं तो condition true है तो वा return क्या करता है 1 करता है न तो यहाँ क्या आएगा answer 1 आएगा प्रिंट क्या होगा 1 प्रिंट होगा अगला क्या है A और B रिखा है तो यह गलत है हम यहाँ पर initialization नहीं कर सकते हैं value का तो यह तरीका गलत है इस operator का use करने if condition यह integer खुला if condition खुली if 4 is greater than 5 अगर यह condition सही है क्या 4-5 से बड़ा है नहीं न तो क्या यह execute होगा यह execute नहीं होगा अगर 4-5 से बड़ा हो तो तब यह execute होता तो तुरंट execute क्या होगा यह execute होगा तुरंट execute क्या होगा 4 is greater than 5 नहीं कौन सा है यह है तो printf क्या करेगा s करेगा चलिए सभी का answer आ गया yes तो यह answer क्या आएगा yes आएगा क्योंकि यह condition जब true होती तब यह print होता आओ आगे देखते हैं ऐसा देखो if 4 is greater than 5 printf hurry then printf as return 0 तो अभी क्या है यहाँ पर यहाँ पर condition true हुई यह इसको ले लेगा क्योंकि यह इसके अंदर जगो ऐसा मत कहना कि sir इसके अंदर bracket नहीं लगाया गया अगर कहीं bracket नहीं लिखता है यहाँ पर देखो और कोई statement इसके अंदर लिखा गया है तो print होगा क्या hurry और यहाँ लगाया है यन इससे क्या होता new line न्यू लाइन में आ जाएगा cursor और new line में print करेगा yes तो hurry yes होगा hurry yes कौन सा hurry के साथ double dot है याद रखना hurry yes दोनों में लिखा है क्या be of s और hurry yes दो option है तो इसमें कौन से जानोगे कौन सा सही है दोनों से हम है h u double r a y लेकिन ये लिखने का तरीका इसका अलग होगा इसके लिखने का तरीका अलग होगा अच्छा यहाँ पर condition true कहा हो रही है sorry sorry देखो 4 is greater than 5 कहा हो रहा है अगर यहाँ पर condition true कहा हो रहे है क्या 4 greater than 5 है अगर true होगा तब जाके ये print होगा यहाँ से वो bracket हटा लिया गया वो इसी लिए हटा आया गया कि आप यह समझो कि अगर bracket नहीं लगा है तो bracket के just मतलब condition वाला जो होता है उसके just नीचे वाला statement यह if का ही statement होता है मतलब यह true होगा तब ही execute करेगा तो यह true नहीं है ना इसलिए क्या execute करेगा सिर्फ यह आएगा yes क्योंकि दूसरा statement उससे related नहीं होगा एक ही हो सकता है यह किससे हो जाएगा यह main से related हो जाएगा इसलिए s print होगा इसका answer s होगा only yes होगा no output नहीं होगा yes होगा क्योंकि यहाँ पर कभी भी condition के साथ अगर कोई एक statement हमेशा आ जाता है चाहे वो bracket लगे चाहे ना लगे तो वो एक statement लिया जागा अगर एक से जादे इसमें रखना है तो आपको bracket लगाना पड़ेगा एक से जादे statement इसके लिए if के साथ रखना है तो आपको bracket लगाना पड़ेगा तो सिर्फ इसके साथ condition true होने पर यह print होगा अगर false होगी तो यह print होगा अगला question देखो इसमें समझ में आ जाएगा यहां क्या है condition true होगी 5 is greater than 4 तो यह आपका print होगा क्योंकि यह इसके साथ है तो हरी भी print होगा dot dot और अगले line में आपका क्या print होगा yes क्योंकि यह इसके साथ जुड़ा और यह उस loop मतलब condition से बाहर होने के बाद प्रिंट होगा ठीक है यह आपका किसके साथ प्रिंट होगा उसके साथ प्रिंट होगा तो हरी s होगा हरी s प्रिंट होगा else नहीं होगा else कब use होगा अगर यहां पर लिखा होता यहां लिखा होता 6 यह लिखा होता 5 तो क्या 5 is greater than 6 है नहीं न तो यहां यह run नहीं करता आपका यह रन नहीं करता लेकिन अभी देखो अभी इसमें दिक्कत है अभी यह गलत है अभी आप लोग जो सोच रहे हो कि आपका अंसर हरी एस होगा कितने लोग सोच रहे हैं हरी एस होगा अंसर जल्दी से बताओ कितने लोग सोच रहे हरी या सोगा आंसर कितने लोग सोच रहे हरी या सोगा आंसर कितने लोग सोच रहे हरी या सोगा इसका आंसर जल्दी से बताओ देखो दो चीजे हैं यहां एक कंडीशन लगा हुआ है if else का कंडीशन मैं बताऊं इसमें जो आप सोच रहे हो गलतियां ऐसे प्रोग्राम में होती है हमने else को पढ़ा नहीं इसलिए if लगा है if अगर ये condition true हो गई तो ये print होगा print होगा तो अगला जब print होगा तो ये आपका गड़बड कर देगा क्योंकि यहाँ else statement लिखा है अगर आपका ये नहीं लिखा होता ये नहीं लिखा होता तब हरी ऐस आता तब ये आपका syntax सही था एक तरह से लेकिन यहाँ गड़बड हो जाएगा यहाँ दो statement नहीं ले सकता है if उसके लिए हमें यहाँ तो यहाँ पर curly bracket on और यहाँ off करना पड़ेगा तब जाके हरी ऐस आएगा नहीं तो इसका answer क्या होगा इसका answer इस line पर error देखाएगा कैसा error compiler error क्योंकि यहाँ else है एक और अलग से आ रहा है ठीक है अच्छा semi colon भी चलो यह semi colon छूट गया होगा लेकिन यह भी गलत है यह भी गलत सही बात है semi colon होना चाहिए कोई भी statement terminate semi colon से होता है तो यहाँ error आएगा क्या आएगा compiler error आएगा यह ध्यान रखना अगला जो है a equal to 5 while root a equal to 1,2,3 लिखा है तो आप बताओ इसका output क्या होगा देखो जब a equal to लिखा है इसका मतलब इसे कोई भी true value मिल गई क्या मिल गई कोई भी true value मिल गई तो यह loop execute होगा execute होगा तो rabbit print होगा क्या होगा यह आपका print होगा print होने के बाद तुरंत break हो जाएगा loop यह से बाहर निकला आएगा loop से बाहर निकलते ही क्या लिखा है print of green तो green भी print होगा green भी print होगा loop चलेगा नहीं कई बार क्योंकि यह ऐसा होता कि a equal to equal to 123 तो यह comparison होता कि a की value जब तक 123 नहों जाए तब तक यह loop चलता रहेगा तो infinite हो जाता यह loop तो आमें increment भी लगाना पड़ता एक ही value को कहीं है इसी वज़ा से यहां एक बार true होगा यह non value equal to का sign लगाया है तो यह s हो जाएगा तो यह एक बार execute होगा rabbit print होगा फिर loop break होगा और यहां पर green आ जाएगा rabbit और green print होगा इसमें अगला क्या है integer k for loop है k is equals to 1 k less than equal to 5 k plus plus यह पिछली बार आया था और आपसे देखो यह चीज़ ध्यां रखना for यही पर semi colon लग गया मतलब for का काम यहां खतम यह आपका अलग है यह for loop के statement पेस से नहीं है for का statement यहीं खतम हो गया semi colon लग गया है तो इसका answer यह पूछा एक्जाम में पिछली बार computer operator में पूछा है k की value क्या होगी इसमें जल्दी बताओ नहीं गलत है एक दो तीन चार पांच जो बता रहे हैं पूरता गलत हैं चलो यह last question होगा एक किसी से related और हो बता दूँगा बात खतम 6 होगा चलिए जाविद खान जी बहुत बढ़े हैं यह term देखो यह क्या होगा k is equals to 1 k less than 5 है हाँ है k plus plus हो जाएगा क्यूंकि आगे कुछ हाई ने इसका statement यह terminate है और यह तब तक चलेगा जब तक condition follow होगी ठीक है तो फॉर की अभी k की value कितनी हो गई दो हो गई फिर k है चेक करेगा condition 2 भी 5 से कम है ठीक है तो अब k की value कितनी हो गई 3 हो गई फिर check करेगा k की value तो अभी भी कम है तो फिर plus हो जाएगा अब k की value 4 हो गई 4 यहाँ पर देखा कि अभी भी क्या है आपका कम है अभी भी आपका value कम है तो अब 5 हो गया 5 greater than or equal to हाँ भी equal to sign है चलेगा तो फिर एक बार execute होगा तो 5 से value क्या हो जाएगी 6 हो जाएगी अब 6 जाके यहाँ जब check होगा 5 is greater than equal to 6 नहीं न अब condition false होई तो अब for loop से बाहर निकलेंगे अब for loop से बाहर निकलेंगे तो print percent dk के लिखा हुआ यह अलग statement है for loop के अंदर नहीं आएगा तो अभी k की value कितनी हो गई है 6 तो answer क्या हैगा 6 आएगा अब इसी से related देखो यहां क्या है अभी इसी में बता दू इसी program में देख लो इसी program में मैं छोटा सा change कर देता हूँ changes क्या होगे वो देख लो मानलो अगर यह सीज हट गई यह हट गई यहां से picks हटा दे तक है यह अ हटा दे यह अटा दे तो आपको वह नहीं मान ना इए इसके for loop के एक statement उसके अंदर माना जाता है ठीक है for loop के बाद एक statement उसके अंदर माना जाता है यह ध्यां रखना ठीक अगर यहां से सेमी कॉलन लहटा के यहां लगा देते हो तब वैलू जो आएगी के इसकी वैलू होगी जब यहां से सेमी कॉलन हट जाएगा ठीक है इस केस में प्रिंट होगा एक दो तीन चार पांच ठीक अगला है यहां पर देखो के और जे पॉर के इसकी इसकी स्का कर देखो एक लगा है यहां पर वैलू को इल्च कर दिया गया है यहां देखो इन二 कॉलन होता है इने slide इसन कंडीशन और इंक्रिमेंट अब यहां के प्लस जी हो रहा है तो यहां print क्या होगा जल्दी से बताओ दिखो के की वैलू 1 होगी जेकी वैलू 10 ठीके, condition है कि क्या K की value 5 से कम है, हाँ कम है, तो यहाँ print देखो, इसी से यहाँ semi-colon नहीं लगा हुआ है, तो 1 इसकी value, 10 इसकी value, तो 10 प्लस एक क्या हो जाएगा, 11 प्रिंट होगा, उसके बाद से K की value बढ़ रही है, तो 12, फिर 13, फिर 14, फिर 15, तो यह आपका option C सही होगा, तो यह रहें कुछ छोटे छोटे प्रोग्राम और उसके output, कल मिलेंगे networking के साथ, तब तक के लिए सभी को सुबरात्री धन्यवाद, क्या इसका सही आंसर होगा, पहला question आपके screen पर आ चुका है, इसका answer comment करें, क्या सही होगा, computer network, computer networking के मानक model, standard model कौन से होते हैं, TCP, IP, इंटरनेट, प्रोटोकॉल सूट, ISO, SI, reference model, दोनों A, B, and SCI, कौन सा model जो है, आपके computer network का है, इसमें से, C answer आ रहा, दीपक कुमार जी का answer आ रहा, एंकिज जी का C है, दानिज जी का C है, जाविज जी का C है, मास्टरोपी जी का answer B है, मुनिश जी सी के साथ जा रहा है, मौमद आसिप जी, नमस्कार स्वागत है, आसी स्ट्यादों जी का answer B है, सोविज जैन का answer C है, तो यहाँ सभी लोग जो C दे रहे हैं, वो correct होते हैं, TCP IP model जिसमें आपके कितने layer की बात की जाती है, पांच layer की बात करती है, और different different book में कहीं कहीं आपको 4 layer भी मिलेगा, और ISO OSI model जो है आपको 7 layer की बात करता है, कितने 7 layer की, यह मैंने आपको network का मेरा theory class पढ़ा हुआ है, YouTube पे free है, उसे आप देख सकते हैं, वहाँ पे मैंने सब बताया है, कि सबसे उपरी layer कौन सी होती है, application layer होती है, उसके नीचे कौन सी होती है, presentation layer होती है, जिसमें data को compress किया जाता है, उसके बाद से session layer होती है, session के बाद transport layer आती है, जिसे heart of OSI model बोलते हैं, transport के बाद network layer आता है, और network के बाद data link आता है, और data link के बाद कौन सा आता है, physical आता है, ठीके, physical आता है, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 layer आपके ये हो जाती है, इन तीनो layer को मिला कर application layer बन जाता है, तीनो layer मिलकर application तो यहाँ से एक layer आपका ये, ये भी रहता है, ये भी रहता है, यहाँ पर आपका physical network आपका बन जाता है, ठीके, data link और physical मिला के network application layers टाइप का एक बन जाता है, इन दोनों को एक layer बोल जाते हैं, तो 1, 2, 3, 4, और 5, कहीं कहीं आपको ये पूरा 5 मिलेगा, जैसे आपका ये data link है ना, 1, 2, 3, 4, और ये पूरा 1 बन जाता है 5, और जहाँ 4 होंगे, वहाँ पर इसको भी कम कर दिया जाता है, अगला question आपके screen पर है, TCP IP model को किस नाम से जाना जाता है, difference book में different 4 model भी TCP IP के मिलेंगे, और 5 भी मिलता है, आज नहीं आया, तो देखो कल, क्या, क्यूंकि आज ही आने वाला था, पता नहीं क्यूं वो नहीं आ रहा है, क्या चल लहा है, आयोक के अंदर, लेकिन आप लोग तयार रहे है, 4, 5 में ही कुछ भी हो, आपकी तयारी नहीं उसमें रुकनी चाहिए, TCP IP मॉडल को किस नाम से जाना जाता, OSI मॉडल से, TCP मॉडल से, या DOD मॉडल से, या नेटवर्क मॉडल से, TCP IP मॉडल को एक और नाम से जाना जाता है, वो नाम कौन सा है, वो नाम कौन सा है, जल्दी से बताइए, सुभम जी, जी खुश रहें मस्त रहें स्वस्त रहें कोर्स कंप्यूटर का आंसर ए है जाविज जी का नेट्वर्क मॉडल राहू जी का आंसर ए आ रहा है अजीज जी का आंसर नहीं निगेटिव मार्किंग नहीं है तुसार जी इसमें आपको क्या करना है sectional cut up पार करना है और overall sectional cut up पार करना है और overall cut up पार करना है network model हाँ यहाँ पर आ जाओ यह DOD model कहलाएगा क्या कहला था Department of Defense model इसको बोलते हैं जो TCP IP model होता है उसका other नाम आपसे पूछें तो Department of Defense या DOD model कहते हैं C सही होगा network model नहीं C आपका correct answer होगा DOD models कहते हैं इसको आजाओ यहाँ पर है ISO OSI reference model में पर्तो की संख्या कितनी होती हैं कितने layer होते हैं अभी मैंने बात किया कि कितने layer होते हैं आपके OSI model में तो 7 layer होते हैं 7 layers होते हैं बहुत बढ़िया अगला कुश्चन है ISO OSI संदर्व model में presentation layer का क्या कारी है बताओ presentation layer का कारी क्या होता है presentation layer में मैंने आपको क्या बताया था data description, data encryption, data compression या उप्रोक्त शभी चले इसका क्या answer होगा यह आपका यह data description भी होता है encryption भी होता है compression मतलब बड़ी file है तो उसको compress भी किया जाता है decrypt मतलब receive end पे जाएगा तो data जो encrypt रहता है उसको फिर से decode किया जाता है और यहाँ पे data के security के लिए इसको encryption किया जाता है तो यह सभी होते हैं D आपका सही होगा उप्रोक्त शभी answer होगा बहुत बड़ी हैं और एक तरफ से share जरूर करो सभी लोग और likes मत करना भूलो daily meeting, वितरण और synchronization द्वारा data exchange किस layer में प्रदान किया जाता है लेट ना हो जाते तो वो synchronization किस में होता है session का establishment किस में होता है जब communications करने के लिए data आपका सब तयार हो गया है तो अब network का एक तरह से आपके बीच में session एक बनेगा particular उस session में आपका क्या होगा data transfer होगा B होगा बहुत बढ़िया तो session layer सही इसका answer है इसमें क्या होगा आपका data का exchange process चालू होगा synchronization जो बोला जाए कि कोई late ना हो real time data रहे जैसा send कियो वैसे वहाँ पर पहुंचे थोड़ा मोड़ा चलता है ठीक है मेरा भी जब मैं यहाँ से जो बोलता हूँ वो आप तक कुछ minute कुछ second lack होके जाता है तो यह synchronization का काम होता है कि जादे चीजे दिक्कत ना दें अगले question पर आए जाए अगला क्या है OSI का full form पूछ रहा है क्या होता है open system OSI का full form सर्वेस पांडे जी राम राम सभी लोग इस session को 10 लोगों को share करो सभी को खुसकबरी मिलेगी कब कल सुबह तक तुम लोगों के admit card आजाएंगे चलो यहां आजाओ open system interconnection क्या होगा जल्दी से बताओ इसका full form होगा OSI का open system interconnection open simple interface नहीं होता है system interconnection होता है कई बार तुम्हें बता चुका हूँ NIMD में से कौन सा application layer protocol नहीं है बताओ इसमें से कौन सा application layer protocol नहीं है बताइए कौन सा application layer protocol नहीं है SMTP, FTP, HTTP, HTTP and TCP TCP नहीं है बहुत बढ़िया यह transport layer में काम करता है यह आपके SMTP, FTP और HTTP यह browsing के लिए होता है file upload के लिए होता है और यह mail send करने के लिए होता है यह ध्यान रखना तो D आपका answer इसमें correct होगा application layer का कौन सा service प्रदान करता है जो application layer हो कौन सा service process प्रदान करता है process to process, end to end या दोनों A and B इसमें से क्या सही होगा इसमें से answer बताएं क्या correct होगा जल्दी से correct answer बताएं see आगा, चलो यहाँ process to process, end to end दोनों होगा दोनों अगर भासा लिखा रहे है point to point किसमें होता है बताओ point to point किसमें होता है transport layer में होता है किसमें होता है transport में होता है यह process to process जैसे आपने एक process कौन सा Gmail खोला हुआ या application खोला हुआ अगले कुछ email भेज रहे हैं तो वो process to process communication का लाएगा end to end का लाएगा, दोनों का लाएगा C इसका correct answer होगा C correct होगा, एक बर जोड़दार तरीके से share करो email किस application layer protocol का use करता है email जो है, किस application layer protocol का use करता है अभी मैंने बताया, smtp, इसका full form बताओ इसका full form क्या होगा, simple mail, simple mail transfer protocol इनका full form जरूर याद करके जाना, इनी में से पूछेगा एक web page open होता है, तो application layer किसका use करता है बताओ, जब web page हम open करते हैं, तो किसका use होता है किस, बोला जब protocol का use होगा, इसका तो जान लिए तो इसमें sttp का होगा, इसका full form बताओ sttp का full form क्या होगा, hypertext transfer protocol और यहाँ पर sttps हो जाए तो hypertext transfer protocol secure हो जाएगा, क्या हो जाएगा, secure हो जाएगा चलो, अगले question है, network layer मध्यवर्ती router के मध्य से dash के लिए जिम्मेदार होता है, जो network layer होता है वो मध्यवर्ती router के माध्यम से किस के लिए जिम्मेदार होता है bit के लिए, packet forwarding के लिए, frames के लिए या इनमेदार से कोई नहीं, network layer में क्या होता है देखो, पहले physical में bit जाएगा, physical के उपर कौन सा layer होता है data link layer होता है, उसमें frame बनेगी, network में क्या होगा, packet होगा ठीक है, तो यह किसके लिए होगा, packet forwarding के लिए होता है, किसके लिए होता है option B सही है, packet forwarding के लिए होगा अगला है, अगले question पे आते हैं, network device का repeater सभी PDF आपको जितनी भी classes चल लही है, मैं proper telegram पर भी PDF मिल गई पांच practice set की, programming की भी दे दी गई है, उसको बहुत अच्छे से पढ़ लेना जहां भी और भी जो extra question होते हैं, जो यहां नहीं हो पाते हैं, वो मैं और डाल के उसमें दे देता हूँ जैमाई की, धिरत जी, क्या बोल ले हैं रुख जाईए भाई, रुख जाईए, बस करिए, थम जाईए, नेटवर्ट डिवाइस का repeater, पुन्रा वर्तक OSI model की किस layer को operate करती है जो नेटवर्ट डिवाइस का जो repeater होता है, पुन्रा वर्तक OSI model के किस layer को operate करता है जो नेटवर्ट डिवाइस है आपका repeater, मैंने बताया था repeater कहां यूज करता है, repeater का मतलब क्या होता है आपके signal को regenerate करना, उसके aptitude को बढ़ाना, अगर signal आपका कम हो जाता है वो किस layer में काम करेगा, physical layer में काम करेगा, किस layer में, physical layer में काम करेगा layer 1 में काम करता है, आनंद शिंग जी, प्रणाम, खुश रहिए, मस्त रहिए, सुस्त रहिए, जबरदस्त रहिए, ग्यान जी आ चुके हैं C के साथ, एकदम सही है, C वाले सही है, repeater हुआ, hub हुआ, जो आपके software devices नहीं होते हैं में software नहीं होता है, एक तरह से, वो कहां काम करते हैं आपके, network या आपके physical layer में काम करते हैं, cables होएं, computer networking का bridge, OSI model के किस layer में operate करती है, bridge जो होता है, वो किस में होता है, bridge मतलब, जैसे pool होता न, यहाँ पे आपके कुछ system है, मानलो कुछ lane से system जुड़े हुए है, यह lane से system जुड़े हुए है, ठीक है, इनके बीच में, इन दोनों road को connect करने का काम कौन करेगा, bridge करेगा, सब्सक्राइब bridge करेगा, तो bridge क्या होगा, एक इसमें memory भी होता है, इसमें table भी होता है, किसी data को जाना है, filtering process होता है, forwarding भी होता है, filtering का मतलब, जिसके लिए जरूरी होगा, data, तो ये c को ही forward होगा, बाकि को किसी को नहीं forward होगा, तो ये किस layer में होगा, गुड इवनिंग, data link layer में यह होता है, bridge जो आपका काम करेगा, वो किस layer में काम करेगा? हाँ, BCA हैं आप eligible हैं, कोई दिक्कत नहीं है, data link layer होगा, bridge आपका किस में करेगा? data link layer में काम करेगा, BCA वाले एकदम दिश्चिंद रहो, इस बार तो है, network device का router, OSI model के किस layer में operate होता है, transport, network, data link या physical, router किस layer में होता है, बताओ तो, router किस layer में होता है, जो routers होते हैं, वो किस layer में होगा? data link layer में होता है, ठीके? routers जो होगा, वो आपका, sorry, वो किस layer में होगा? network layer में होगा, किस में होगा? network layer में होगा, sorry, network layer में होगा, data link में होगा, प्रिज dorme उपिख्या वी आपने पड़ा क्या होगा जो होगा जो हो अ होगा किराउटर नेटवर्क ले एर से काम करना सुरू कर देता है यहां से यह आते हैं डाटा कंवर्जन कोडे ट्रांसलेटर के लिए कौंसे लिए जिम्मिदार डाटा का conversion होना मनद डाटा का परिवर्तन होना या code का translate होना application layer presentation layer physical layer या data link layer इसका answer बताइए क्या होगा बस उसी बात को अलग तरीके से paste किया गया है code translator मतलब code करना data का किसमे होता है encryption description compression ये किसमे होगा presentation layer में होगा बहुत बढ़िया एक बार सियर करो सभी लोग आजाओ internet protocol version ipv6 version में address size कितना होता है 32,4,128 या 256 धीरत जी आपका comment हमें मिल गया जै माई की आप बोले हैं बहुत बढ़िया चलिए 128,128 CRR बहुत बढ़िया D कुछ के किसी के आ रहे हैं C और D में confusion है नहीं confusion होना चाहितनी बार में पढ़ाते वक्त बोला हूं कि आपका internet protocol version 6 ipv6 जो होगा वह 128 bit का होता है कितने 128 bits का होता है internet protocol ipv4 कितने bit का होगा तो यह 32 bit का होगा 32 bits का होगा चलो अगला questions है transport layer protocol क्या होता है जो टीसी ट्रांस्पोर्ट लेयर प्रोटोकॉल होता है वह कौन size में से TCP है UDP है FTP है दोनो A & B है FTP तो हमने देख लिया यह किस में होता है यह application layer में होता है यह किस में होता है application में होता तो मैंने वहां पर बताया था TCP और UDP यह आपका क्या होता है connection oriented protocol भी इसको बोलते हैं क्या बोलते हैं connection oriented connection oriented protocol बोलते हैं और दूसरे को क्या बोलते हैं जो UDP होता है user data gram protocol इसको connectionless बोलते हैं इसके थुरू अगर कोई data भेज रहे हो receiver end तक कोई जरूरी नहीं कि पूरा का पूरा data मिले लेकिन TCP IP जो के जाता है उसमें आपके पूरा का पूरा data जाएगा loss होने के chances नहीं रहेंगे क्यूंकि वह acknowledgement signal का use करता है अगले पर आते हैं अगला question कौन सा bounded media है मैंने media पढ़ाया था ना आपको कौन सा bounded media है try for transmission media के example कौन से हैं जितने लोग भी अभी लास सुम्मे में आप लोग test series नहीं दियो या practice नहीं कर रहे हो तो मैं भाई बोलूँगा 149 का test series package है परिक्षा प्लस एप पर इसे जरूर ले ले लें इसमें computer के जो test है ना बहुत qualitative है और सभी expect clear के आपके जो हैं cover किये गए अगर उसे आप पढ़ लेते हैं पूरे दसो टेस्ट के questions को तो अदम कल्यान है आपका कल तक आ जाएगा चैंसम न लेजिए बस आप focus रहिए कि आपका exam चार-पांच में होने वाला है इसी को रखके तयारी करिए अगर कोई भी changes होते हैं exam में यूपी PCS RO को लेकर तो आपको बहुत जादे time भी नहीं मिलेगा थोड़ी सी date इधर उधर होगी 244 उसका है high code का है मैं बोलना हूँ 149 में ASI है UP ASI वालों के लिए test series जो है इसमें 10 10 full length test है और 40 sectional है तो बहुत हो जाएगी practice और last में practice ही जरूरी है bounded media कौन सा होता है बताओ इसमें coaxial cable, wave guided या fiber optics उपर्योक्त में से सभी bounded media क्या होगा bounded media क्या होता इसमें तो coaxial के बार wave guide, fiber optics ये सब क्या है bounded media है ये सब ही क्या है bounded media है अगला question bounded media को किस नाम से जाना जाता है wired media, transport media या guided media, guided media या unguided media दो होते हैं तो इसमें क्या होगा, answer क्या होगा जल्दी से बताओ wired media भी बोलते हैं जो bounded media होता है उसको wired भी बोते हैं और guided भी बोलते हैं अगला 21 number lane network कितनी distance तक work कर सकता है बताओ धाई किलो मीटर, 100 मीटर से 500 मीटर, 2.1 किलो मीटर और या 1000 मीटर तक तो जो lane network होता है वो कितना cover कर सकता है lane network जो होगा आपका वो almost कितना cover करेगा जो local area network होता है वो डाई किलो मेटर तक cover कर सकता है कितना, डाई किलो मेटर तक लाई किलो मीटर तक का cover करेगा share जरूर कर यह सभी लोग, lane topology कितने प्रकारकही होती है जो लेंड टॉपलोजी होती है वो कितने प्रकार की होती है बताइए तो देखो एक स्टार्ट अपलोजी वो भी लेंड पर डिपेंड होती है ऐसे जो बनती है स्टार्ट अपलोजी दूसरी आपकी बस्ट अपलोजी, रिंड अपलोजी ये सब क्या है तीन प्रकार creativity होती है जो लेन की टॉपोदि के सामिल नाम कौन कौन से स्टार बस रिंग मून स्टार रिंग संपस रिंग संथ कुछ होता नहीं है इस्टार में स्ट्री में भी नही का थिकले ओप्षन क्या ओगा करेक्ट होगा कि अगले कुश्चन पर आते हैं किस प्रकार की टॉप लोजी के अंतरगात सभी स्टेसन सेंट्रल स्टेसन को जोडने वाली कड़ी पॉइंट टू-पॉइंट हो सकती है बताईए कौन से टॉप लोजी के अंतरगात सभी स्टेशन और सेंटरल स्टेशन को जोड़ने वाली कड़ी पॉइंट टू पॉइंट हो सकती है बस स्टार रिंग या सर्किल इसमें से क्या सही होगा इसमें से बताएं क्या सही होगा बी आंसर आ रहा है चलिए दिखते हैं किसका सही होता इसमें और एडिमिट कार्ड नहीं आया आसीज जी तो आज आएगा हम थोरी यहां से रिलीस करेंगे पढ़ाई पर फोकस हो एडिमिट कार्ड पर फोकस ना ओको दो दिन मौका भी मिल जाएगा तो क्या हुआ रिविजन और अच्छा हो जाएगा नहीं आया तो लेकिन माइंड में म अगल होते हैं लग रहा है कि हाँ अभी आ जाएगा तो अभी जाकर देदेंगे और है चाहiben है कि क्या होगे यह असंति कि सब्सक्टेस्ट होता है कौन सा होता यह स्टार टपलायों को सब्सक्राइब अगले कुशन बे आते हैं किस प्रकार की टॉपलोजी के अंतरगत सभी स्टेशन एक ही कम्मिनिकेशन पाथ से कनेक्ट होते हैं बताएं इसका अंसर बताएं किस टॉपलोजी के अंतरगत सभी स्टेशन एक ही कम्मिनिकेशन पाथ से कनेक्ट होते हैं बताईए बस बहुत बढ़िया पच्चिस का ए आरा स्टार नहीं होगा सरवेश जी बोला एक इस टॉपलोजी के अंदर गत सभी स्टेशन एक ही कम्मुनिकेशन पाथ से कनेक्ट होते हैं आप मुशमस सदाम जी आप टेलिग्राम जोड़ जाईए परिक्षा प्लस के वहां पर रोज कल इसकी पीडियाप मिल जाएगा आज क्लास होती कल मिल जाएगे बस बस चलो एकदम सही बस जो होताई को बैक बॉन बोलते हैं यहां यहां जो लगा होता है इसको क्या बोलते हैं टर्मिनेटर जहां से होता और इस से जो भी system connect होते है यह बस टॉपलोजी कहलती है ये क्या कहल आती है बस टॉपलोजी कराते हैं, इनको क्या कहते हैं, नोड कहते हैं, जो system correct होते हैं, तो किस प्रकार के टॉपलोजी कहते हैं, सभी station एक ही communication, एक ही communication path है न, सभी को लिए एक ही lane है, इसको क्या बोलते हैं, बैक बोलते हैं, बैक बोलते हैं, बैक बोलते हैं, ठीक है, तो यहां पर स्टार बस इस टॉपलोजी होगा एकल संचार पत सिंगल कम्मुनिकेशन पाथ को क्या कहा जाता है स्टार, रिंग, बस या ट्री, जल्दी से बताईए एकल संचार पत टेलिग्राम का नाम जो है परिक्षा प्लस के नाम से है, उसे सर्च कर लीजिए बोला एकल संचार पत सिंगल कम्मुनिकेशन पाथ को क्या कहा जाता है स्टार है, रिंग है, बस है और ट्री है तो इसका अंसर क्या होगा B and C बोथ होगा B and C बोथ होगा जो रिंग टोपलोजी होती है इसमें भी सिंगल कम्मुनिकेशन पाथ ही होता है ये भी क्या होता ये बस जो होता ने इसी को अगर ऐसे मोड़ दोगे तो रिंग बन जाएगा तो यही दोनों होंगे B and C बोथ होंगे अगर दोनों आप्सन में मौझूद हो तो किसको प्रिफर करोगे C को प्रिफर करोगे बस टॉपलोजी को किसको बस को क्योंकि कभी कभी रिंग टॉपलोजी टूवे भी बन जाती है ठीक है कभी कभी बस टॉपलोजी रिंग टॉपलोजी टूवे भी बन जाती है इसलिए किसको प्रिफर करोगे बस को प्रिफर करोगे C आंसर वैसे अगर कहीं लिखा हो आप्सन में B and C तो B and C सही होगा लेकिन अगर option नहीं दिया है दोनों मौझूद है तो prefer किसे करोगे C को करोगे किस प्रकार की topology वृत्तकार होती है और सूचना का प्रवा information जो flow होता है एक ही दिशा या single direction में होता है कौन से topology में bus, star, ring या मेस देखो bus में तो एक single direction में नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर क्या होगा यह मालो यहाँ पर है यहाँ से data भेजा तो जाएगा यहाँ पर कोई data है वो data भेजा है इसके लिए तो वो इस direction में तो इस cable से दोनों direction में जा रहा है लेकिन जो single way ring topology होती है जो single way ring topology होगी suppose करो यह system है अगर A को C को data भेजना है तो यह data पहले A से B पे जाएगा फिर B से C पर जाएगा तो इसके पास एक ही direction में जाएगा data वो भी clockwise जाता है ठीके? तो वो कौन सी होगी ring topology यहाँ पर answer होगा single direction की बात करे बस में नहीं होता single direction बस में दोनों तरफ से होता है सूरज जी क्यों नहीं नाम ले रहे हैं यह आप से हमारी दुस्मनी थोरी है हमारा खेट थोरी आप काट लिए है यहाँ पर मैं questions जादे जादे करा रहा हूँ नाम लेना क्या है नाम तो आप इस दिन करेंगे एक बार सेलेक्ट हो जाईए यह असाई में बहुत बड़ा नाम हो जाएगा पूरे paper में पूरे इलाके में पूरे मुहले में पूरे district में हो जाएगा पूरे नात रिष्टदार में अच्छे अच्छे साधियां आने लगेंगी तुरंत एक बार selection लेके देखो एक से दहेज package offer होगा यहाँ workstation जिस medium से सूचना के प्रसार information dissemination के लिए normal channel का use करते हैं वो क्या कालाता है जो workstation जिस medium का सूचना का प्रसार करने के लिए जो channel वो use करते हैं उस channel को क्या कहते हैं receiving method, assess method sending method या कोई network interview इसमें क्या होगा कोई भी network नहीं कोई भी network नहीं हम दहेज को बढ़ावा दे रहे हैं तुम लोग तो ही मांगते हो एक बार नोकरी किस लिए ले रहे हो कि बहुत नोटा दहेज ले पाएं क्यों नोकरी लेना है तो मकसद क्या होता है तुम लोग का government job है तो दहेज तो ऐसा मांगते हैं लोग घर वाले कि लग रहा है कि क्या बताया जाए आज ऐसा नहीं है एसी बात तो नहीं है हमें नहीं लगता है अभी दुनिया में बहुत जादे change हुआ है लेगिन बहुत changes नहीं हुए है यहाँ पर क्या है assess method यूज होगा जो channel यूज किया जाता है workstation के दवारा वो उस channel को क्या बोलते हैं अच्छा आपकी fix है पहले से चलिए CSMA CD एक प्रकार का assess method है इसका full form क्या होता है यह assess method मैंने बताया ना यह क्या करता है जब आपका traffic जादे हो जाता ना चैनल में जब traffic जादे हो जाएगा एक तरह से बोला जाए collision के chances जब जादे होने chances होते हैं तो यह collision को management करता है यह collision क्या करता है management करता है कि जादे message का collision ना हो इसका answer बताइए क्या सही होगा CSMA का full form पूछा है आपसे C होगा carrier sense multiple assess with collision detection collision को detect करता है कि collision chances ना हो कम से कम हो ठीक है यह C आपका answer होगा CSMA CD का अगला है 30 number CSMA के अंतरगत बस किस mode में work करता है जो CSMA के अंतरगत जो bus होता है ना bus topology क्योंकि यह किस में आता है bus topology में CSMA technology यूज होती है तो bus किस mode में काम करता है multiple assess में करता है क्यों यहां से इसने यह connect है यहां से यह connect है यहां से यह connect है यहां से यह connect है इसको mode किया इसने data भेज दिया इसको भी यह भेज दिया यह भेज दिया सभी किस में चले गा है बस एक ही cable में जा रहा है तो उसको management करने का काम CSMA होता है कि collision data के बीच में कम से कम हो तो ये multiple assess करता है एक साथ कई data को assess करता है CSMA के अंतरगत information frame के collision का पता किसके माध्यम से चलता है thrifting node, transmitting node, sending node या कोई नहीं ये एक technology है जो collision detect करती है किसका frame का तो उसका कैसे किस माध्यम से पता चलेगा वो technique क्या कालाती है जल्दी से बताईए transmitting node जो collision का होता है का पता किस माध्यम से चलता है transmitting mode जो आपका transmitting node है वो कितने data भेज रहा है इसने एक ने कितने भेजा दूसरे ने कितने भेजा तो वहाँ से पता चलेगा कि लाइन में collision होने के क्या detection है उसको detect करेगा वो अगला question token passing भी एक अन्य प्रकार का SS method है ये token passing भी क्या है ये भी आपका क्या collision detection या बोल सकते हो collision को रोकने के लिए token method है जिसने computer network as a BCA या आपने बीटेग में पढ़ा होगा तो वहाँ पर एक token method पर questions हमेशा बनते थे ठीक है तो token होता था उसमें गिरता था ऐसे token के टाइप का डाइग्राम बाल्टी वाला होता था उस पर भी डिसकस नहीं किया जाएगा token passing एक परकार का SS method है जिसके अंतरगत किसी की मदब से share medium में SS control होता है कि उसका SS क्या किया जाए कुछी पल के लिए दिया जाए code connector control token या transmitter क्या होगा इसका इसका answer control token होगा token control जो token passing है एक परकार का SS method होता है जिसके अंतरगत किसी की मदद से shared medium में assets control किया जाता है किसके मदद से control token के मदद से जो shared medium है जिस medium को हम सभी devices share कर रही है उनमें क्या होता है कि कब किसको मिले कब ये device data भेजेगी कब वो device data भेजेगी इस सबका management token passing system से होता है जैसे होता है token दे देना कि पहले तुम आओगे पहले जाओ वहां से token लो फिर हमारे हां से समान लो ऐसा system होता है किस assets method के अंतरगत सभी node मिलकर एक ring बनाते हैं बताइए token passing, collision detection carrier sense multiple assets किसके अंतरगत A होगा सभी node मिलकर एक ring बनाते हैं जितने भी आपके ring होंगे किस asset metal के अंतरगत सभी node मिलकर ring बनाएंगे तो carrier multiple assets CSMA क्या हुआ, CT आ गई क्या exam की exam CT आ गई नियमों के उस समुख set को क्या काते हैं जो निर्धारित करते हैं कि एक network में जुड़े सभी nodes का एक दूसरे से संपर्क होना चाहिए बताइए नियमों के उस समुख set को क्या काते हैं जो निर्धारित करते हैं कि एक network से जुड़े सभी nodes एक दूसरे से संपर connected होने चाहिए उसको क्या काते हैं नियमों का set क्या होगा भाई साब नियमों के उस समुख set को क्या काते हैं जो निर्धारित करते हैं कि एक network में जुड़े सभी nodes node होगा सभी nodes नहीं सभी node का एक दूसरे से संपर connected होना चाहिए तो वो क्या होगा communication architecture होगा क्या होगा protocol मत मार देना नियम देखते ही rules की protocol होगा कितने लोग कांसा protocol आया है ठीक है तो protocol नहीं होगा कि यह नियम देखते ही मार देना यह बोला क्या है नियमों के उस समुख set को क्या काते हैं जो निर्धारित करता है कि network में जुड़े सभी node जो network में जुड़ते हैं जितने भी system है वो एक दूसरे से क्या हो properly क्या हो connected हो किसे ना किसी topology से तो उसी को communication architecture बोलेंगे उसी को topology बोलेंगे एक तरह से कहा सकते हो आस्मान module के बीच information के suppression या आदान प्रदान के लिए जिम्मदार rule क्या कहलाते हैं modules, layer, interface या प्रोटोकॉल जल्दी से बताएं बोला आस्मान module जो एक जैसे नहीं होते हैं आस्मान module के बीच information के suppression मतलब information का जो communication होता है या उसका आदान प्रदान बोला जाएं जो आपका information है उसका exchange अगर बोला जाएं उसके लिए कौन जिम्मदार होता है बताओ module होता है, layer होता है या interface होता है तो interface जब भी ये device किसी से दूसरे से communicate करेगी तो इसके बीच में interface जो होगा, वही तो इनके बीच का क्या होगा माद्यम होगा तो ये interface ही क्या होता है इसके लिए उत्तरदाई होता है information का exchange इनके बीच में जो interface होगा, चाहे वो cable हो चाहे कुछ भी हो वो सब क्या होंगे चाहे devices जो भी हो वो interface ही काम आएगा तो C आपका correct होगा समान module के 20 संचार नियम communication rule module क्या कहलाते है modules, layer, interface or protocol जल्दी से बताईए अगर एक जैसे हो नहीं, एक जैसे की बात करे समान module के 20 संचार या नियम communications के rule एक जैसे लोग जो होते है उन्हें में अगर कोई communication का rule होता है तो उसी को protocol काते है आप समान में interface और समान में protocol काते है OSI, open system interconnection model के ताथ कई layer होते हैं open system में मौजूद application के बीच semantic, exchange, आदान प्रदान में कौन सी layer मदद करती है application layer, physical presentation या data layer बोला है application के बीच semantic exchange, आदान प्रदान करना कौन सी layer मदद करती है इसमें इसका answer बताइए क्या होगा अच्छा ठीक है, class के बाद देखते हैं OSI बोला है 37 questions इसको देखिए तुक्का लगाना पड़ेगा चलो, बोला है जो OSI model है उसमें open system के में मौझूद application के बीच semantic exchange, आदान प्रदान में कौन सी layer मदद करती है तो वो कौन सी होती है presentation layer होती है कौन सी होती है presentation layer होती है ठीक है C answer होगा presentation layer जहां पर आप से पूछें कि semantic exchange जो होता है वो किस layer में होता है तो presentation layer में होता है application के बीच सनराचनात्मक अंतक्रिया structural interaction और संगठन structure के लिए प्रविधी method प्रदान करने वाली layer कौन सी है application के बीच सनराचनात्मक मतलब structure interaction या structure कोई भी structure आपका या कोई method जो प्रदान करे वो किस layer में होता है एक structure बनाया जाता है किस चीज़ का एक बोला गया ना structural interaction ये session create किया जाएगा तो किस में होगा session create communication का तो वो session layer में होगा भी सही होगा अगला क्या है data transparency के लिए विश्वासनी अस्थनांत्रन reliable data transfer के लिए कौन सा जिम्मेदार है कि जो आप data transfer कर रहे हो वो सही सलामत पहुँचे उसमें कोई दिक्कत ना हो उसके लिए कौन जिम्मेदार है जैसे miss ना हो मैंने बताया ना तो उसके लिए transport layer जिम्मेदार है जिसमें TCP protocol काम करता है भी आपका सही होगा उसके लिए जिम्मेदार कौन है कि जो आपका data जाए वो सही सलामत पहुचे पूरी accurate पहुचे तो वो आपके transport layer जिम्मेदार होता है अगला question है computer network के बीच संपर्क अस्थापित करने के लिए agent का काम कौन करता है session layer करता है data link layer करता है transport layer करता है computer network के बीच संपर्क connection आपका बन जाता है तो उसमें agent का काम कौन करता है कौन से layer agent का काम करती है नेटवर क्लेयर करता है क्या करता है network layer करता है work as a agent कि किस network से data जाना चाहिए रास्ते आपके पास कई हैं लेकिन कौन सा network सुनना है तो वो agent आपका चुनेगा तो वो network layer में काम होता है अगला है computer network के बीच data अस्थनांतरण के लिए protocol और work agent प्रदान करने वाली और error को पकड़ने वाली layer कौन सी है जहां आपके error को पकड़ा जाए वो कौन सी layer होगी जल्दी से बताइए डी होगा computer network के बीच data का स्थनांतरण मतलब data का transmission हो protocol के लिए जो data transmission होता है के लिए protocol और work agent दोनों प्रदान करने वाले और error को पकड़ने वाले layer का नाम क्या है तो हमने देखा work agent अभी हमें कहां मिला था network में मिला है और भी कहां मिलेगा protocol आपका कहां से मिलना शुरू हो जाएगा data link layer पे मिलता है तो यह protocol और work agent प्रदान करने वाले और error को पकड़ने वाला मैंने पूरा computer के network के detail में बताया है कि कहां कहां error find किया जाता है किसमें किसमें error को सुधारा जाता है transport में भी सुधारा जाता है और किसमें सुधारा जाता है data link layer में भी error को find किया जाता है ट्रांस्पोर्ट लेयर में भी और डाटा लिंक लेयर में भी एरर आपका फाइंड होता है तो भी आपका सही होगा नेटवर्क कम्मिनिकेशन माध्यम में डाटा के भावतिक संप्रेशन के लिए यांत्रिक विद्धूतियां कारियात्मक और प्रविधी संबंदी मानक निरधारन के लिए कौन जिम्मेदार है हिंदी इतनी हो गई है तो नहीं समझ में आएगा तो इसलिए बीच में इंगलिस लिखा हुआ है जो नेटवर्क कम्मिनिकेशन के माध्यम से जो फिजिकल डाटा आपका फिजिकल लेयर में जाता है उसके लिए आपको क्या यांत्रिक विद्धूतिय कर्यात्म प्रविधी संबंदी मानक निरधारन स्टेंडर डेटर्मिनेशन कौन सा है सेसन लेयर है डाटा लिंक लेयर है लिए 2022 Short कि शिम्पल सी बात है यहां नेटवर्क कम्मिनिकेशन के मात्य Almost ii संब्प्रेशन भूल दिया ना भांतिक बतलत फिजिकल जो कनेक्ट होता है वह किस लेयर में होता है फीजिकल लेयर में जहां आपको केबल, वाई फाई मिले, यह सब जहां मिलते हैं, जहां आपके switch repeaters मिले, वो क्या होंगे, physical layer होगा, C होगा, एक micro computer में add-on card के रूप में किसे install किया जाता है, transmission layer को, network interface unit को, data link layer को, या protocol unit को, एक जो micro computer, mini computer, mainframe computer या पड़े हो न, type of computers, तो उसमें एक add-on card के रूप में किसे install किया जाता है, बताईए, मैंने बताया था, एक NIC के बारे में बताया था, network interface card, या network interface unit, NIU, वो ही होता है, network interface unit, आपके laptop में, desktop में, motherboard से connected होता है, चलो, एक बार सभी लोग लाश्ट में सिहर जरूर करो, इसे 100 पार पहुंचाईए, एक या अधिक संसाधनों का नियंत्रण, करने वाला समर्पित computer क्या का लाता है, इसे land के लिए दोनों ही software और hardware लगे होते हैं, बताईए, उसे क्या कहते हैं, जल्दी से बताईए, एक या अधिक संसाधनों का नियंत्रण करने वाला, control resource, जो resource को control करता है, उसके लिए जो especially computer बनाया जाता है, लेन के लिए दोनों ही software और hardware लगे होते हैं, इसमें, वो क्या काला आएगा, server काला आएगा, central में resource का management यही करता है, तो वो server होगा, क्या होगा, server होगा, अगला question है आपका, फाइल के लिए storage space share करने के लिए, किस server का प्रियोग किया जाता है, जो file होती है, उसके लिए storage space share करने के लिए, किस server का होगा, printer server नहीं, file server, network scanner या modem scanner, इसमें answer क्या होगा, जाइल सी बात है, file की space की बात कर रहा है, तो file server होगा, अगला है, lane के अंतरगर, printing work में, लिए, किस server का use किया जाता है, जब printing work हम करेंगे, तो उस समय कौन सा server use होगा, printer server use होगा, ठीक है, printer server use होगा, क्योंकि उनका भी खुद का IP address होता है उस address से लोग जुड़े होते है, lane के अंतरगर सभी जुड़े हुए workstation के द्वारा, modem और कुछ telephone line, share करने के लिए, किस server का use होता है, बताइए, lane के अंतरगर, जितने भी workstation जुड़े हैं, चाहे आपके modem जुड़े हैं, या कुछ telephone line, share करने के लिए, किस server का use होगा, file, modem server, printer server, या network server, किसका use होगा, नाम पे जाओ, answer अपने आप मिलने लगेगा, नाम पे जाओ, क्या होगा, modem server, तो ऐसे question अगर आप पढ़े भी नहीं हो, तो आप सिफ अंदाजा लगा के कर सकते हो, modem तो modem server, printer तो printer server ऐसे, LAN और WAN के बीच मुख्य अंतर क्या है, LAN की speed से, LAN की speed से कम होता है, किसकी, LAN पर computer user का पूर्ण कंट्रोल रहता है, जबकि WAN के लिए एक un telephone company को सामिल करना होता है, सही बात है, WAN connection आपका टेलिफोनिक company जिसमें सामिल होगी तभी होगा, LAN की speed कम होती है, यह जाहिज सी बात है, तो क्या होगा, दोनों सकते हैं, C सही होगा, हाँ, देखिए क्या होता है, अगर कल तक नहीं आए, तो कुछ chances बन सकता है, लेकिन आपको यह नहीं सोचना है, आप तयारी करो, नहीं तो बाद में गुरुजी को दोस्त दोगे, कि exam हट गया, circuit switching में, sender और receiver device के बीच, एक निश्चित communication पात होता है, निम्दांकित में, circuit switching का उधार्ण बताईए, मैंने पढ़ाते वक्त बताया था, circuit switching और packet switching, packet switching किसमें होता है, जब हम computer के communications को देखते हैं, लेकिन जब telephone line हम communication में यूज करेंगे, तो वहाँ पे जो data आपका transfer होता है, वो circuit switching में होता है, तो telephone network होगा इसका answer, PDF मिल जाएगी, टेलिग्राम जॉइन कर लीजिए, 50 number question, आजाएए, 50 number question पे आते हैं, जल्दी से, बोला है, किस प्रकार की switching में प्रतेक switching node, एक information प्राप्त होता है, और थोड़ी देर के लिए collect करता है, फिर अगले node को प्रेसित कर देता है, इस switching में एक fixed path की जरूरत नहीं पड़ती है, वो कौन सी switching एक तरह से path है, जल्दी से बताइए, लास्ट कोश्चन है आपका, ये बोला किस प्रकार की switching में प्रतेक switching node, एक information प्राप्त करता है, थोड़ी देर के लिए collect करके रखता है, फिर उसे अगले node को दे देता है, इस switching में एक fixed path कोई जरूरत नहीं होती है, कि एक fixed path हो कोई भी message जाने के लिए, तो यहाँ पर आएगा message switching, क्या आएगा? message switching आएगा, इसमें क्या आएगा? message switching आएगा, कल इसकी pdf आपको मिल लाएगी, और कल हम लोग इसके आगे के questions करेंगे, जो classes of IP address पर depend होगा, classes of, यहाँ से question कभी कभी पूछ लेता है, तो classes of IP address और subnet mask पर करेंगे, किस पर? subnet mask पर question क्यों होगा, कुछ, उसके बास नहीं होगा, तिससे के साथ, क्योंकि इससे ज़्यादे question नहीं बनेगा, जो आपके A, B, C, D, और E, यह आपके 5 class है ना, IP address के, उसको पाचानने के लि यह आता है, और host network कितने हो सकते हैं, यह आपसे पूछ सकता है, plus आपसे पूछ सकता है, क्योंकि उसमें क्या होता है, आपका एक network ID होता है, जो IP address होता है, उसमें दो पार्ट होते है, host ID और network ID, तो पूछता है, class C में कितने bit का network ID होता है, कितने bit का host ID होता है, तो कल revision करके आईएगा इस चेप्टर को कल इस पर कोश्चन किया जाएगा चलिए सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद कोई दिक्कत कोई परिसानी कोई दुख कोई दर्द जल्दी बता दीजिए दो मिनट आपके पास है कोई दुख कोई दर्द कोई समस्या एक्जाम के लिए टिप्स लेना है चलो तो एक्जाम के लिए टिप्स एक ही है कि निरंतर प्रियास करते रहिए मतलब लास्ट मुमेंट में एक्जाम के दो दिन पहले तक आप जितना प्रैक्टिस कर सकें प्रैक्टिस करिए क्योंकि अभी तो मैं नहीं कुछ कहूंगा कि नया पढ़िए नया पढ़ने का मतलब है कि अपने आप में फिर फ्रस्टेशन होना कि यह नहीं कवर हुआ वो नहीं कवर हुआ जितना कवर है सोचो वहीं से आएगा हमें चस्मा लगा है कितना पावर है देखो प्लस फाइफ और माइनस फाइफ यह डायोक्टर आपको ले लिया जाएगा कोई दिक्कत नहीं होगा अगर पांस से उपर भी है तो चांसे जोते हैं लेकिन जहां तक मैंने पता किया था तो प्लस पांच माइनस पांच तक चलता है अप्लिकेशन बता दो गए हैं 65,000 के अप्रॉक्स हैं कोईश्चन पर आते हैं बाकी परिचर्चा हम लोग बात पे करेंगे बाकी बात में बच्चे जो देखते हैं तो जादे परिचर्चा हो जाती तो उनके लिए एक दिक्कत होने लगती जो बच्चे बात में वीडियो में भी कर सकते हैं बाकी हम कोश्चन को करते हैं जो आपके लिए फायदेमन साबित होगा इसका अंसर बताएंगे स्टीटीपिस इस्टेंड फॉर यह रिपीटेट कुशन आ चुका है हाइपर टेक्स क्या होगा हाई स्टीटीपी एस पूला हाइपर टेक्स टांसपर प्र जरूर आएगा इन डिजिटल पेमेंट टांसफर मोड प्रिफर फॉर लाज्ज ट्रांजेशन इस डिजिटल पेमेंट में विश्तित लेन देन के लिए पस्दिंदा अस्थानांत्रन मोड क्या है आई-एम-पियस एन-फ्टी यू-पी आई-अ-टी-जी-अस बताइए क् सबसे इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए आपके कमेंट मुझे इसका आंसर क्या आ रहा है सभी के किसे बताइए कि विश्तिक्स दें हूआ करें का अब ल guest संसे मिनिमम क्यूंकि देखो इसमें तुम 12 लाक से उपर कर सकते हो minimum category 2 lakh है उसके बाद से उपर का कोई limit नहीं है किस में? RTGS में RTGS में आपका minimum का 2 lakh होना चाहिए 2 lakh से उपर transfer करना चाहते हो तो RTGS करोगे तो RTGS है अगर बड़ी रकम को करना है Real time gross settlement क्या होता है? Real time gross settlement अच्छा, कोई मुझे इसका बता हो बच्चे तो आज फोन पर ही फोन कर रहे है UPI में जादे मात्रा में आप amount नहीं कर सकते हो transfer UPI में जादे मात्रा में आप amount transfer नहीं कर सकते हो भाई साहब यहाँ बोला क्या विस्तित लेन देन के लिए पसंदीदा अस्थनांत्रन mode क्या है? बड़े तर्ज पर अगर देखा जाए तो क्या होगा? RTGS होगा अच्छा अब इसका full form बताओ, सभी का full form बताओ UPI का full form क्या होगा NEFT का क्या होगा, IMPS का क्या होगा IMPS का क्या होगा? जल्दी से बताओ IMPS का full form क्या होगा? सब्सथाय कि प्लि फुर्म ससली आर्टी based on एँएफटी में क्या होता एक ृपिया से लेकर जोहबा उसका जो लिमिट लगाते हो वहां तक भेस सकते हो एक रूपिया भी भेस सकते हो एँएफी कर सकते हो लेकिन आटी जीस नहीं कर सकते हो ई ecos इम्टी counselor g क्या होगा इमेडियेट पेमेंट सिस्टम अच्छा इमेडियेट पेमेंट सिस्टम होगा या सर्विस होगा जल्दी से बताईए इमेडियेट पेमेंट सिस्टम नहीं सर्विस होगा क्या होगा सर्विस होगा इमेडियेट पेमेंट सर्विस NEFT का फुल फॉर्म क्या होगा? जल्दी से बताईए NEFT का फुल फॉर्म क्या होगा? NEFT का फुल फॉर्म क्या होगा? NEFT का क्या होगा? जल्दी से बताएं नेशनल इलक्ट्रोनिक्स बहुत बढ़िया नेशनल इलक्ट्रोनिक्स फंड टांसफर ठीक है UPI का फुल फर्म UPI का फुल फर्म किसने बताया भी UPI का हाँ फुल फर्म इब्रिवेशन इसी को बहुते है न स्लेबस में इब्रिवेशन दिया है UPI का unified क्या होगा UPI का unified payment interface unified payment interface बहुत बढ़िया unified payment interface चलो RTGS का फुल फर्म बताय दिया था आप से real time gross settlement इसका क्या होगा real time gross settlement चलो अगे आते हैं वोला है वही RTGS stand for RTGS का मतलब क्या होगा real time gross settlement होगा option B सही होगा अगला है चलो यह कुछ मैं थोड़ा सा आप लोगों को दिखा दूँ और इसी से related अभी questions बनेंगे आपके सामने इसको आप लोग screenshot लेना चाहो तो ले सकते हो यह दिख रहा है यह बताओ यह दिख रहा है कि नहीं यह एक बार देख लो इसी से related कुछ questions बनेंगे तो उसको आप लोग थोड़ा देखते रहेगा जैहिंस अभी को सर क्लियर नहीं आ रहा है अभी भी नहीं आ रहा है क्या बता है हम अभी बताओ अभी कुछ क्लियर है अभी कुछ क्लियर है कि नहीं है क्लियर है चलो यहां देखो यह classes है किसकी classes of IP address है A B C D E इसका first octet of IP address क्या होगा एक से लेकर 26 तक होगा मतलब यह कितने पार्ट में होता है देखो यह आपके octet होते हैं एक दो तीन चार octet होते हैं हर एक octet में 8 bit होता है हर octet में 8 bit होता है तो 48 32 bit का आपका IP address होता ही है उसी में बोला है कि अगर class A का है तो पहला आपका पहला क्या होगा network address होगा बाकी 3 octet जो होंगे आठ आठ शोला आर्थरिक 24 24 bit आपके क्या होंगे host address होगा बी की बात करें तो दो 16 bit आठ बीट यह आठ बीट यह 16 bit आपका network address होगा और 16 bit आपका क्या होगा host address होगा और आठ बीट आपका host address होगा तो इसका देखो maximum question पूछता है कि दे देगा IP address पूछेगा कि यह किस class का IP address है तो starting पहले octet की starting एक से अगर 26 तक लेटर लिखा हुआ है कोई भी तो वह class A में आएगा 128 से 191 की बीच की बात है तो वह किस में आएगा आपका class B में आएगा और 192 से 223 की बात है तो वह किस में आएगा class C में आएगा और 224 से 249 D में आएगा और 40 से 54 आपके किस में आएगा E में आएगा ठीक है 40 से 54 E में आएगा साथ ही साथ चलो आजाओ अब बढ़ते हैं हम लोग थोड़ा से question आप लोग को मैंने वह दिखा दिया उसी से related कुछ questions आपको मिलेंगे अभी hypertext was invented by जो hypertext है वो किसने invent किया था तो याद रखना किसने इनवर्ट किया था टेड नेलसन ने किसने किया है टेड नेलसन option D correct होगा टेड नेलसन ने किया है एक बार सभी लोग जोरदार तरीके से सेर करें और जितने लोग live दिख रहे हो like नहीं किये हो यह गलत बात है यह एकदम गलत है अगला question है GPRS का full form क्या होगा बताओ जो GPRS होता है आपका उसका full form क्या होगा GPRS का full form क्या होगा GPRS का general packet radio service यह GPRS का full form होता है यह full form जरूर देख की जाना जितना भी हो the process of a computer receiving information from a server on the internet is known as जब computer आपका कोई भी information server से लेता है मालो यह server है यह आपका system है server से कोई information ले रहा है तो उसको क्या कहेंगे उसको downloading कहेंगे यह करा चुके हैं अगला है avas dropping is an example of avas dropping क्या है example of type of cyber attack किस प्रकार के cyber attack का example है fishing जिसे चोरी करते हैं denial of services denial of services men in the middle या malware किस प्रकार का यह cyber attack किसे बोला जाएगा फैसल जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको क्या होगा देखो यह जो avas dropping है वो man in the middle बोला जाता है मतलब दो लोगों के बीच में दो लोगों के communication के बीच में क्या होता है यह यह अवरूद पैदा करता है मतलब disturb करता है कोई भी communication यह बीच में disturb करें ठीक है तो उसी को क्या करते है man in the middle करते हैं यह एक cyber attack होता है बीच में कोई आपके communication को interact करेगा उसी को बोलते है man in the middle यह एवर्स ड्रॉपिंग अगला है port address in TCP IP कितने बीच का होता है जो TCP IP आपका port होता है वो कितने बीच का होता है screen content clear तो है अब कितना clear करें भाई साब clear तो है content TCP IP का port address कितना होगा बता हो 32, 48, 16, 19 यह वो TCP IP में port address कितने का होगा चलिए देखो इसमें क्या होता है 16 bit का आपका port address होता है जो 16 bit का आपका होगा वो परस्थान port address होगा और 16 का क्या होगा जैसे port में जो 16 होगा जिससे message जाएगा वह port और 16 में जहां message receive होगा वो पोट तो 16 कितना हो जाएगा 32 bit हो जाएगा ठीक है तो आप से क्या पूछा है ports पूछा ना तो एक port कितने का होता है 16 bit का होता है 16 bit का तो यह हमें 32 नहीं लिखना है 16 bits का TCP IP में port address कितने का होगा तो 16 bit का क्योंकि यह अलग-अलग होते हैं port transfer और receiving लेकिन हमें एक ही का मतलब लेना है क्योंकि वह एक ही काम करेगा आपका तो 16 bit का एक आपका port address होता है कि अगला इचाफ फॉर पार्ट ऑफ एन आई पीवी फॉर एड्रेस इस आलवेज ए नंबर इन रेंज ओफ जो आपके रेंज कहां से कहां तक होती है 0 से 255 बहुत बढ़िया जीरो से लेकर 255 तक होगा यह पहला ऑक्टेट जो होगा अगला है in a decimal dotted notation an IP address the maximum value of each component can be maximum value कितनी हो सकती है maximum value कितनी हो सकती है जल्दी से बताइए maximum value जो आपके octet की बात करें चार octet में कितनी हो सकती है 255 हो सकती है उससे जादे नहीं हो सकती है option a सही होगा option a सही होगा अभी उस figure पे भी ले चलेंगे अब देखो class c ip address use bits और host id क्या पूछ रहा है जो class c ip address होता है उसमें host id के लिए कितने bit use होते हैं बताओ कितने bit host id के लिए use होते हैं host id के लिए कितने bit use होते हैं अभी मैं पीछे चलता हूँ देखो कहा है वो यह है ना figure चलो figure यह है figure यह है यह c है आपका इस c वाले में host id के लिए कितने bit use हो रहा है 8 bit last का octate जो है वो host id है साथ ही साथ एक चीज़ और confirm कर लो इसका subnet mask क्या होता है तो दो जो host address होते हैं वो 00 होंगे बाकी 255 255 होंगे पहले class का पूछे एक का पूछे तो यह 255 होगा बाकी host address 00 रहेंगे वो आपका by default subnet mask होता है यह question पूछता है इसलिए मैं करा रहा हूँ तो subnet mask याद रखना जितना host address होगा जितना bit वो 0 हो जाएंगे बाकी network id जो होगी वो 255 रहेगे आगे आओ शेयर करते हो भाई मजा नहीं आ रहा है यहां भी हो गया था यह भी हो गया था यह भी हो गया इसमें host id पूछे तो कितना होगा 8 bit होगा कितना होगा 8 bits होगा अगर byte में पूछे यहीं पर अगर bits न लिखे byte में पूछे तो कितना होगा 1 byte होगा कितना होगा एक byte एक byte बराबर 8 bits ठीक है चलो अगला question class c ip address use network id कितने bit use करता है network id के लिए network पूछ दिया अभी तक क्या पूछा था host अब network पूछ दिया तो चार octet में एक octet आपका क्या होता है host id होता है 8 bit बाकि यह जो तीनों होते है यह क्या होते है network id होते है यह क्या होता है network जिस network से connected होता है उसका id होता है network id कितना होगा 8 16 8 3 24 24 bits होगा कितना होगा 24 bits चलिए अगले question है the port used by smtp अब port number पूछ रहा है यह क्या है port number used by smtp protocol जिस port का use करता है उसका port number क्या होता है उसका port number क्या होगा port number आ गया तो चलो मैं port number आपको यहां से कुछ दिखा दे रहा हूं port number port number इसका क्या होगा 25 port number होगा कितना होगा 25 होगा 25 होता है 25 पूर्ट पर कौन सा काम करता है SMTP अब मैं आपको कुछ पूर्ट दिखा दे रहा हूँ यह पूर्ट मैं दिखा दे रहा हूँ आपको यह रेखिए हँए यह आपके स्क्रिन औड भी ले सकते हो यह आपके नोट में दिया गया होगा यह ओं देखो यह पूर्ट नबर बीस और एक किस देखते जाओ पूर्ट नबर बीस और एक शिव फ्टीपे के लिए यूज होता है 22 नमबर Secure Sale SS के लिए होता है इतना जादे important नहीं है 23 नमबर Telenet के लिए ये important है ठीक है ये important है 25 नमबर बता है ना Simple Mail Transfer Protocol SMTP के लिए use होता है Domain Name DNS के लिए भी आएगा तिरपन होता है ठीक है ये कोई खासा important नहीं है Hypertext Transfer Protocol के लिए 80 use होता है POP3 किसी message को inbox में लेने के लिए जो use होता है Post Office Protocol उसके लिए 110 use होता है ठीक है उसके बाद से हम देखें Internet Message Assess Protocol IMAP के लिए 143 Secure HTTPS HTTPS के लिए 443 ये भी याद रखना ठीक है तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ जो है ऐसे most important port ID है Most important है ये इनको याद रखो इनी में से कोई एक पूछ सकता है Good evening अरुन जी सभी का स्वागत है सभी लोग एक पार जोड़तार तरीके से share कर दें इसको तो अभी जो ने मैंने बताया 25 होते हैं इसके कितने होते हैं SMTP वाला 25 होता है अब आजाओ बोल ले वाट इस दा वैलिड रेंज ओफ वेल नेन पोर्ट विच और कंट्रोल बाई आई एने आई एने इसको क्या करता है नंबर देता है सभी IP एड्रेस के पोर्ट को नंबर वही प्रवाइड कराता है तो कहां से कहां तक होते हैं नंबर कहां से कहां तक होते हैं तो जीरो से लेकर 123 तक होते हैं C option correct होगा आई एने द्वारा नियंतिर्ज होने वाले ग्याद पोर्ट के मानने स्रेणी क्या है यहां से लेकर यहां तक जिसने आई एने ने माननेता दिया है अगला है क्लास C IP एड्रेस बिट्स ओफ नेटवर्क आईडी और बिट्स ओफ होस्ट आईडी कितने होंगे बताइए नेटवर्क आईडी C में कितना होता है C में network id होता है 24 bits और host id कितना होता है 8 bits 24 और 8 आपका option कौन सा है B correct होगा B correct होगा Class C पूछ रहा है Class C में 3 octet जो होते हैं आपके वो network का होता है एक octet आपका क्या होता है host होता है ठीक है अगला Class A IP address use bits network id Class A का देखा जाए तो network id यह होता है बाकी host id होती है क्या होती है बाकी host तो network id कितने bit का होगा 8 bits का होता है ठीक है तो answer क्या होगा A होगा इसका answer क्या होगा A होगा एक बार share like जरूर करते रहे Class B IP address use bits for network id बहुत बढ़िया इसका बताओ बी का बताओ देखें इसलिए एक बार मैं figure दिखा दिया था at least question करते समय सबको पता रहे Class B में जो होगा वो network id कितने की होगी Nature भाई अभी A होगा B आ रहा है Manish जी का answer A कुलवीर जी का answer 16 आ रहा है रेंचो राजा यह तो पहले Metro पे वो आता था राजा रेंचो प्रिजी दिवेदी जी का answer B प्रदीप जी का answer 16 है आसीज जी का answer A है Ambees जी का 16 है राजा रेंचो जी का A आ रहा है अंकुर जी का 16 है चलो देखते है मैंने बताया था B यह आपका B क्लास B में क्या होगा यह network ID होगी यह network ID होगी यह host होगी यह host होगी बस यह याद रखो होता क्या क्लास A क्लास A में यह network होगा बाकी host ID होगी क्लास B में जो होगा यह network होगा यह network होगा, यह host होगा Class C में क्या होगा यह network होगा, network होगा, network होगा यह host होगा, तो यही तो है Octate का distribution तो इससे आपको पता चल जाएगा ठीक है, तो यह अगर B की बात करें, तो 2 network ID होगी ना, तो 8-8, 16 bit की होगी option B correct होगा B correct होगा, अगला question है, Class B IP address, use bits of host ID host ID पूच रहा है, तो वो भी 16 bits होगा, ठीक है, आजाओ यहाँ देखो Which of the following is required for process to process delivery at each end in network network में प्रतेक छोड पर process to process delivery के लिए निमलिखित में से क्या आवश्यक है, only port number, only IP address neither IP address nor port number, IP address and port number दोनो, अगर आपको process to process या end to end communication कराना है, तो उसके लिए आपको क्या जरूरी होना चाहिए नहीं, ऐसा कोई issue तो नहीं आ रहा है अभी, OTP का विराट जी का answer B है, रवी जी का answer D है, रैंचो राजा जी का answer D है, तो D वाले सही है, हमें IP address भी चाहिए और port नंबर भी चाहिए D option correct है, class AIP address, number of network ID, byte used by identify a class is क्या होगा, byte में पूछ रहा है, कितने byte होगा network ID, किसमे किसमे A class में class A में network ID कितने byte का होगा, एक byte का होगा, क्योंकि 8 bits तो होता है, एक byte बराबर 8 bits, ठीक है, तो एक byte का होगा B option सही होगा तो ऐसे ही इसके question बहुत ही आसान बस घुमाऊ पूछे जाते हैं, मतलब कभी bits में, कभी bytes में, अब ये भी bytes पूछ रहा है, ये किसका पूछ रहा है network ID, ये B का पूछ रहा है तो B में कितने हो जाएंगे दो बाइट का हो जाएगा B में दो बाइट का हो जाएगा, option C which of the following is a class AIP address, बताओ इसमें से कौन सा class AIP address का form है class AIP address का form कौन सा है, जल्दी बताओ class AIP address का form कौन सा है, इसमें से B आ रहा है अच्छा, B है class A के लिए चलो, B लोग दे रहे हैं, बहुत बढ़िया देखते हैं, कौन सा ही होता है कौन होता है, गलत चलो, तो यहां पर देखो A का कहा जाता है, कहां से 0 से लेकर 125 तक आपका क्या होना चाहिए फर्स्ट अक्टेट होना चाहिए जो पहला अक्टेट निटवर्क वाला होगा वो 0 से लेकर अगर 125 तक नंबरी है, तो किसमें आएगा वो A क्लास में आएगा यह 125 से जादे यह क्लास A नहीं हो सकता है, ठीक है यह 125 तक है यह 125 से जादे यह भी नहीं होगा यह भी नहीं होगा, तो यह किस क्लास का होगा यह क्लास A का होगा ठीक है, और यह किस क्लास का होगा 165 वाला 165 वाला किस क्लास का होगा 165 वाला किस क्लास का होगा 128 से 198 किस में आता है B में आता है ठीक है B का होगा और C में कहां से आता है 191 होता है ठीक है 192 है और 192 से आपका कौन सुरू होता है Class C सुरू होता है 192 से 223 Class C सुरू होता है चलो यहां देखो The Class of an IP Address 14.23.12.8 14 है मतलब 0 से लेकर 125 के बीच वाला है तो किस Class का होगा Class A का होगा Option B सही होगा इसका Option B सही होगा बहुत बढ़िया आजाओ Total Number of IP Address Classes कितने होती है Total Number of IP Address Classes कितने होती है IP Address के Classes कौन कौन से है A, B, C, D, E ठीक है इनका तक जादे यूज है इन सब को Reserve रखा गया है यह आपके Multi Broadcasting के लिए यूज होता है यह Reserve रखा गया है ठीक है तो पांच Class होगी आपके कितनी पांच Classes होती है अगला है In Class C IP Address Number of Network ID Bits used to identify the Class तो Network ID आपसे पूछ रहा है फिर से किसमें पूछ रहा है यहां लिखा है Bits लेकिन 0, 1, 2, 3 दिया है तो इसका मतलब है यह पूछ रहा है Octate क्या पूछ रहा है Octate पूछ रहा है कितने Octate की जरूरत होगी कितने Octate के लिए कितने octet network id के लिए होते हैं class c में class c में तीन जो होंगे octet क्या होंगे network id के लिए होंगे तो d यहाँ पर सही होगा bits नहीं octet पर आपको ध्यान देखना है अगला है internet से जुड़े प्रतेक computer का ip पता होता है निमलिखित में से कौन सा विकल्प एक मानने ip internet से जुड़े प्रतेक computer का ip पता होता है निमलिखित में से कौन सा विकल्प एक मानने ip पता class नहीं है इसमें से अचा class कौन सा नहीं है आई-पी अड्रेस का क्लास कौन सा नहीं है आई नहीं है बाकि C, D, A है A, B, C, D, E तक है आई नहीं है ओप्शन A हो जाएगा इसका अगला कुश्चन है यह क्या है हाँ DNS is convert to the function of DNS क्या करता है DNS का काम क्या है domain name into IP address, IP address into domain name, domain name into email address, email address into domain name DNS क्या करता है, DNS का functions क्या है जैसा आप डालते हो, आप तो डालते हो ना परिक्षा प्लस, नाम डाल ले हो domain का तो वो क्या करता है, domain name को IP address में change करके search करता है क्योंकि आपके net पे जो भी आपका domain है, जो भी आपका एक तरह से बोला जाए आप जो भी website चला रहे हैं, उसका एक IP address होता है उसकी एक IP होती है, तो आप तो domain name से search करते हो लेकिन network में सभी के लिए, सभी website हो का एक IP address है तो वो IP address में convert होता है, फिर वो search हो के आपके सामने आता है तो यह आपका correct होगा अगला question, in which of the following SS technology do the stations share the bandwidth of the channel in a time slot यह बोला है, निमलिकित में से किस access technology में station channel की bandwidth के समय सीमा में साजा किया जाता है कई चीज़े होती है, जो bandwidth होता है आपका, मालनों जिसमें communication होना है, medium क्या होते हैं, जो भी आपके ISP होते हैं, internet service provider यह government से, मतलब BSNL का ही network सबसे बेकार है, लेकिन BSNL से ही लोग bandwidth purchase करते हैं, तो bandwidth जिसका ही सबसे जादे होगा उस पे numbers of candidates अच्छे होगे और speed भी अच्छा होगा और इसलिए traffic भी वहाँ सबसे जादे होती है तो bandwidth को time division में जो slot किया जाता है, उसको क्या बोला जाता है time sequence में आपको convert किया जाएगा, तो उसे बोला जाता है TDMA time division multiple SS, ठीक है, code division multiple SS, frequency division multiple SS यह full form है, frequency division multiple SS, FDMA का full form आपसे पूछे, तो इसका full form होगा, frequency, frequency division multiple SS, ऐसे ऐसे क्या कर दिया जाएगा आपके, frequency में डिवाइड कर दिया जाएगा, इसको frequency में डिवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है, slot को, यह द्यान जाएगा, यह time division हो जाएगा, यह code हो जाता है, और यह time हो जाता है, time division, अगला है, anomalies are avoided, by splitting the offending relation into multiple relation is also known as, offending relation की multiple relation में विभाजित करने पर, विसंगन्तियों से बचने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, बोला क्या है, anomalies are avoided by splitting the offending relation into multiple relation, ठीक है, multiple relation में जो आपके अनलोईज हो दे हैं, उनको divide करने का, यह phone, क्या बताया जाएं, क्या बोला इसमें, offending relation को multiple relation में विभाजित करने पर, विसंगतियों से बचने के लिए जो दिक्कतें आएंगी, जब हम उसको multiple relation में तोड़ेंगे तो, किसको offending relation को, ठीक, तो उसमें आपको क्या हो जगा, decomposition हो जाता है, उस प्रक्रिया को क्या करते हैं, decomposition करते हैं, which of the among following is used for testing the network, network को test करने के लिए क्या use करते हैं, कि आपका network कैसा चल लहा है, कोई भी आप network लगाए हो, तो वो network का response कैसा है, कितना जल्दी चीजों को search कर रहा है, कितना उसकी speed down या तेज हो रही है, उसके correction के लिए क्या किया जाता है, पिंग किया जाता है, ठीक है, आप www.ping website खोलना, वहाँ पे अपना IP address डालना, चाहे किसी भी website का एक तरह से भी, पिंग वो देख सकते हो, कितना जल्दी उसका refreshment rate है, ठीक है, तो दिखा देता है, कि site load होने में कितना समय ले रहा है, चलने में कितना, ऐसे ही ping network के लिए भी use होता है, आप cmd command में, ping डालके network का search करोगे, जो आपके ISP provider होते हैं, उनका IP address डालके search करोगे, तो बताता है, कि कब आपका network डाउन हो रहा है, कितने second के लिए फिर अप हो रहा है, कितना डाउन हो रहा है, तो ping एक method होता है, जो लोग Wi-Fi के उसमें काम कर रहे होंगे, उनको पता हो गए सब चीजे, ECS stand for, ECS का full form क्या होता है, ECS का full form होता है, electronics clearing system, क्या होता है, electronics clearing system, यह सही होगा, अगला question है, बच्चे कम क्यों हो रहे हैं, यह सौब के पार जाने चाहिए, cyber law की सबदावली में, DOS का अर्थ क्या है, cyber law में, DOS का मतलब क्या होता है, Daniel of service, क्या होता है, Daniel of, service होता है, DOS का full form, denial of service यही बोला, Daniel of denial of service, denial of service, यह आपका सही होगा, अगला है, virus can, virus क्या है, still a hard disk space, hard disk का अस्थान नहीं चुरा सकता, अस्थान नहीं चुरा सकता, चुरा सकता, steel hard disk space, यहाँ पर लिखा है, next है, steel CPU time, CPU का समय, CPU समय की चौरी नहीं कर सकता, log की stocks, कुजी, stock की logging नहीं कर सकता, increase, decrease the word length, of CPU, CPU की साब्दिक लंबाई को बढ़ा या, घटा सकता है, इसमें से virus क्या है, यहाँ एक चीज़ देखो, steel hard disk space लिखा है, hard disk का अस्थान नहीं चुरा सकता, बताओ, चुरा सकता है न, यहाँ पर लिखा है, steel hard disk space, not steel hard disk space होना चाहिए, इंगलिस वाला सब गलत लिखा है, still CPU time, not still CPU time, देखो यह virus, इंगलिस मत पढ़ो है, not still होना चाहिए, not still hard disk space, not still CPU time, तभी होगा, CPU के समय नहीं चोरी कर सकता, नहीं यह कर सकता है, यह भी कर सकता है, कुझी स्टोक की लॉगिन नहीं कर सकता है, यह भी कर सकता है, increase, decrease the word length of CPU, and CPU की साब्दिक लंबाई, यह सही होगा, क्योंकि यहाँ तो सब not not है, वो तो करता है, यह करता है, तो increase, decrease the word length of CPU होगा, option गलत दिख रहा है, यह English वाला गलत है, Hindi वाला सही है, hard disk का अस्थाम नहीं चुरा सकता, चुरा सकता है, इसलिए यह नहीं तो नहीं नहीं होगा, virus क्या है, जो hard disk का space चुरा है, जो CPU का time चुरा है, जो क्योंकि लॉगिन जो है, उसे प्रभावित करे, तो यह सब कर सकता है virus, तो इसमें नहीं नहीं लगा है, इसलिए यह गलत होंगे, यह वाला सही होगा, कि increase, decrease the word length of CPU, CPU के word length को increase, decrease कर सकता है, समझ गहें, अगला, which type of virus attack with EXC file, and resulting infected EXC file, attacks other EXC file, and infect them, कहा रहा है, किस प्रकार का virus, EXC file के साथ सलंग होकर, उसे infected या संक्रमित कर देता है, और infected EXC file, un-EXC file पर हमला करे, और उन्हें भी संक्रमित कर देता, मतलब, एक virus EXC file को संक्रमित करेगा, फिर संक्रमन से, कोरोना वाइरस हो गया, ठीक है, एक लोग को हुआ, तो सब को होगा, क्या हुआ, क्या explain करें हम आपको theoretically, theoretically आपको क्या explain करें, मैंने topic explain कर रखा है, मैं 6 महिना से पढ़ा ही रहा हूँ आपको, और यहां revision में बच्चों को करा रहा हूँ, तो आपको last moment में मैं explain करता चलूँ, आपको नहीं समझ में आ रहा है, तो आप जा सकते हैं, आपकी इच्छा है, मैंने पूरा network पढ़ा डाला है, पूरा हर चीजे पढ़ा डाला है, और अभी कर रहे हो, कि सर आप explain नहीं कर रहे हो, अगर मैं explain करना चाहूँ, तो मैं maximum questions नहीं करा सकता हूँ आपको, मैं पढ़ाया किस लिए हूँ आपको, चलिए, यहां पर बोला है कि, वो वाइरस जो EXC file पर घुज जाता है, और EXC को infect करने के बाद, दूसरे EXC को infect करता है, इसका answer बता है, यह क्या सही होगा, उसको क्या काते हैं, जोक जानते हो न, अब parasite जिसे बोलते हैं, वह इसे जब एक कोई चपक जाता हो, वह ही होता है यह, parasitic virus होगा, यह क्या होगा, parasitic virus होगा, A option सही होगा, A सही होगा, चलिए, अगला question, computer में virus का संबन्द निमलिखित में से क्या है, धूल के कण, hardware, program या इन में से कोई ने, देखो, antivirus किसलिए निकलता है, जाहिर सी बात है, यह सब कमाने का एक जरिगा होता है, virus आपके एक program ही बनाय जाते हैं, और वही प्रोग्रामर होते हैं, जो antivirus बनाते हैं, कहीं ना कहीं, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, एक virus क्या है, virus और कुछ नहीं है, ऐसी कोई बिमारी नहीं है, computer के लिए, तो computer के लिए बिमारी है, लेकिन वो कहा जाए, तो क्या है, एक प्रोग्राम है, जैसे बाकी सब प्रोग्राम लिखे जाते हैं, अप्लिकेशन के लिए, वैसे ही भी यह प्रोग्राम होता है, ठीक है, आजाओ, which mechanism is used by the computer virus, on to duplicate itself, computer virus द्वारा स्वय को, पुन्राविडती के लिए, किस युकती का प्रोग्राम किया जाता है, कौन सा वाइरस ऐसा है, जो अपना डुप्लिकेट क्रियेट करता रहता है, कौन सा वाइरस ऐसा है, जो अपना डुप्लिकेट क्रियेट करता रहता है, बताइए, बी होगा, नहीं, बी नहीं होगा, इस पान होगा जो इस पान वाइरस होता है वो क्या करेगा आपके मिमोरी में उस वाइरस का duplicate create होता रहता है ठीके उसका duplicate create होता रहता है computer विशाणू प्रभावित करता है किसको software को hardware को computer भासा को किसको प्रभावित करता है जो वाइरस होता है वो किसको करता है जितने भी आपके software होंगे न हैंग करने लगेंगे कुछ भी खोलोगे हैंग करेगा तो वो आपको software को प्रभावित करता है अगला question है निमलेकित में से कौन सा एक antivirus है कोड रेड मेलीशा क्रिप्टो लॉकर डॉक्तर वेब इसमें से कौन एक आपका antivirus है जल्दी से बताईए देखो डॉक्तर जिसके सामने लिखा है डॉक्तर वेब क्या है antivirus है यह क्या है antivirus है डॉक्तर वेब डी होगा डी अगला question what is the other name of crackers the malicious hackers who infiltrate secure system in order or still information cause damages बोला है कि जो crackers होता है hackers और crackers मैंने बता रखा इससे पिछले वाले में तो crackers जो होते हैं विदेशपूर्ण hackers हैं जो सूचना की चोरी करने का छती पहुचाने के उदेश से सुरक्षित प्रणालियों में घुस पैट करते हैं अन्य किस नाम से जाने जाते हैं जो ऐसा काम करते हैं जो illegal काम करते हैं मैंने बता था एक होता है hackers एक होता है crackers hackers आपके सही भी होते हैं ठीक है जो आपके सही security नहीं है तो उसको जो ऐसा करता है उसको तुरन ट्यूटर चाहे Facebook हायर कर लेती है तो यह जानो इसको क्या करते हैं ब्लैक हैट्स करते हैं जो ब्लैक हैट्स है कर होते हैं वाइट है कर होता है एक ब्लैक जो काले काम करें मतलब जो illegal काम करता है वो black hat का लाते हैं और जो legal काते हैं वो आपके white hat का लाते हैं कि चलो अगला question है निमलिकित में से कौन सा antivirus software नहीं है बताईए इसमें से कौन सा antivirus नहीं है में कैफे यह आप जानते हो antivirus होता है एवीरा कैस्प्रेश काई firefox इसमें से कौन सा antivirus नहीं है कि यह fire फॉक्स होगा क्या होगा firefox तो firefox जो है आप क्या जानते हो यह आपका browser है firefox तो यह क्या होगा डी आपका antivirus नहीं है बाकी antivirus है इंडियान आइटी एक्ट वाज नोटिफिकेशन इन दे यह अरप भारती आइटी अधिनियम जो cyber law जो cyber crime होते हैं उनके लिए यह बनाया गया वो कब आया था तो यह 2000 में आया था आइटी एक्ट 2000 2000 ठीक है कि सी होगा अगला कोश्चन निमलिखित में से कौन सा वाइरस समनायता हार्ड डिस्क में पाया जाता है परन्तु अपने स्थिती परिवर्तित करता रहता है वह हार्ड डिस्क में पाया जाता है और अपना जो बोला जाए पोजीशन है हर बार चेंज करता रहता है वह वाइरस का नाम क्या है उस virus का नाम क्या है उस virus का नाम है वियाना क्या नाम है व्याना व्याना एसा वाइरस जो हार्डेस में पाये जाता है और अपने स्थिती को समय के समय बदलता रहता है which the following virus spread by malicious email email से कौन सा वाइरस फैलता है बताओ टी आर्जे रेवोट वियाना जियास फॉर्टनाइट नाम देखो एक-एक हैं कि ट्राइवियल 0.88 डी इसमें से कौन सा वाइरस email के थोरा फैलता है जल्दी से बताइए क्या होगा इसका अंसर js फॉर्टनाइड जुका होता है एमेल से आपका फैलता है ऐसे वायररस जैसे आप但 ह inanuan यह वाइरस किसे होता है हवा से होता है आच्छूने से होता है डेंग वायरस कैसे फैलता है तो इसी खास तारीक को चलते हैं कहलाते हैं बताओ ऐसे वाइरस जो समय बीतने या किसी तारीक को fix किया है हम इसी दिन आएंगे ठीक है तो वो क्या का लाएंगे boot sector virus, macro virus, time bomb, warm या इन में से कोई नहीं तो यह time fix किया रहते हैं कि हम इस दिन क्या करेंगे execute होंगे तो यह क्या का लाएंगे time bomb का लाएंगे यह time bomb का लाएंगे चलो अगला question है यह वाइरस प्राया floppy disk drive में रह गई floppy disk में से आता है जो floppy disk पहले चलता था उससे ही आपके system में वाइरस आता है तो वाइरस का नाम क्या होता है उसका नाम होता है boot sector virus क्या होता है boot sector वाइरस हाँ बूट sector वाइरस होगा 45-46 का निमलिखित वाइरस की स्रेड़ी में से कौन स्वाइं को नहीं दोराता अपने आपको copy नहीं करता वह बताओ वांस प्रोजन होर्स बूट सेक्टर वाइरस या वाइरस कौन सा अपने आपका duplicate create नहीं करता है इसका आंसर बताइए कौन सा होगा ट्रोजन होगा ट्रोजन होर्स डूप्लिकेट क्रियेट नहीं करता है यह वाइरस बी करेक्ट होगा सिन नहीं which of the following is not a override virus मतलब एक के बाद एक नहीं आपका override नहीं करेगा किसी भी चीजका कौन सा override वाइरस नहीं है इसमें लेए ऑन वाराइट वाइरस कौन सा नहीं है तो ओड़ाइडmee नहीं है मी वाइरस वाईराइट नहीं करता रही ओवर्राइड मतलब एक वाइरस के ऊपर दूसरा वाइरस यह ओवर्राइड वाइरस नहीं है और चाहे कुछ भी हो उस पर ओवर्राइड हो जाए कोई चीज लिखे हुआ सेफ्कियों अगे च्छप जाए तो वो इसका काम नहीं होगा किसी ओर का काम होगा which of the following categories of virus normally infect executable code such as .com and .exe files ठीक है .com और .exe file को कौन infect करता है जल्दी से बताइए इसका answer क्या होगा file infector virus boot sector virus master boot record virus या macro virus तो ऐसे जो file होंगे न क्योंकि .exe.com के file होंगे इनको infect करने वाला file infector virus होता है अगला है कौन सा computer को निमलिखित में से कौन सा एक computer को संक्रमित करने वाला virus नहीं है बताओ मेलिशा, ट्रोजन हॉर्स, लोफगेट, नॉटन नॉटन क्या है एंटी वाइरस है ये क्या है एंटी वाइरस है भाई साब ठीक है ये एंटी वाइरस है नॉटन का एंटी वाइरस आप लोग डलवाते भी होगे ये बाकी वाइरस है ये एंटी वाइरस है अगला which of the following is not a valid category of computer virus इसमें से कौन सा computer virus का valid category नहीं है macro virus, prosence, memory resident virus या interrupt interrupt कोई virus नहीं है interrupt कोई signal में interrupt हो जाना किसी कोई communication बीच में drop हो जाना वो virus के होज़न से नहीं होता है कोई भी काम कर रहे हो suddenly आपका system बंद हो गया ठीक है वो interrupt का लाएगा आपके किसी भी काम में हस्ता छेप ऐसा जो suddenly हो चीज़े तो वो interrupt होती है अनाथराइज remote access to a PC by exploiting security vulnerability यह कह रहा है वो malware attacker जो आपके remote access ले लेगा आपके PC का remotely access कर लेगा और आपके जो भी आपके PC के security होगा उसको exploit कर देगा मतलब तोड़ देगा कोई दिक्कत नहीं है अगर गलत हो गया तो document verification में जाकर आप affidavit लगा लीजिएगा उसमें कोई परिसाने होने की बात नहीं है वो क्या होगा बताओ जो आपसे बिना authorization के unauthorized remote access बिना आपसे पूछे उच्छे क्या करेगा unauthorized आपका access कर लेगा PC और आपके security को तोड़ देगा ठीक तो ऐसे को क्या करते हैं बैक डोर इंडरी काते हैं ऐसे लोगों को क्या करते हैं बैक डोर से कोई घुच जाए घर में हाँ बाद में सही हो जाएगा चलिए तो ये भी आपका सही होगा बावन antivirus software must be regularly updated क्यों हमें antivirus software को आप लोग अपने system में जब antivirus रखते हो original तो उसे हमेशा update करते रहो क्योंकि market में नए नए वाइरस आते हैं अगर update नहीं करोगे तो नए वाइरस को वो पकड़ नहीं पाएगा समझ रहे हो तो antivirus में जैसे market में नए वाइरस आता है antivirus के software में जो programming होती है उसमें भी उसका version आता रहता है update होता रहता है जब उसे update करोगे तो उसके पास नई विमारी को जानने के लिए भी सकती आ जाएगी जैसे coronavirus आया तो यहां के लोग वही दवा जो बहुत पहले छोड़ दी गई थी मतलब bacteria के लिए agithromycin वही चलाना सुरू कर दिये न तो सेम यहां पर भी आपका condition है अगर अपडेट नहीं करोगे चीजों को relate नहीं करोगे तो वह आप पकड़ नहीं पागे तो यहां क्या होगा new viruses would not be recognized अगर हम अपडेट नहीं करते हैं तो नहीं वाइरस को पकड़ नहीं पाएंगे अगर हम अपने समय के साथ नहीं आगे बढ़ें तो हम भी इसका तोड़ नहीं निकाल पाते verification of login name and password is known as किसी login नाम या password के प्रमाड़ी करों को क्या कहा जाता है configuration, accessibility, authentication इसको क्या बोला जाता है authentication आपको authenticate कर दिया गया कि आप login कर सकते हो ठीक है चलो अगला question है which of the following type of attack allows to attack to inject a client-side script into web page बोला निमने मैं से किस प्रकार का attack, किस प्रकार का हमला हमलवारों को एक client-side script को वेब प्रिस्ट में inject करने की अनुमती देता है जो आपके client-side में web page होगा उसमें आपका कोई भी जो एक तरह से बोला जाए क्या virus type का inject करने की अनुमती कौन देता है cross client scripting, cross site scripting, cross server scripting या cross short scripting क्या इसका सही answer होगा जल्दी से बताईए तो इसका answer होगा cross site scripting ये आपका क्या करता है जो भी attackers होते हैं उनको client-side में attack करने की अनुमती देता है अगले पर आते हैं cyber crime क्या है बताओ hacking है, stocking है, service अग्यात की माना ही है या उप्योक्त सभी है cyber crime क्या है सभी में आते हैं hacking, stocking, service अग्यात की माना ही और उप्योक्त सभी यह सभी होगा डी आपका होगा correct इसका देखो वी केटिगराइज cybercrime in two ways that is cybercrime दो प्रकार के होते हैं पहला option है the real world और the computer world मतलब वास्थविक दुनिया में और computer की दुनिया में ऐसा कुछ नहीं है जो हम cybercrime साइबर क्राइम आपके computer की दुनिया में होता है रियल नहीं बी क्या crime committed through www internet और आपका मतलब www के थू या इंटरनेट के थू जो हो वही आपका क्या होगा crime होगा मतलब साइबर क्राइम होगा सी बोल ला वास्तिक दुनिया में जो क्राइम होता हो cybercrime नहीं होता है और इसमें जो बोला है www और इंटरनेट से जो हो वही आपका cybercrime नहीं होगा नहीं क्या होता है cybercrime की जो actual definition जो पार्ट है crime committed where a computer is a target ठीक है कोई जरूरी नहीं आप किसी की भी सिस्टम को लॉग इन कर ले उसका पास्वर डालके उसके प्राइबेट चीजों को आप चुरा लेते हो तो वह भी crime का लाएगा चाहिए वो नेटवर्क से रिलेटेड हो कि ना हो एक computer is a target और वेयर एक computer is a weapon cyber crime तब कहते हैं कि जब हम किसी एक computer को target बना ले कि उसके डेटा को चुराना चाहिए उसका नस्ट करना वो होता है या हम किसी computer को हथियार बना ले तब ही क्या होगा आपका crime होगा अगला है समय की एक अवधी के दोरान आप जीतने website इवंप्रिष्ट देख देखें उन सभी को प्रदर्शित करता है कौन title बार history list menu बार status बार जीतना भी आप site open करते हो उसको कौन देखता है उसमें आपके list में किसमें आ जाता है history list में आ जाता है 58 58 देखो commonly used abbreviation SEO SEO क्या होता है SEO जो होता है जब आप कोई website बनाओ चाहें आप YouTube भी अगर आपके पास होगा तो एक SEO जरूरी होता है इसके लिए कई लोग के इसी पर hiring होती है बद जो आप लोग computer से चाहें आप काम ही होता है कि आप जिस company में जा रहे है उस company का जो भी चीजें है जिस पर आपको लगाया गया है मालो कोई product based company है तो उसके product को आप क्या करना है search में ले आना काम होता है ठीक है चाहें website हो चाहें आपका YouTube हो उसके लिए जो क्या use किये जाते हैं keyword use किये जाते हैं particular जि इस पर ट्रेफिक जादे है इस प्रकार के keyword आपको क्या किया जाता है filter करके आप क्या कर सकते हैं उसे उसके search engine optimization उसका कर सकते हैं ठीक है चलिए तो यह क्या होगा SEO का फुल फॉर्म क्या होगा search engine optimization बी option सही होगा बी होगा डी नहीं single engine यहां single engine न ले आज़ो उसक नमबर एक वेग पेज एक visitor भेजता है अब मौझूद नहीं है ठीक है एक वेग पेज पर एक visitor भेजता है जो अब मौझूद नहीं है वो क्या होता है कौन सा link होगा disable link hyperlink deleted link या broken link इसमें से क्या सही होगा जल्दी से बताइए एक किसी ने link वेजा किसी वेब पेज पर लेकिन बाद में आप देखें तो लिंक आपके वेब पेज से हट चुकी है तो उसको बोलते है broken link क्या बोलते है broken link last question आपका है a malware that secretly collect information about user without consent is called एक malware जो गुपत रूप से उपयोग करताओं के बारे में उनकी सहमती के बिना जानकारी कठा करे मतलब आपके बिना बताए आपको पता भी नहीं चलेगा और आपकी सभी जानकारियां चुरा ली जाएंगी उसे क्या कहा जाता है उसे कहा जाता है spyware उसे क्या कहा जाता है spyware कहा जाता है ठीक है तो ये रहे question कल इसके PDF आपको मिल जाएगी आप सभी लोग उसे एक बार देख लेना questions जितने हो सके थे network के जो आपके ऐसा नहीं मैंने high five question नहीं कराया है जितना limited हो सकता था कि आपसे पूछा जाए उतना ही कराया है ठीक है बाकी lecture तो मैंने network का पढ़ाया है उसे जाके देख लेना उसमें तो मैंने node निकालना कितने cables होंगे वो सब पढ़ा दिया तो वो सब आने वाला नहीं है आने वाला इन ही question में से है तो इसे question के जितने Windows आज पढ़ेंगे Windows के बारे मे होगा बताएं इंटरनेट एक्स्प्लोरर ब्रेंग बिंग Microsoft आउट्लूक या Microsoft एज Windows 10 की बात कर रहा है Windows 10 में जो इन बिल्ड ब्राउजर आता है इंटरनेट के लिए वो कौन सा होता है D होगा चलिए बहुत बढ़िया ए आ रहा है विनास पंडे इंटरनेट एक्स्प्लोरर नहीं 7 में आता था इंटरनेट एक्स्प्लोरर 7 में होता था Windows ये Microsoft Edge जो होगा वो आपका किस में आ रहा है Windows 10 में आ रहा है Windows 10 में ये 7 में होता था ठीक आओ अगले कुश्चन पर आते हैं The first version of Windows launch in Windows 1 कब launch हुआ था Windows 1.1 1.0 जिसे 1.0 बोलते हैं Windows 1.1 1.0 कब launch हुआ था 90 में 87 में 84 में या 85 में इसका आंसर करिए और सेशन को सिहर जरूर करिए 1985 में कब हुआ था ये 1985 option D correct होगा पहला संस्करण Windows का 1985 में launch हुआ था Windows operating system विक्सित किया गया किसके द्वारा Microsoft द्वारा IBM द्वारा AT&T द्वारा HP द्वारा किसके द्वारा किया गया है तो Microsoft द्वारा किया गया है Windows का विसकार गुड इवनिंग अंजली जी नहीं एच एपल का नहीं है याओ which of the following is a GUI based operating system MS-DOS, Windows, Unix या all of these इस में से GUI based operating system कौन सा है जल्दी से बताएं क्या होगा गुड इवनिंग इंद्रबनीश जी यह नेक्स होगा इस में से बॉल ला विच आप दा फॉलोईंग इस जी आई बेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम इस में से कौन सा जी आई बेस्ट ग्रैफिकल यूजर इंटर्फेक्स है यह भी नहीं है यह भी नहीं है सिर्फ विन्डोज है विन्डोज जो है क्योंकि इनमें आईकन विकन देखते हो कितना बढ़िया ग्रैफिकल रिप्रेजेंटेशन इसका कैसा होता है तो विन्डोज सिर्फ आपका क्या है एक आपका जी यू आई इंटरफेस है जी आई मतलब की हमारा और सॉफ्ट्वेयर का जो स्काइप अजियोर बताई इसमें से कौन सा वीडियो कॉन्फरेंसिंग टूल नहीं है बहुत समय तो नहीं मिलेगा अगर आपको 0 है नल है एकदम तो टाइपिंग तो आपको जादे समय नहीं मुस्किल से 2-5 महिना टाइम मिलेगा दो महिना मुस्किल से आपको टाइम दि डी होगा बहुत बढ़िया यह option सही है अजूर जो है यह आपका क्या है video conferencing टूल नहीं है which of the following is a real-time operating system इसमें से real-time operating system कौन है macOS, Linux, Windows 7, Windows CE बताएं इसमें से कौन सा real-time operating system है Windows CE है क्या है Windows CE compact embedded यह कहां use होता है जो pocket PC आते थे पहले उसमें होता था तो यह real-time होता था pocket PC हुआ छोटे-छोटे पहले होते थे उसमें Windows CE compact use होता था ठीक तो Windows CE क्या है real-time operating system है यह Windows में real-time operating system आया था Windows CE compact embedded नाम था इसका Windows 95, 98, Windows NT डेस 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 के नाम से जाने जाते हैं प्रोसेसर, डोमेन नेम, मोडेम, operating system या इन में से कोई नहीं तो यह क्या है 95, 98 यह क्या है operating system है ठीक है यह सब क्या है operating system है कल से होगी, कल से classes current वाली होगी Windows 8 operating system was followed by आठ, किस आठ जो है आठ के बाद कौन फॉलो हुआ आठ के बाद कौन सा आया Windows 8 को कौन फॉलो किया बताइए Windows 8 को कौन फॉलो किया जल्दी से बताएं Windows 8 को कौन फॉलो किया 10 फॉलो किया बहुत बढ़े है, Windows 10 आया 8 के बाद 9 नहीं आया था, 10 आया था सीदे application को छोड़े बिना program से exit करना क्या का लगता है application को छोड़े बिना program को अगर exit कर जाते हो तो file, edit, copy, close तो क्या होगा इसमें close होगा क्या होगा close होगा, d option correct होगा इसमें एक बार सेशन को जोड़दार तरीके से share कर दे, d सही होगा बहुत बढ़िया प्रतिभा जी, आकास जी, सभी के d आ रहे है next है Microsoft 10 किस वर्स पारंब किया गया था जल्दी से बताईए, मैंने एक बार करा रहे है इसका अंबेश जी इसका अंसर बताईए दस नंबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर है d, 2015 चलिए, a आ रहा है, किसी का c आ रहा है प्रिया जी का 2015 आ रहा है रवी जी का d है सिर्वास्तो जी का a आ रहा है कपिल जी का d है आकास जी का 2015 है, बहुत बढ़िया 2015, 29 दिसंबर 29 जुलाई 2015 में Windows 7 का विज़कार हुआ था ठीक है, अगले में आते है Microsoft Corporation के नविंतम ऑपरेटिंग सिस्टम Windows 7 में भारती भासाओं के कितने फॉंट है ये भी कुश्चन हो चुका है तो कितने फॉंट है 49 से पहले 9 होते थे, बाद में आपके 40 और जोडे गए, तो 49 फॉंट है जो भारती भासाओं से रिलिटेड है 49 फॉंट है, ठीक है ये याद रखना, कई बार ये कुश्चन पूछा भी गया है Which of the following is a cloud storage service provided by Microsoft Microsoft के द्वारा cloud storage कौन सा है iCloud, OneDrive IDE Drive या Dropbox, जल्दी से बताईए जल्दी से बताईए इसमें से कौन सा है क्या आंसर आ रहा है आप लोगों का B आंसर आ रहा है OneDrive चलो देखो ये क्या है iCloud जो होता है ये Apple का है किसका है, Apple का है OneDrive किसका है, Microsoft का है ठीक है, ये भी सब हैं आपके Dropbox भी, Dropbox एक company है उसका cloud storage होता है ठीक है, तो ये देहर रखना आंसर क्या होगा OneDrive Microsoft का होगा बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने B आंसर दिया Which of the following cannot be done via disk cleanup जब disk cleanup करते हैं हम लोग जो आपके operating system में एक utility software होता है तो remove temporary web files remove temporary windows file empty the recycle bin change the power option तो बोला जब हम कौन सा ऐसा काम जो disk cleanup नहीं करता है इसमें से option जल्दी से बताएं क्या होगा तेरा का answer D होगा प्रदीप जी D answer दे रहे हैं अच्छा चलो देखते हैं क्या सही होगा क्या गलत होगा घंशाम जी चली एकदम हड़ गये हम बोलो तो बाहर चले जाएं यहां से तेरा का answer change the power option सही बात है power option कुछ change नहीं करता है बाकी आपके जो भी temporary windows file होंगी उनको delete कर देगा और temporary web files होंगी जो आपके website जब open करते हो तो कुछ ऐसे unwanted files जो होती है वो आपके store में आ जाती है तो उनको delete करता है और ये भी file delete होता है ता recycle bin भी अगर आप में कुछ file पड़ी है उसको भी clean कर देगा लेकिन power option को नहीं change करता है तो d answer सही होगा अगला है windows 10 में निमलिखित में से कौन से control panel item उपयोग करताओं को computer पहले से install किये गए program को uninstall करने देती है windows 10 निमलिखित में से कौन से control panel item उपयोग करताओं को computer पहले से install किये गए प्रोग्राम को अनिस्टॉल करने देती है बताइए प्रोग्राम सिस्टम और सुरच्छा हार्डवेर और धोनी उप्योग करता का खाता यह होगा यूजर एकाउंट नहीं नहीं ऐसा नहीं है बोला Windows 10 में निमलिखित में से कौन सी कंट्रोल पैनल आइटम उप्योग करताओं को ठीक है कंप्यूटर पर पहले से इंस्टॉल किये गए प्रोग्राम में अनिस्टॉल करने देती है किये गए प्रोग्राम को अनिस्टॉल करने देती है तो वो क्या होगा वो प्रोग्राम होगा वो कुछ नहीं होगा वो प्रोग्राम होगा जो आपको Windows 10 के प्रोग्राम कंट्रोल पैनल आइटम से ठीक है अनिस्टॉल प्रोग्राम अम अनिस्टॉल कर सकते हैं कंट्रोल पैनल प्रोग्राम से Windows 7 में कौन सी सौटकट की चैनित वस्तू के लिए shortcut menu प्रदर्सित करती है बताइए इसमें से Windows 7 में कौन सी shortcut की चैनित वस्तू या item के लिए shortcut menu प्रदर्सित करती है Shift F4 Ctrl F10 Shift F10 या Alt F12 इसका जल्दी से क्या बलना है Sir in same windows we can install two windows Windows आप अलग-अलग drive में दो windows कर सकते हो मैं ठीक है मैं system जब लिया था तो मैं अपने system में दो windows रखता था Windows 7 and Windows 8.1 ठीक है तो एक drive में मेरी C होती थी एक में D होती थी जब power on करोगे तो पूस्ता है कौन सा start करना चाहते हो तो एक system में दो windows हो सकती ही, तीन windows हो सकती ही, चार windows हो सकती ही, जितने drive है उसमें रख लो जल्दी से बताइए, इसका correct answer क्या होगा? देखो इसका correct answer होगा shift F10 shift F10 से क्या होगा आपका, कि जो आपका कोई भी चैनित item है, उसका shortcut बनाना है, ठीके? तो shortcut आपका तुरंद बन जाएगा, shift F10, windows 7 में, windows 10 में न जाके drive कर लेना, control F10 से क्या होगा? अब control F10 से क्या होगा? बताए, control F10 से कोई बताएगा क्या होगा? चार, सर चार को paper है, अधार पर analysis class लगवा दीजिए, और एक marathon भी, चलिए, इस पर देखा जाएगा, इस पर आपके analysis पता चल जाएगी, control F10 क्या होता है? जो minimize करने के लिए होता है, जो windows खोलेंगे, उसको minimize के लिए होगा, control F10, windows 8 में, windows plus X, shortcut की का प्रियोग, pop-up menu को परदर्सित करने के लिए किया जाता है, जिसमें, क्या समनीच होता है? create, view, control panel या open, windows plus X दबा दें, windows की जो होती है, उसमें, windows के साथ X दबाएंगे, तो क्या आएगा? एक pop-up ऐसे बनके आएगा, जो control panel में जितने भी आपके वो होते न, item की जो भी settings होती है, जो भी कर सकते हों, वही आपके उसमें दिखाएगा, तो answer क्या हो जाएगा? C हो जाएगा, control panel हो जाएगा इसका, अगला, यह क्या है? हम, यहाँ देखो match कराना है, यहाँ पर थोड़ा एक साथ सट गया है, यहाँ पर यह 1 है, यह 2 है, और यह 3 है, match कराना desktop पर right click करें, तो क्या होगा? refresh करने के लिए taskbar पर right click करें, windows start button पर right click करें, तो क्या किस से क्या क्या आएगा? जल्दी से बताइए. जल्दी से बताइए, कौन किस से match करें, डेक्स टॉप पर जब right click करते हो, तो refresh कर सकते हैं, तो पहले का A का second हो जाएगा, उसके पास taskbar पर right click करें, तो उसके property को जान सकते हैं, गुड़ को जान सकते हैं, तो B का 3 हो जाएगा, विंडोस पर start button पर right click करके shutdown कर सकते हैं, मतलब यह option आते हैं, जैसे right click करो तो बंद कर सकते हैं, C का first हो जाएगा, तो A का second, B का third, C का first, option B सही होगा, अगला, Microsoft द्वारा Windows के निमलिखित संस्करणों में से, कौन सा संस्करण जारी नहीं किया गया, जल्दी से बताओ, Windows के किस संस्करणों में से, कौन सा संस्करण जारी नहीं किया गया, एक बर सियर जरूर कर दें सवी लोग, 9, बहुत बढ़े, Windows 9 नहीं आया था, बाकि सब आये थे, अगला, Windows 7 में, चैनित वस्तू आइटम को हटाने, और इसे recycle bin में ले जाने के लिए, महत्रपूर संयोजन का प्रियोग अवश्यक रूप से किया जाता है, recycle bin में ले जाना है, Ctrl X, Shift Plus Delete, Ctrl D, Alt Delete, जल्दी से बताओ, देखो, वैसे delete कर देते हो, वैसे delete जो बटम होती है न, उससे delete बटन दबाद होगे, तब भी क्या हो जाएगा, delete बरतन दबाद होगे, तो recycle bin में चला जाता है, लेकिन यहाँ delete नहीं है, तो यहाँ क्या दोगे answer, Ctrl Plus Delete, Shift Plus Delete से और recycle bin में नहीं जाएगा, recycle bin में Shift Plus Delete से न, पर्मानेंटली डिलीट हो जाता है, जैसे Shift Plus Delete दबाओगे किसी पर, तो पूछता है कि इसको पर्मानेंटली डिलीट करना चाते हो, तो हाँ, पर्मानेंट हो जाएगा, recycle bin में जा नहीं जाएगा, कि फिर से दुबारा आप restore कर सको, तो answer क्या होगा, इसका C होगा, Windows 8 में, Screen Saver Setting में, कितने टैब होते हैं, बताइए, Windows 8 के, Internet हो चुका है, एक बार जाके देखिए, Internet मैंने करा चुका, कितनी बार Internet कराएं, कितने होते हैं, एक होता इसमें, Windows 8 में, Screen Saver Setting में, एक टैब सामिल होता है, who owns the Windows Operating System, Windows Operating System, किसके दवारा, अधिकरण किया गया है, तो Microsoft दवारा, DC होगा, अगला कुश्चन है, Windows 3.0 संसकरण जारी किया गया था, 90 में, 91 में, 92 में या 93 में, जल्दी से बताईए, कब जारी किया गया था, तो 3.0 आपका 90 में आया था, 1990 में, Which of the following accessories program in Windows, कौन से accessories program है, Word, WordPad, WordPad नहीं, WordPad होगा, L8 आदो यहां से, WordPad, VLC Player, Paint, Notepad, क्या पूचा, Is not a accessory program, कौन सा Windows में, सहायख program नहीं है, बताओ, WordPad, VLC Player, Paint, NotePad, इसे तो हम लोग अपना इंस्टॉल करते हैं, पहले से कहां आता है, पहले से, WordPad राता है, Paint राता है, NotePad राता है, यह नहीं है, यह हम अपने सहूलियत के लिए, प्लेयर काते हैं, Microsoft का प्लेयर होता है, Video Player, Slow चलें, कहा है, 50 questions है, अभी आपकी GS की class live हो जाएगी, यदि आप Windows 98 को Windows XP से बदल दे, तो आप वास्तों में क्या कर रहे हो, अप स्टार्ट कर रहे हो, अप ग्रेड कर रहे हो, अप देट कर रहे हो, या पैच कर रहे हो, या इन में से कोई नहीं, जबाब आप लोग दीजिए, जबाब दीजिए, अप ग्रेड, अप ग्रेड, चलिए, C, R, I, आंसर, B, B, देखो, तीनी दिन मुश्किल से बतने, जितना जादे questions कर लोगे, पतल चले, आज मैंने 50 questions है, आज कर नहीं पाओ, तो कल फिर कैसे करोगे, जितना questions कर लो, PDF भी तुमिल जाती है, उसे भी पढ़ लेना, तो ये दो-दो बार हो जाएगा, एक बार यहां कर लोगे, एक बार PDF से पढ़ लोगे, तो चीजी एक्दम दिमांग में फिट हो जाएंगी, तो क्या होगा, इसका अफग्रेड होगा, क्या होगा, B option correct होगा, अभी जो यूपिटेट का पेपर लिख हुआ है, जितना question मैंने practice में, CDP का कराया था, वो सभी के सभी आये थे उसमें, दिब्याजी, खुश रही है, मस्त रही है, स्वस्त रही है, चलिए, next question, Windows उपयोद करता, इंटरफेस का प्रियोग करके, विक्सित किये जाते है, GUI, OpenGL, XWindows, Windows Graphics, Windows उपयोद करता का, उपयोद करके, क्या, इंटरफेस का प्रियोग करके, XWindows किये जाते है, GUI, नट दा नाकशन, ये क्या होता है, Bitmap Display Type का होता है, डिस्प्ले बिट मैप डिस्प्ले जो एक तरह से इंटरफेस का काम करता है इंटरफेस का काम करता है किसके बीच में यूजर और user और software के बीच में एक तरह से बोला जाए ये interface का काम करता है based on किस पे होता है इसी technique पर आपका bitmap display technique इसमें क्या होता है pixels के क्या होते है matrix बने होते है छोटे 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 pixels के आपके matrix बने रहेंगा ऐसे उसी को bitmap बोला जाता इसी पर GUI का आविस्कार हुआ था इसी principle पर telegram पर मिलती भाई PDF, c option correct होगा इसका ध्यान रगना अगर एक question कहीं आता है तो ये question पूछा गया है निमलिखित में से कौन सा software application की आम विसेस्ता विसेस्ता नहीं है बताए menu, windows, help, search इन में से कौई नहीं कौन सा software, application की एक आम विसेस्ता नहीं है इसमें से कौन से software की एक आम विसेस्ता नहीं है जल्दी से बताए windows नहीं है बाकी help है, search है, menu है windows आपकी उसकी विसेस्ता नहीं है बी option होगा अगला, word program के घटकों में सामिल होते है title bar, ribbon, status bar, view, document, workspace word program के घटकों में सामिल होते है window के घटकों में browser के, explorer के, website के या इन में से कोई नहीं तो क्या answer दोगे इसका window के घटकों में word program के जो window होता है घटकों में क्या सामिल होता है आपका, ये subtitle bar, ribbon, status bar option क्या होगा, window अगला, which of these is a boot loader for windows 10 boot loader इसमें कौन सा use होता है windows 10 में boot loader मतलब, जब आप system को boot कराते हो जब आपका operating system memory में load होता है, तो उस समय एक loader काम करता है program होता है, ये boot loader उसका एक generic नाम होता है उस boot loader को क्या करते हैं इससे पहले windows 7 में दूसरा होता था लेकिन 10 में, ऐसा नहीं है सबसे पहले जो anti में windows anti जब आया था उसमें ये boot loader use हुआ करता था, तो उसमें कुछ खामिया थी, जिसको दूर करने में इतने साल लग गए, मगर बहतरीन था तो जब 7 ओबन चलें, तो उस समय आपका अलग था, हाँ, boot MZR जो था, ये 10 में यूज होता है, और NT LDR जो था, ये 7 में यूज होता था, बूट लोडर, ये ध्यान रखना दे इस्टेंट मेसेजिंग एप्लिकेशन डेट कम्स इन विंडोज ओपरेटिंग सिस्टम इसकाल, ततकाल मेसेजिंग एप्लिकेशन जो विंडोज OS में आता है, उसे क्या कहा जाता है, एक बार सेर करो और ये संख्याबल सो के पार करिए, जल्दी से करेंट कुश्चन बारा प्लस ही होंगे, बारा से पंद्रा के बीच में है, प्रदीब जी का अंसर ए है, अमबेश जी का ए है, विसाल जी का डी है अचलिए, रवी जी आप कंटेक्ट करिए, नमबर पर जो दिए जा रहे नीचे नमबर है, संस्था का उस पर कंटेक्ट करिए आप डी आ रहा है, सज़द जी का अंसर, ए आ रहा है, इजार अंसारी जी ग्यान जी का अंसर, भी घंस्याम जी का अंसर ए आ रहा है Microsoft Outlook उसके लिए नहीं होता, Talk कुछ नहीं होता, Chat नहीं होता है Windows Messenger होता है, क्या होता है? Windows Messenger होता है उसके लिए यह आपका Correct होगा Computer के छेक्त्र में प्रियुक्त Windows को निमलेखित में से कौन से बेहता रुप से व्यक्त करता है Windows की Definition से बता है Windows खुली जगा है, जो Computer के भागों में उसे ठंडा करने के लिए लगाये जाते है नहीं, यह गलत है Windows Software प्रोग्राम है, जो जटिल गणती प्रस्नों को हल करने के लिए होता है C बोला है, Windows Graphics User Interface सौफ्ट्वेर है जो आइकन चिन्यों को बड़े पैमाने पर प्रियोक करता है यह गलत है, यह कोई Windows गड़ेती प्रस्नों को थोरी हल करता है वो तो Calculator एक प्रोग्राम होता है, वो होता है यह सही है, Graphical User Interface है Windows जो आपके आइकन जो चिन्यों होते हैं, वो काफी उस पे होते हैं विंडोज, निम्न में से कौन सा विंडोज का एक सेट अप प्रकार नहीं है पार्सल, नन अव धीस, टीपिकल, कस्टम, जल्दी से बताइए इस में से विंडोज का कौन सा सेट अप टाइप नहीं है जो partial होता है इसका मतलब है कोई argument को fix करके नया function बनाना होता है ठीक है किसमें डर लग रहा है इसमें ये partial नहीं है बाकी आपका सभी है ये तो खतम है टिपिकल और कस्टम जो होते हैं सेट अप होते हैं विंडोज के ये आपका होगा अगला question which of the following windows utility is used to display the driver, folder, files on your computer system निमलिकित मैं से किस windows utility का उपयोग करके computer system पर drive, folder, file को परदरसित करने के लिए किया जाता है windows explorer का, notepad का, ms explorer का, internet explorer का क्या answer होगा कल excel ही कराएंगे, कल excel कराएंगे, उसके बाद ms office कराएंगे ठीके, word कराएंगे, उसके बाद से आपका ppt करा देंगे powerpoint presentation मैच में डर लग रहा है, डरो मत डर के आगे जीत है, मैच में जितना कोसिस करो, अगर मैच बाकी अच्छा करने की कोसिस करो, लेकिन मैच में इतना करो कि दस बारा पंदर बारा कोश्चन तक हो जाए चलिए, एक बार सभी लोग सियर करें, सभी का अंसर ए आ रहा है, बहुत बढ़िया windows explorer पे करोगे, तो वो आपके system के जितने भी folder हैं, files हैं, ss, quick, ss, एक नाम से आता है, वो सब आ जाएगा ए आपका सही होगा, अगला कोश्चन जब किसी windows system में एक file को, उसकी समगरी को सहेजे बिना संपाधित और बंद किया जाए, तो क्या होता है, file recycle बिन में चली जाएगी, समगरी को सहेजे बिना file बंद हो जाएगी, जब तक समगरी सहेजी नहीं जाएगी, तब तक file बंद नहीं होगी, file को सहेजने के लिए, उपियो करता input के लिए एक dialogue box दिखाई देगा, बताइए, क्या होगा, अगर आप directly कोई file पे काम कर रहे हो, MS Office Word पे, और उस file को save नहीं कियो, और direct close बटन दबाओगे, तो आपको क्या करना होगा, क्या होगा, DRA बहुत बढ़े है, देव जी, जितेंद्र जी, अंबेश जी, घंस्याम जी, सभी को answer DRA एकदम जाहिर सी बात है, यहीं होगा, जैसे उस पे दबाओगे, तो डायलोग बॉक्स आ जाता है, कि बहुत बढ़े हैं, 282 मार्क्स, बहुत अच्छे मार्क्स हैं, Microsoft Windows में, Notepad का उप्योग किस लिए किया जाता है, चित्र बनाने के लिए, नहीं भाई साब, बाइनरी फाइलोग बनाने के लिए, चित्र खीचने के लिए, नहीं, तो क्या answer होगा, केवल text document बनाने के लिए, क कटफ के बारे में, आप लोग मत पूछिए, कटफ जब तक आपके paper का अस्तर नहीं देखा जा सकता है, कोई भी चीज डिपेक्ट नहीं किया जाएगा, paper दिस दिन आप लोगों का 4-5 को हो जाएगा, हम बच्चों से बात कर लेंगे एक बार, paper कैसा था, उसकी analysis कर लेंगे तब ही जाके कुछ बताएंगे, क्या हुआ अंकुर जी, सर कंप्यूटर कैसे पढ़ें, अरे मैंने बताया है, कंप्यूटर की strategy वहाँ जाओ, बस वही वही टॉपिक पर main बना लो, और जितने मैंने MCQ इधर 7-8, 8-2 क्लास है, उस 8-2 क्लास में मैंने 100, किसी में 50, किसी में 65, ऐसे questions कराएं, उसको रट मारो, मतलब एक बार पढ़ जाओ, ठीक है, पढ़ जाओगे, तो वहाँ से question काफी मिल जाएंगे, निमन में से कौन सा Windows, operating system से सम्बंदित नहीं हो सकता है, और बाकी जो लोग test से नहीं जुड़े हो, अभी भी time है, 149 में 10 test हैं, और इस 10 test के ज पर clear हो जाएंगे, चलिए, यहां कि अगर निमन में से कौन सा Windows, operating system से सम्बंदित नहीं हो सकता है, प्रो टेबल, जिवाई, सपोर्ट, मल्टि टास्किंग, ओपेन सोर्स, तो Windows से ओपेन सोर्स सम्बंदित नहीं हो, ओपेन सोर्स यह नहीं होता, यह प्लोस सोर्स होता, Windows ओपेन नहीं है, Windows नहीं है, Unix है, Linux है, इन सब के जो main original file होती है, वो open होता सब के लिए, कोई भी industry उसको लेकर, अपने हिसाब से, जो भी उस पे features डालना चाहती है, डाल सकती है, लेकिन Windows को नहीं है, typing कहां से सीखें, typing के लिए तो आप लोग बेटर जानोंगे, देखें typing institute जओंगे, उनको पकड़िए, वहाँ से आप typing अच्छा कर सकते हो, जहां के होंगे, आप वहाँ पे typing institute होते हैं, वहाँ पे जाएए वो आपको बहतरिन करेंगे Windows एप्लिकेशन के सम्मन्द में OLE का फूल फॉर्म क्या होता है OLE का फूल फॉर्म क्या होगा जल्दी से बताईए 37 नंबर कुश्चन का आंसर जल्दी से बताएं क्या होगा एक बर्स यहर जरूर करें एक सो से कम नहीं होने चाहिए OLE का फॉल फॉर्म क्या होगा जल्दी से बताए B आंसर आ रहा Object linking and embedding होता है इसका फॉल फॉर्म Object Online तो कभी दुनिया में नहीं हो सकता है Windows में Object linking and embarking नहीं होता है embedding होता है इसलिए सही है 37 का आंसर B 38 का फाइल का नाम में दो भाग होते है प्रात्मिक नाम और दूसरा क्या होता है गूर्ण विसेस्ता प्रकार या विस्तार extension क्या होता है जैसे हम कुछ भी लिखे कोई फाइल बनाए तो परिक्षा के नाम से बना है dot के बाद जो आता उसको क्या बोलते है extension बोलते है कौन सा extension है तो विस्तार होता है D op का correct होगा option D अगला question which of the following is not a setup type in windows ये तो फिर से भागया हाँ चालिस नमबर shortcut used to hide all the tapes and go directly to the desktop कौन से shortcut से हम सभी tab को hide करके direct desktop पे जा सकते हैं control windows windows up arrow windows D windows K जल्दी से बताई है इसमें क्या सही होगा देखो windows अभी cutoff मैंने पहले बता दिया cutoff आपका एक overall बनेगा typing के बाद आपका अलग-अलग cutoff बनेगा D होगा चलो windows D से हम क्या करेंगे जो भी tab खुले रहेंगे वो छिप जाएंगे हम सीधे desktop पे पहुंच जाएंगे तो यह आप दिमाग लगा के भी कर सकते हो control और windows windows K के साथ आते हैं देखो विंडोस प्लस के से क्या होगा क्विक जो क्विक ऐसे सोता ना क्विक एक्षन जिसको बोलते हैं सर्चोर्च का उसमें आ जाता है क्विक एक्षन आ जाता है windows K के साथ windows up arrow से क्या होता है windows up arrow से अगर आपका windows छोटा है तो उसको बड़ा कर सकते हो ठीक है windows आपका छोटा है तो वो बड़ा हो जाएगा तो windows up arrow से down arrow से छोटा हो जाता है तो windows up arrow से आपका जो भी आप window खोले हो पूरे windows में आ जाएगा छोटा करना है तो down following device adds in GUI based OS निम्न उपकरंट जीवाई पर अरधारित OS में सहायता देते हैं कौन सब कीबोर्ड टैच पैड माउस ऑल अफ दीज क्या इसका करेक्ट आंसर होगा जो आपका बोल लाए कौन से मतलब डिवाईस है जो जीवाई बेजड ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या करते हैं सहायता देते हैं सभी होगा सी होगा ओल आप दीज यह सब उसी के बेजड पे होता है टच पेड हुआ की वोड हुआ है सब आपके जीवाई बेजड है moving an object around by clicking on it with a mouse scarred एक वस्तू को mouse से क्लिक करके उसे अस्थनांत्रित करने को कहा जाता है clicking dragging shifting dropping क्या कहा जाता है जब mouse क्लिक करके उसको खीचते हैं तो उसको क्या बोलते हैं ड्रैग कर रह below क्या कर रहे हैं माउस को ड्रैग कर रहे है कोई फाये उठा कर एसे खीच के अलग कर दीए डेक्स्टोप पे तो ड्रैगिंग कालाएगी निम licked मैं से किसका प्रयोग आइकन के द्वारा computer system को command भेजने के लिए किया जाता है देखो दो ही प्रकार के interface होता है एक GUI होता है एक कौन सा होता है CLI होता है command line interface जो DOS में होता है, UNIX में होता है निम्लेकित में किसका प्रयोग icon के द्वारा computer system को command भेजने के लिए किया जाता है इसमें बताएए क्या होगा कमांड किसमें भेजा जाता है गलत आप लोग समझ रहे हो यहां बोला निमलिखित में से किसका प्रयोग जो आइकन जब आपको आइकन चीजे दिखती है तो इसका मतलब वह GUI है तो जब हम आइकन पर क्लिक करते हैं तो वह आइकन किसको विंडो ही होगा यहां पर GUI होगा कमांड नहीं होगा क्योंकि जब आइकन दिख रहा है तो आइकन का मतलब ही हुआ कि GUI आपके सिस्टम में है अगला Windows user interface निमलिखित में से क्या काल आता है Windows user interface निमलिखित में से क्या काल आता है CUI GUI यूजर इंटरफेस को कितने भागों में विभाजित किया गया है जल्दी से बताईए बोला ना Windows Explore user interface को कितने भागों में विभाजित किया गया है तो दो भागों में विभाजित किया गया है आइं आपके समेश्टर में computer and computer programming था तो आप क्या हमसे पूछना चाहते हैं वह तो बताएं branch कौन सी है ये बताइए अगला क्या है the windows operating system would be a failure without a क्या windows operating system interface के बिना एक विफलता होगी किसके बिना the windows operating system would be a failure without a scanner modern mouse webcam mechanical branch है the form आपने फिल कर दिया है कि चलिए सी आ रहा है mouse दोको the windows operating system would be a failure without a किसके इंटरफेस के दौरा mouse बिना माउस के हम operating system नहीं चला सकते हैं किसी तरह से बिना चुहे के अपरेटिंग सिस्टम नहीं चल सकता है आपका सी होगा विच ब्रांड अफ कंप्यूटर फर्स्ट यूज दा कंबिनेशन अफ जी यू आइड माउस टुगेदर एक साथ किसने कौन सा ब्रांड का कंप्यूटर था जो इसने दोनों को एक साथ निकाला आईबियम ने बैबेच कंप्यूटर ने या मैकेन टोष ने या माउस विंडोज ने किसने सबसे पहले जी यू आई के साथ माउस इंबेडेड निकाला था आईबियम नहीं होगा मैशिन टोष होगा मैशिन टोष सी होगा देखिए उसमें आपका जो माना गया था डिप्लोमा के बारे में जिक्र किया गया था ठीक है तो डिप्लोमा इन सियस या एसी बोला गया था तो जहां तक ये है कि बीटेग वालों को भी लिया गया अगर आप mechanical से हैं और आपने computer as a subject पढ़ा है one year तक ठीक है क्योंकि एक जगह ये भी था कि अगर आपके विशय में कहीं भर किसी भी graduation डिगरी में आपके एक साव तक computer as a subject रहा है तब भी आप eligible हो तो आप eligible हो उससे टेंसर ना लो a small pictorial representation of software on the screen is called tool map logos icon जो software install करते हो तो उसका एक आजाता है ना बनके उसको क्या कहते है आइकन कहते हैं क्या कहते हैं आइकन कहते हैं लोगो नहीं कहते हैं यार icon कहते हैं उसको computer के भास हम लोगो हो हम जानते हैं उसका logo है लेकिन उसको logo computer की भास हमें नहीं icon बोलते हैं उसको उन्चास windows operating system has कितने मानक main जो icon होते हैं मानक icon ऐसे तो बहुत होते हैं मानक icon कितने होते हैं बताईए सर मेरा कंप्यूटर के मार्प सीट में कुछ अल्फाबेट्स गलत है क्या डॉक्मेंट वेरिफिकस हुगँ प्रोब्लम होगी नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा क्या अल्फाबेट्स गलत है बर मुझे बताईएगा इसमें चार मानक होते है ठीक है मानक जो अगर आइकन बोला जाए तो चार मानक होंगे डॉकुमेंट पहला दूसरा जो होता है एक बार आप दिखा दीजिएगा उसके बाद से मैं कुछ बता हुआँगे एप्लिकेशन टूल बार और तीसरा यह हो गया चौथा आपका मीनू बार यह मेन होते हैं आइकन बस मतलब इनको मानक आइकन बोला जाता तो चार होते हैं लास्ट कोशन विंडोस सिस्टम में किसी फाइल का नाम बदलने की प्रक्रिया का वड़ान अच्छी तरह से निम्न मेंसे कौन सा विकल्प करता है फाइल आइकन पर डबल क्लिक करें फाइल आइकन पर राइड क्लिक करें और कॉपी विकल्प को चुनें फाइल आइकन पर लेफ्ट क्लिक करें और रीनेम विकल्प को चुनें फाइल आइकन पर राइड क्लिक करें और रीनेम विकल्प को चुनें क्या इसमें सही होगा इसका अंसर बताइए बोला विंडोस सिस्टम में किसी फाइल का नाम बदलने की प्रक्रिया का बड़ाँ अच्छी तरह से निम्निमेंज से कौन सा विकल्ब करता है तो फाइल आइकन पर राइट क्लिक करेंगे रिनेम विकल्ब को चुनेंगे ये सही होगा बाकी आपके फाइल आइकन पर लेफ्ट क्लिक करने से नहीं होगा फाइल आइकन पर राइट क्लिक करें और कॉपी विकल्ब को चुने से नाम नहीं बदलने वाला डबल क्लिक से भी नहीं होने वाला open हो जाएगी फाइल तो D आपका सही होगा अब ये आपके 50 question पूरे हो गए कुछ छूटा तो नहीं था इसमें 50 ही थे ना बीच में कुछ skip तो नहीं हुआ है हाँ चलिए 50 आपके questions पूरे हो गए है एक दो एक्स्टा करा दें अभी जीन्स की आपकी class स्टार्ट हो जाएगी PDF किस नाम से है PDF देखिए PDF तो ये आपको कल Windows के नाम से मिलेंगी बाकी class practice 1 practice 2 practice 3 के नाम से मिला है कल जो है हम लोग word को और excels को पढ़ेंगे राम राम लवीजी चलिए पहला question आपके screen पर है इसका answer comment करिए क्या सही उत्तर होगा इसको सही क्रम में आपको लगाना है बोला है कि Windows 7 में Windows 7 में एक फोल्डर बनाने के लिए नेमने चर्णो को सही क्रम में वस्थित करें पहला है taskbar file explorer आईकन पर क्लिक करें या टैप करो home tab पर new folder बटन पर क्लिक करें या टैप करें जहां पर आप folder बनाना चाहते हैं वो drive या folder खोलें खाली जगा पर enterprise अथवा टैप करें चैनित नए folder नाम के साथ एक नए नाम लिखें आपको क्रम बताना है कि सबसे पहले क्या काम करेंगे इसका answer बताईए क्या सही होगा सबसे पहले काम कौन सा आप करेंगे इसका answer बताईए ए होगा सबसे पहला आपको क्या करना पड़ेगा सबसे पहला काम यह वाला करोगे सी वाला बोला जहां पर आप folder बनाना चाहते हैं कि आपको क्या करना है folder बनाना है तो जिस place पर आप folder बनाओगे वहाँ पर आप folder बनाना चाहते हैं वो drive या फोल्डर खोने तो सबसे पहला step होगा C, option में देखो ठीके, option में देखो कोई C से step होगा या और कोई चोगा पहले taskbar पर file explorer आइकन पर क्लिक करें पहला option क्या होगा A होगा C नहीं होगा पहले A होगा क्यूंकि file explorer चाहे window explorer जब open करोगे तो वहीं पर आपका क्या दिखता है drive दिखते हैं उन drive से आप जा सकते हो कहाँ पर जिस drive में आपको folder बनाना हो तो पहले A दूसरे नंबर पर C तो दूसरे नंबर पर C कहाँ पर A और C यहाँ है A और C यहाँ है बाकी option cancel हो जाएगा अगला क्या है अगला आप क्या करोगे कि home tab पर new folder बटन पर क्लिक करें जो उपर आता है वहाँ पर new folder आता है उस पर करके आप new folder बना सकते हो तो B option पहले होगा ठीक है 1, 2 और यह तीसरे नंबर पर होगा B वाला तो B option कौन सा यहाँ पर है इसमें नहीं है तो यह answer सही हो जाएगा A, C, B, E उसके बाद से चैनित नहीं folder का नाम करोगे फिर इंटर मार दोगे यह option last में मतलब D आपका last में होना चाहिए हाँ एकदम exam की खोपड़ी में छेद कर देना चलिए एक बार सी air कर दे सभी लोग session को like जरूर करें यहाँ पर answer क्या होगा C, answer correct होगा पहले taskbar पर जो taskbar होता है नीचे ठीक है जो नीचे होता है और यहाँ start button होता है यहाँ file explorer खोलोगे उसके बाद से जिस drive में folder बनाना होगा उसको open करोगे see उसके बाद से क्या करोगे उपर बार में आता है new folder home वाला जो होता है उस पर new folder टिक करोगे नया बन जाएगा उसका नाम करोगे enter मारोगे folder बनके तयार होगया तुक्का कैसे लगा है अब पता चलेगा बताएंगे उसको तुक्का लगाने का काम कैसे करेंगे Windows Explorer में निमलिखित में से किसमे चेंज आइकन व्यू सामिल होता है बताइए जब Windows Explorer जैसे दब पीसी होता है न आपका desktop पे आइकन होता है PC वाला ठीक है उसको जब open करोगे तो आपका Explorer खुलता है और Explorer खुलता है उसमें home होता है व्यू होता है शेयर होता है तो जब view बटन पे जाओगे तो वहां क्या होता है आपका होगा व्यू होगा वो उसको क्या बोलेंगे वो सब क्या है आपके डी डी आरा है मिनाक्ष मिनाक्षी जी प्रिया जी प्रतिभा जी सभी कांसर डी आरा घंसयाम जी स्विटी जी सभी कांसर डी है सभी लोग कंजूजी ना करो एक बार सेहर जरूर कर दो तो यहां मीनू बार में एक फोटो से आपको दिखाऊंगा, यह फोटो आपको clear हो रहा होगा, यहाँ देखो, यह फोटो देखो, जब आप खोलोगे, फाइल एक्स्प्लोरर तो यह QCASES वाला आएगा, QCASES वाला, यह आपके क्या होता है, यह navigation pen होता है, क्या बोलते हैं, को navigation pen बोलते हैं, navigation pen, आप किसी भी जगा पर जा सकते हो, नविगेट कर सकते हो, इसके लिए होता है, ठीक है, यहाँ देखो view में जाओगे, तो medium icon, small icon, list, detail, ऐसे आपके change हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ देखो navigation pen दिया हुआ है, यह navigation, इसको क्या बोलेंगे, यही आपका क्या ह होता है, menu होता है, क्या होता है, menu होता है, उपर अपका क्या होता है, title बार होता है, ठीक है, और यह क्या होता है, यह जो होगा, यह होता है, address बार, क्या होता है, address बार होता है, ठीक है, अरे 65,000 के अप्रोक्स फॉर्म है कितनी बार एक ही चीज आप लोग पूछते हो चलो इसका अंसर बताईए क्या करेक्ट होगा विंडो के किस हिस्से में forward और backward बटन है मिनू बार में, title बार में navigation pen में या address बार में किस में forward और backward बटन होते हैं c होगा इसका answer क्या होगा third का answer क्या होगा merit जो मैंने पहले बताया आपको merit जो पहले सभी की एक बनेगी उसके बाद सभी की typing होगी उसके बाद से अलग-अलग merit बनेगी b answer होगा, b होगा चलो, देखते हैं कितने लोग सही होते हैं इसमें forward और backward जो बटन होता है वो address bar के पास होता है अभी मैं दिखा रहा हूँ address bar के पास होता है देखो अभी यह figure था यह देखो, यहाँ पे क्या है? यह forward है, यह backward है यहाँ पे ऐसे arrow बना होता है तो यह address bar है ना पूरा उसी वाले में होता है यह पूरे को address bar बोलते हैं यह पूरे पैनल को तो उसी में यह forward और backward होता है वही पूछ रहा है कि कहां पे होता है तो यह menu bar में नहीं कहां गया address bar में होता है किस में होता? address bar में D आपका correct होगा अगला question कभी system खोल के देख भी लिया करो Windows 10 में जब आप desktop पर this PC जो this PC का icon होता है पर दाया क्लिक करते हैं तब कितने विकल pop-up menu में आते हैं जैसे दाया करेंगे क्लिक करेंगे तो आपके पास pop-up menu खोल के आएगा उस pop-up menu में कितने होंगे? इसका अंसर वदा एक क्या होगा? बी आंसर होगा साथ खुल के आते हैं तुशार जी बहुत बहुत धन्यवाद चलिए अभी देखते हैं क्या सही होगा? कितने icon खुल के आपके सामने आते हैं? नहीं पता? देखो जब आप windows 10 में जब आप desktop पे 10 PC, the PC पे option क्लिक करते हैं तो आपके सामने 10 खुल के आते हैं इंडोस 10 जिसके पास होगा तब PC पे क्लिक करना राइट क्लिक करोगे तो जो डाइलाउग बॉक्स करके आएगा उसमें 10 सीजे आएंगी दिखा दें अरे यहां पर कहा से दिखा दें है नहीं साथ देखो हाई है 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 लाएं है लाएं है देखो यह रहा दिस पीसी पर करोगे यह दिख रहा है कि देखो यहाँ देखो जब ऐसे दिखाने लगए तो कम कोश्चन्स हो पाएंगे एक ओपेन दूसरा पिन टू क्यूक एसे मैनेज पिन टू स्टार्ट मैप नेटवर्क डिवाइस डिसकनेट नेटवर्क क्रियेट सॉटकर डिलीट रिनेम और प्रोपर्टी तो कितने होगा एक दो त 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 10 टोटल 10 आपके आएंगे अगर दिस PC पर आप राइट क्लिक करोगे साथ नहीं होगा दस होगा देखो मैंने ओपेन किया है यहाँ पर स्क्रीन सॉट लिया है PC का चलिए जल्दी से बताइए यह सही है साथ नहीं होगा आप लोग करेक्ट कर लीजेगा विंडोस 10 की बात कर रहा है विंडोस 10 की बात जब विंडोस एप्लिकेशन को न्यूनिकरित किया जाता है तो यह विंडोस ओपरेटिंग सिस्टम के डैस पर एक छोटा आइकन के रूप में प्रकट होता है कहाँ मीनू बार में, टास्क बार में, टैटल बार में या स्क्रॉल बार में कहाँ पर होता है ऐसा बताइए इसका आंसर बताइए पांच नंबर कुश्चन जब हम विंडोस डालते हैं तो विंडोस का एक आइकन जो है छोटा सा बनके आता है कहाँ पर आता है बनके, बहुत बढ़िया जो नीचे आपका टास्क बार होता है तो यहाँ पर देखे होगे ऐसे विंडोस का आइकन बनके आता है तो वही इसको क्या बोलते हैं, टास्क बार बोलते हैं, जो नीचे होता है, उसको क्या बोलते हैं, टास्क बार बोलते हैं, यह देखो, यह फिगर देखो, यह टास्क बार है, यहाँ पर दोखो Windows बन के आता है, यहाँ पर, क्या आता है, Windows बन के आता है, इसमें आप देख सकत कुछ लोगों के इंगलेस में कुछ डिफॉल्ट रूप से विंडोस में उपयोग करता द्वारा बनाई सभी फाइलों को कहा संग्रहित किया जाता जो भी फाइल अगर आप बना रहे हो चाहे वर्ड की चाहे किसी की भी जब उसको कंट्रोल एस दवाओगे सेव करने के लिए तो वह कहां पर जाके सेव होगा जल्दी से बताईए और एक बार सेर जरूर करिए बताईए इसका अंसर क्या होगा अब एक दिन है तो किसी का तो त्याग करना पड़ेगा आपको यदवनसी जी रोहित जी हाँ पेपर ऑनलाइन होगा बी आंसर होगा इसका आंसर पताईए डिफॉल्ट रूप से जब विंडोस में कोई भी फाइल कहां सेव होगी माई फाइल में माई डॉकुमेंट्स लोकल ड्राइब डेक्स्टॉप किस भी होती है बहुत बढ़िया डॉकुमेंट्स सी आ रहा है सभी का किसी का बी है किसी का सी आरा सीक नहीं होगा लोकल ड्राइब कहां से आ जाएगी जब तक आप चूज नहीं करोगे कि कहां आपको सेव करना है पर्टिकुलर फोल्डर पे तो बाई डिफॉल्ट वो पहले आपका माई डॉकुमेंट ही खुलता है भी आपका करेक्ट होगा आपको अलग से होता है जैसे आपने कई सारे टैब खोल लिए तो कैसे हर एक टैब पर जाओगा उसके लिए सौटकट की क्या होगा जल्दी से बताओ क्या होगा एक बार सभी लोग से इटर जरूर करिए और लाइक जितने लोग लाइक हो वो लाइफ हो वो लोग लाइक नहीं किये हैं तो कंजूसीन करो भाई पैसा तो लगता नहीं है गुड इवनिंग निश्री जी प्रतिवा जी का अंसर सी है मुनिश जी का अंसर डी एस और निगेटिव मार्किंग है नहीं है चलिए किसके किसके साथ जाती हुई है कि सभी एक ही दिन दोनों पेपर पड़ गया है बच्चों का यह आएगा कंट्रोल प्लस टैब अंकित कुमार जी कंट्रोल प्लस टैब के साथ जा रहे हैं एकदम सही है कंट्रोल प्लस टैब से जो भी आप खुले विंडोज होगा अगर रेप्टॉप के साब में हो कंट्रोल टैब दबाओ स्विच करेगा क्या होगा हर एक टैब आपको बन के आ जाएगा उस पे जिस पे जाना होगा आप जा सकते हैं ठीके Alt प्लस सिफ्ट से क्या होता है Language चेंज करते होंगे आप लोग आप लोग टैपिंग करते होगे तो Alt सिफ्ट दबाते हो तो English Hindi चेंज होता है तो Alt सिफ्ट से होता है ठीके चलो आपका साथ है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कॉश्चन पे देखते हैं Windows 8 में Desktop पर नया फोल्डर बनाने का सौट कुंजी क्या है बताइए आठ में चाहिए किसी में ऐसा नहीं आठ ही में होगा वो बहुत आपको Confuse करने के लिए पूछा है Desktop पर अगर कोई नया फोल्डर बनाना आ तो उसके लिए सौट कट की क्या होगा जल्दी से बताइए उसके लिए सौट कट की क्या होगा A आएगा A आएगा B आएगा यहाँ तो कंट्रोल सिफ्ट N आया बाकी option देखलो N नहीं है N का मतलब ही new होता है तो यह new कंट्रोल सिफ्ट N दबाव गए तो desktop पे new folder बन जाएगा कंट्रोल सिफ्ट F के लिए change कर दोगे क्या font font change करने के लिए होता है change font change font कंट्रोल सिफ्ट के लिए कंट्रोल सिफ्ट के लिए यह word में MS word में MS office में word जब खोलोगे उसमें यह count करता है कितने word है कंट्रोल सिफ्ट जी करोगे तो यह count वाला आ जाएगा कितने pages है कितने word है कितने आपकी line है यह सब बताएगा ठीक है और browser में यह browser में क्या होगा यह browser में find का काम करता है एक तरह से find यह search वह सकते हो control alt t का मतलब क्या होता है control alt t का मतलब होगा कि आप word में MS word में क्या करोगे कहीं भी यह sign लगाना होता है न टीम वाला इस टीम के sign को लगाने के साथ किसी के साथ लगा सकते है मालो किसी company का नाम लिखे परिक्षा प्लस ठीक अब इस पर टीम लगाना है उपर देखे होगे टीम लगता है तो यह टीम ट्रेडमार्क लगाने के लिए क्या लग कर सकते हो control alt प्लस t करोगे तो टीम लग जाएगा उपर समझ गए एक बार सिहर करो जब समझ गए तो answer क्या होगा इसका एक correct होगा नया folder के लिए control shift N होगा अगला है Windows 7 में screen saver को बदलने के लिए निम्न चर्णो को सही करम में विस्थित करिए सबसे पहले क्या करेंगे साथ में आपको screen saver बदलना है तो बोला है appearance and personalization स्रेणी को चुनेंगे start menu से control panel खोलेंगे personalization area से change screen saver चुनेंगे ok पर click करेंगे screen saver select करेंगे पहला क्या होगा सबसे पहला क्या करोगे सबसे पहला करोगे B start menu से control panel खोलोगे उसमें से क्या करोगे A choose करोगे appearance and personalization स्रेणी चूज करोगे उसके बाद से कहां जाओगे personalization area से change screen saver चुनोगे ठीक है तो क्या क्या हो गया B A C B A C आपको मिलना चाहिए क्यूं चलो तो किसमें है B A C B A C इसमें भी है B A C उसमें भी है और इसमें इसमें नहीं है उसके बाद से क्या करेंगे screen saver को select करेंगे फिर OK बटन दबाएंगे तो E और D होगा option B आपका सही होगा यह नहीं सही होगा अगला question है Windows 7 में जब आप desktop पर right click करते हैं जब 7 पर right click करोगे तो pop-up menu में sort by आता है न कि कैसे जो भी desktop के icon है उसको sort कैसे करना चाहते हो date से, name से, size से तो उसमें विकल्प को सामिल नहीं करता है कौन सा विकल्प नहीं होता है name, size, item type या author name कौन सा नहीं होता है, बताइए ए नहीं होता है जब आप desktop पर right click करोगे तो वहाँ पर आता है sort by मतलब पूरे desktop के icon वो कैसे sort करना चाहते हो D होगा, D होगा, चलिए coolest अंकित जी, D दे रहा है गौरब जी, घंस्याम जी, A दे रहा है D, author name नहीं होता है, आर, click करके देखना है यह सब, यहाँ पर क्या क्या होता है name होता है, size होता है item होता है item type, और क्या होता है date modify होता है, मतलब date के according भी आप set कर सकते हो कौन सा folder नहीं बनाया हो यह होता है, author नहीं होता है, यह दियान रखना D correct होगा यह नहीं यह तो होता है नाम से size से item से कैसा है उस सब को आप sort कर सकते हो File Fragmentation का मतलब है कि एक File जब तक यह D fragment नहीं है वेर्थ है सुकुचित किया गया है RAM non-contiguous अस्थानों में संग्रहित है डिस्क में non-contiguous अस्थानों में संग्रहित है जो आपकी Fragmentation File होती है वो कहां होती है इसी के लिए D fragmentation किया जाता है जल्दी से बताईए यह किसमें होता है हम disk D fragment करते हैं तो disk होता है तो इसका मतलब जो fragmentation होगा वो कहां होगा disk में होगा इसमें क्या होगा कि जो मालो यह आपकी disk है यह space है मालो space है आपके disk के जो भी space यह है एक space मालो यह disk का space है अब कोई भी file आपका कोई यहां पढ़ा है कोई यहां पढ़ा है कोई यहां पढ़ा है कोई यहां फाइल पढ़ी है कोई यहां कोई यहां ऐसे पढ़ी है मतलब randomness पढ़ा है तो इसमें क्या होगा किसी file को system को read करने के लिए s time जादे लगता है क्या लगता है s time जादे लगता है increase हो जाता है इसलिए आप समय समय पर अपने system को कोई भी चीज open करना है कोई भी file तो उसको defragment किया करो defragment किर दिया करो जब defragment कर दोगे यह utility software होता है आपके windows में इससे क्या होगा कि सभी फाइले एक विवस्थित क्रम में आ जाएंगी एक hierarchical order में आ जाएंगी जिस order में उनको रखा जाएगा उस order में यह फाइले arrange हो जाएंगी तो ठीक है जिसके जैसे तो यहाँ पर assist time जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा कम हो जाएगा समझ गए प्रिष्ट भूमी छवी को बदलने के लिए सही क्रम में निम्न चर्णों को वेवस्थित करे प्रिष्ट भूमी छवी मतलब background पीछे का background बदलना है desktop को खाली जगां पर right click करें window के निचले बाइं कोने में desktop प्रिष्ट भूमी विकल पर क्लिक करें personalized चुनें किसी एक pictures पर क्लिक करें save button पर क्लिक करें क्या होगा तो सबसे पहले क्या करोगे सबसे पहले कौन सा option चूज करोगे सबसे पहले करोगे desktop की खाली जगा पर right click करोगे जैसे right click करोगे तो वहाँ पे क्या आएगा आपका वहाँ पे personalized आएगा उसको चुनोगे A और C होना चाहिए A, C इसमें नहीं है A, C इसमें नहीं इसमें नहीं है तो answer B आपका सही हो जाएगा फिर window के निचले बाये कोने पर desktop प्रिस्ट भूमी होगा set background वाला उसको choose करोगे desktop background उसके बास D number पर किसी एक pictures को select करोगे और उस पर save button दबा दोगे तो पीछे का background आपका change हो जाएगा तो A, C, D, B, A, C, B, D आपका option सही होगा 13 number है नीचे वे चरण दिये गये हैं जो windows 7 के operating system में आपके password को set या बदलने में मदद करते हैं अनुपलब चरणों में से एक विकल्प को पाचाने जो नीचे दिए गये चरण तीन में प्रस्न चिन को बदल देगा आपको बताना है या दिया है आपको क्या क्या करना है लेकिन एक जो थाड़ है वो step गायब कर दिया गया तो वही आपसे पूछा है कि क्या होगा अभी option में दिखाऊंगा बोला click the start button and then click control panel start button पर करो उसके बाद से control panel पर जाओ control panel क्लिक करने के बाद user account and family safety को open करो जब control panel खोलते हो तो control panel में यहाँ धेर सारे आ जाते ठीके? यहाँ पर install, uninstall वाला आ जाएगा ऐसे सभी के बने होते हैं उस पर click करोगे तो user accounts and family वाले पर वहाँ पर आप चूज क्या करोगे? then choose change your windows password उसके बाद से क्या करोगे? वही third option आपसे पूछ रहा है तो यहाँ option है choose insert password choose create a password your account or change your password choose reset password choose remove password तो क्या choose करोगे? choose करोगे create password of your account और change करना है तो change password यह choose करेंगे तो यहाँ पर third में क्या होगा? choose password में choose new password या create a new password वह वाला करेंगे फिर हम password को type करेंगे फिर ask, retype, then same password and confirm new password box type a hint, remind your password and click the create password button आपका password बन जाएगा तो इसका answer b correct होगा अगला है windows 10 में तारीक समय बदलने के लिए सही क्रम में चर्णों को व्यस्थित करें एक बार share सभी लोग करें windows 10 के तारीक को बदलना है तो क्या करोगे? सबसे पहला समायोजित तारीक समय चुने screen के निचले दाई और समय पर right click करें एक दम पहला step I होगा नीचे जो आपका task बार होता है यहाँ पर देखे होगे तो time देखाता है यहाँ पर जब right click करोगे तो date और time change हो जाएगा तो B option सबसे पहले होना चाहिए B option सबसे पहले किस किस option में है B option किस में सबसे पहले है ठीक है इसमें है इसमें है बाकी तीन option में है उसके बाद से क्या करोगे समयोजित तारिक और समय चुनेंगे B के बाद A होना चाहिए उसके बाद से क्या करेंगे आपका जो setting pop up window आएगा उसे बाई और दिनांग और समय टैप चुनेंगे उसमें आपका जो pop up window आएगा तो उसमें date और time का टैप चुनेंगे समय दर्ज करें और change कर दें यह करोगे या change तारिक समय के अंतरगत change पर click करें सही बात है तो उसके बाद से क्या करोगे e पर होना चाहिए मलब change तारिक और समय के अंतरगत change पर click करें उसके बाद समय दर्ज करें और change दबा दें तो यह आपका set हो जाएगा b, a, c, e, d हो जाएगा c option होगा पहले b, फिर a उसके बाद से c करोगे उसके बाद से e करोगे, फिर d पर कर दोगे, change दबाया होगे तो change हो जाएगा आपका अगला question है इनमें से कौन सा power विकल्प नहीं है, जब आप power बटन पर click करते हो तो उसमें से कौन सा आपका नहीं है यह है set down यह है slip यह है hibernate यह log out, इसमें से कौन सा power विकल्प नहीं है power विकल्प log out नहीं है बाकी आपके power विकल्प है d आपका correct हो जाएगा 16 number question आपके desktop का एक special area जो आपके सब ही चलने वाले प्रोग्राम और उनके windows पर नजर रखता है, लगतार अपने चलने वाले प्रोग्राम के लिए icon दिखाने के लिए खुद को update करता है कौन होता है, control panel, task bar, windows explorer ये title bar जो भी आप desktop में special area होता है, जो आपके सभी चलने वाले प्रोग्राम तो चलने वाले आपके desktop पे जो भी प्रोग्राम होगा तो वो यहाँ पे task bar में क्या होता है so होता है, वो क्या होता है task bar में so होता है option B सही होगा इसका अगला question है निमलिखित बारों में से कौन सा word processor में right interface का भाग नहीं है किसमें? word processor में menu bar, tool bar formula bar, title bar तो word processor में formula bar नहीं होता है ये ध्यान रखना ये कहां होता है, excel में होता है worksheet वाले में होता है formula bar, word processor में नहीं होता है बाकी menu bar होता है tool bar जो उपर होता है title bar जिसमें title लिखे होते है जो document का नाम लिखते हो title bar होता है तो इसका क्या हो जाएगा? C आपका होगा, ये नहीं होता है अगला है, ये देखो ऐसा कुछ दिखता है आपको ऐसा कुछ दिखेगा यहाँ देखो, ये quick access होता है tool bar होता है, quick access ये आपका title bar हो गया ठीक है? ये पूरे groups होते हैं एक एक क्या होगे? groups होगे, इन पूरे को ribbon काते हैं पूरे को क्या काते है? ribbon काते हैं और एक एक part जी, इसमें font का एक group हो गया, paragraph का group हो गया style का group हो गया ये आपके क्या हो गए? menu हो गए क्या हो गए? menu होते हैं home, insert, page layout ये सब होते हैं ये होते हैं, अगला question Microsoft Windows उपयोग करता को रिक्त अस्थान सहित सम्पृत्यों को तक file नाम type करने की सुविधा देता है कितने digit तक, कितने तक आप file का नाम type कर सकते हो जल्दी से बताईए देखो, minimum एक और maximum 255 तक आप इस पेस रिक तक स्थान के साथ भी 255 तक किसी भी file का नाम कर सकते हो उससे ज़्यादे नहीं word 255 वर्ड तक A होगा Libra office करा दे अब इतना समय कहा है किस तरह का प्रकम Libra office आपका पूछेगा नहीं MS office ही पूछेगा सलेबस में आपके साथ साथ दिया है MS office office जो दिया है वो पढ़ो न का है किस तरह का प्रकम छोटे file बनाता है जिसका internet पर अस्थानांतरण्टी वो होता है छोटा file किस से होता है compression से, fragmentation से, encapsulation से उप्यूक्त मैं से कोई नहीं encapsulation जो होता है न ये UPS का एक concept है UPS long edge जब पढ़ोगे जैसे C++ और Java में जो UPS होता है उसमें encapsulation आता है encapsulation मतलब capsule, capsule का मतलब हो गया capsule के अंदर हम पढ़ते हैं class के बारे में Java और C++ में class के बारे में पढ़ते हैं और इस class के अंदर ही हमारे variables, function इन सब को क्या करते हैं define करते हैं इन सब को define करते हैं तो इसको हम किसी भी variable या function को हम directly assess नहीं करते हैं हम एक class के माध्यम से assess करते हैं इसी को encapsulation करते हैं capsule के अंदर data होना है ठीक है उसी को करते है regresion fragmentation मैंने आपको बता दिया compression क्या होगा कि file को compress किया जाता है उसके size को reduce किया जाता हैं ठीक है तो यह होगा जब भी हमें किसी बड़ी फाइल को कहीं भेजना होता है नेट के थूरू तो उसको कमप्रेस करते हैं हाँ SS-Modify चलो यहां आ जाओ ऑुеня। स्रूइन फाइल एकस्टेंशन और इमार का फूल फॉर्म क्या है जल्दी से बताईए हैं इसे अमार का फूल फॉर्म क्या हो rocket Adaptive Multi Adaptive Multi Rate ये क्या है? ये Audio Extension एक File होती AMR उसका Full Form Adaptive Multi Rate है C Option Correct होगा Binary File के लिए कौन सा File Extension प्रियोग किया जाता है? .bak, .bat, .bf, .bin जल्दी से बनाईए क्या होगा इसका आंसर? एक बार सभी लोग जोरदार तरीके से Share कर दें Session को ये मैंने Strategy बता रखिए दुर्गेश जी आप पर इक्षा प्लस पे जाईए और Computer की Strategy देखिए कि किस पे आप 15 प्लस तक आप Score कर सकते हैं Computer में .bin होगा D Answer आ रहा है Pin to Z सभी का Bin आ रहा है तो एकदम सही है Binary, BIN से ही होता है Binary ठीक है Binary फाइल का Extension यही है नहीं पढ़के जाओगे तभी भी दिमाग काम करेगा कि Bin ही होगा Binary के लिए BAK क्या होता है? BAK किस के लिए होता है? .BAK किस के लिए होता है? BAK फाइल किस के लिए होगा? जल्दी से बता हो Back Backup A Copy File ठीक है? यह Backup फाइल की Copy बनाने जब बनाते हैं तो उसको .BAK होता है Backup फाइल की जब उसकी Copy बनाते हैं तो Backup फाइल होता है .BAT किस के लिए होता है? बता हो यह Batch फाइल होता है यह Batch फाइल होता है DOS Operating System में Command Execute करने के लिए Command Execute करने के लिए यह Batch फाइल होता है DOC मतलब MS-DOS Operating System में .BAKF क्या होता है? यह आपका Backup फाइल होता है यह Backup फाइल का Extension होता है और यह Backup फाइल के Copy का Extension होता है यह दियान रखना हाँ तो यह बिन जो होगा binary file का extension होता है यह आपके file का मैंने बता दिया निमलिकित में से कौन सा file नाम extension इंगित करता है कि file किसी अन्ने file की backup copy है किसी अन्ने file की backup copy के लिए कौन सा बताएगा .bak जो बताएगा वो backup के copy को बताएगा ठीक है एक बर share करो 100 पार हो जाएगा एकदम जोड़दार तरीके से share करिए डी आपका correct होगा अगला question .bac.doc.html किसके उधारन है extension के domains के database के protocol के तो यह सब पहला चुका है यह नहीं होता है domains ऐसे नहीं होते है .com होता है .in होता है .uk होता है .org होता है यह domain होते है ठीक है domain name system अब extension है यह क्या है file के extension होते हैं यह क्या होता है file का extension होता यह आपका correct होगा चलिए बहुत बढ़िया साधना जी पौनेश जी बहतरीन आगे आते हैं तुम लोग को बोलें share करने के लिए तुम लोग कम कर देते हो वाह 24 नंबर question निमलखित में से कौन सा image file extension नहीं है jpg, gif, png and wab अब इसके full form भी लिखते जाओ यह भी पूछता है इसके full form भी पूछेगा आपसे कौन सा image file extension नहीं है jpg का full form भी बताते जाओ joint photography export group ठीक है joint photography export group joint photography export group gif का full form क्या होगा gif का full form क्या होगा जल्दी से बताइए graphic interchange format ok png का full form क्या होगा portable नेटवर्क ग्राफिक्स wav का full form क्या होगा wave audio file format ठीक है और यह क्या है जब audio आगया इसका मतलब यह audio file format है ना कि image का file format है तो दी इसका आपका answer correct हो जाएगा अगला question pdf का पूर्ण रूप क्या होता है pdf का पूर्ण रूप क्या होता है जल्दी से बताइए पूर्ण रूप क्या होता है पूर्टेबल document format काउंसा option होगा पूर्टेबल डॉक्मेंट format option d correct होगा option d भी नहीं पूर्टेबल डॉक्मेंट फाइल है यह फाइल नहीं होता है format होता है इससे confused हो जाओग एक्जाम में बहुत बढ़िया चलिए एक बार सभी लोग सेयर करें डेड़ सोपर आप पहुचाना है आज आ जाईए alignment बटन किस पर होता है status बार पे formatting टूल बार में standard टूल बार में या इन में से कोई नहीं जो alignment होता है वो किस में होता है लेफ्ट एलाइंगमेंट, राइट एलाइंगमेंट, सेंटर एलाइंगमेंट, जस्टिफाई, यह सब कहां पर होता है, तो यह होता है, फॉर्मेटिंग टूल बार में, किसमें, उसको क्या कहते हैं, क्योंकि वो फॉर्मेट करते हैं, किसी चीज को सुधारना, अलंकृत करन ठीक है सजाना उसी को फॉर्मेटिंग कहते हैं तो वह क्या होगा फॉर्मेटिंग टूल बार में थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो कुश्चन आसानी से कर ले जाओगे यहां आते हैं MS Word 2007 में undo redo इसे इस siete वो कितने बार परियोंक कर सकते हो ?200 बार ?300 बार ?500 बार या 100 बार ? 100 कितनी बार तक वो redo हो सकता है ? maior कितनी बार तक undo हो सकता है ? जल्दी से बता हो क्या होगा इसका answer 100 होगा 100 answer होगा 100 बार हम उसको undo या redo कर सकते हैं 300 बार नहीं redu निमलिखित द्वारा किया जाता है reduce किस कि Shotcut की द्वारा किया जाएगा बताओ Ctrl Z, Ctrl Y undo होता है इसके द्वारा Ctrl Y के द्वारा redo होता है बी आपका सही होगा Ctrl Z से Undo होता है Ctrl Z से Undo होता है Ctrl Y से Redo होता है ठीक है तो answer B आपका correct होगा computer में reboot करने के लिए या task manager खोलने के लिए या shutdown करने के लिए कौन सा command दिया जाता है Ctrl R delete shift STRL shift STRL कोई फोई नहीं होता है Ctrl shift delete Ctrl R shift Ctrl Alt Tab कौन सा आप लोग reboot करने के लिए करते हैं use जल्दी से बताईए ये मैंने एक बार करा भी रखा है आप लोगो को क्या होगा Ctrl Alt delete करोगे task manager reboot भी हो जाएगा सब कुछ open हो जाता है Ctrl Alt delete से अच्छा आगे आते हैं Windows के लिए Google Chrome web browser में एक नया tab खोलने के लिए Chrome browser में जब नया tab खोलने के लिए कौन सा shortcut यूज करोगे Art N Ctrl T Art Ctrl T Art Ctrl T मैंने बता है किस के लिए होता है TM के लिए होता है ठीक है या Art T क्या करोगे तो इसमें option B सही होगा Ctrl T के साथ हम करेंगे दबाएंगे तो browser में नया tab खुल जाएगा क्या खुल जाएगा नया tab खुल जाएगा B सही होगा A नहीं B Ctrl T से नया tab खुलेगा B होगा सबी लोग गलत जा रहे हो Art T नहीं होगा Ctrl T होगा दबाएकर देखना आज फाइल खोलने के लिए shortcut क्या है अगर कोई फाइल पहले से आप save कियो उसको open करना है तो कैसे करोगे Art के साथ O या Ctrl के साथ हो Ctrl के साथ Ctrl O से open होता है Ctrl S से save होता है Ctrl X से क्या होता है Cut होता है C से copy होता है V से paste होता है ये तो है General साथ U से underline होता है B से bold होता है और I से italic होता है ये सब general चीज़े हैं जो याद रखो अगली कुशन है Match करना है Ctrl B क्या होगा Bold होगा Make a text bold Ctrl U underline Ctrl P print करने के लिए Shift F3 क्या करेगा Change case of later मतलब upper case Lower case में किसी later को बदलना है छोटे और बड़े later में तो उसके लिए Shift F3 दबाएंगे तो देखो A का 4th A का 4th B का नहीं A का 3rd A का 3rd B का 4th C का 2nd और D का 1st Option C correct होगा C correct होगा समझ गया अगला question Print menu प्रदर्शित करने के लिए क्या होगा Tab P Shift P Alt P Ctrl P Confusing के लिए question बना दिया गया है जल्दी से बताइए Dependr जी क्या suggestion मांग रहे हैं इसके बाद मांगेगा एक बार share आप सभी लोग कर दें प्रतिवाजी इस concept DR है बहुत बढ़े है Ctrl P से हम क्या करते हैं किसी भी फाइल को Print command देते हैं Ctrl P होगा Text को Elective बनाने के लिए मलब italic बनाने के लिए क्या कौन सा होगा Ctrl I होगा Use underline ठीक है मैंने बता ही दिया था Ctrl T किसमें Browser में नया Tab खोलने के लिए Ctrl L Ctrl P Print करने के लिए तो italic के लिए Ctrl I हो जाएगा Windows Explorer में File Explorer को खोलने के लिए shortcut की कौन सी है जब File Explorer Direct आप कैसे खोल सकते हो Windows प्लस E Windows प्लस W मत्तब विंडोस की जो Windows की होती है आपके ऐसे उसको प्लस E के साथ या W के साथ या O के साथ या Ctrl प्लस O के साथ File Explorer कैसे ओपन होगा जल्दी से बताएं कमेंट करके क्या इसका correct answer होगा E होगा Windows के साथ E जब करोगे तो आपका क्या हो जाएगा File Explorer खुलेगा Windows के साथ W करोगे तो क्या करोगे इसका प्रियोग सेटिंग को ढूडने के लिए किया जाता है इसका प्रियोग सेटिंग को ढूडने के लिए किया जाता है सेटिंग को सर्च करने के लिए किया जाता है ठीके सेटिंग को सर्च के लिए होता है इसका जाने का ओपन फाइल करने के लिए होता है इसका कुछ नहीं होता है किसी डॉकुमेंट में इंसर्ट हाइपर लिंक डायलोग बॉक्स को परदर्शित करने का सॉटकट की कौन सा है मैंने पहले भी बता रहा है कि कंट्रोल एच से आप क्या कर सकते हो हाइपर लिंक बना सकते हो और किसी टेक्स्ट में अगर हाइपर लिंक लगाना है ठीके मान लोग कोई भी परिक्षा प्लस लिखा है यह टेक्स्ट लिखाना इसको सलेक्ट करो यहाँ से ठीके और इसपे कंट्रोल प्लस एच दबा दो और इसपे कोई लिंक लगा दो तो यह हाइपर टेक्स्ट हो जाता है क्या इसको बोलते हैं हाइपर टेक्स्ट बोलते हैं इसमें हाइपर लिंक लग गया ना तो हाइपर टेक्स्ट का लाता है तो कंट्रोल एच होगा L से left alignment होता है ठिक, आ जाओ ईसे, सौरी, सौरी, सौरी,страी, सॉरी, सौरी control H नहीं होगा control H नहीं होगा क्या होगा, control K होता है control H नहीं, control K होता है ठीक है Ctrl K होता है यह ध्यान रखना Hyperlink के लिए Ctrl H किसके लिए होता है Go to Replace Find and Replace के लिए Find and Replace के लिए Ctrl H जो Box बनके आ जाता है ऐसे ठीक है एक से बार होता है जिसको आप Find करो और जिसको Replace करना चाहते है और Replace कर दो यह आ गया Ctrl K होगा यहां shortcut कुंजी Alt Enter किसके लिए प्रियोक किया जाता है एक प्रोग्राम से दूसरे तक जाने के लिए चैनित आइटम की प्रपर्टी देखने के लिए अलग विंडो में नया टैब खोलने के लिए सिस्टम का बल पुरुवक सट डाउन करने के लिए नहीं सट डाउन के लिए आल्ट F4 यूज होता है इसके लिए आल्ट प्लस F4 यूज होता है उस पे भी आपको मांगता है कि पहले आप सभी फाइल क्लोज कर लें फिर आप बंद कर सकते हैं तुम लोग कंजूसी कर रहे हो share नहीं कर रहे हो share करो एक बार सभी लोग तो यहाँ क्या होगा यह आप किसी भी कोई भी फाइल चूज करना चाहे फोल्डर चूज करना उस पे आल्ट के साथ एंटर दबा देना तो क्या हैगा प्रोपर्टी वाला डैलाफ बॉक्स आ जाएगा तो उसके बारे में बताएगा प्रोपर्टी बताएगा उसकी ठीक है उसकी प्रोपर्टी बताता है चैनित आइटम की प्रोपर्टी बताएगा बी अगला कुश्चन एक विंडोस की कीबोर्ड पर कौन सा बटन की चल रहे प्रोग्राम के सहायता प्रिष्ठी मतलब help page को खोलता है जो भी आप प्रोग्राम open कियो हो जो भी application open कियो हो किस से आप help ले सकते हो help dialogue box किस से खुल के आता है तो f1 से खुल कर आता है किस से आता है f1 से समझ गए f1 से आपका help बटन खुल के आता है f2 से क्या होता है f2 से किसी का rename कर सकते हो किसी भी चीज़ का rename कर सकते हो f10 से क्या होगा देखो f10 जो होगा आपका जो भी program open कियो हो उसमें activate active जो होगा एक तरह से बोल सकतो active menu वार सो करेगा जो active menu होगा जो भी application कुरे f10 दबाए तो जिस menu बे होगे उसको दिखाएगा ये active menu है f11 क्या होता है f11 क्या roll क्या होगा इसका अंसर बताई है f11 ये f f11 का बताओ run command नहीं run command कहा खुलता है f12 से वो तो windows से run command जो होता है run window जो होती है वो तो windows windows प्लस r से खुलता है ठीक है f11 कभी कभी boot operation में use होता है किसी किसी system में depend करता है f11, f12 ठीक है f11, f12 boot operation में use होने वाले है फूल स्क्रीन पे भी होता है चलो तो फूल स्क्रीन और boot operation पे भी use होता है चलो नेक्स्ट ये क्या है ये देखें ये क्या है जल्दी से बताईए ये दिख रहा है ये कैसा dialogue box है ये dialogue box कौन सा dialogue box है इसको क्या बोलते है f12 save के लिए होता है और booting के लिए भी होता है जब खुल जाएगा तो save जब आप कोई नया windows डालना है तो f11 किसी किसी में सिस्टम में f11 किसी में f12 ऐसे काम करता है find and replace बहुत बढ़िया ये क्या है find and replace है text को ढूणना select किये गए text को delete करने के लिए text को ढूणने में text को ढूणने और बदलने में option d ہوगा ढूणने और बदलने में होता है अगले कुश्चन पर आते हैं विंडोज रन सर्च बॉक्स के माध्यम से माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट एप्लिकेशन को खोलने के लिए निमलखित में से कौन सा निस्पाधन योग फाइलों का पुरियोग किया जाता है मतलब रन कमांड में PowerPoint presentation खोलना है तो क्या कमांड ये जल्दी से बताओ जब विंडों के साथ wandos बटन के साथ न दबाओगे तो एक रनकमांड आपके आदग समन के आ जाएगा कि डारेक्ट आपका PowerPoint प्रिजेंटेशन खुल जाए जल्दी से बताइए डालोगे पावर P&T क्या डालोगे पावर P&T ये भी डालोगे तभी भी खुल जाएगा डाट ये अक्सी भी लगा दूगे तभी भी खुल जाएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता है पावर P&T से खुलेगा ये ओप्शन सही होगा अगला है इनमें से कौन सा एक MS Office का वैद एक्स्टेंशन नहीं है MS Office का वैद एक्स्टेंशन एको ओफिस के कुछ कुछन इसमें है बाकी कल Office और Excel दोनों साथ रहेंगे जल्दी से बताइए इसमें से कौन सा MS Office ओफिस बोला है किसी particular पर नहीं बात किया है DOCX यह होता है .POT टेंप्लेट जो होता है यह मैंने पढ़ाया है पढ़ाते वक्त टेंप्लेट किसमें PPT का जो टेंप्लेट होता है उसका एक्स्टेंशन .POT होता है XLSM जो होता था यह 2007 में एक तरह से इसको क्या बोल सकते हो Macro Enable Worksheet Extension है यह Macro Enable Worksheet Extension है इससे फाइल अगर सेव करतो हो XLSM से यह 2007 से उपर जितने भी वर्जन है ठीक है यह 2007 में होता था वह XLS तो होता ही था तो XLSM मतलब कि आप 2007 से उपर भी अपग्रेड वाले वर्जन में भी उस फाइल को असानी से ओपेन कर सकते हो ठीक है पी पी टी अल जो होता है यह वैड नहीं है बाकी सब MS Office के बैद Extension है वैलिड Extension है लेकिन यह नहीं Option D Option D आपका गलत Extension है प्रिंट होने पर आपका प्रलेक डॉकुमेंट कैसा दिखेगा यह पहले ही देखने के लिए जिस विंडू को खोला जा सकता है उसे कहा जाता है प्रिंट प्रिव्यू प्रिंटर विंडो प्रिंट डेमो प्रिंट विवर प्रिंट से पहले उसे देखने के लिए कि हमारा डॉकुमेंट कैसे प्रिंट होगा जब Control P दबाते हो न तो वो दिखता है ठीक है वहाँ पे तो एक दिखता है तो वो आप अपने डेश्टॉप पे ही अपने laptop पे देख सकते हो कि किसा दिखेगा उसके लिए क्या option होता है print preview होता है यह form में भी आप जब online form आप लोग भरते हो तो आता है कि आप स्कॉलर सी भर रहे हो चाया form भर कि प्रिंट प्रिवू करके देख लो कि आपका form कैसा दिखेगा उसके बाद से फाइनल सम्मिट मारो ठीक है तो यह होगा option 43 नंबर कोश्चन मल्टी मीडिया सॉफ्ट्वेयर समनेता समलित नहीं करते हैं क्या वाट डॉकुमेंट ध्व मल्टी मीडिया में डॉकुमेंट्स नहीं यूज होते हैं लेकिन डॉकुमेंट्स यूज नहीं होते हैं इनका यूज नहीं होता अगला कोश्चन है spread seat के visualization के लिए निम्न में से कौन सा उप current नहीं है जो spread seat होती है जो Excel की spread seat होती है उसके visualization के लिए कौन सा उसमें नहीं सामिल होता mail merger mail merger जो होता है एक साथ कई लोगों को mail भेजने के लिए ये आपके MS Word में होता है किसमें होता है MS Word में यह Excel sheet में नहीं होता है बाकी आपके होते हैं लक्ष की तलाज छटाई इसको sorting बोलते हैं इंग्लिस में होता है Goal Analysis, Goal Seeking इसको बोलते हैं हिंदी में भला ही नहीं समझ पाओगे Goal Seeking Process एक होता है ठीक है? बाकी What If Analysis यह होता है अगला कुश्चन है सिर्षक टाइटल केस के मामले में प्रतेक अक्षर अपर केस में कनवर्ट किया जाता है एक वाक में हर सब्द कैपिटल किया जाता है वाक के सुरुवात में प्रतेक सब्द को कैपिटल किया जाता है lower case और uppercase इसी के भी प्रीत में बदला किया जाता है बताइए इसमें क्या होगा देखो टाइटल केस में जब टाइटल के केस में जाते हैं तो जो भी वार्ड लिखेंगे हम ठीक है मालनों मैंने लिखा वार्ड तो डबलू कैपिटल होगा बाकी यह होगा डॉकुमेंट लिखा तो डी कैपिटल होगा बाकी सब आपके स्मॉल होगे तो एक वाक के हर सब्द कैपिटल किया जाएगा एक वाक में हर सब्द कैपिटल किया जाएगा या क्या होगा किका आंसर होगा इसका सुरुवाती सी वाला प्रतियक प्रतेक सब्द का कैप्टल किया जाएगा मतलब जो भी शुरुवात होगा उसको पहला प्रतेकि केंस की चाहिए दोकिया सुरुमे में क्या हो गया है जैनब को जल्दी से बताईए इसका आंसर क्या होगा जूम करें क्या है एमेस वर्ड दो आजार साथ की निमलिखिस सौटकट कुंजियों पर विचार कीजिये कंट्रोल शिफ्ट ये एरो लगा है चैनित फॉंट को एक बढ़ाता है कंट्रोल डिलीट करसर की दाई और किसे सब्दो को मिटाता है कंट्रोल इ रेखा तथा चैनित सब्दो टेक्स्ट को स्क्रीन के केंदर पर सरेखित करता है कंट्रोल अल लिंक इंसर्ट करता है तो अभी आप लोगों ने पढ़के आया इसमें से गलत आपको छाटना है कौन सा गलत होगा गलत छाटना है कौन सा सही है इन में से कौन सा सही है सही चानना है तो सही एक दो तीन है यह तो नहीं होता है Ctrl L नहीं Ctrl K से Link Insert होता है Ctrl L से Left Alignment होता है तो एक दो तीन आपका सही है एक दो तीन आपका कहा है यहाँ पर C Ctrl E से रेखा तथा चैनित सब्दों का Text की Screen के केंदर पर सरेखित करना होता है केंदर में ले जाए जाए तो Ctrl E का इस्तमाल करते है ठीक है और Shift के लिए Change Font जो है Increase करता है अब दस वाली क्लास बस आप क्यों होने वाली Run Command में Dialog Box में Command Microsoft One Unpub क्रमादेश Application Program आरम कर देगा जो Run Command होता है उसमें क्या डालोगे कि आपका MS Word Open हो जाएगा बताईए Word Open करने के लिए PowerPoint का तो बता दिये थे Word Open के लिए क्या Command डालोगे जल्दी से बताईए बहुत बढ़िया ये जन्नल कोश्चन कई बार पूछा गया है इसके लिए हम लोग Win Word डालते है Win Word, .exe या Win Word कुछ भी डाल दो चलेगा B option correct होगा निम्न में से कौन सी MS Word की अंतर निहित सुविधा नहीं है लाइव स्ट्रीम स्पेल टेक सब्द कोश अनुवाद इसमें बताईए क्या किसकी सुविधा नहीं है MS Word की सुविधा नहीं है spell check होगा कि सब्द कोश होगा जो थ्रेसर होता है जिसमें मिनिंग साब के Word आते हैं या अनुवाद होगा या लाइव स्ट्रीम होगा तो लाइव स्ट्रीम कहा मिलता भाई साब Word में लाइव स्ट्रीम थोड़ी मिलता है ये आपका गलत होगा बाकी spell checking dictionary वाला पूरा प्रोसेस यहां आता है ये क्या होगा मेरा सिस्टम में error क्यों आ गया आप सभी को वीडियो दिखाई दे रही है एक बार कमेंट से बताए आप सभी को वीडियो दिखाई दे रही है अगला कोश्चन है निमलिखित में से कौन सा खंड विचे section break का प्रकार नहीं है section break का प्रकार नहीं है last question हाँ दिख रहा है चलिए बहुत बढ़िया मेरे screen पर नहीं आ रहा है कोई बात नहीं आप लोग के comment दिख रहे है screen गाए मेरी निमलखित में से कौन सा खंड विचे सेक्षन ब्रेक का प्रकार नहीं है ओड पेज, नेक्स्ट पेज, कॉलम या इवेन पेज सेक्षन ब्रेक का कौन सा प्रकार नहीं है देखो यह सब सेक्षन ब्रेक के इसे हैं odd page next page even page column नहीं है C आपका नहीं है section break का जब हम page को break करते हैं उस section में जब जाएंगे even page में करना चाते है odd में करना चाते है next page तो इस type से होता है तो ये आपका C column नहीं होता है section break में ठीक है C आपका तो ये रहे हैं 50 कल हम लोग अगर आपके धेड़ सारे windows खुले हो ठीक है तो हम कैसे switch करेंगे कि shortcut की से तो alt tab से करेंगे कैसे करेंगे alt tab से अगर किसी browser के अंदर धेड़ सारे tab open हो तो browser में tab switching कैसे करेंगे browser में tab जो switch करते हैं वो किसे करते हैं control plus tab से करते हैं तो जो question था उसको देख लीजिएगा वो साइध windows switch पूछ रहा था और मैंने browser switch के लिए बताया था आवाज नहीं आ रही है चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपने बताया था आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है जैराम जी की विने चौहान जी रादे रादे जन्नत जी फैजल जी चलिए आप लोग के support का बहुत बहुत धन्यवाद और ऐसे ही हमारा भी support आप लोग को मिलता रहेगा बस आप अपना प्यार ऐसे बनाए रखें जैराम जी की आ रही है यहां आते हैं अगले question पे अब हमारा word शुरू होता है देखते ही कितना आप लोगों को knowledge है क्योंकि आप को typing भी करना है चाहे हो high quote वाले हो चाहे ASI वाले हो तो word तो चलाई ही होगे चलाई हो तो देखते ही कितना knowledge आपके पास है which among the following method is used to insert clip part in MS word MS word में clip part में क्या insert किया जाता add picture command, insert object command, insert file command, insert picture command क्या करते हैं जल्दी से बताईए क्या correct होगा इसका answer है मन जी खुश रहे हैं, मस्त रहे हैं, स्वस्त रहे हैं अनुवाग जी का answer, डी आ रहा है आ रहा है, सब कुछ चलिए, बहुत बढ़िया सभी लोग एक बार share जरूर कर दें संख्या बलाज 200 पार होना चाहिए चलिए तो क्या होगा, insert clip art में MS word में हम क्या insert करते हैं insert हम लोग picture करते हैं क्या करते हैं, insert picture command होगा add picture मत मार देना, गलत हो जाओगे D option correct होगा, D वाले एकदम सत्य होगे देखो, यह होता है यहाँ पर जब जाओगे, किस में होता है insert यह भी आप से पूछ सकता है कि insert जो होगा, वो किस में आपका home के बाद insert होता है, यहाँ पर type होता है उसी में यहाँ पर clip art होता है, देख रहे हो picture के बगर में clip art होता है यहाँ पर करोगे, तो pictures हम insert कर सकते है इसमें कुछ आपके generally picture होते हैं icons होते हैं, उनको हम insert कर सकते हैं तो D आपका correct होगा अगला question है इसका answer बताइए Microsoft Word 12H के सभी अक्षरों को अपर case के अक्षरों में बदलने के लिए, निम्न में से किसका उपयोग किया जा सकता है अगर कोई भी later लिखा है आपको सबको अपर case में बदलना है तो आप कैसे करोगे जल्दी से बताइए सभी समगरी चुने और so hide बटन पर क्लिक करें नहीं, सभी समगरी का chain करें और control x दबाएं नहीं है तो cut हो जाएगा सभी समगरी का chain करें और control u दबाएं, यह underline हो जाएगा control a दबाएं मतलब सभी select हो जाएगी font menu में change case सूची में अपर case विकल्प चुने ठीक है font menu में जाके change case सूची में अपर विकल्प चुने तो आपका सभी अपर case में हो जाएगा बहुत ही बढ़ी है, सभी का draw का D आ रहा है घंस्याम जी, हमन्त जी मुनिस बिटकॉाइन जी D आंसर दे रहे है, मौमद फैजल जी D आंसर दे रहे है, प्रभाव मिस्रा जी D आंसर दे रहे है कविता जी का आंसर D है, निसी जी का आंसर D है, अनुराग जी का भी D ही आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया सभी लोगों ने काम किया है D ही होगा, यह कुछ आपको ऐसा दिखेगा, कुछ ऐसा दिखेगा देखो, यहाँ पे जब lower case, upper case आता है, इस पर जैसे drop down भी click करोगे, तो इस खुलके आएगा, upper case में करना चाते हो, lower case में करना चाते हो, किस में जिसमें भी करना होगा, वो आप कर सकते हो, अगले question पर आते हैं, राम, राम, विवेक जी, अगला question है, which amount the following method can be used to write, align a text, alignment से question पूछ रहा है, अगर alignment आपको अगर right में करना हो, तो कौन सा आफ shortcut की अपनाएंगे, control I से मैंने बताया था, italic हो जाता है, ठीक है, Z से undo हो जाता है, J से क्या होता है, justify होता है, क्या होता है, justify हो जाता है, क्या alignment है, बीच बीच में एक दम ऐसे हो जाएगा, पूरा, वो justify होता है, right से क्या होगा, right alignment होगा, option D आपका correct होगा, शुरुआज से D ही D मिल ला है, आज D ही D मारो, चलिए, तो सभी लोग एक बार like भी कर दो भाई, कंजूसी मत करो, live जितने हो, like में जरूर बदलो, the feature date fills up form, etc automatically with preset values, ठीक है, इस card क्या होता है, जो भी आपका form होता है, automatic fill हो जाता है, कभी कभी आप देखते होगे, कभी कोई चीज, mail में जाओ, चाहे कहीं भी registration करते हो, तो automatic आपका mail जो होता है, कभी fill की होगे, तो वो आ जाता है, आपका password आ जाता है, कहीं भी, जैसे form home होत होता है, तो automatic आता चला जाता है, बस आपको इंटर मारना होता है, तो वो किस feature के कारण होता है, autofill, instant fill, filler, या fill up, जल्दी से बताईए, यह होगा, यह होगा, यह होगा, यह होगा, बहुत बढ़े हैं, सभी का answer, यह आ रहा है, गौरव, एश्वर, घंश्याम, प्रतिक्षा, तुलसीदास, कपिल जी, मुनीज जी, सभी लोगों ने यह answer दिया, बहुत ही बढ़े हैं, बैतरीन, यह होगा, autofill से क्या होता है, automatic अपना भर जाता है, देखो, यह example है, instant fill का क्या होता है, जब हम तुरंत fill करेंगे, ठीक है, मालो form आपके सामने आया, उसमें हम name डाल ला है, अपना email डाल ला है, date of birth डाल ला है, तो वो हो गया instant fill, filler क्या होता है, filler में आपका ऐसा कुछ लिखा होता है, जिसमें कुछ भी लिखा रहेगा, जिसका अर्थ नहीं मिकलेगा, कोई भी ऐसी जैसे demo website पर चले जाओगे, website wordpress चाहिए, किसी का जो demo आता है, word में कुछ word का अगर demo लिखके आएगा, ठीक, तो उसमें जो भी word लिखा रहेगा, उसका कोई meaning नहीं होगा, उल्टे सिधे arrange होते हैं, ठीक, एक तरह से बोल सकते हो, वो demo होता है, नहीं नहीं, आपका नामी नहीं समझ में आ रहा है, क्या लिखा गया है, तो मैं कैसे बताऊं, आप हमारे दुसमन नहीं भाई, कोई यहां भी मेरा दुसमन नहीं है, आप अपना नाम दो लिख दीजिए, तो आपके लेकर मुझे समझ मे नहीं आ रहे है, ठीक तो यह ध्यान रखिएगा, अगला, the two ways, यहां देखे, the two type of page orientation are portrait and दूसरा क्या होता है, एक portrait होता है, दूसरा क्या होगा, राम राम गुरु जी, अच्छा, विवेक जी, राम राम, इसमें बताइए, अभी भी आपने अपना नाम नहीं लिया, आंस सभी ने आंसर यह दे रहे हैं, लेंडिस्केप होगा, बहुत बढ़े, एक portrait होता है, दूसरा क्या होता है, लेंडिस्केप मोल होता है, ठीक है, यह paper size के लिए होता है, प्रिंट होता है, paper source होता है, कितने student appear होंगे, अब तो देखो, जितने लोग का admit card आया, कितने लोग देने के लिए जाते हैं, कितने लोग नहीं, 65,000 के उपर आपके क्या है, candidate है, अब exam तो कुछ लोग छोड़ेंगे, यह ऐसा थो, यह 65 के 65 ही, appear होंगे, अच्छा, आपका 80 सिर्वास्तो नाम है, चलिए सिर्वास्तो जी, आपसे हमारी कोई दुस्मनी नहीं है, नेक्स्ट, इसका आंसर बताएं, Microsoft Word 2016 में, देखो यह कभी-कभी ऐसा लिख देता है, 2016, 2013, तो confused नहीं होना, ऐसा कुछ नहीं features होता है, वो confusion के लिए लिखता है कि, अरे आप सोचोगा, 2016 हमने पढ़ा ही नहीं, हमें तो 2007 पे पढ़ाये थे, actually maximum feature जो questions पूछा जाएगा, 2007 में भी होगा, 2016 में भी होगा, 10 में भी होगा, 680 होगा, बोला Microsoft Word 2016 में, नेमने में इसे कौन सा विकल्प एक वैद menu item नहीं है, insert, home, review या tools, कौन सा नहीं होता है, जो menu होता है, उसमें कौन सा आपका option नहीं होता है, insert होता है, home के just bugle में, review, कौन बोलाइक review नहीं होता है, भाई साब, एक बार MS office, अगर होए system तो खोल के देखो, topology की question मैंने करा दिया है, जैंजी, network के questions पढ़े हुए, आप जाएए, इसी में, जो आपका playlist बना है, network नाम से दो classes लिया है, network 1, network 2, उसमें topology से questions हैं, tool होगा, बहुत बढ़े हैं, सभी लोग tools के साथ जा रहे हैं, tools का कोई menu नहीं होता है, यह ध्यान रखना, tools का कोई भी menu नहीं होता है, अगला question है, किस work के सब्दों के बीच, रित अस्तान, space को छोड़ते हुए, केवल सब्दों को रेखांकित करने के लिए, आप Microsoft Word में क्या दबाएंगे, shortcut की, यह ध्यान रखना, underline एक अलग चीज हो गई, अगर underline की कहा जा तो यह पूरा underline करने के लिए, control U होता है, क्या होता है, control U, लेकिन यहाँ question में बोलना है आपसे, कि आपको space छोड़ना है, जैसे यह हो गया, यह छूट जाएगा, फिर यह underline, फिर यह, फिर यह underline, फिर यह छूट जाएगा, फिर यह underline, जहां जहां space होगा, वो वो छूट जाएगा, समझ रहे हो, वो वो छूट बाकी underline होगा, इस feature को enable करने के लिए, कौन सा shortcut की, अपना है जाएगा, जल्दी से बताएगे, जल्दी से बताएगे, इसका answer क्या होगा, D answer होगा, control shift U, नहीं, करके देखो, क्या control shift U काम करेगा, नहीं होगा, जैको control U से underline होता है, control shift W से आपका क्या होगा, कि space को छोड़ कर, बाकी जो letters होंगे, उनको underline करेगा, C option सही होगा, C option सही होगा, अच्छा, comment पर जादे intention ना दें, चलिए भाई साब, आपका भी बात मान लेते हैं, shortcut kunzy, combination Microsoft 2016 में, text का double underline करने के लिए क्या use होता है, double underline करना हो, तो answer क्या होगा, जल्दी से आप लोग एक बार, इसका comment करके बताएं कि क्या सही होगा, अरे ARO ARO का exam तो बोली गया, 14 तारिक से start है आपका, C is right answer, इसका बताइए, इसका correct answer बताएं क्या होगा, बी answer आ रहा है, बी आ रहा है, चलिए और देखते हैं, क्या सही होगा, तो यहाँ अगर double underline करना है, तो control shift के साथ D लगाना है, क्या लगाना है, control shift के साथ D लगाओगे, तो किसी भी आपके उसमें double underline हो जाएगा, यह ध्यान रखना, Microsoft Word जैसे कुछ अनुप्रियोग एप्लिकेशन में कारिक करते समय, अगर R tab 4 दबाने का क्या परड़ा मिलेगा, एप्लिकेशन से बाहर हो जाओगे, कुछ नहीं होगा, वर्तमान, डॉकुमेंट सेवा हो जाएगा, यह दूसरी चल रहे है, रणिंग अनुप्रियोग जो एप्लिकेशन है, उस पर स्विच कर जाओगे, जल्दी से बताएं, इसमें क्या करेक्ट होगा, एक बर सेर्ज जरूर कर दें, कि आप लोग R tab 4, अगर वर्ड आप खोले हैं, और R tab 4 दबा दिये, तो वो क्या हो जाएगी Windows, आपका बंद हो जाएगा, आप वहाँ से बाहर चले जाएंगे, ठीक है, इसलिए जब भी आपके काम होते हैं, सब क्या करते हैं, जल्दी जल्दी, चलिए, अगला question, 10 number, 10 का प्रियोग paragraph के पहल अक्षर के एक से अधिक line में फैलाने के लिए किया जाता है, बताइए, पहले अक्षर को एक से जादे line में फैलाने के लिए कौन सा, इसमें से यूज होगा, table, caps, drops, caps, या marzine, जल्दी से बताएं, इसका correct answer क्या होगा, ए होगा, चलिए, तो यहाँ पर, बोला यार, आप जब इन्यूज में देखते होगे, कोई ऐसा होता है, बड़ा सा, जादे बड़े में लिखा रहता है, जैसे times, लिख दिया, तो T बड़ा होगा, बाकी छोटे होंगे, तो उसके लिए बोला, डैस का प्रियोग paragraph के पहल, अक्षर को एक से अधिक लाइन में फाइल आने के लिए किया जाता है, तो इसको बोला जाता है, ड्रॉब कैप, क्या बोला जाता है, ड्रॉब कैप, आपको कुछ, ड्रॉब कैप आप न्यूज पेपर में चाहे कहीं भी देखोगे, तो ऐसे लिखेगा, टाइम्स, ऑफ, इंडिया, तो ऐसे में जब आपको जादे स्पेस लेना हो, तो यहाँ पर ड्रॉब कैप का यूज होता है, अगला कुश्चन, वाट इस दा सॉटकट की ओफ सेंटर एलाइन, सेलेक्टेड टेक्स, सेलेक्टेड टेस्ट के लिए, सेंटर एलाइन किस से होता है, जल्दी से बताइए, कंट्रोल सी से तो कॉपी होगा, इसे क्या होगा, इसे ही आपका सेंटर एलाइन होगा, सेंटर एलाइन इसे होगा, एफ से क्या होगा, find window खुल जाती है और H से क्या होता है find and replace वाली window खुलती है और go to वाला भी रहता है ठीक है यह control H से होता है इससे सिर्फ find वाला आएगा उपर ऐसे आपका अगर खोले हो तो यहां पर आपका find option आ जाता अगला question in MS Word you can display the find and replace dialogue box by pressing which of the following function की किस function की को दबाने से आपका क्या आ जाएगा function की में पूछ रहा है कि find and replace dialogue box आ जाएगा जल्दी से बताईए जल्दी से बताए ए आंसर आ रहा है बी आंसर आ रहा है सर इस्टोने में बाबू के लिए दोनों अलग अलग मेरिट बनेगी हाँ पहले टाइपिंग के बाद सभी मेरिट अलग बनेगी बी गुड इवनिंग दिपेंदर जी खांसर आ गया है क्लास में हमारे वाह बी आंसर दे रहे हैं चले बी आंसर दे रहे हैं सभी लोग बी होगा या आपका ए होगा ये इसमें से कंफर्म करो बी होगा या ए होगा function key से अगर find and replace वाला कर रहे हो तो f5 आपका सही होगा f5 से क्या होगा आपका find and replace का dialogue box खुल के आपके सामने आ जाएगा ठीक है f5 से control f4 से क्या होता है control f4 से आपका जो है जो भी document होगा वो कहींने कहीं save करने के लिए बंद करने से पहले save करने के लिए आएगा अगर save है तो direct आप बाहर हो जाओगे f4 से भी और control f4 से भी यहां आ जाओ in microsoft word 2013 what is the shortcut key of print preview ठीक है print preview के लिए आपका shortcut क्यों क्या होगा print preview मतलब print देने से पहले आपका कैसा दिख रहा है जो भी word document है उसके लिए आप print preview का कौन सा दोगे जल्दी से बताइए इसका answer क्या होगा हाँ क्या होगा इसमें control f2 होगा f2 जैसे दबाओगे control के साथ तो आपका print preview आ जाएगा control के साथ f2 से print preview तो shortcut की जरूर याद कर लो दो से तीन question जरूर रहेंगे shortcut की से और shortcut की कहां में जादे यूज होता है word excel the usual option of text alignment in text editor आर ठीक है text editor में usual alignment कौन सा होता है mainly आपका general center alignment होता है right होता है left होता हो justified होता है ठीक है यही alignment होते है डी option correct होगा ठीक है डी option क्या होगा correct होगा अगले question पर आएं font का आकार box खोलने के लिए किन shortcut कुंजियों का प्रयोग करते हैं बताइए font का अगर font वाला box खोलना है आपको dialogue box तो किस shortcut के कुंजी से आप करोगे और पी control पी और सिफ्ट पी या control सिफ्ट पी जल्दी से बताएं क्या correct होगा जल्दी से बताइए क्या correct होगा डी होगा सी होगा अच्छा चलो देखते हैं क्या सही होगा डी डी आ रहा है control सिफ्ट पी वाला सही होगा control सिफ्ट पी दबाओगे तो फॉंट का डायलोग बॉक्स खुल के आल जाएगा आपके सामने ठीक है यह ध्यान रगना इन Microsoft word what will the effect of control space bar on a selected portion of text किसी selected portion पे अगर हम control के साथ space bar दबाएंगे तो क्या प्रभाव पड़ेगा move the cursor to the end of the document दस्तवेच के हंत में cursor ले जाएगा moves the cursor to the beginning of the document changes case upper to lower और lower to upper case में बदल देगा यह clears are formatting on the selected text क्या होगा किसी भी text को अगर कियो और control के साथ space bar दबा दिये तो क्या होगा a option आ रहा है शौरब जी एक पर सभी लोग जोड़दार तरीके से सभी लोग share करें और जितने लोग live और like जरूर कर दें राज चोहान आंसर d दे रहे हैं किसी ने पूरा दे दिया यहां क्या होगा जैसे मान लो मैंने कुछ भी लिखा moves लिखा moves the cursor और इसको मैंने bold कर दिया ठीक है मैंने moves को bold कर दिया है suppose करो इसमें कोई formatting कर दी है थोड़ा अच्छा दिखने के लिए formatting क्या होती है अच्छे दिखने के लिए italic italic कर दूँ उसके पास से इस पूरे word को select करके मैं control के साथ space bar दबा दूँ तो जानते हो क्या होगा यह सब bold old हट जाएगा यह original format में आ जाएगा जो by default आपका font होता है कैलिबरी 11 नंबर फॉर्ण उस पर यह आ जाएगा ठीक है यह ध्यान रखना तो यह होगा clear all formatting जितनी formatting होगी उसको clear कर देगा उस रोग के अब next question पर आते हैं in ms excel 2016 what is the shortcut key launch to open dialogue box dialogue box खोलने के लिए कौन सा की होगा वैसे तो open का वैसे तो control o होता है control प्लस o लेकिन function key में कैसे करोगे function key में cancer बहुत बहुत धन्यवाद इसका answer बताइए क्या होगा ms excel 2016 में open dialogue box खोलने के लिए function key का कैसे यूज़ करेंगे कौन सा होगा बहुत बढ़िया बी जो answer दे रहे control के साथ f12 जब दबाएंगे न f12 तब हमारे पास open dialogue box खुलके आता है ठीक है open dialogue box खुलके आता कि किसको आपको open करना है f12 के साथ अगला question चलो Microsoft Word दस्तावेज में text पर लागू किया जा सकने वाला सबसे छोटा font आकार कितना है इसमें बताईए सबसे कम से कम सबसे छोटा font आकार क्या होगा सबसे छोटा font नहीं नहीं गलत गलत जा रहे हो एक तरफ से गलत जा रहे हो जो लोग d के साथ जा रहे है अच्छा जो लोग 8 के साथ जा रहे हैं जो 8 दे रहे हैं जो आपका यहाँ पे font वाला आता है न लेकिन minimum range font की जो होती है वो one होती है one use कर सकते हैं हम इसको type करके यहाँ पर one लिखेंगे तो one font में वो आ जाएगा ठीक है answer क्या होगा डी होगा ऐसे ही maximum जो 72 दिखाता है लेकिन maximum जादे होता है अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि उससे related questions है यहां आते हैं इन Microsoft Word 2013 which of the following menus देखो अभी 2016 था कहीं 2013 कर दिया तो यह सिर्फ confusion कि बच्चा सोचे रहे 2013 तो हम पड़े नहीं है ठीक है which of the following menus include insert row and column in table देखो किसी भी table में मालो यह table है ठीक है यह table है अब तुम्हें फिर से किसी row की जरूरत है यह column की जरूरत है एक extra row की जरूरत है उसको insert करने के लिए आप किस पर जाओगे या तो आप right click करके right click करके आप वहाँ से insert कर लो आता है insert row या column ठीक है या किस menu में जाकर करोगे यह आपसे पूछ रहा है तो वो कौन सा होगा design होगा insert होगा layout होगा या page layout जोगो page layout में तो अलग होता column होता है page layout में आपका अलग होगा insert में क्या मिलेगा आपको table मिलेगा अगर आपको table insert करना होगा तो आप insert menu खोलोगे तो बगल में ऐसे यहाँ पर बना होता है table उसके बासे इधर page layout वाले section होते हैं जब उस table से table को बना लोगे तो मानलो उसमें और तुम्हें row या column की जरूरत पड़ेगी तब तुम्हें कहां जाना पड़ेगा तब तुम्हें layout में जाना पड़ेगा C correct होगा C correct होगा और इस table की design करना होगा color roller करना होगा इसका border order set करना होगा तो उसके layout में एक design होता होगे देखो यहाँ पे है यह figure मैंने दिखा दिया आपको यह figure देखो यहाँ पे जैसे ही insert table पे आओगे और table पे click करोगे click करोगे तभी तो insert करोगे जो table आपके सामने बनेगी ना document में इस पर जब click करोगे mouse से तो आपके सामने यह खुल के आएगा वैसे नहीं दिखेगा तब आपके सामने layout खुल के आएगा और इस layout में आप insert कर सकते हो देखो insert left insert below insert above जो भी insert करना हो आप insert कर सकते हो यहाँ design का है चलिए अगले question पर आते हैं इसका answer बताईए क्या होगा इन PDF अच्छे से पढ़ लिया करना PDF में कुछ detail में भी चीज़े होती है इन Microsoft Word 2013 विच मेनू include table row heights to change the height of the row ठीक है अब अगर उसके height row को change करना हो तो यह किसमे होगा जल्दी से बताईए यह सब किसमे होगा जब हम table पर click करेंगे तो उसमें जो भी change करना होगा height weight में row column जो भी यह सब layout में होगा यह सब layout में होगा see ही होगा इसका answer अगला question है how will MS Word respond in case a word is immediately repeated यदि एक सब्ध तुरंद पुनारवित हो दाता है तो MS Word में किस प्रकार अनुक्रिया होगा मालो आप लिख रहे हो और दो वर्ड एक ही जैसे लिख गया तो MS Word में क्या होगा यह देखे होगे कि इसके नीचे ऐसे तरंग सी लॉक्त और यदाती लॉद ग्रेड लाइन बन जाती है जिसको कह काते है रेड लाइन बन जाती है वो लए ग्रीन वेवी लाइन अंडर रीपीटीटन वर्ड नहीं ग्रीन नहीं बनेगा रेड वेवी लाइन अंडर दर रिपीटेड वर्ड यही बनेगा बी आपका करेक्ट होगा ग्रीन लाइन इस स्पेस से बनेगा देखो क्या होगा जब जादे इस स्पेस दे दोगे यहां पर space जादे दे दिये, माल ने single space नहीं दिये, जादे दे दिये, तो green line बन जाता है, यह ध्यान लखना, बी option correct होगा इसमें, अगले question पर आते हैं, which of the following features are available in Microsoft, Microsoft में कौन कौन से feature होते हैं, check the document for spelling and grammar, यह होता है, आप कर सकते हो, header footer लगाने के लिए होता है, page number डालने के लिए होता है, protect the word document with password एकदम, आप document को protect कर सकते हो, आप जब जाओगे, कहाँ पे file वाले section में, तो वहाँ आता है, protect document, ठीक, तो वहाँ अपना, जो भी document होगा, उस पे password लगाके, कि कोई भी अगर खोले, तो password मांगे उससे, तो सभी हो सकता है, तो first, second, third, option D correct होगा, all correct होगा, अगला, what is macro, ये question हमेशा पूछा गया है, कई examों में पूछा गया, macro क्या है, तो macro क्या है, small add-on program that are installed afterwards, if you need them, ये छोटे end-on program है, मतलब add-on करने के लिए, जो आपको उनकी हो सकता पढ़ने के बाद अस्थापित किये जाते हैं, दूसरा बोला है, उच लेवल का programming भासा है, C बोला है, निम्न लेवल की programming भासा है, मतलब नीचले अस्थर का low level का, third, आपका last बोला है, small programs created in MS Word to automatic repetitive task by using VBA, ठीके, अब बताओ क्या होगा, D होगा, बहुत बढ़िया, इसमें क्या होता है, ये ध्यान रखो, मालनों macro, यहां समझो, कोई table है, किसी employee का, किसी company का data आप feed कर रहे हो, क्या क्या आया है, क्या नहीं आया है, इंपरडे basis पे कि यहां quantity है, क्या आया है, कितना rate है, total कितना हुआ, ये सब आप कर रहे हो, तो आपको ऐसे table हर एक particular किसी के लिए बना रहे हो, किसी brand के लिए, में यही सब रहे हो, quantity, rate, कितना है, total कितना हुआ, तो ये बार-बार बनाना ना पड़े, तो आप macro on कर दोगे, अपने word में, ऐसे ही Excel में भी कर सकते हो, यहाँ पर macro on कर दोगे, तो जो task एक बार कर रहे हो, वो record हो जाता है, और जब record हो जाता है, तो बार-बार उसी का एक shortcut की बना लो, वो automatic आप अपने हिसाब से बना सकते हो, उसका कोई general shortcut की नहीं होता है, आप खुद set कर सकते हो, कि आपको याद रहे, और जहाँ जहाँ ऐसे table की जरूरत पड़े, तुरंत उसको paste करते जाओ, तो आपका task क्या हो जागा, जो repetitive task है, वो कम हो जाएगा, कम समय में आप जल्द अप्लिकेशन होता है, क्या होता है, वीजुल बेसिक अप्लिकेशन फुल फॉल फॉर्म होता है, यह प्रकार का, वीजुल बेसिक अप्लिकेशन है, यह द्यान रखना, अगले question पर आते हैं, what is the smallest and largest available font on formatting toolbar, देखो यह formatting toolbar की बात कर रहा है, जो formatting toolbar होता है, उसमें font की size, कितन कि मैं कितना minimum और कितना maximum दिखाता है, अभी बात किया मैंने, जल्दी से बताएं, इसका correct answer क्या होगा, 8 और 22 प्रभाव मिश्रा जी का answer आ रहा है, 8 बातर विसाल जी का 8 बातर आ रहा है, बहुत बढ़िया चलिए, देखते हैं कौन सही होता, 8 बातर, एकदम सही हो भाई, 8 बातर जोगा, वो correct होगा, मैंने अभी बताया, minimum 8 दिखाता है, और यहां देखा हो जोगा है, तो 72 दिखाएगा आपको, ठीक है, तो यह answer सही होगा, C वाला, अगला question, what is the range of the smallest and largest font size available in the font size tool, on the formatting toolbar, ठीक है, formatting toolbar में क्या होता है, तो यह भी same question आगया, 8 से 72 होता है, same question, छोड़ो, Microsoft Word 2016 में, एक ही question को कई परकार से पूछ सकता है, यहां देखो, 2016 लिख रहे हैं, confuse करने के लिए, Microsoft Word 2016 में, तालिका में, column की new term और अधिक्तम संख्या कितनी होती है, जो word, चाहे 16 हो, चाहे 10 हो, ठीक है, चाहे 7 हो, जो use कर रहे हो, उसमें बूछा जा रहा है आपसे, कि column, जो table हम insert करते हैं, तो वहाँ पर जाओगे, तो यह खोता है, manual करने के लिए, manual table बनाने के लिए, ठीक है, तो जब manual table पर click करोगो, वैसे यह होता है, आप choose करोगे, कितने row, कितने column, एक manual पर जाओगे, तो और इसका ऐसे बना रहेगा box, और इस पर रहेगा ऐसे, तो उस पर select कर सकते हो, कितने, तो maximum इसकी range कितनी जाएगी, वही पूछ रहा है, column की maximum range कितनी जाएगी, जल्दी से बताएगे, देखो, maximum range कितनी जाएगी, maximum range जाएगी, 63, 63 column आप ले सकते हो, इससे जादे नहीं ले सकते हो, और minimum तो एक रहेगा ही रहेगा, ठीक है, minimum का एक, maximum का till set, row की बात करें, तो minimum तो एक हो सकता है, लेकिन maximum, ये नहीं पूछ सकता है, क्योंकि देखो, बहुत कम chances ये पूछे, लेकिन मैं maximum बता दू, तो 3, 2, 7, 6, 7 होता है, 3, 2, 7, 6, 7, ये maximum rows होगा, maximum rows, 32, 766 होगा, ठीक है, ये मैंने खुद निकाला है, आप निकाल सकते हो, ये range डालना उसके बाद नहीं जाएगा, आगे, कौन सा, हम लोग MS, office यूज करते हो, 10 या 7, देखो, ये मैंने screenshot भी ले लिया, जब मैंने निकाला था, तो उसका screenshot भी ले लिया, ये दोगो, इसकी maximum range 63 होगी, ठीक है, और इसकी 32,766 उसके बाद नहीं जाएगा, ये, हाँ, हमारी वीडियो खांसर भी देख रहे हैं, आजाओ, next, next आते हैं, माइक्रोसोफ्ट वर्ड में, होम टैप के तहाथ, फॉन्ट सुविधा में उपलब सबसे बड़ा फॉन्ट आकार क्या होगा, अब बताओ, मैंने वहाँ पे नहीं इसलिए बताया था, कि दिखता तो हमें टूल बार में जो है, वो मिनिममम आठ दिखता है, और यहाँ पर, और यहाँ बहत्तर दिखता है, तो का मैक्सिमम फॉन्ट साइज कितना होगा, वो बोला है, चलिए, इसका आंसर बताइए, दी होगा, धर्मेंद्र जी, सुमिच जी आंसर सी दे रहे हैं, बहुत बढ़िया सरवेज जी, बहुत अच्छा स्कोर है, दस नमबर टेस्ट दिए हैं, बहुत बैतरीन आपका स्कोर है, सलेक्षन आप लोगों के पक्के हैं, जिन बंदों के 240 से बब माक्स आ रहे हैं, एकदम निश्चिंत रहो, ठीक है, सबका सी आ रहा है, एकदम जायर सी बात है, सी करेक्ट है, मिनिममम एक होगा, मैक्सिमम 1638 होगा, फॉर्ण साइज, ये ध्यान रखना, ये कुश्चन पूछा गया है कई बार, सी करेक्ट होगा, अगला, इन MS वर्ड, by pressing which of the following की कम्बिनेशन, अब पेज ब्रेक कैन बी इंसर्टेड, किस से पेज ब्रेक कर सकते हैं, तीनी ओप्शन दिया इसमें तो, Ctrl F1, Shift Enter, या Shift F1, बताओ किस से पेज ब्रेक कर सकते हैं, एक ओप्शन छूट गया इसमें, Ctrl F1, Shift Enter, Shift F1, Ctrl Enter कर लो, ठीक है, Option D, Ctrl Enter, किस से आप, किस की वर्ड से आप पेज ब्रेक लगा सकते हैं, जल्दी से बताइए, Shift Enter नहीं, Ctrl Enter होगा, जो लाश में मैंने लिखा, Ctrl Enter लगा, जब दबाओगे, तो आपका पेज ब्रेक होगा, Ctrl Enter के साथ, पेज ब्रेक होगा, दिपेंदर जी हमसे मिलना आजाईए, लखना हो, सेक्टर आठ में आजाईए, स्वागत है आपका, अच्छा, D Option यहां खसक आया था, Ctrl Enter, 29 नंबर कोश्चन पे आते हैं, What is the shortcut key of go to menu in MS Word, सिर्फ go to menu का बताना है आपको, Go to के लिए shortcut क्या होगा, shortcut key, जल्दी से बताएं, Go to के लिए shortcut key क्या होगा, Ctrl G होगा, सिर्फ go to आएगा, कि आपको किस पेज में, go to का काम क्या होता है, ठीक है, आप कहां किस पेज में जाना चाते हैं, Go to, कहां जाना चाते हैं, तो Ctrl G आपका correct होगा, D options आई होगा, Which of the following is a default tab stop in word, जो आपका tab कहां पर जाके stop होता है, Default tab stop कहां होगा, मद्दे में, दाहिना, बाएं या दसमलो, यह कुछ भी option मने गया है, तो बताओ, आपका जो tab होता है, वो कहां जाके stop होगा, जल्दी बताओ, क्या होगा, जब आप tab शुरू करते हो, तो कहां से सुरू होता है, left side से नो, तो वहीं पर stop होता हो, वहां से आगे बढ़ता है, तो C होगा, by default, यह change भी हो सकता है, इसे आप change भी कर सकते हो, अगला question, shortcut की shift plus tab is used for, shift or tab, किस लिए use किया जाता है, move forward through the tabs, move backward through the tabs, move forward through the options, move backward through the options, shift plus tab, किसके लिए use होता है, किसके लिए use होता है, backward जाने के, विकल्प में किमाध्यम से पीछे जाने के लिए होता है, D option correct होगा, backward जाने के लिए होता है, C नहीं D होगा, D, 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 D,,, D होगा backward जाने के लिए होता है, shortcut की shift plus tab, what is the function of theおお, thasers in MS Word, इसका क्या होता है, उसका मतलब क्या होता है, MS Word में, change the word to its synonyms, सब्द को उसके परिवार्ची सब्द में बतलना, alignment of word नहीं यह नहीं होता है change in graphics in word यह भी नहीं होता है mail murder भी नहीं होता है mail murder अलग से होता है इसका काम मान लो कुछ भी है उसका अलग से कोई word आप use करना चाहते हो अपने document में इंगलीज का चाहे हिंदी का तो वो आप क्या करोगे सब्दकोस में जाओगी सब्दकोस का मतलब यह सब्दो का बंडार उसके अलग से तूसरा word जो अच्छा लगे low frequency word हो वैसा आप डाल सकते हो कि आपकी जो भी लिखे हो तो यह होगा synonyms उसका लगाने के लिए होता add करने के लिए अगले question पे आएं चलो 33 नंबर in MS word allow the user to type a text directly inside it किसमे cable में, print में, clouds में या numbers only में यह बोला है कि MS word में किसमे directly users text को लिख सकता है according to the option cable तो कुछ होता नहीं है बाई उसमे print कुछ और होता है print तो option होता है clouds क्या होता है देखो इसको धर से पूछो call outs call out मतलब अभी जब जाओगे insert करने तो कुछ ऐसे बन के आते हैं symbol यह देखो यह cartoon है यह भाई साहब है ठीक है यह कुछ बोले यह इधर कोई और है इन्होंने कुछ बोला था हम लोग ऐसे symbol करके दिखाते हैं इनको कि यह बोल ले हैं ऐसे छोटा सा यहाँ पिंग रहत था इसी को बोलते हैं call out symbol ठीक है तो इसमें आपको MS Word direct text लिखने के लिए क्या करता है सुविधा प्रदान करता है इसी को बोलते हैं C आपका correct होगा अगला यह आपके उसमें होते हैं जब shape में जाओगे shape insert shape में आओगे वहाँ होगा आपको सबस्क्रिप्ट लगाना होगा तो कैसे लगाओगे इसका अंसर बताइए सबस्क्रिप्ट लगाने के लिए क्या करोगे C होगा control shift नहीं control जो C दे रहा होगा सूपर स्क्रिप्ट लगेगा इससे सूपर स्क्रिप्ट लगेगा सबस्क्रिप्ट लगाना मतलब नीचे अगर कुछ भी लिखना हो इसके नीचे कुछ ऐसे लगाना हो तो उसके लिए control प्लस equal to के साईन से सबस्क्रिप्ट लगेगा अग control shift प्लस control shift और equal to से सूपर जगेगा जैसे यहाँ पे सूपर जगाना हो तो A होगा इसका अंजर जब सबस्क्रिप्ट आए अज सूपर इसक्रिप्ट आए तो C होगा चलिए, एक बर सबी लोग share कर दें 200 पार हो जाएगा in word you can create bullets with किसके किसके bullets बनाए जा सकते हैं word में numbers के roman numbers के all of these या letters के जल्दी से बताइए bullet किसके किसके होते हैं जब आप कोई भी चीज bullet में लिखते हो मालो कि अच्छा लगे 1, 2, 3 या आप dot dot भी कर सकते हो या alphabet से भी लिख सकते हो ठीक है तो वो सब क्या होता है सब ही होते हैं आप roman number का भी कर सकते हैं use letters का भी कर सकते हो number का भी कर सकते हो all of these हो जाएगा 36 number Microsoft word 2016 में word count में सामिल नहीं है क्या जब word count आपका होता है उसमें क्या नहीं सामिल होता है pages character ठीक है no space character with space या sentence क्या नहीं सामिल होता है देखो यह सब सामिल होता है character जब नहीं कोई space नहीं होता वो भी होता है character with space जो space के साथ character होते हैं वो भी बताता है सिर्फ sentence नहीं बताता है कि कितने sentence हैं word बताएगा ठीक है character बताएगा लेकिन sentence से नहीं बताएगा यह ध्यान रखना डी आपका क्या होगा गलत होगा इसमें कि अगले कोश्चन पर आते हैं इसमें बताओ इन माइक्रोसफ वर्ड दोजार तोर तेरा विच अप्ड़ फॉलोइंग्स हग बोला कि लिल्न है कैपल इन्सांन और प्र 2050 कांसा निंकार्ट य स्ण प्र 505 बॉल है क्लिक और इंशा इंसा क्लिक वे ऐन ऑंसा प्लिक एंशार्ण इन्न एंसार्ण गूंटेबल इन्सार्टल nos इंसाट क्लिक on the table अप बताई इसमें से कौन सा गलत है इंसाट टेबल के लिए जल्दी से बताएं अब डी अरे नहीं भाई आप जब जाओगे उस पर इंसाट टेबल पर क्लिक अनदल टेबल करोगे तो माउस से भी करसर खीज कर आप Table बना सकते हो ठीकर या Draw Table करोगे तभी भी बना सकते हो Move the Cursor करोगे बन जाएगा लेकिन पहला Select the Table नहीं होता है, Insert the Table होता है Select the table नहीं होता है Insert the Table होता है यह पहला आपका गलत है समझ गए अगले कुश्चन पर आते हैं अगर दस पेज का कोई डॉकुमेंट है और आपको सिर्फ दो और तीन पेज चाहिए प्रिंट में तो कैसे करोगे जब कंट्रोल पी दबाते हो तो वहां रेंज आता है एक तो होता है ओल का दूसरा होता है पेज रेंजिस तो पेज रेंजिस में डाल दो सिर्फ दो और तीन तो वही प्रिंट होगा ओप्शन एक करेक्ट होगा ओप्शन एक करेक्ट होगा चलो अगला एक निश्चित कॉलम की चोडाई सेट करने के लिए डैस टैब पर डैस समू में पर अपनी तालिका का chain करे आटो फिट पर क्लिक करें और निश्चित कॉलम चौणाई का chain करे डिजाईन सेल साइज ले आउट फिक्स कॉलम वेट्थ ले आउट सेल साइज पेज़ ले आउट सेल साइज क्या होगा इसमें कि जल्दी से बताएं इसमें क्या करेक्ट होगा कि अभी मैंने बताया कि यहां क्या बोला है चोड़ाई हो उसकी हाइट हो कुछ भी हो किसी भी टेबल में सेल का चाया कुछ किसी का भी कॉलम का तो उसके लिए हम ले आउट में जाते हैं ले आउट में जो सेल साइज होगा वहां पर जाएंगे तो सी ओप्षन करेक्ट होगा अगला बात्चित संचप बीवील का पूर्ण रूप क्या है बीवील का फुल फॉर्म क्या है जल्दी से बताएए बी बी अल का फुल फॉर्म क्या है जल्दी से बताएं BBL का full firm क्या होगा बी बैक लेटर होता है क्या होता है बी बैक लेटर विच अप्धा सौटकट की इस उस्टू मूब डारेक्टली तो दा बॉटम अप्धा वर्ड डॉकुमेंट किसी भी आप डॉकुमेंट पे हो ठीक है आपका कुछ भी आप यहां पे लिखे हुए हो और डारेक्ट आप नीचे आना चाते हो तो किस बटन से आओगे बताओ कंट्रोल एंड से नीचे आओगे और कंट्रोल प्लस होम से कहां जाओगे सब से उपर चले जाओगे एकदम फॉंट पे आजाओगे नहीं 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 यह नहीं होगा आल्ट एंड नहीं कंट्रोल के साथ एंड बटन दबाएंगे कंट्रोल के साथ एंड बटन दबाएंगे कंट्रोल के साथ एंड आल्ट के साथ नहीं सौटकट की वाला पीडिएफ आप लोगों ने रट नहीं रटा नहीं लग रहा है वार्त इंकलूदे सीज़ आप उटेफिक्स में अब जसको क्या बोल आ जाता है अभी मैंने बता है ता क्लिपाइट उस पहले से ही कुछ पिक्चर्स होतेये जो प्रिडीफाइट ग्राफिक्स होगा उसको insert करना है word में तो कहां से करेंगे clip art से करेंगे अगला है what is the use of drop cap feature in ms word वही फिर से drop cap का आ गया तो to drop all the capitals letters सभी capital letters को drop करने के लिए नहीं to begin a paragraph with a large drop initial capital letter paragraph की शुरुवात बड़े draft initial capital letter के साथ करने के लिए to automatically begin each paragraph with capital letter नहीं to automatically begin each paragraph with small letter नहीं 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 यहां पर पहले letter को बड़ा capital letter में लिखने के लिए drop cap का use किया जाता है 44 number question in a microsoft word if you are keeping typing the features dash features will automatically move you the next line ठीक है Microsoft word में अगर आप feature type करते रहें तो अपने आप अगली लाइनों में चला जाएगा वो क्या होता है टेक्स रेपिंग निव लाइन बॉर्डर एड्जस्मेंट यह लेफ्ट वह होता है टेक्स रेपिंग जब आप टेक्स रेपिंग कर जाते हो तो इमेज के साथ ठीक है सपोस करो क्या होगा image के साथ एक फीचर बन जाएगा आप ऐसे ऐसे लिखे फिर next line में चला जाता फिर next अपने आप जैसे उसमें लिखते रहो अब अपने आप next आउट होते हैं टेक्स ट्रेपिंग के अगले कुश्चन पर आते हैं हम दस सवेक्टेट पोर्षन आफ टेक्स इसकार किसी टेक्स का चैनित भाग कहा जाता है मालो इसने पोर्षन को मैंने सबैक कर लिया सबकिया इसको क्या कहा जाएगा computer के language में क्या कहा जाएगा जल्दी से बताईए block कहा जाएगा 45 का बहुत बढ़िया किसने answer दिया block पापा की छिपकली बहुत तेज हैं यह छिपकली जी यहां होगा block answer C आपका correct है इसको क्या कर दिया गया देखो block कर दिया गया तो यह धान रखना formula तो है नहीं function है नहीं method है नहीं तो क्या answer होगा यह option elimination से कर सकते हो अगर ऐसे आ जाए और यह exam में ऐसा question आया है Windows 10 के notepad में editing करते समय F5 की दबाने पर क्या होता है notepad की बात कर रहा है वर्तमान दिनांक और समय प्रविष्ट हो जाता है कुछ नहीं होता है notepad window refresh हो जाता है असंचिका file का जैसे जो file है file का नाम प्रविष्ट होता है क्या होगा notepad में अगर F5 की दबाओगे generally आप desktop पे हो अगर F5 दबाते हो तो क्या होता है आपका refresh होता है ठीक है लेकिन आप notepad में हो तो दिनांक और समय क्या हो जाएगा छप जाएगा आपका समझ गए दिनांक और समय क्या हो जाएगा आपका छप जाएगा अगले question पर आते हैं यह question दिख रहा है तुम लोगों को यह question दिख रहा है इतना बड़ा सा question है जल्दी से बताओ PDF कल morning में आपको मिल जाएगी कहां पर मिलेगी टेलिग्राम पर परिक्षा प्लस टेलिग्राम बोला है कौन सा statement true है MS Word के footnotes और endnotes के बारे में चलो नहीं दिख रहा है तो अब क्या किया ज़े नहीं दिख रहा है बहुत कोशिस किया उसने एक ही पेज में सब लगा दिया बहुत बड़ा question था यह question आपका computer operator में आया हुआ था कहां आया था computer operator में computer operator का जो paper हुआ था 17 में ASI के बादी जस्ट हुआ था तो उसमें आया था बोला footnotes और endnotes के बारे में सौरभ जी सेक्टर 8 हाँ कल PDF मिल जाएगा बोला footnotes और endnotes के बारे में क्या सही है बोला both footnotes and endnotes print the comment the end of the page जो footnotes और endnotes होते हैं वो comment माध्यम से page के अंतिम में लगाए जाता है बी बोला है footnotes are used to mention comment about a text at the end of the corresponding page while endnotes are used to print the comment at the end of the documents तो इसमें क्या होगा इसमें यही सही होता है देखो footnotes में और endnotes में याद रखना क्या होता है footnotes में कभी कभी lucent आप लोग पढ़ते हो तो एक single page में आपका जो भी चीजे है और कहीं star लगा देता है उस star को नीचे वो describe कर देता है कि इसका मतलब यह हुआ तो यह single page पर एक page पर यह क्या है इसका footnote है क्या कालाएगा footnotes कालाएगा अगर single page पर end में कोई चीज लिखी जाती है उस paragraph के बारे से कुछ detail चाहे कोई भी सब तो footnote कालाएगा और जब यह पूरा document आपका मालो तीन page का document है ठीक है और तीन page का document खतम हो गया तो यहाँ जो बनेगा वो सभी document के उपर के बारे में लिखा रहेगा तो इसको बोलेंगे end notes ठीक है तो यह confusion ना हो है कि footnotes और end notes सेम होता है नहीं अलग होता है पूरे document के बारे में जहां बात किया जाया और यह document के end page पर होगा और यह हर page पर आप footnote लगा सकते हो तो बी answer इसका correct होगा बाकि इसके कल PDF मिल जाएगी तो वहां से आप लोग देख लेना 48 नंबर question आपके पास which of the following are the types of alignment allow in MS word तो सभी होते हैं यह option कुछ अलग दिया है इसमें option देना चाहिए था all of the above एक होना चाहिए left align right align center justify सब होता है ठीक है आप से पूस्ता है कि justify का shortcut की क्या होता है justify के लिए अगर shortcut की कहा जाए क्या होगा किसी भी टेक्स्ट को justify करना होगा alignment में तो shortcut left और center का तो जानते हो justify का क्या होगा लगनों में sector rate आ जाओ कल्यान मंदप के पास हाँ जे होगा जे है तो justify मतलब जे जाएर सी बात है control के साथ control के साथ यह question कई बार आ चुका है तो यहाँ पर answer यह चानतों क्या होगा all होगा सभी होते हैं तो यह option नहीं दिया होगा आप इन Microsoft Word अबूष सद्लार þाइक हाइपरनेशन ओप्सण इन एविलेबर अंडर हाइपरनेशन ओप्सर्न होता है जल्दी से बता बैल साथ लहीं महतिंग में होता है यह पेज ले आउट में होता हाईपरफर नेशन किस में होता है कि पेज लेयाउट में होता हाइपर नेशन मालो कुछ लिखना है यहांसे इस चार्ट किया और यहां खतम हो रहा है ड़ी यहां आगा यहां हाइपर नेट लग जाएगा डी यहां हो जाएगा तो यह बताएगा कि इसी का पार्ट है वर्ड डबलू ओ और डी जैसे हम लोग लिखते समय जब लास्ट में जाते हैं तो नीचे हाइपर लगा के उसका जो अधूरा वर्ड होता है वह भी लिख देते हैं तो वह किसमें होता पेज लेयाउट में होता ह अगला कोश्चिन पचास नमबर और लास्ट कोश्चिन बोलाई इन एमेसवार्ड वाट इस दा हैंगिंग इंडेंटेशन हैंगिंग इंडेंटेशन क्या होता है ओप्शन है दि सेकेंड अन अल द फॉलोइंग लाइन आफ पायर ग्राफ हैज मोर इंडेंटेशन वेलू साथ हो कि मानलों आपने यहां से लाइन सुरू किया पैराग्राफ की आपने लिखा ठीक है फिर अगले जो लाइन होगी वो यहां से स्टार्ट किया पाराग्राफ के लाइए फिर से मतलब तो देखो ये क्या है ये indent हो गया और इसके नीचे की लाइने इससे अलग indent है ठीक है तो यही hanging indent काल आती है क्या कालाती है hanging indentation कालाती है जब आपके उसके एक लाइन को चोड़के बाके सभी लाइने उससे अलग indent हो और फिर दूसरा paragraph यहीं से शुरू हुआ तो same indent पे आपने सुरू किया फिर ऐसे start किया तो यही क्या का लाएगी hanging indentation का लाएगी ठीक है तो इसमें क्या सही होगा इसमें आपका पहला सही होगा the second and all the following lines of the paragraph has more indentation value the first line पहले line से जादे दूसरे line के indentation होती है समझ गये ए होगा चलिए तो यह रहें पचास question कल इसकी PDF पाने के लिए चलिए तो पढ़ लेते हैं कुछ जान लेते हैं भगवान भरोसे मार्सोसती का असिरवाद रहा तो कल questions मिल जाएंगे आप सभी को बी answer होगा चलिए millions instruction पर सेकेंड आपका क्या होगा इसका correct answer होगा तो एक बार सभी लोग जोड़दार तरीके से session को जरूर share कर दे millions instruction पर सेकेंड क्या होता है computer के speed होती है मिप्स अगले question पर आते हैं यहां पर binary से आपको किस में convert करना है octet में convert करना है binary to octet करना है इसको तो octet में convert करना मैंने बताया था जल्दी से बताओ इसका क्या correct answer होगा जिसका भी लखनाओं में है दिक्कत हो रही है आप दिये गए नंबर पे एक बार संपर्क कर लीजेगा आपको जरूर सहता मिलेगी इसका answer बताइए क्या होगा second का C होगा service जी चलिए C वाले देखते हैं दीपती जी answer C दे रहे हैं सर्वेज जी C answer दे रहे हैं और और एकदम cool mind से रहो paper एकदम आप जो पढ़े हो उससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला और एकदम ध्यान रहो कि इस बार ठीक है नोकरी ले लेनी है questions एक भी छोड़ना नहीं अगर आप 200 के 200 questions अभी strategy सर ने बताया आलोक सर ने उसे सभी लोग देख लो 200 के 200 questions आपको attempt करने अगर आपने कर लिया जिन बच्चों ने 200 questions को पढ़ लिया उनका selection पका है राजा जी पूरम तो आप opposite में है चार बाग के आसपास में है पांच को बनारसी में है चलिए इसका answer क्या होगा binary to octate करना है इसमें 3-3 का binary बनाते है न 3-3 वाले को तो 3 यह हो जाएगा फिर 3 यह हो जाएगा तीन यह हो जाएगा और उसके पास से 3 यह होगा फिर 3 यह होग कि जाएगा तो 101 क्या होता है पांश होता है क्यूंकि 100 क्या होगा binary में 4 तो 1-0-1 पांच होता है 5 किसमें दिख रहा है 5 लास्ट में इसमें दिख रहा है, वेक्यूम ट्यूब्स ट्राजिस्टर से रिप्लेस हो गया किस जन्रेशन में फोर्स जन्रेशन में फर्स जन्रेशन में सिकेंड जन्रेशन में या थर्ड जन्रेशन में जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा सी होगा बहुत बढ़ बढ़ ग्रेंशन में सानुक विप्ती जी सभी का अंसर पहाँ एप स्सेकेंड जन्येशन में अब फर्स्ट में वैक्यूम् था थाड में आपका क्या था था थाड में आपकी आए-सी आती है उसके वासे VLSI आता है very large scale integrated circuit आती है ठीक है उसके बास ultra large आता है 5th generation में ULSI ultra large scale integrated circuit अगले पे आते हैं What names has been given to the first supercomputer made in India इंडिया का पहला supercomputer किस नाम से जाना जाता है आकास के नाम से, परम के नाम से, अर्जुन के नाम से या सिधार्थ के नाम से पहली PC जो है वो सिधार्थ के नाम से जाना जाती लेकिन पहला supercomputer जो है वो परम के नाम से जाना जाता है परम supercomputer sedek ने बनवाया था sedek पूने sedek पूने ने पहला supercomputer परम बनआया था अगला question चार बिट्स के एकतरित समों को क्या कहा जाता है 4 bits is equal to the 4 bit किसके बराबर होता है यह सभी जानते है 4 bit यह option नहीं होगा 4 bit एक निबल के बराबर होता है जो 4 bits होता है वो 1 निबल के बराबर होता है यह जन्रल सा question है इसको हमेशा याद रखना इस question में कलती नहीं होना चाहिए बोला है इसमें से कौन से secondary storage device है hard disk, ram, floppy disk या compact disk इसमें से secondary storage device कौन कौन से है रवी पटेल जी चलिए निब्बल आ रहा है सभी का सभी लोग मस्त मस्त खाना खाओ कितने लोग traveling कर रहे हैं अभी अभी कितने लोग travel में है एक दिन पहले ही आप लोग को अपने जो भी आपका exam city वहाँ पहुँच जाना चाहिए था ताकि exam से पहले travel ना करें exhaust ना हो आपकी body कितने लोग पहुँच चुके हैं अपने अपने station पे, अपने city में C answer आ रहा है चलिए बहुत बढ़िया इसमें एक तीन और चार हार डिक्स सिकेंडरी है floppy डिक्स भी है रैम primary memory होती है यह क्या होती है primary होती है secondary नहीं होती है compact डिक्स है तो एक दो और चार एक दो चार किसमें है एक दो चार आपका option A में है option A correct होगा सी नहीं तीन आपका primary होता है secondary नहीं गोरकपुर जा रहे हैं आपको कल जाना है एक दिन पहले आप लोग पहुंच जाओ कोई बेवस्था बना लो कोई नात रिष्तदारी ढूंड़ो दोस्त ढूंड़ो ताकि आपको exhaust ना फीलो paper देने जाना है कूल माइंड से रहो एक HDMI टाइप A होता है port जो होते हैं टाइप A टाइप B होता है connector में कितने पीन होते हैं 18 19 25 या 20 बताइए अच्छा कल आपको जाना है सुना लिजी कहा है आपका center रिता रितु जी अच्छा आप सुबह बनारस के लिए रवाना होंगी अतीश सिंग जी ट्रेन में हैं बहुत बढ़िया चलिए आप सभी को मेरा असिरवाद है कि आप सब के सब डवल स्टार और सिंगल स्टार जरूर बने क्योंकि ये ASI में जो बच्चे हमारे यहां से परिक्षा प्लस से परिक्षा प्लस से पढ़े हैं उन सब के उमीद है कि वो सभी सलेक्ट होंगे बस आप लोग कूल माइंड से पेपर देना और सबसे बड़ी बात फर्स्ट फेस तो आप सभी के निकल जाएंगे मैक्सिमम चांसेंस है मैक्सिमम लोगों के निकल जाएंगे लेकिन सेकेंड के लिए आपको एक दम चांस नहीं मिलेगा विदिन वन मंत में आपका सब कुछ हो जाएगा अनुज जी बता रहे हैं लखना हुज जा रहे हैं और बस में हैं कि अली इगड में है डाहद में इसका अंसर बताईए क्या होगा कितने ही पोर्टस होते हैं तो स्में 19 पोर्ट होता है dmi टाइफ्ट 1 में जो केबल होता है dmi पोर्ट हेता है वह आप कुसी भी जो श्राठ टीवी आती है ना उनको तो आप किसी से भी connect कर सकते हैं अपने laptop से connect कर सकते हो camera से connect कर सकते हो उसके लिए होता है mini HDMI camera में होता है बाकी मैं आपका जो main micro HDMI होता है वो आपके इन सम्में होते हैं तो वो 19 pin का होता है HDMI port जो होता है बरिली से पयागराज बहुत बढ़िया चलिए in boolean algebra a bar a plus b का whole bar क्या होगा किसके बराबर होगा जल्दी से बताएए boolean algebra में यह किसके बराबर होता है इसको अगर हम तोड़ेंगे तो इसको लिखेंगे a into a bar मतलब यह से multiply होगा then hop का क्या होगा a bar into b bar ठीक है a bar into b bar चल्द तो यहाँ answer क्या होगा इसका यह a bar into a जो होता है वो 0 होता है boolean algebra मैंने function पढ़हा रखा है जो class देखे होंगे तो यही आपका बचेगा a bar into b bar तो यह आपका correct answer होगा a bar into b bar अगले question पे आए यह रहा parallel port usually are not used to connect parallel port किसे नहीं connect किया जाता है modem से, scanner से, printer से, cd rider से बताए किस से आपका parallel port नहीं connect होता है parallel port जो होगा वो पिछली बार पूछा था उसका figure दिखा के आज मैंने port वाला pdf जो telegram पे डाला है उसमें से सभी के figure देख लेना यह parallel port होता है उससे scanner, printer, cd rider आप क्या कर सकते हो modem नहीं कर सकते हो modem नहीं कर सकते हो ए आपका इसमें correct होगा ए correct होगा एक बर सभी लोग share जरूर कर दें कंजूसी ना करें which of the following is responsible for resembling receive packet at recipient computer निमलिखित में से कौन प्राप्त करता computer में प्राप्त packet को पुना संयोजित करने के लिए जिम्मेदार होता है IP, TCP, TCT, IP बोग या नाइज़र TCP नौर IP क्या इसमें correct होगा जो बोल ला इसमें कि which of the following is responsible for resembling receive packet at recipient computer मालो इसने data को send किया इस computer ने तो यहां पे जो receive करने वाला उसमें प्रापर तरीके से जो data आपका send हुआ है वो प्रापर receive हुआ कि नहीं यह किसकी जिम्मेदारी होती है वो TCP की होती है अगर प्रापर कोई भी segment नहीं आता तो वो acknowledgement signal भेज कर इससे मांगेगा कि आपका यह वाला miss हो गया data ठीक है तो TCP होगा यह ध्यान रखना नहीं सिर्फ B होगा B होगा D नहीं B होगा सिर्फ TCP होगा TCT लिखा है TCT कुछ नहीं होता है यहां आजाओ Internet Explorer was launching Internet Explorer कब launch किया गया था 1998, 1997, 1994, 1995 बताइए 1995 में launch हुआ था D answer correct होगा 1995 में पापा की छिपकली आपका पेपर कब है 1997 में नहीं पंचानबे में जितने भी MCQ के PDF गए है 13-14 क्लास उसको देख लीजिए जो extra PDF मैंने टेलिग्राम पे डलवाए है कल आज ports का डलवाया है उसको एक बार देख लीजिएगा कि देखने में port कैसा दिखता है बाकी question आसान आएंगे tension न लोग दम बिंदास रहो The network is overloaded with the enormous data sent by many computers within the networks The inability of network to deliver the data is tom as जब एक ही बार network में जो धेर सारे computer connect है अगर data भेजने लगते हैं तो क्या हो जाता है बहुत सारे data हो जाते हैं तो उस समय जो आपको network को data भेजने में कि कहां जाए network को inability होती है उसको क्या कहा जाता है network के अंदर बहुत से computer द्वारा भेजेगे भारी मातरा में data के अत्यधिक भार भर जाने पर network data नहीं दे पाता उसे क्या कहाते हैं प्रोपोगेशन या डेट लॉग जब धीर सार आ जाएगा तो क्या हो जाएगा traffic लग जाएगा ना trafficking लग जाता है तो जाम इसमें किसका मतलब होता है congestion का मतलब होता है सीने में congestion हो गया सीना जाम हो गया है ठीक है तो ऐसे क्या हो जाएगा network भी आपका congestion हो जाएगा जाम हो जाएगा डी नहीं पूजा जी deadlock नहीं deadlock अलग condition है deadlock process में होता है CPU में deadlock होता है जब CPU scheduling पढ़ते हैं हम लोग वहाँ deadlock अकर होता है अगर कोई process line में लगा हुआ है और उस process को time नहीं मिला तो वो deadlock condition में चला जाता है ऐसे होता है आपका भी paper कली है second shift में है अच्छा first shift वाले बहुत कम मिल ले हैं मेरे class के बाद GS की class होगी रमन सर की ठीक है which of the following option act as a barrier between local area network and the internet निम्ड में से कौन सा विकल्प local area network और internet के बीच barrier की रूप में कारे करता है SQL, Hasing, Firewall या cross server scripting वो कौन सा है जो एक barrier है local area network और internet के बीच में तो वो कौन सा होगा लेन और internet के बीच में barrier का काम करता है वो आपका firewall होता है क्या होता है firewall होता है ये ध्यान रखेगा firewall internet से आप जब लेन से आप connect होते है इंटरनेट के तुरू ठीक है तो वो firewall आपके protection का काम करता है कि कोई भी unwanted चीज आपको है system में गुस के आपका जो personal data है वो चोरी ना कर सकते है उसके लिए firewall होता है एक तरह से अगला question है disk cleanup टूल हीजे क्या है antivirus utility compression tool desktop publisher यह क्या है एक तरह से utility है utility software है disk cleanup disk cleanup क्या है utility software है क्या हुआ किसके बारे में बताना है देखो hashing जो होता है hashing जो होगा यह यहां sorting और hashing हम data को sort करने के लिए data structure में use करते हैं hashing process ठीक तो वो बड़ा चीज हो गई उस पे अभी नहीं आपको जाना है hashing मतलब यहां देखो data को sort करना और has करना वो होता है कि एक साथ data को sorting करके उसको फिर से rearrange करके रखना data structure में आप अगर data structure पढ़े होगे तो आपको पता होगा the abbreviation of जब नहीं पढ़े तो अभी दिमाग पर load मत डालो last time में the abbreviation of OSI stand for अभिशेक जी आपका first shift में है तो बंदू आप संस्था के नंबर पर एक बार अपने नंबर ड्रॉप कर दीजिएगा ताकि आप अपने बंदू जो second batch में हैं उनकी help कर सकें open system internet नहीं होता है पापा की छिपकली मैंने कई बार इस question को करा रखा है अभी भी गलत दोगे तो सही में बता रहे हैं कि क्या बता है ऐसे question करोगे binary class लगी हो यह number system मैंने पढ़ाया है detail में उसको जाके देख लीजिए CRI अरे यार तुम लोग तो गजब हो OSI मॉडल मैंने पढ़ाया था बताओ OSI मॉडल का क्या होता है इंटर कनेक्शन इसमें होगा इंटर कनेक्शन ओपेन सिस्टम इंटर कनेक्शन यह आपका सही होगा अब बाकी और कोई नहीं operational system इंटर कनेक्शन होता है OSI का फुल फ़र्म ओपेन सिस्टम इंटर कनेक्शन होता है कनेक्शन नहीं इंटरकनेक्शन ओपेन सिस्टम interconnection c o double n होगा वहाँ पर double m जहाँ लिखा है वहाँ double n होगा interconnection c नहीं होगा operational system interface नहीं होता है वो SI के साथ layer होते हैं यह सब पढ़ाया है और उसके बाद last moment मैं इसी गलती करोगे तो कैसे काम चलेगा अगले question पर आते है the removal of error form a program किसी भी program से किसी भी program से error को find करके उसको remove करना क्या कहलाएगा troubleshooting, error handling, debugging या patching जल्दी से बताओ क्योंकि error handling में सिर्फ error रूणा जाता है उसको सुद नहीं किया जाता है बोला है removal of error form a program मतलब किसी program से तुरूटी हटाने को का कहा जाता है error handling अलग चीज हो गई वो program में नहीं होता है लेकिन debugging जो एक process होता है debugging का मतलब कि आपको error ढूणना होगा फिर जब ढूण लोगे तो उसे हटाना ही क्या का लाएगा error handling का लाता है तो उसी के आएगा debugging में आता है debugging process में आता है error को identify करोगे उसे analyze करोगे क्या है फिर error की location जानोगे फिर उसे सही करोगे यह सब process क्या है debugging में आता है उसी में handling भी आ जाता है which of the following statement is true for valid email address email address के लिए कौन सा valid है कौन सा statement is true for valid email address email address are not case sensitive email address are not unique email address can have hyphen as a first character space are allowed between character in email address कौन सा email address के लिए true है space allow नहीं होता है यह जान लेकना space allow नहीं होता है email address में email address can have a hyphen as a first character नहीं पहला character hyphen नहीं रख सकते हो symbol रख सकते हो लेकिन hyphen नहीं रख सकते हो email address are not unique unique होता है एक जैसा सभी का नहीं होगा कि आप भी उसी नाम से बना लोगे email address unique होता है इसलिए जब address जालते हो email address तो बोलता है यह नाम मौझूद नहीं है यह ट्राइ कर सकते हैं तो यूनिक होता है तो इमेल एड्रेस आर नॉट के सेंस्टिव यह के सेंस्टिव नहीं होता है के सेंस्टिव मतलब अगर आपका इमेल कुछ भी हो जैसे मालोब परिक्षा प्लस परिक्षा प्लस सेंस्टिव नहीं होता है केस का कोई अंतर नहीं पड़ता है चलिए तो आपका आंसर क्या होगा यही ट्रू है 18 का प्रियोग करके पहले अक्षर को एक से अधिक लाइन में फाइल आने के लिए किया जाता है बताईए किसका प्रियोग करके टेबल का आफिस वर्ड कराया था आपको सी आंसर होगा बहुत बढ़िया ड्रॉप कैप कम से कम याद तो है तुम लोगों को कुछ लोग तो भूली जाते है ड्रॉप कैप होता है अगर कुछ भी दिखना हो तो सब पहला लेटर बड़ा हो जाएगा बाकी सब छोटे हो जाएगे न्यूस पेपर में अग्डिकतर दिखते हो गए अगला कुछन है विच ब्रांड अफ कम्प्यूटर फर्स्ट यूज़ तो कम्बिनेशन अफ जिवाई और माउस टुगेधर ये भी मैंने बताया था आपको ये कौन सा ब्रांड था इसका आंसर बतायी चाहिए कौन सा था मैसिन्टोस मैसिन्टोस, मैकेन्टोस ये आपका ब्रांड था जिसने पहले जिवाई के साथ माउस का कंबिनेशन निकाला था अरे ऐसा नहीं होना चाहिए तब तो छोड़ दो न देखो which of this is a scripting language scripting language कौन सी है इसमें से बताईए इसमें से scripting language कौन सी है बताईए scripting language कौन सी है इसमें से क्या answer आ रहा है आपके d आ रहे है side हो जाईए अभी side है बोलो तो सेसा नहीं छोड़ का चले जाए पास का लिस्क्रिप्टिंग लांग वेज है अच्छा नमस्कार रवी प्रेंका जी स्क्रिप्टिंग बता रहे हैं स्क्रिप्टिंग लांग वेज जो है आपका वो कौनसा है प्रल था सिसार्प नहीं है यह स्क्रिप्टिंग लांग वेज होती है इस new lah hindsight का मतलब जब आप इसे आप लिखो節 घुक्त लोगे तो क्या होता है इसमें इंत् पर लेंग्वेज में बाव इसके कोड लिखोगे तो यह स्क्रिप्टिंग होती है जो जोल्ड यह जोकी डॉय का टाइम सिस्ट्र मेंopp करते रखते हैं जो भी टास्क होता इनके प्रोग्राम में और दिag execute करते नाते हैं ठीक है यह runtime क्या होता है आपका परल आपका सही होगा मेरा system बहुत slow चला है चलो तपाल इसका सही होगा भी अगला question which of the following html code is not valid इसमें कौन सा html code valid नहीं है बताइए html code का मैंने pdf आपको दिया था अब तुम्हीं लोग जानो 131 लोग 137 लोग लाइव हैं और लाइव सिफ 78 है क्या मैंने किसी का खेट काट रखा है या किसी की भैंस खोल लेके आ गया हूँ मैं जल्दी से बताइए अज़र होगा बी होगा यह होगा चलो देखते हैं अज़र होगा झाल की तूत किसी की भी होगा या हूझ झाया वह हुई वगक तू नमा ख़ंदिगक समझे कौन सी फालतू की बात करना है बताइए कोई फालतू की बात हम भी कर लें इसमें आंसर आप सभी लोग क्या दे रहे हैं इसका जो बोला है कि html code नहीं valid है वो आपका कौन सा है d option जो दे रहे हैं वो लोग एकदम correct होंगे frame set column ये जो है आपका सही नहीं है 16% और 84% इसमें आपका ये आपका जो option दिया है frame set column इसके लिए यह नहीं use किया जाता है stml code is not valid यह valid नहीं है ठीक है कि पूरा-पूरा columns लिख जाता है ठीक है यह बूरा का पूरा columns लिंखा जाता यह valid नहीं है इसमें क्या है the formula बोला C3, C4, C5 has been copied from cell C7 to E7, what will the formula bar display when the cell selector is in cell E7, इसका अंसर बता हिये क्या सही होगा, बोला C3, C4, C5 has been copied from cell C7 to cell E7, what will the formula bar display when the cell selector is in cell E7, अगर ये ये C7 को, 5 को C7 cell से E7 cell में copy किया गया है, जब cell selector E7 cell में होगा, तो formula bar क्या परदर्सित करेगा, जब C7, E7 में अगर होगा selector, उसमें जाएंगे तो क्या आपका सो करेगा, इसी को copy किया गया है ना, B answer होगा, A answer होगा, C होगा, चलो, यहां देखो, बात उसमें कुछ नहीं करना, जिस cell में जाएगा, वही रूप ले लेगा, E3, E4, E5, किस में गया है, E7 वाले में गया ना, जो चीज़ यह select करके वहाँ पर जा रहा है, तो वो ऐसे ही जो cell का होगा, जो column होगा, उसके recording बदल जाएगा, E3, E4, E5, जो C था ना, यह, C3, C4, C5 था, वो E3, E4, E5 हो जाएगा, अगला question है, rdbms data is stored in, rdbms data कैसे store किया जाता है, बताएगे, rdbms data कैसे store किया जाता है, टेबल के form में, चलो, यह पता है, कोई भी data होगा, तो वो एक तरह से table में ही handle किया जाता है, तो यह सही है, table के form में होगा, अगला है, निमलिखित में से कौन सा विकल्प, निमलिखित कथनों की सत्यता को सबसे अच्छा वड़न करता है, Microsoft PowerPoint स्लाइड का orientation portrait के रूप में sit नहीं किया जा सकता, प्रिष्ट संख्या Microsoft PowerPoint presentation स्लाइड के उपरी भाग में डाली जा सकती है, इसमें से बोला है कौन सा कथन सत्य होगा, और कौन सा असत्य होगा, बताइए, Microsoft PowerPoint स्लाइड का orientation portrait के रूप में sit नहीं किया जा सकता, ऐसा थोरी यह किया जा सकता है न, तो इसलिए यह गलत हो जाएगा, उसके लेंड इसके portrait तो हम करी सकते हो, इसलिए गलत हो गया, प्रिष्ट संक्या Microsoft PowerPoint presentation स्लाइड के उपरी भाग में डाली जा सकती है, कहीं भी डाल सकते हो, उपरी नीची, कहीं भी कर सकते हो, तो पहला गलत दूसरा सही होगा, C correct होगा, राम राम, Class C IP address use bids for network ID, यह फिर पूछ लिया, Class जो C होता, A, B, C, तो C में network ID के लिए कितने bids का उपयोग किया जाता है, जल्दी से बताइए, network ID के लिए कितने bids का उपयोग किया जाता है, 24, 32, अरे नहीं, A में देखो क्या होता है, 4 octet होते हैं, 8-8 bit के 4 octet होते हैं, तो यह क्या आपका होगा, 4 octet में, जो last का होगा, वो सिर्फ क्या होगा, network होगा, वो सिर्फ network का होगा, ठीके, वो octet सिर्फ network का होगा, बाकी host का होगा, b वाले में क्या होगा, 2-2 का होगा, यह host address होगा, यह host होगा, यह network होगा, यह network होगा, c में क्या होगा, c में आपका 3 जो है, sorry, c में आपका क्या होजाएगा, एक आपका host network होगा बाकी आपके क्या हो जाएंगे बाकी आपके network address हो जाएंगे तो 8, 8, 16, 8, 3, 24 24 bit होगा option C correct होगा 24 होगा अगला the full form of PDF अभी पढ़ाया था क्या होगा portable document PDF का full form क्या होगा portable document जल्दी बताओ format ठीक है portable document format PDF का full form होता है अगला file नहीं होता है उस दिन भी तुम लोग file ही बोल रहे थे convert 110102 octel किसमें बदलना है octel में बदलना है इसको 11010 को octel में परिवर्थित करना है क्या होगा इसका octel में परिवर्थन करो क्या होगा कैसे करना है octel में परिवर्थन octel में परिवर्थन कैसे होगा देखो 33 bits बोला था में था मना थीन बिट इसको ले लो आगे के 3 bits बनाने के लिए यहां 0 कर लो तो 010 क्या होगा यह जान रहे हो 2 होगा देखो 2 किसमें है इसमें है तो 32 आंसर हो जाएगा क्यों 32 आंसर हो जाएगा 33 bits octet में 3 bit में representation होता है हेकसा में बोलेगा तो 4-4 bit को लेके बनाना पड़ेगा हेकसा में बोलेगा तो चार्चर को लेना पड़ेगा अगर 3 में कमी आ रहा है तो आगे यहां 0 कर लिया करो ठीक तो यह 3 हो जाएगा यह 2 हो जाएगा असांसा है IC चिप द्वारा निर्मित प्रथम डिजिटल कम्प्यूटर जाना जाता है एपल प्रथम 2780, IBM 1620, IBM सिस्टम 1306 क्या सही होगा IC चिप द्वारा निर्मित प्रथम डिजिटल कम्प्यूटर कौन सा है IBM सिस्टम 1360 जो है वो IC से बना पहला डिजिटल कम्प्यूटर है IBM सिस्टम 1360 संद्रक्यूटर इंडीय से कुलकथा कंप्यूटर पार इंस्टाल किया गया था पहला सब्सक्राइब नहें कर दो में 1955 में इंडियन इस्टेटिकल इंसिटूट को कत्ता में इसे इस्टेबिलिस किया गया था भी आफसान सही होगा कोल कत्ता बहुत बढ़िया अगला कोश्चन है in which of the following SS technology do the stations share the bandwidth of the channel in time slot time slot में कौन बाढ़ता है TDM में time division multiple SS frequency division multiple SS code division multiple SS होता है ठीक है तो C option correct होगा कैसे memory is used to transfer the data between किसके बीच में processor and input device main memory and secondary memory processor and output device main memory and processor मुकिस्मृति से या processor के बीच में तो answer क्या होगा इसका कि जो कैसे memory होती है देखो मालो यह है processor यहाँ data आके process होगा यह आपका है main memory RAM OM है जो है ना और इनहीं के बीच में होती है कैसे memory memory चोटे-चोटे कैसे memory लगे होते हैं register memory होते हैं और यहां हो गया secondary memory यह हो गया secondary memory मतलब यह आपका hard disk हो गया चीक है अब यहां से data जिसको जो चीज आप process में डालना चाहते हो जो भी application खोलते तुरंत वह किसमें खुलता है RAM में खुलता है फिर उसके जो भी उसके process होंगे उस application के वह तुरंत कहा प्रोसेस होने लगेंगे चलने लगेंगे processor इसको मिल जाएगा ठीक है तो यह चीज सिदे किसको मिलेगी कैसे को मिलेगा कैसे इसको transfer करेगा फिर यह जैसे हो जाएगा फिर RAM को वापस आएगा किसके थुरू यह बीच में जो आपके कौन होते हैं सबसे fastest memory जिस वह बोला जाता है कैसे memory register memory वही तो यह main memory और processor के बीच में काम करते हैं नहीं वाइस आप processor और input device नहीं यह RAM और processor के बीच में कैसे memory काम करती है यह ध्यान रखना हाँ यह तो बात सही है computer कितना भी पढ़ लो कमी रहेगी आ जाओ syllabus ही आपका बहुत ब्रॉड है भाई साहब syllabus बहुत ब्रॉड है बस भगवान से दुआ करो जितना पढ़ें उतना आ जाए अनाधिक्रित उपयोग से network की रक्षा करने के लिए इंटरनेट प्रोटोकॉल को अवरुद करता है कौन firewalls, proxy server, routers या VOIP firewall का क्या होता है कोई भी unauthorized SS आपको करना चाहता है उससे रोगता है firewall होगा यह hardware और software होता है लेकिन अभी हम लोगों में software ही होती सिस्टम में जब आप बड़े-बड़े super computers और mainframe computer पढ़ोगे तो उसमें hardware में भी आते हैं computer keyboard shortcut control के का प्रयोग किया जाता है फिलहाल सक्रिय कारिकरम को बंद करने में start menu को खोलने में चुने गए part text के लिए hyperlink लगाने में तो link लगाने का काम किस में होता है control के से होता है सी answer सही होगा अगला question है यह भी मैंने पकड़ा दिया था वैलिड रेंज ऑफ पोट जो आई एन्ने के दौरा वैलिड रेंज ऑफ पोट है वो क्या है कि यह पढ़ाया वह question है इसको गलत मत करना कि वैलिड रेंज ऑफ पोट क्या है पूजा पांडे जी इसका answer बताए कौसल जी सी बता रहे है रितो जी सी बहुत बढ़िया चलो याद तो है कम से कम इतना याद है बहुत ही बढ़िया 0 से 1011023 तक वैलिड बोर्ड अड्रेस है यह बताओ कौन सा IP अड्रेस का है किस class का IP अड्रेस है 14.23 से start हुआ है न तो पहला class A कहां से कहां तक लेता है जो class A IP अड्रेस होता है वो कहां से कहां तक होता है class A की IP अड्रेस कहां से होगा एक से 126 एक से 126 class A होगा 128 से लेकर कहां तक 10190 तक यह class B होगा यह class A होगा और उसके बास से 192 से लेकर 223 तक यह class C में आएगा कहां आएगा class C में आएगा जिसका पहला ओक्टेट पहला ओक्टेट का यह मैं बोलना हूँ जिसके पहले ओक्टेट में एक से लेकर 126 तक रहे वो समझ लो class A है 128 से 192 रहे तो class B है 192 से 223 रहे तो class C है और 224 से 239 तक रहे तो यह class D है ठीक है समझ गए और उसके बास से 240 से लेकर 254 तक लास्ट 254 तक यह आपका class E है पांच class होते हैं यह सब रिजर्व रखे गए हैं इन्हीं सब का यूज होता है maximum तो यहां पर आप से पूछा है तो देखो 14 है न तो वह 26 के रेंज में आएगा इसका मतलब कौन सा class होगा class A होगा क्लास A का है वाट इस डिस्क ऐसस्टाइम मैंने डिस्क ऐसस्टाइम बताया था डिस्क में प्लेटर्स होते हैं ऐसे प्लेटर्स होते हैं और यह आपके पहुचना जिसमें data है आपका और उस track से उस sector में पहुचना मालो इस sector में data रखा गया है तो यहां तक महुचने को काते है latency time यहां तक के काते है seek time तो seek और latency time मिलकर क्या काता है access time होता है अगला question है cd जो dos में अगर cd command जो होता है dollar से भी कहीं कहीं प्रेजेंट किया आता है अच्छा ऐसे cd भी बोल दे तो इसका में मकसद क्या होता है returns to home directory returns to parent डिरेक्ट्री रूट डिरेक्ट्री अचाइल डिरेक्ट्री सीडी जब लगाओगे तो यह क्या करेगा c होगा इसका answer चलो देखते हैं क्या सही होता है कि नहीं देखो यह होगा होम डिरेक्ट्री जो भी होम डिरेक्ट्री होगी उसमें चला आप क्या कमांड लगा के देखना कमांड पॉर्मेट खोलके cd का फूल फॉर्म क्या होता है यह मेकेनिकल वाले जादे अच्छे जानेंगे यह दम होता करता है जाने लोग क्या करते थे 3-D डिजाइन क करते थे कार की अरव प्लेट की वह उसमें डिजाइनिंग होती है तो चल्यों होता है क्या होता थे इस डिढको फॉर्म होता है 40 question what does this disc domains dear fragmentoder क्या करताingt puts a fragmented piece of disk together allow file to be stored across disk partition keep track of the fragmented portion remove holes on the disk for better utilization of disk space क्या करता है ये बताये ये मैंने बताया है बोला ना remove holes, holes का मतलब computer language, unused disk block sector on the disk for better utilization of the disk space fragmented pieces को disk together करता है और क्या, और किसी के answer कुछ लोगों के D आ रहे हैं, कुछ लोगों के A आ रहे हैं देखो, removes holes, unused disk space जो unused disk space है, उनको क्या करेगा एक प्रॉपर बनाएगा on the disk for better utilization of disk space disk space को जो भी unused हैं, उनको hole को remove करेगा, bug file हटाएगा यह सर्फ पैकेट के रूप में जो होते हैं, वो आपका देखना, defragment करके देख लेना, color में आएगा आएगा red or color में ऐसे बन के आएगा, जो space red में साइध होगा, वो red color में जो होता हो, साइध खाली space होता है फिर जब defragment कर दोगे उसको, तो उसको remove कर दिया जाता है defragmentation क्या होता, disk defragmented do, puts a fragmented piece of the disk together नहीं, remove the holes, जो undisk block होते हैं, जो sector होते हैं, disk में उसको better utilize किया जाता है उसको हटाया जाता है, unused जो आपके block होते हैं, sector होते हैं, उसको हटाया जाता है, ताकि वो आपके used में आ सके broadcasting a mail to a multiple unrelated recipient is usually done under BCC2 या CCC ऐसा आपको broadcast करना है, जाकि आपके बारे में कोई जान ना पाए कि ये कैसे आया है BCC से करते हैं, BCC का full form क्या होता है ये बताओ BCC का full form क्या होता है, देखो यहां बोला broadcasting of mail to multiple unrelated recipient is usually done under जिनको भी भेजना है, जितने भी recipient है उनको mail भेजना है तो वो उनको ना पता चले कि ये mail किसको किसको भेजा गया है ठीक है, ये mail किसको किसको भेजा गया है, वो recipient को आपको पता न चल पाए कि ये mail किसको किसको गया है, उसके लिए क्या यूज करेंगे ब्लाइंड कार्बन कापी, क्या होता है, ब्लाइंड कार्बन कापी, इसमें पता नहीं चलेगा कि ये mail किसको किसको गया है ये एक प्रोग्राम है, इसका आंसर बताना है आपको, read and initialize i to one, while root lie, i is less than an, increment i, end while stop, what is the following is correct, correct कौन सा होगा इसमें से Read number n and print the integer counting up to n minus 1 Read number n and print the integer counting up to i Read number and print the integer counting up to n plus 1 Read number n and print integer counting up to n तो output क्या होगा देखो, यहा होगा i, i को आपने one दे दिया जब while loop आपका चलेगा तो 1 n ठीक है ये n कुछ भी हो सकता है माल लो हम अभी माल ले n माल ले 10 suppose करो n की value हमने 10 माल लिया i को हमने 1 दिया है तो अब increment i की value increment हो रही मतलब i पे plus plus हो रहा है इसका मतलब यह हुआ i की value बढ़ रही है क्या 1 जो है 10 से कम है हां कम है तो बढ़ेगा तो बढ़ेगा तो फिर से loop में जाएगा फिर से वही loop चालू होगा तो i की value हो गई 2 अब 2 क्या 10 से कम है हां कम है तो अब i की value 3 हो जाएगी फिर 3 10 से कम है हां कम है तभी भी बढ़ेगा फिर 4 आएगा ये भी 4 भी कम है 5 भी कम है 6 भी 7 भी 8 भी जब 9 में आओगे तभी भी कहेगा क्या कम है ठीके अब इसकी value 10 हो गई ठीके अब इसकी value जैसे 9 आएगा suppose करो 8 गया तो value इसके 9 हो गई जब 9 आया तो 9 यहाँ चेक होगा कि 9 is less than 10 एकदम सही है कि 9 अभी less than 10 है जैसे आगे जाओगे I plus plus हो जाएगा I की value कितनी हो जाएगी 10 हो जाएगी ठीके I की value 10 हो जाएगी अब फिर से जब यह चेक करेगा कहेगा 10 is less than 10 है नहीं यह condition false हो गया मतलब कि क्या हो जाएगा आपका यह लूप यहां से निकल जाएगा यह लूप यहां से निकल जाएगा end while हो जाएगा stop हो जाएगा तो आप से पूछ क्या रहा था इसमें कि what of the following option is correct इसमें से क्या correct option है तो अभी हम देखें इसमें बोला read number n print the integer counting to n-1 कहां तक यह print करेगा इससे बताओ अगर इससे print करना होगा तो यह कहां तक print करेगा यह तो गला था ना है read number and print the integer counting up to i i तक नहीं करेगा n-1 तक भी नहीं करेगा 10-11 तक थोरी जा रहा था और n तक भी नहीं print करेगा जल्दी से बताइए n-1 बहुत बढ़िया देखो यहां पर जब आपका क्या होगा increment हो गया 9 था 9 गया उसके बास 9 भी चेक हुआ कि नहीं है तो 9 तक तक प्रिंट हुआ लेकिन जब फिर आपका प्रिंट हुआ तो फिर 10 इंक्रिमेंट होगा 9 तक तक तो बढ़के गया 9 चेक हुआ कंडिशन 9 आपका प्रिंट हो जाएगा उसके बास से यह 10 आपका बढ़ जाएगी इसकी value तो 10 चेक होगा और जब सही होगा तभी तो प्रिंट करेगा इसलिए वो 10 प्रिंट नहीं होगा 10 प्रिंट नहीं होगा इसलिए N-1 तक जाएगा कहा तक जाएगा N-1 तक जाएगा क्योंकि N की value हमने 10 लिया लेकिन print कहा तक होगा सिर्फ 9 तक print होगा print कहां तक होगा 9 तक होगा यह ध्यान रखना क्या हुआ print सिर्फ n-1 तक होगा यह ध्यान रखो क्या होगा इसका अंसर correct a होगा क्या बोलना है अब से जी जल्दी बताइए 42 नंबर कोश्चन बड़े से छोटे क्रम में निमलिखित को अरेंज करना है बताइए बड़े से छोटे में जाना है इसको तो मैंने बाद सबसे बड़ा TB होता है उसके बाद GB होता है उसके बाद mb होता है उसके बाद kb होता है d correct होगा हाँ n की value से एक कम जाएगा जो loop होगा what is macro macro मैं मैंने बता रखा था यह small program created in ms word automated repetitive task by using vba vba का use करके हम repetitive task जो करते हैं table का मैंने example लिया था उसको हम reduce कर सकते हैं macro के साब से ठीक है अगर हमें कोई भी एक ही task perform करना है कई बार ms office में तो उसका macro बना लेंगे तो हमारी वो task क्या हो जाएगा effort उस पे कम हो जाएगा windows 7 control r delete से क्या होगा control panel खुलेगा task manager my computer या windows explorer task manager open होगा ठीक है direct shutdown भी होगा यह भी आता है तो control r delete से क्या होगा task manager होगा वाइरस क्या है बताइए एक वाइरस क्या होता है computer device में जो software को copy कर सकता है और उप्योग करता है की कंप्योग कर सकता है computer as सकता है कि उप्योंकर्य को चोड़ा सकता है बताइं यह क्या इसमें सही हो एक क् यह करेक्ष ऑगा में हुए ब rok prayRC death क्या होता एक प्रोग्राम होता है जो उप्योंकर्त करता कि एक जनकारि के बिना एक यहां पे, तो सब का connection किस से होगा, एक दूसरे से होगा, सब एक दूसरे से connect होंगे, तो यह मेस्ट आपलोजी होता है, मेस्ट आपलोजी में कितने cable होंगे, अगर 4 node हैं, 1, 2, 3, 4, 4 node हैं, तो cable कितना use हुआ, 1, 2, 3, 4, 5, 6 cable use हुआ है, ठीक है टोटल 6 केवल है नोड है 4 केवल कितने हुए है यूज 6 हुए है तो वही पूछ रहा है कि अगर नोड में पूर रूप से जोड़ा जाए तो में स्ट अपलोजी में नेटोर के केवल की संख्या कितनी होगे तो इसमें मैंने पढ़ाया था n-1 upon 2 होता है ये केवल की संख्या देखो अगर 4 है तो ये 6 नोड है आपको न दिख रहा है तो अगर यहां 4 रखें 4-1 क्या हो जाएगा 5 ठीक है यहां upon 2 2 दो नी 4 4-1 कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा ठीक है तो 3-4 को 12 हो जाएगा 12 अपन 2 मतलब 6 आ जाएगा तो number of cable कितना आ जाएगा 6 और यहां पर भी देखो 6 cable तो यूज हुआ है अगर मैं इसमें नोड चार सिस्टम को जोडने के कहूं तो इस फॉर्मूले पर रखोगे तो चार और चार माइनस से कितना हो जाएगा 3 upon 2 दो दूनी 4 दो 3 अच्छे तो 6 cable आया तो वही इसका formula बन जाता है जितने आपके यह नोड है उनसे क्या होगा n into n minus 1 upon 2 क्या होगा इसका formula होगा क्या निकालने का number of cables निकालने के लिए मेस्ट अपलोजी का यह formula है मेस्ट अपलोजी का यह मैंने paid batch में पढ़ाया है जो paid वाले होंगे उनको पता होगा making a heading visible even while scrolling excel can be done by using excel के scrolling करते हुए उपयोग करके heading के दिरस्यमान बनाया जा सकता है fridge pen से मैंने बताया था ना कि heading को scroll करते हुए भी दिरस्यमान बनाया सकता है option a correct होगा fridge pen से identify the correct order stage of data processing data processing के सही क्रम को पाचा निए data पहले क्या होगा input से stage में आएगा फिर उसकी processing होगी फिर कहां जाएगा output होगा और उसके बास अगर output stage आप नहीं लेना चाते हो तो उसको store कर दिया जाएगा data को तो answer क्या हो जाएगा D होगा पहले input होगा फिर उस पे process होगा फिर उसका result आएगा फिर उसे store कर दिया जाएगा memory में दि करेक्ट होगा next है Microsoft PowerPoint handout header footer जोडने के लिए आपको निम्न में से क्लिक करना होगा काँ view slide master पे view hand out master पे या handout item पे या non master पे तो view में जाकर handout master पे क्लिक करना होगा अगर handout में क्या डालना चाते हो header footer जालना चाते हो तो view में जाओ handout master में click करो वहां से आप header footer डाल सकते हो 50 number question और last question जो आपका क्या है unique code code होता है हर character के लिए जो आप keyword से करते हैं इंटर करते हैं उसका binary में code होता है तो उस 8 bit का होता है तो इसका maximum कहां तक कितने later तक को यह code कर सकता है तो दोस कहां तक होता है 2 की power 8 2 की power 8 मतलब 256 character को इसमें code किया जा सकता है 0 से लेकर 255 इसका range होता है तो 0 के include कर लोगे तो कितना आएगा 256 character को code किया जा सकता है तो यह आपके 50 questions है मैं hope करता हूँ मालक्षमी से सार्दे से prayer करता हूँ यही कि यह question में से आपको कुछ न कुछ question मिली जाए ठीक है जितने भी questions कराएं जितना PDF टेलिग्राम पे दे दिया गया उससे आपके maximum question आ जाने चाहिए यह मेरा जहां तक अनुमान है ठीक है तो सभी लोग एकदम cool mind से must must खाना खाओ और पूरी नीद लो आठ नो घंटे की और कल भीड जाना पेपर के साथ बस एक बात ध्यान रखना कुछ भी हो जाए question छोड़ना नहीं है कुछ भी हो जाए question छोड़ना नहीं है नीद नहीं आ रही है अरे नीद लो अगर इतना टेंसन ले लोगे तो दिक्कत हो जाएगी binary conversion मैंने करा रखा